हेलो एवरीवन, तो चलिए स्टार्ट करते हैं Sale of Goods Act 1930 के साथ। अब सबसे पहले तो ये एक्ट आया क्यों? देखिए नाम से पता लग रहा है Sale of Goods Act, यानी कि गुड्स की जब भी सेल होगी इंडिया में, यानी कि जब भी contract of sale बनेगा बायर और सेलर के बीच, तो इस एक्ट के प्रोविजन जो है लागू होंगे। देखिए सबसे पहली बात, आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा है indian contract act 1872, पढ़ा है नहीं पढ़ा? पढ़ा है ना। तो देखिए पहले जो है Sale of Goods Act था, ये पहले indian contract act का ही पार्ट था। Contract of sale के रिगार्डिंग जो जो प्रोविजन थे बायर और सेलर के, जो जो राइट्स थे, वो सब indian contract act में दे रखे थे। लेकिन बाद में जो है बायर और सेलर के राइट्स को अलग से डिफाइन किया जाए किसी एक्ट के थ्रू, तो इस एक्ट को जो है बनाया गया indian contract act में से contract of sale और बायर और सेलर के रिगार्डिंग जो जो प्रोविजन थे उनको जो है अलग कर दिया गया। तो एक जुलाई 1930, 1 जुलाई 1930 को जो है इस एक्ट को इफेक्टिव किया गया, ठीक है। और इफेक्टिव कहाँ किया गया? Apply to whole of India. अब बाद में जब आर्टिकल 370 आया 1949 में, तो यहाँ पर एक और वर्ड जुड़ गया एक्सेप्ट J&K, कि पूरे इंडिया में अप्लाई होगा सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर को छोड़ के। लेकिन जब 2019 में आर्टिकल 370 रिवोक हो गया, फिर दोबारा से जितने भी एक्ट्स थे इंडिया में उन सब में से ये एक्सेप्ट J&K हट गया, क्योंकि अब जो J&K है उसके ऊपर भी सारे के सारे एक्ट्स जो हैं वो लागू हो जाएंगे। तब आपको ध्यान क्या क्या रखना है, जो ये एक्ट है इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है बताइए? To define rights and duties of buyer and seller in respect of contract of sale. Contract of sale के रिस्पेक्ट में बायर और सेलर की क्या-क्या ड्यूटीज होती हैं, क्या-क्या राइट्स होते हैं, तो उनको डिफाइन किया गया है Sale of Goods Act 1930 में। और ये इफेक्टिव कब हुआ था? 1 जुलाई 1930 से। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं अपना सबसे पहला topic Sale of Goods Act में इंपॉर्टेंट Definitions के साथ। देखिए हम लोग जो है आगे चल के इस चैप्टर में contract of sale के रिगार्डिंग क्या-क्या प्रोविजंस होते हैं, बायर और सेलर के रिगार्डिंग क्या-क्या प्रोविजंस होते हैं, उनके क्या-क्या राइट्स होते हैं, ड्यूटीज होते हैं, तो वो सब हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन बाद में पढ़ेंगे। उससे पहले हम लोग देखते हैं इंपॉर्टेंट Definitions को। इन Definitions को एक बार जान लेते हैं, फिर हमको जो है आगे की चीजें समझने में आसानी रहेगी। तो हमारी सबसे पहली बेसिक डेफिनेशन, बायर कौन होता है और सेलर कौन होता है। तो बायर कौन पर्सन होता है? बायर वो पर्सन होता है जो कि खरीदता है या फिर गुड्स को खरीदने का एग्रीमेंट करता है।
बायज और एग्रीज टू बाय गुड्स। और ये जो डेफिनेशन है ये आपकी लिखी हुई है सेक्शन 2 क्लॉज 1 में। और सेलर कौन होता है? सेलर वो पर्सन होता है जो कि बेचता है या फिर गुड्स को बेचने का एग्रीमेंट करता है बायर के साथ। सेल्स और agrees to sell goods. Seller जो है बायर को गुड्स बेचेगा और जो बायर है वो जो है सेलर से गुड्स खरीदेगा। जो सेलर की डेफिनेशन है वो लिखी हुई है सेक्शन 2 क्लॉज 13 में। तो काफी सिंपल थी ये, तो ज्यादा कुछ समझने के लिए था नहीं इसमें। अब इसमें जो हमारी दूसरी डेफिनेशन है वो एक इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, गुड्स की डेफिनेशन सेक्शन 2 क्लॉज 7 में जो है इसके बारे में दे रखा है। देखिए हम लोग जो है Sales of Goods Act पढ़ रहे हैं तो ऑब्वियस है हमको पता होना चाहिए कि इस एक्ट में जो है कौन से गुड्स कवर किए गए हैं, यानी कि जिनका contract of sale बनेगा और इस एक्ट के तहत जो है वो रेगुलेट होंगे। तो देखिए every kind of movable property, जितने भी प्रकार की मूवेबल Property हैं, यानी कि अगर हिंदी में बोले तो चलाचल संपत्ति, तो उसको जो है गुड्स के डेफिनेशन में कवर किया गया है। ठीक है, चलाचल संपत्ति का मतलब क्या होता है, यानी कि आपकी वो संपत्ति जिसको आप आसानी से कहीं भी मूव कर सकते हो। इसके अपोजिट में होता है आपका इमूवेबल Property. तो सर यहाँ पर इमूवेबल Property को कवर क्यों नहीं किया गया Sales of Goods Act में? क्योंकि इसका ऑलरेडी अलग से एक एक्ट है, ट्रांसफर ऑफ Property एक्ट 1882, जहां पर इमूवेबल Property के बारे में प्रोविजन को कवर किया गया है। इसलिए यहाँ पर जो है इमूवेबल Property की हम लोग बात नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ मूवेबल Property की बात करेंगे। अब देखिए जो आपकी गुड्स की डेफिनेशन है Sales of Goods Act के हिसाब से, वो जो है एक इंक्लूसिव डेफिनेशन है। उसमें जो है आइटम्स को इंक्लूड किया गया है कि ये ये आइटम्स जो हैं आपकी गुड मानी जाएंगी, लेकिन कुछ आइटम्स ऐसी भी हैं जिनको हटाया भी गया है वहां से, यानी कि एक्सक्लूड किया गया है। तो आइए डिस्कस करते हैं। तो जो इसमें हमारा सबसे पहला पॉइंट है वो है एक्सक्लूड के बारे में, कि किन आइटम्स को जो है गुड्स की डेफिनेशन से एक्सक्लूड किया गया है। सबसे पहला इसमें हमारा एक्शनेबल क्लेम। एक्शनेबल क्लेम का मतलब देखिए, इसका सिंपल मतलब क्या है, अनसिक्योर्ड डेट। कोई भी ऐसा डेट जो कि अनसिक्योर्ड है और उसको क्लेम करने के लिए आपको जो है एक सूट फाइल करना पड़ेगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने अपने फ्रेंड को जो है एक चेक काट के दिया 1 लाख रुपए का। अब उस चेक के बदले में आपके फ्रेंड ने जो है आपसे कोई आपकी Property गिरवी नहीं रखवाई थी, ठीक है, या फिर आपकी कोई भी मूवेबल Property थी उसको गिरवी नहीं रखवाया था।
उसने चेक लिया, बैंक में लगाया, लेकिन वो बाउंस हो गया, यानी कि डिसऑनर हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि आपके अकाउंट में फंड्स नहीं थे इतने। तो अब आपका दोस्त आपसे रिकवरी कैसे करे? क्योंकि जो आपने चेक दिया है वो एक अनसिक्योर्ड चेक है, क्योंकि उसके बदले में आपने जो है उसको कोई भी Property नहीं दी है, कोई भी कोलेटरल नहीं दिया है। तो जो आपका दोस्त होगा आपके ऊपर केस करेगा, सूट फाइल करेगा आपसे अमाउंट रिकवर करने के लिए। तो अब देखिए यहाँ पर जो वो सूट है, जो वो केस है, क्या आपका दोस्त किसी को आगे ट्रांसफर कर सकता है वो, या फिर किसी को बेच सकता है सूट? नहीं बेच सकता। तो इसलिए यहाँ पर एक्शनेबल क्लेम को जो है गुड्स के डेफिनेशन में से हटाया गया है, एक्सक्लूड किया गया है। अब एक्सक्लूड में हमारा दूसरा पॉइंट है मनी। यहाँ पे मनी का मतलब है करेंसी, जो कि आप यूज करते हो। दस रुपए का नोट, बीस रुपए का नोट, सौ रुपए का नोट, दो सौ रुपए का नोट, पाँच सौ रुपए का नोट, दो हजार रुपए का नोट। तो जो करेंसी है आपकी, जो कि आप यूज कर रहे हो, जो कि अभी इकोनॉमी में सर्कुलेशन में है, उसको गुड्स से हटाया गया है, गुड्स के डेफिनेशन में इंक्लूड नहीं किया गया है। क्यों? क्योंकि देखिए आपके पास जो पैसे हैं आप उससे गुड्स खरीद तो सकते हो, लेकिन उन पैसों को आप जो है बेच नहीं सकते कहीं पर भी, इसलिए उनको गुड्स के डेफिनेशन में से हटाया गया है। लेकिन देखिए इसमें जो है एक और बात है, मैंने यहाँ पे क्या बोला, आपके वो नोट जो कि सर्कुलेशन में है उनको जो है गुड्स के डेफिनेशन में से हटाया गया है, लेकिन उन नोटों का क्या जो कि अब सर्कुलेशन में नहीं है, मनी नॉट इन सर्कुलेशन, या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो करेंसी नॉट इन सर्कुलेशन, जो कि अब इकोनॉमी में सर्कुलेशन में नहीं है, आप उनको यूज नहीं करते। तो देखिए जो ऐसे पैसे हैं जो कि सर्कुलेशन में नहीं है वो आपके बन जाते हैं एंटीक, यानी कि जो आपकी हिस्टोरिकल आइटम्स होती है वो बन जाती हैं। और जो हिस्टोरिकल आइटम्स होती है उनकी जो है अपनी एक इंट्रिंसिक वैल्यू होती है। जैसे कि आपका पुराना कोई दस रुपए का नोट हो, चालीस साल पुराना, पचास साल पुराना, तो उसकी वैल्यू दस रुपए नहीं होगी, दस रुपए के नोट की उसकी वैल्यू होगी सौ रुपये, दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये, कई बार हजार रुपये भी होती है। तो ये डिपेंड करता है कि जो खरीदने वाला है उसको कितना शौक है उस चीज़ का। कई बार कुछ लोग होते हैं जिनको पुराने नोट इकट्ठे करने का शौक होता है, तो वो जो है ऐसे नोटों को खरीदते हैं। तो देखिए आपके वो पैसे जो कि अब सर्कुलेशन में नहीं है, मनी नॉट इन सर्कुलेशन, अब वो एंटीक बन चुकी है, हिस्टोरिकल आइटम है, तो वो अब जो है गुड्स की कैटेगरी में आएगी। क्यों? क्योंकि अब उनकी जो है अपनी एक वैल्यू है, आप उनको जो है खरीद बेच सकते हो। लेकिन वो पैसे जो कि आपके अभी भी हैं सर्कुलेशन में, वो जो है गुड्स के डेफिनेशन में कवर नहीं होंगे। देखिए एग्जाम्पल के तौर पर यह है आपका नया वाला दस रुपए का नोट और ये है आपका पुराना दस रुपए का नोट। अब कहने को तो ये हमारी न्यू करेंसी है, और ये हमारी क्या है, ओल्ड करेंसी। लेकिन अभी भी दोनों के दोनों नोट जो हैं वो सर्कुलेशन में हैं, तो इसलिए जो हमारा पुराना दस रुपए का नोट है ना, उसको भी जो है गुड्स में कवर नहीं किया जाएगा। लेकिन जो ये वाला नोट है ये आपका सर्कुलेशन में नहीं है, ये काफी पुराना नोट है, आई थिंक ये चालीस से पचास साल पुराना नोट है आपका। तो ये जो है आपका क्या है, ये आपका गुड्स है एक, क्योंकि आप इसको जो है खरीद बेच सकते हो। लेकिन जो ये वाले नोट हैं आप इनको खरीद बेच नहीं सकते। हाँ, आप इन नोटों से जो है गुड्स खरीद सकते हो। अब गुड्स के डेफिनेशन में दूसरा पॉइंट देखते हैं इंक्लूड का, किन आइटम्स को इंक्लूड किया गया है। स्टॉक एंड शेयर्स को, किसी भी कंपनी के अगर आप शेयर्स खरीदते बेचते हो तो वो भी एक गुड्स ही है। ग्रोइंग क्रॉप्स, जितनी भी टाइप की ग्रोइंग क्रॉप्स है, जैसे गेहूं हो गया आपका, सरसों हो गया, तो जो भी ग्रोइंग क्रॉप्स है वो आपकी क्या है, गुड्स ही है। ग्रास यानी कि घास जो होती है, तो घास भी क्या है, उसको भी खरीदते बेचते हैं लोग, है ना, तो वो भी आपकी जो है गुड्स ही है। इसमें एक और बात लिखी हुई है, things that can be severed from the land, ऐसी चीजें जिनको आप जमीन से उखाड़ सकते हो, उखाड़ के उनको बेच सकते हो। जैसे कि सबसे बढ़िया एग्जांपल है इसका टिम्बर का। टिम्बर मतलब कोई भी जो पेड़ होता है आपका जो कि जमीन में गड़ा होता है पूरा, है ना, जमीन से गड़ा होता है, लेकिन आप उसको काट के बेच सकते हो मार्केट में, तो वो जो टिम्बर है वो भी जो है आपका गुड्स के डेफिनेशन में कवर होगा। इनफैक्ट जो पानी है वो भी गुड्स है, पानी भी खरीदते बेचते हो, या फिर जैसे कि अगर आप अपने घर में पानी यूज़ कर रहे हो तो आपके हर महीने जो है पानी का बिल आता है, तो वो भी क्या है, गुड है। इलेक्ट्रिसिटी हो गया, वो भी क्या है, एक टाइप का गुड ही है। ऑयल हो गया, तेल, वो भी गुड है। गैस, गैस भी क्या है, वो भी गुड है। गैस सिलेंडर आता है ना, जिनके घर में सिलेंडर है तो वो उसके पैसे देते हैं। जिनके घर में गैस पाइपलाइन है तो वो हर महीने जो है जितना भी गैस यूज करते हैं उसके पैसे देते हैं वो। तो ये सब आपका जो है गुड्स माना जाएगा। तो आइए अब एक बार जो है यहाँ से रीड कर लेते हैं हमने अभी तक जो भी डिस्कस किया है। सबसे पहले buyer and seller. Buyer means a person who buys और agrees to buy goods, section two clause one. Seller means a person who sells और agrees to sell goods, section two clause thirteen. इसके बाद गुड्स की डेफिनेशन सेक्शन टू क्लॉज सेवन में, goods means every kind of movable property other than actionable claims and money and includes stock and shares, growing crops, grass and things attached to or forming part of the land which are agreed to be severed before the sale or under the contract of sale. तो एक्शनेबल क्लेम्स और जो मनी है उसको जो है एक्सक्लूड किया गया है, लेकिन जो स्टॉक एंड शेयर्स है, ग्रोइंग क्रॉप्स है, ग्रास है, या फिर ऐसी चीजें जिनको लैंड से अलग किया जा सकता है उनको जो है इंक्लूड किया गया है गुड्स में। Actionable claims are claims which can be enforced only by action और सूट। चलिए कंटिन्यू करते हैं इंपॉर्टेंट Definitions के साथ। तो अभी तक हम लोग समझ चुके हैं बायर कौन होता है, सेलर कौन होता है और गुड्स का मतलब क्या होता है। अब हम लोग देखते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स कि कितने टाइप के गुड्स होते हैं। तो हमारे जो है ब्रॉडली तीन टाइप के गुड्स होते हैं। एक होते हैं Existing goods, फ्यूचर गुड्स और Contingent goods. तो आइए एक एक करके जो है तीनों को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले देखते हैं Existing goods के बारे में। तो Existing goods कौन से गुड्स होते हैं? देखिए, जब बायर और सेलर के बीच जो है contract of sale बनेगा तो फिर contract of sale बनते टाइम जो गुड्स उस समय एग्जिस्ट कर रहे होंगे उनको हम जो है Existing goods बोलेंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल मिस्टर ए हैं, मिस्टर ए ने जो है अपनी कार ऑफर करी मिस्टर बी को पाँच लाख रुपए की। अब जब कार का contract of sale बना तो फिर उस समय कार जो थी मिस्टर ए की वो एग्जिस्ट कर रही थी कि जब भी मिस्टर बी पैसे देंगे तो मिस्टर ए जो है कार की चाबी उनको दे देंगे और मिस्टर बी जाके कार को ले आएंगे। तो कार उस समय एग्जिस्ट कर रही है, तो वो जो कार है वो क्या है, एक एग्जिस्टिंग गुड है। आप इसको जो है ऐसे भी समझ सकते हैं जैसे कि फॉर एग्जांपल आप जो है किसी ग्रोसरी शॉप पर गए, आपने उसको बोला कि आपको जो है पाँच किलो चावल चाहिए, तो चावल उस समय एग्जिस्ट कर रहे हैं, उसकी दुकान पर हैं वो चावल, तो वो जो चावल है वो क्या है, एग्जिस्टिंग गुड। अब यहाँ पर Existing गुड की भी तीन कैटेगरीज हैं। सबसे पहली कैटेगरी है आपकी स्पेसिफिक गुड की। अब यहाँ पे स्पेसिफिक गुड्स का मतलब क्या है? स्पेसिफिक गुड्स मतलब वो गुड्स जो कि एग्जिस्ट कर रहे हों, क्योंकि Existing गुड का ही पार्ट है वो, तो contract of sale बनते टाइम वो एग्जिस्ट कर रहे हों। और दूसरा, आपने सेलर को जो है स्पेसिफाई कर दिया हो कि आपको जो है वही गुड्स चाहिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप एक मोबाइल शॉप पर गए, अब मोबाइल शॉप में काफ़ी सारे मॉडल्स होते हैं मोबाइल के, आप जो है कोई भी मॉडल खरीद सकते हो, लेकिन फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपको जो है आईफोन थर्टीन में इंटरेस्ट है, आपको जो है आईफोन थर्टीन ही लेना है, चाहे वहां पर और भी अच्छे अच्छे मॉडल हैं, लेकिन आपको जो है उसी मॉडल में इंटरेस्ट है, तो वो जो आईफोन थर्टीन है वो आपका जो है स्पेसिफिक गुड बन जाएगा। तो वो जो आईफोन थर्टीन है वो क्या है, एक तो एग्जिस्ट कर रहा है वो contract of sale बनते टाइम वहीं दुकान में रखा हुआ है, और स्पेसिफिक कैसे है, आपको वही मॉडल पसंद आया, आपने दुकानदार को बोला कि मेरे को वो आईफोन थर्टीन ही चाहिए, तो वो एग्जिस्टिंग प्लस स्पेसिफिक गुड बन गया। इसके बाद है आपका असर्टेन गुड्स और अनअसर्टेन गुड्स। इन दोनों टाइप के गुड्स को हम लोग जो है इकट्ठे समझेंगे। और हाँ, एक और बात, इन दोनों गुड्स का जो यूज़ है वो वहाँ पर किया जाता है जहाँ पर आप गुड्स को बल्क क्वांटिटी में खरीद रहे हो।
तो आइए इसके रिगार्डिंग जो है एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक्स है और वाई है। अब वाई जो है वो एक होलसेलर है वीट का, उसके गोडाउन में जो है हजार बैग वीट के पड़े हुए हैं, थाउजेंड बैग्स ऑफ वीट जो है उसके गोडाउन में पड़े हुए हैं। अब एक्स जो है कॉन्ट्रैक्ट करता है वाई के साथ और वो उसको बोलता है कि मेरे को जो है 200 बैग्स चाहिए वीट के, 200 बैग्स ऑफ वीट। वाई के पास कितने हैं? हजार बैग्स। एक्स को कितने चाहिए? 200 बैग्स। तो अब देखिए यहाँ पर जो वाई होगा वो इन हजार बैग्स में से 200 बैग्स एक्स के लिए अलग निकाल के रखेगा, है ना। तो यहाँ पर जो आपके 200 बैग्स हैं वो क्या है? वो है असर्टेन्ड गुड्स, यानी कि वो गुड्स जो कि contract of sale बनते टाइम आइडेंटिफाई हो चुके हैं। एग्जिस्ट तो कर रहे हैं वो, क्योंकि एग्जिस्टिंग गुड का ही पार्ट है, वो आइडेंटिफाई हो चुके हैं। वाई ने जो है इन 200 बैग्स को आइडेंटिफाई किया और एक्स के लिए अलग से निकाल के रख दिया। तो ये जो 200 बैग्स हैं ये हमारे असर्टेन गुड्स बन गए। लेकिन जो हमारे ये हजार बैग्स ऑफ वीट हैं, जब तक वाई ने इन 200 बैग्स को अलग नहीं किया तब तक वो हजार ही हैं पूरे, है ना। तो वो जो हजार बैग्स हैं वीट के वो हैं हमारे अनअसर्टेन्ड गुड्स, यानी कि अनआइडेंटिफाइड गुड, कि अभी जो है वाई ने एक्स के लिए उन 200 बैग्स को अलग नहीं किया है, 200 बैग्स को आइडेंटिफाई नहीं किया है। सो आई होप आपको जो है डिफरेंस क्लियर हो गया होगा कि असर्टेन गुड्स क्या होते हैं और अनअसर्टेन गुड्स क्या होते हैं। अब देखते हैं इसमें दूसरा पॉइंट हमारा फ्यूचर गुड्स का। तो फ्यूचर गुड्स कौन से गुड्स होते हैं सर? देखिए, टू बी एक्वायर्ड और प्रोड्यूस्ड बाय दी सेलर, यानी कि आपने जो है जब सेलर से contract of sale किया तो उस समय जो वो गुड्स थे वो एग्जिस्ट नहीं कर रहे थे। जो सेलर है या तो वो उनको बनाएगा और फ्यूचर डेट पर आपको वो गुड्स डिलीवर कर देगा, या फिर वो गुड्स बने बनाए हैं, सेलर को जो है बस किसी और से खरीद के लाना है उनको, यानी कि एक्वायर करना है किसी से या फिर प्रोड्यूस करना है। तो अगर ऐसे गुड्स जो कि contract of sale बनते टाइम एग्जिस्ट ना कर रहे हो और फ्यूचर डेट पर वो गुड्स जो हैं आपके पास आएंगे, तो ऐसे गुड्स को हम लोग बोलते हैं फ्यूचर गुड्स। और हाँ, एक और बात देखिए, जो आपका Existing goods है इसमें आपका contract of sale बनता है, लेकिन जो आपका फ्यूचर गुड है इसमें आपका एग्रीमेंट टू सेल बनता है। दोनों के बीच का डिफरेंस है सेल का और एग्रीमेंट टू सेल का, वो हम लोग जो है बाद में इस चैप्टर में समझेंगे, लेकिन अभी समझ लीजिए। Existing गुड में contract of sale बनेगा और फ्यूचर गुड में एग्रीमेंट टू सेल बनेगा। फ्यूचर गुड में एग्रीमेंट टू सेल क्यों बनेगा? क्योंकि अभी जो है गुड्स बायर के पास नहीं गए हैं, बायर के पास फ्यूचर डेट पर गुड्स जाएंगे। तो अब फ्यूचर गुड का जो है एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं।
देखिए ए है और बी है। जो ए है वो आपका एक क्लॉथ रिटेलर है, यानी कि वो पर्सन जो रिटेल में कपड़ों को बेचता है, और जो बी है वो एक मैन्युफैक्चरर है क्लॉथ का ही। अब जो ए है उसने जो है कॉन्ट्रैक्ट किया बी के साथ, या फिर अगर स्पेसिफिकली बोलूं एग्रीमेंट किया, क्योंकि फ्यूचर गुड के लिए तो एग्रीमेंट ही होता है ना। ए ने एग्रीमेंट किया बी के साथ कि उसको जो है सौ शर्ट्स की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, और विद इन वन मंथ जो है उसको ये शर्ट्स चाहिए। अब देखिए जो ये सौ शर्ट हैं ये अभी है नहीं, जो बी है वो इनको बनाएगा, उसके बाद जाके वो जो है ए को बेचेगा। तो यहाँ पर जो ये सौ शर्ट्स हैं ये क्या है आपकी, ये हैं आपकी फ्यूचर गुड्स, क्योंकि ये शर्ट्स अभी एग्जिस्ट नहीं कर रहे हैं ए और बी के बीच जब एग्रीमेंट बन रहा है, ये फ्यूचर डेट पर जो है ए के पास जाएंगे। अच्छा, यहाँ पे एक और बात है, देखिए यहाँ पर जो फ्यूचर गुड्स का एग्रीमेंट हुआ है ए और बी के बीच में, जो कि सौ शर्ट्स हैं हमारी, इसमें जो है गारंटी है, बी ने गारंटी दी है ए को कि वो एक महीने के अंदर अंदर सौ शर्ट्स ए को दे देगा बना के, तो इसलिए यहाँ पर जो है इनको फ्यूचर गुड कहा गया है। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि सर आपने यहाँ पर ऐसा क्यों बोला कि गारंटी है यहाँ पर बी की तरफ से ए को कि वो उतनी शर्ट दे देगा उसको, क्योंकि देखिए जब हम कंटिंजेंट गुड पढ़ेंगे ना तो फिर आप लोग जो है इसमें कंफ्यूज रहोगे कि सर जो कंटिंजेंट गुड है वो भी तो फ्यूचर गुड ही है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर बोला कि यहाँ पर गारंटी है कि ए को सौ शर्ट्स एक महीने के अंदर अंदर बी से मिल जाएगी। अब देखते हैं हम लोग अपना तीसरा पॉइंट Contingent goods का। तो अब Contingent goods कौन से गुड्स होते हैं? देखिए ये एक टाइप के फ्यूचर गुड्स ही होते हैं, लेकिन ये जो है बायर को मिलेंगे नहीं मिलेंगे इसके ऊपर अनसर्टेनिटी होती है। तो मैं इसके लिए जो है आपसे एक ही बात कहूंगा, टू बी और नॉट टू बी, या फिर अब ये भी कह सकते हैं मे बी और मे नॉट बी, है ना, कि या तो जो गुड्स हैं वो सेलर जो है बायर को बेच देगा या फिर नहीं बेच पाएगा। तो ऐसे गुड्स को हम जो है Contingent goods बोलते हैं। जैसे कि सेम एग्जांपल लेते हैं, यहाँ पे ए ने जो है सौ शर्ट्स का ऑर्डर प्लेस करवाया बी के पास, एग्रीमेंट बना दोनों के बीच, लेकिन बी कहता है देखिए मेरे पास जो है मटेरियल की कमी हो रही है, एक महीने के अंदर अंदर सौ शर्ट मैं आपको बना के दे दूं इस चीज़ की गारंटी मैं नहीं दे सकता। बी बोलता है देखिए अगर मटेरियल मेरे पास हुआ तो मैं आपको सौ के सौ शर्ट्स दे दूंगा, लेकिन अगर मटेरियल मेरे पास नहीं हो पाया तो फिर मैं आपको जो है चालीस से पचास शर्ट ही दे पाऊंगा। तो अब यहां पर जो ये सौ शर्ट्स हैं ये क्या बन गई आपकी, इस वाले पॉइंट के हिसाब से ये बन गए आपके Contingent goods, कि यहां पर जो है गारंटी नहीं है कि ए को सौ की सौ शर्ट्स मिल जाएंगी बी से एक महीने के अंदर अंदर। सो आई होप आपको जो है डिफरेंस क्लियर हो रहा होगा कि फ्यूचर गुड्स क्या होते हैं और Contingent goods क्या होते हैं।
फ्यूचर गुड्स में जो है पूरी पूरी गारंटी होती है कि मिल जाएंगे फ्यूचर डेट पे, लेकिन Contingent goods में कोई गारंटी नहीं होती। Contingent goods में जो है एक अनसर्टेनिटी होती है कि गुड्स या तो मिलेंगे या फिर नहीं मिलेंगे, या फिर जितनी भी क्वांटिटी के गुड्स हैं क्या उतनी क्वांटिटी के मिल पाएंगे नहीं मिल पाएंगे, तो ये भी जो है हमारा कंटिंजेंट गुड ही है। तो चलिए एक बार जो है यहाँ से रीड कर लेते हैं, वही सेम चीज़ें लिखी हुई हैं जो कि हमने यहाँ पर डिस्कस करी थी। Classification of goods, existing goods. Existing goods are such goods as are in existence at the time of the contract of sale, that is those owned or possessed or acquired by the seller at the time of contract of sale. Section 6 में जो है बात लिखी हुई है, वो गुड्स जो कि contract of sale बनते टाइम पर जो है एग्जिस्ट कर रहे हों उस समय, तो उन गुड्स को हम Existing goods बोलते हैं। इसके बाद types of existing goods, specific goods. Specific goods mean goods identified and agreed upon at the time a contract of sale is made. Section 2 clause 14. इसके बाद ascertained goods. Ascertained goods are those goods which are identified in accordance with the agreement after the contract of sale is made. तो contract of sale बनने के बाद जो है जब गुड्स को आइडेंटिफाई कर दिया जाएगा तो उनको हम असर्टेन गुड्स बोलेंगे, लेकिन अगर आइडेंटिफाई नहीं किया गया है तो फिर वो गुड्स हमारे अनसर्टेन गुड्स होंगे। Unascertained goods. Unascertained goods are the goods which are not specifically identified or ascertained at the time of the making of the contract. इसके बाद future goods. Future goods mean goods to be manufactured or produced or acquired by the seller after making the contract of sale. Section 2 clause 6. इसके बाद contingent goods. Contingent goods are the goods the acquisition of which by the seller depends upon an uncertain contingency means uncertain event. कि हो सकता है कि जो सेलर है वो जो है फ्यूचर डेट पर बायर को गुड्स बेच पाए या फिर ना बेच पाए, अनसर्टेन है अभी, तो इसलिए उन गुड्स को हम लोग जो है Contingent goods कहते हैं। ये बात लिखी हुई है सेक्शन 6 क्लॉज 12 में। सो आई होप आपको जो है ये क्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स अच्छी तरह समझ आ गया होगा, और अब जो ये नोट्स हैं आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। अब हम देखते हैं अपनी फोर्थ डेफिनेशन, डिलीवरी। आइए देखते हैं कि डिलीवरी का मतलब क्या होता है। Voluntary transfer of possession from one person to another. Voluntary मतलब खुद से, और ट्रांसफर मतलब तो आगे देना। पोजेशन मतलब क्या होता है? पोजेशन मतलब होता है कस्टडी, इसका मतलब ओनरशिप नहीं होता है। अभी हम जो है एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे इसको। तो अगर कोई पर्सन जो है खुद से किसी गुड का पोजेशन ट्रांसफर कर रहा है दूसरे पर्सन को, तो हम जो है उस एक्ट को क्या बोलते हैं? डिलीवरी। अब आइए अब जो है एक सिंपल एग्जाम्पल से इसको अच्छी तरह समझते हैं। तो देखिए फॉर एग्जाम्पल ए है और बी है। अब ए ने जो है अपनी कार ऑफर करी है बी को, ठीक है, मान लीजिए पाँच लाख रुपए की कार ऑफर करी है, बी एक्सेप्ट कर लेता है, ठीक है, और जो ए है वो इस कार की जो ओनरशिप है किसको दे देता है, बी को दे देता है, ठीक है, और साथ में अपनी कार का पोजेशन भी बी को दे देता है, ओनरशिप प्लस पोजेशन, यानी कि जो कार पहले ए के पास पड़ी हुई थी वो अब जो है उसको बी के पास रखवा देता है। क्यों? क्योंकि बी ने उस कार को खरीद लिया है। तो यहाँ पर कार की ओनरशिप और पोजेशन दोनों चीज़ें जो हैं बी के पास हैं। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि यहाँ पर ए ने जो है अपनी कार की डिलीवरी की है। अब दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, सेम एग्जाम्पल लेते हैं, ए ने अपनी कार ऑफर करी बी को पाँच लाख रुपए की। अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ, जो मिस्टर बी हैं वो जो हैं एडवांस में पाँच लाख रुपए मिस्टर ए को एन ई एफ टी के थ्रू भेज देते हैं। एन ई एफ टी जो है एक बैंकिंग का इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है अकाउंट में फंड ट्रांसफ़र करने का, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिकली वो जो है पाँच लाख रुपए मिस्टर ए के अकाउंट में डाल देते हैं कार के। अब यहाँ पर मिस्टर बी ए से बोलते हैं कि आप पैसे रख लो ये, और जो कार होगी वो मैं तीन दिन बाद आके ले जाऊंगा, आफ्टर थ्री डेज। तब देखिए यहाँ पर मिस्टर बी के पास कार की ओनरशिप तो आ गई, ठीक है, लेकिन क्या हम ये कह सकते हैं कि उनके पास कार का पोजेशन भी है? नहीं। तो यहाँ पर डिलीवरी के डेफिनेशन पर आइए, voluntary transfer of possession from one person to another, कि कोई पर्सन जो है खुद से गुड का पोजेशन ट्रांसफर कर रहा है किसी दूसरे पर्सन को, तो उसको हम जो है डिलीवरी बोलेंगे। तो वैसे तो टेक्निकली यहाँ पर हम लोग ये कहेंगे कि ये डिलीवरी नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पोजेशन को ट्रांसफर नहीं किया गया है। लेकिन अभी जब हम फॉर्म्स ऑफ डिलीवरी पढ़ेंगे तो फिर उसमें हम लोग ये देखेंगे, एक पॉइंट आता है कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी का, जिसका मतलब ये होता है कि गुड्स जो हैं बिना उनका पोजेशन चेंज हुए ही डिलीवर हो चुके हैं। तो ये तो वहां समझेंगे, लेकिन अभी समझ लीजिए ये अभी के लिए जो है डिलीवरी नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो है पोजेशन को ट्रांसफर नहीं किया गया है। तो हम ये नहीं कह सकते कि मिस्टर ए ने जो है अपनी कार बी को डिलीवर कर दी है। तो ये मतलब होता है टर्म डिलीवरी का, voluntary transfer of possession from one person to another. अब हम लोग पढ़ते हैं फॉर्म्स ऑफ डिलीवरी, यानी कि Types of delivery, कि कितने टाइप्स की डिलीवरी होती है। अब इसमें सबसे पहले हमारा एक्चुअल डिलीवरी। एक्चुअल डिलीवरी का मतलब क्या है? Goods are physically delivered to the buyer और पर्सन ऑथराइज बाय बायर। बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे एग्जांपल लिया था ना पहले वाला, ए ने बी को अपनी कार बेची पाँच लाख रुपए में, उसकी ओनरशिप और पोजेशन दोनों जो है बी को मिल गई।
अब ओनरशिप तो पैसे देके मिल गई और जो भी सेल डीड वगैरह बनी होगी उसकी, और जो पोजेशन है वो कैसे मिला? ए ने जो है फिजिकली कार को डिलीवर कर दिया बी के पास। तो यहाँ पर जो डिलीवरी हुई है वो कैसी हुई है? एक्चुअल डिलीवरी। या फिर एक और बढ़िया एग्जांपल आपके रोज़मर्रा की ज़िंदगी से, जैसे कि आप जो है आटा लेने गए, आपने दुकानदार को बोला मुझे दस किलो आटा चाहिए, आपने उसके पैसे दिए जितने का भी था वो, और दस किलो आटा उसने आपको दे दिया, तो वो भी एक एक्चुअल डिलीवरी हुई। क्यों? क्योंकि शॉपकीपर ने आपको फिजिकली जो है गुड्स को डिलीवर कर दिया, कि आपके जो है हाथ में रख दिया गुड्स को लाके फिजिकली, तो उसको हम जो है एक्चुअल डिलीवरी बोलेंगे। बहुत ही सिंपल था ये तो। अब इसमें आपका दूसरा पॉइंट है कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी। अब ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये वाला और एक आपका सिंबॉलिक डिलीवरी, ये दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट है। तो आइए पहले समझते हैं constructive delivery. Delivery is completed without change in possession of goods. Goods का पोजेशन चेंज किए बिना ही जो है डिलीवरी कंप्लीट हो जाती है, जैसे कि हमारे दूसरे केस में हुई थी जो हमने प्रीवियसली एग्जांपल लिया था कि ए ने बी को कार ऑफर करी पाँच लाख रुपए की, बी ने जो है इलेक्ट्रॉनिकली ए के अकाउंट में पैसे डाल दिए, बी के पास कार की ओनरशिप तो आ गई लेकिन उस कार का पोजेशन नहीं आया है, ठीक है। तो यहां पर तीन दिन बाद जो है बी कार को लेने आएगा, तब तक जो ए है वो एज अ बेली कार को होल्ड करके रखेगा, ठीक है। देखिए इसके लिए आपको जो है पहले कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट समझना जरूरी है। जो आपका कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट है ना, वो भी एक टाइप की कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी होती है। कैसे? देखिए फॉर एग्जांपल मान लीजिए एक्स और वाई है, अब एक्स और वाई आपस में दोस्त है। अब जो एक्स है वो जो है आउट ऑफ स्टेशन जा रहा है कुछ दिनों के लिए, तो उसने अपनी कार जो है एक हफ्ते के लिए फॉर वन वीक वाई के पास रखवा दी है और वाई को बोला है कि यार ये मेरी कार है तो तू ख्याल रख लियो इसका, मैं एक हफ्ते के लिए बाहर जा रहा हूँ। तो यहां पर जो कार एक्स ने वाई को दी है उसको हम बोलेंगे कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट, कि आपने जो है अपने गुड्स को बेल कर दिया है किसी को, और बेलमेंट में जो बेल करता है गुड्स को उसको हम बोलते हैं बेलर, यानी कि जिसने हमने गुड्स दिए हैं, और जिसको मिलते हैं गुड्स उसको हम क्या बोलते हैं, बेली, जो कि बेलर के गुड्स का ख्याल रखता है। तो देखिए यहां पर दूसरे एग्जाम्पल में जो ए था उसने जो है ऑलरेडी ओनरशिप ट्रांसफर कर दी बी के पास। कैसे? क्योंकि बी ने जो है पैसे भेज दिए, तो ओनरशिप तो बी के पास चली गई कार की, लेकिन कार की जो पोजेशन है वो अभी भी जो है बी के पास जाना बाकी है, लेकिन ओनरशिप तो चली गई ना, जो कार है वो तो बी की हो गई। तो इसको हम क्या बोलेंगे? कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी, कि बिना पोजेशन चेंज किए बी को जो है ए ने कार बेच दी और अब ए जो है वो तीन दिन तक एज अ बेली कार को अपने पास संभाल के रखेगा, क्योंकि अब वो कार जो है बी की हो चुकी है। अच्छा, यहाँ पर जो है हम लोग एक और एग्जांपल लेते हैं ताकि आपको कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी और अच्छे से क्लियर हो जाए। आपने एक टर्म सुनी होगी, गुड्स सेंट ऑन सेल और रिटर्न बेसिस, ये आपने जो है वहां सुना होगा अकाउंट्स में, है ना, बोलते हैं ना goods sent on approval basis, तो वो यही है सेल और रिटर्न बेसिस। आप इसको बोल सकते हैं goods sent on approval basis. इसमें क्या होता है कि जो सेलर है वो जो है बायर के पास अपने कुछ गुड्स भेजता है, अगर वो गुड्स पसंद आ जाते हैं बायर को तो फिर वो जो है उनको अपने पास ही रख लेता है और जो भी प्राइस होता है वो फिर बायर पे कर देता है सेलर को। तो देखिए फॉर एग्जांपल ए है और बी है। ए ने अपने कुछ गुड्स जो हैं बी के पास भेजे हैं। वो उससे कहते हैं कि जी आपके पास जो है वन वीक का टाइम है, इन गुड्स को आप यूज़ करके देख लो, अगर आपको अच्छे लगते हैं तो फिर जो भी इनके पैसे होंगे आप दे देना, वरना वापस कर देना। बी कहता है ठीक है। अब एक हफ्ते बाद जो बी है वो जो है अपनी अप्रूवल भेज देता है ए के पास, कहता है मुझको गुड्स अच्छे लगे और मैं जो है इनको एक्सेप्ट कर रहा हूँ। तो जो भी प्राइस होता है वो ए बी से मांगता है और बी जो है जो भी प्राइस होता है, जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए दस हज़ार रुपये गुड्स थे तो वो दस हज़ार रुपये जो है ए को दे देता है। अब देखिए यहाँ पर गुड्स का जो पोजीशन था वो ऑलरेडी बी के पास ही था, लेकिन आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि सर ए ने तो पहले ही डिलीवर नहीं कर दिए थे गुड्स बी के पास अप्रूवल बेसिस पर, तो आप कैसे कह सकते हैं कि यहाँ पे कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी हुई है कि बिना पोजीशन चेंज हुए जो है बी के पास गुड्स चले गए हैं। देखिए जब ए ने गुड्स को सेल और रिटर्न बेसिस पर बी के पास भेजा था तब उस समय contract of sale नहीं बना था। Contract of sale कब बनता है? जब सामने वाली पार्टी जो है अपनी एक्सेप्टेंस दे दे उन गुड्स को लेके। indian contract act में आप लोगों ने यही पढ़ा था ना कि कॉन्ट्रैक्ट कैसे बनता है, जब कोई ऑफर देता है और सामने वाला पर्सन एक्सेप्ट करता है और उसमें कंसिडरेशन वगैरह जो भी लगती है, ठीक है, तो उन सब चीजों के बाद जो है कॉन्ट्रैक्ट बनता है। तो ये भी तो एक कॉन्ट्रैक्ट ही है सेल का। इसमें जब तक बी गुड्स को एक्सेप्ट नहीं करेगा तब तक contract of sale कैसे बनेगा। तो जब ए ने अप्रूवल बेसिस पर बी के पास गुड्स भेजे, तब उस समय contract of sale नहीं बना था। Contract of sale कब बना? जब बी ने अपनी अप्रूवल भेज दी थी, तब उसके बाद जाके जो है contract of sale बना। तो देखिए यहां पर contract of sale बनने के बाद आपको देखना है कि क्या बिना पोजीशन चेंज हुए गुड्स डिलीवर हुए हैं या फिर नहीं हुए हैं, है ना। तो अब यहां पर देखा जाए जब अप्रूवल मिल गई ए को बी से तो contract of sale बन गया पूरा, बी ने पैसे वैसे सब भिजवा दिए। तो यहां पर अब बिना पोजीशन चेंज हुए गुड्स जो है बी को डिलीवर हो चुके हैं। तो यहां पर भी हम कह सकते हैं कि कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी हुई है बी को, यानी कि जो हमारा ये केस है ये भी एक जो है कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी का ही केस है। और हाँ, इस चैप्टर में हम लोग जो है आगे चल के सेल और रिटर्न बेसिस के बारे में अलग से भी पढ़ेंगे। अब इसके बाद है हमारा इसमें तीसरा सिंबॉलिक डिलीवरी। इसका मतलब क्या होता है? Means of obtaining possession of goods is delivered, मतलब जिस तरीके से मींस ऑफ ऑब्टेनिंग पोजेशन, कि जिस तरीके से आप गुड्स का पोजेशन ऑब्टेन करोगे, आपने जो है बीइंग अ सेलर उस तरीके को ही आपने डिलीवर कर दिया, उस तरीके को ही आपने डिलीवर कर दिया। सर कुछ समझ नहीं आया कि तरीका कैसे डिलीवर हो सकता है, तो आइए एक एग्जांपल देखते हैं ताकि हमको ये टर्म जो है और क्लियर हो जाए। तो देखिए फॉर एग्जांपल जैसे कि एक फेमस रेस्टोरेंट है हल्दीराम, आप हल्दीराम गए कुछ खाने पीने, अब आपने वहां से जो है एक मिठाई खरीदी, स्वीट खरीदी, ठीक है। अब स्वीट थी उसका रेट था नौ सौ रुपये किलो का, तो आपने जो है काउंटर के ऊपर नौ सौ रुपये पे कर दिए, ठीक है। और जो काउंटर पे शख्स था उसने जो है आपको एक टिकट दी, एक टिकट टाइप जो है पर्ची दी आपको। अब जब आप उस टिकट को जो भी वहां पे दूसरा काउंटर था स्वीट का, वहां पर जब आप इसको शो करोगे तो फिर आपको जो है स्वीट पैक होके मिल जाएगी। तो यहाँ पर जब वो टिकट दी गई आपको, तो वो टिकट क्या है, एक टाइप की सिंबॉलिक डिलीवरी है कि जब आप इस टिकट को वहां दिखा दोगे मिठाई वाले के पास, जो भी वहां पर काउंटर के पास था, तो फिर वो आपको जो है इस टिकट के बदले मिठाई दे देगा। तो यानी कि जो यहाँ पे टिकट है वो क्या है, means of obtaining possession of sweet, यानी कि उस मिठाई का पोजेशन लेने का एक तरीका था वो टिकट, उस तरीके को ही उस काउंटर वाले ने आपको डिलीवर कर दिया, तो इसको हम बोलते हैं सिंबॉलिक डिलीवरी। इसका एक और एग्जांपल लेते हैं, सबसे बढ़िया एग्जांपल है इसका रेलवे रिसीट का।
Railway receipt. Sir railway receipt कैसे जो है सिंबॉलिक डिलीवरी हो सकती है? देखिए फॉर एग्जांपल ए है, अब ए जो है दिल्ली में रहता है और जो बी है वो रहता है मुंबई में। अब जो ए है वो कुछ गुड्स जो हैं बी को भेजता है, कैसे भेजता है? रेलवे के थ्रू भेजता है, ठीक है। तो ए ने जब गुड्स रेलवे के थ्रू भिजवाए तो उसको जो है एक रेलवे रिसीट मिली जो कि वो बी को भेज देता है। कैसे भेजता है? देखिए पहले तो फोन वगैरह था नहीं, ना ही व्हाट्सएप वगैरह था, ना ही कुछ था, तो या तो लेटर पोस्ट कर दो इसका रेलवे रिसीट का, या फिर आजकल तो व्हाट्सएप पे फोटो खींचो और उसको भेज दो, तो उससे भी जो है काम बन जाता है। तो ए ने जो है रेलवे रिसीट बी को भेज दी और बी को बोला कि जो रेलवे एडमिनिस्ट्रेशन होगा उसको जाकर जो है ये रिसीट दिखा देना तो आपको जो है गुड्स मिल जाएंगे। तो यहाँ पर जो रेलवे रिसीट है वो क्या है, एक मीन्स है गुड्स का पोजेशन ऑब्टेन करने का, जो कि ए ने बी को डिलीवर कर दिया है। तो यहाँ पर जो रेलवे रिसीट है वो क्या हुई, एक सिंबॉलिक डिलीवरी हुई कि उसको दिखाकर जो है बी को गुड्स का पोजेशन मिल जाएगा जो भी ए ने भेजे हैं। चलिए एक बार जो है यहाँ से रीड कर लेते हैं वही सब चीज़ें जो कि हमने अभी डिस्कस करी हैं। Delivery means the voluntary transfer of possession from one person to another, ये बात लिखी हुई है सेक्शन टू क्लॉज टू में। The delivery of goods may be made by doing anything which has the effect of putting the goods in possession of the buyer or any person authorized to hold them on his behalf. तो गुड्स की डिलीवरी कैसे की जा सकती है? कोई भी ऐसा एक्ट करके जिससे कि गुड्स का जो पोजेशन है वो जो है बायर के पास चला जाए या फिर किसी ऐसे पर्सन के पास चला जाए जिसको बायर ने ऑथराइज कर रखा हो गुड्स को उसके बिहाफ पर होल्ड करने के लिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल बायर का एजेंट, अगर आप जो है बायर के एजेंट को गुड्स का पोजेशन दे देते हो तो भी यही माना जाएगा कि गुड्स को डिलीवर कर दिया गया है बायर के पास। इसके बाद है फॉर्म्स ऑफ डिलीवरी, यानी कि types of delivery. Actual delivery, when the goods are physically delivered to the buyer, it is known as the actual delivery. Actual delivery takes place when the seller transfers the physical possession of the goods to the buyer or to a third person authorized to hold goods on behalf of the buyer. इसके बाद है constructive delivery, when it is effected without any change in the custody or actual possession of the thing as in the case of delivery by attornment, यानी कि एक्नॉलेजमेंट, कि आप जो है बायर को बता दो कि जो गुड्स हैं उनकी ओनरशिप आपकी हो चुकी है और मैं जो है अब आपके गुड्स को अपने बिहाफ पे होल्ड करके बैठा हुआ हूं। तो अगर आप एक्नॉलेजमेंट यानी कि उसकी नॉलेज में बात डाल दो कि गुड्स उसके हो चुके हैं तो भी उसको जो है कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी बोला गया है।
Constructive delivery takes place when a person in possession of the goods belonging to the seller acknowledges to the buyer that he holds the goods on the buyer's behalf. इसके बाद है symbolic delivery. When there is a delivery of a thing in token of a transfer of something else, that is delivery of goods in the course of transit may be made by handing over the documents of title to goods like the bill of lading or railway receipt or delivery orders or the key of a warehouse containing the goods is handed over to the buyer. तो अगर आप जो है कोई भी रेलवे रिसीट वगैरह, बिल ऑफ लेडिंग हो गया, कोई डिलीवरी ऑर्डर हो गया या फिर वेयरहाउस की चाबी हो गई, वो अगर आप दे दो, यानी कि जो वो एक चीज है जिसके थ्रू जो है गुड्स का पोजेशन ऑब्टेन किया जा सकता है, अगर आप वो तरीका या फिर जो चीज है उसको डिलीवर कर दो किसको, बायर को, तो उसको जो है सिंबॉलिक डिलीवरी बोला गया है। अब हमारी जो है कुछ आखिरी की कुछ डेफिनेशन बची हुई है, आइए उनको भी डिस्कस करके ख़त्म करते हैं। तो हमारा इसमें फिफ्थ पॉइंट है अब document of title to goods. तो document of title to goods इसका क्या मतलब है? देखिए हम यहाँ पर जो है दो टर्म्स के बीच का डिफरेंस समझेंगे। एक तो है हमारा document of title to goods और एक है हमारा document showing title to goods. तो सबसे पहले समझते हैं document of title to goods को। देखिए, when ownership of goods is transferred by mere delivery through a document. Document of title to goods का मतलब क्या है? कोई ऐसा डॉक्यूमेंट जिसको अगर आप सिर्फ डिलीवर कर दो तो गुड्स की जो ओनरशिप है वो ट्रांसफर हो जाएगी। और इसके बाद हमारा document showing title to goods. When ownership of goods is not transferred by mere delivery, कोई ऐसा डॉक्यूमेंट जिसको सिर्फ डिलीवर करने से जो है गुड्स की ओनरशिप ट्रांसफर नहीं होगी। आइए इसके रिगार्डिंग जो है एक एग्जांपल देखते हैं, फिर आपको जो है दोनों के दोनों टर्म्स के बीच का डिफरेंस क्लियर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर जो है हम लोग दो टर्म्स लेंगे, एक है शेयर सर्टिफिकेट और दूसरा है हमारा शेयर वारंट। इन दोनों से हम लोग समझेंगे कि document of title to goods क्या होता है, document showing title to goods क्या होता है। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं, जो आपका शेयर सर्टिफिकेट है वो आपका होता है document showing title to goods, और जो आपका शेयर वारंट होता है वो क्या होता है, document of title to goods. अब समझते हैं कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है, कि इन दोनों में ऐसा क्या डिफरेंस है कि इनको ये अलग-अलग डॉक्यूमेंट माना गया है। एक को माना गया है document showing title to goods, एक को माना गया है document of title to goods. तो ध्यान से सुनिए, जो आपका शेयर सर्टिफिकेट होता है वो एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसके ऊपर आपका नाम लिखा होता है और ये लिखा होता है कि आपने कितने शेयर्स खरीदे हैं कंपनी के। आज के टाइम में तो शेयर सर्टिफिकेट नहीं होता है, क्यों? क्योंकि आज के टाइम में आपका डीमैट अकाउंट होता है। डीमैट अकाउंट में शेयर जो हैं वो इलेक्ट्रॉनिकली मेंटेन किए जाते हैं। जैसे ही आप पैसे देते हो उसी समय तुरंत ही जो है शेयर्स उतने क्रेडिट हो जाते हैं। लेकिन पहले क्या होता था, जब डीमैट अकाउंट नहीं होता था, मान लीजिए आपने जो है रिलायंस के हज़ार शेयर्स खरीदे हैं, तो जो कंपनी होगी वो आपको जो है एक सर्टिफिकेट देगी जिसको हम बोलेंगे शेयर सर्टिफिकेट, और उस शेयर सर्टिफिकेट के ऊपर जो है कंपनी का नाम लिखा होगा और आपका नाम लिखा होगा कि आपने जो है, जो आप शेयर होल्डर हो कंपनी के, आपने जो है रिलायंस के कितने शेयर खरीदे हैं, हज़ार खरीदे हों, दो हज़ार खरीदे हों, तो जितने भी खरीदे होंगे उतने नंबर ऑफ शेयर्स लिख दिए जाएंगे। अब देखिए, जो वो शेयर सर्टिफिकेट है वो आपके नाम का है, वो आपका जो है हजार शेयर्स के ऊपर टाइटल शो कर रहा है, तभी यहाँ पे बोला गया है document showing title to goods. अब वापस से जो है प्रोविजन पे आइए। When ownership of goods is not transferred by mere delivery, document showing title to goods का मतलब क्या है, जब आप जो है सिर्फ उस डॉक्यूमेंट को डिलीवर करके ओनरशिप ट्रांसफर नहीं कर सकते। देखिए, जो शेयर सर्टिफिकेट होता है उसके ऊपर आपका नाम लिखा होता है। अगर आप उस सर्टिफिकेट को किसी को ऐसे ही डिलीवर भी कर दें तो भी उसके पास उन हजार शेयर्स की ओनरशिप नहीं आ जाएगी। क्यों? क्योंकि अभी भी सर्टिफिकेट के ऊपर आपका नाम लिखा हुआ है। तो फिर सर हम जो है ओनरशिप कैसे ट्रांसफर कर सकते हैं ऐसे केसेस में? देखिए, अगर आपको शेयर सर्टिफिकेट के ऊपर नाम चेंज करवाना है, यानी कि किसी और की ओनरशिप डलवानी है उन शेयर्स को लेके, तो आपको पहले जो है रिलायंस में एप्लीकेशन डालनी पड़ेगी, क्योंकि आपने उसी कंपनी के शेयर खरीदे हैं, है ना। तो जिस भी कंपनी खरीदोगे उस कंपनी में एप्लीकेशन डाल दो, फिर कंपनी जो है एप्लीकेशन को चेक करेगी, आपका शेयर सर्टिफिकेट जो होगा उसके लिए आपको बोलेगी कि आप उसको सरेंडर करो। फिर कंपनी जो है वो जो है शेयर सर्टिफिकेट नया इशू करेगी उस पर्सन को जिसको आप ट्रांसफर करना चाहते हो अपने शेयर्स, फिर उसका नाम लिख दिया जाएगा। तो थोड़ा जो है लेंदी प्रोसेस हो जाता है वो, ठीक है। लेकिन मेन यहाँ पे क्रक्स क्या है, when ownership of goods is not transferred by mere delivery, सिर्फ डिलीवरी के थ्रू आप जो है अपनी ओनरशिप ट्रांसफर नहीं कर सकते, आपको जो है एक प्रॉपर जो भी स्पेसिफाइड प्रोसेस है वो फॉलो करना पड़ेगा। तो ऐसे डॉक्यूमेंट्स को हम बोलते हैं document showing title to goods. अब बात करते हैं शेयर वारंट की।
शेयर वारंट आपका होता है document of title to goods. अब देखिए, जो आपका शेयर सर्टिफिकेट होता है उसके अपोजिट में होता है शेयर वारंट। शेयर वारंट के ऊपर नंबर ऑफ शेयर्स लिखे होंगे कि रिलायंस के हजार शेयर्स कैरी करता है ये शेयर वारंट, लेकिन वो किसके नाम का है उसका नाम नहीं लिखा होता। यानी कि आप कह सकते हो जो आपका शेयर वारंट होता है वो एक आपका बेरर डॉक्यूमेंट होता है कि किसी का नाम नहीं लिखा होगा उसके ऊपर, लेकिन जो भी पर्सन होल्ड कर रहा होगा उस वारंट को, तो वो जो है उन हजार शेयर्स का होल्डर बन जाएगा। ठीक है, तो आपका शेयर वारंट क्या होता है? Document of title to goods, कि गुड्स का टाइटल जो है वो शो करते हैं डॉक्यूमेंट्स, कि जो भी होल्ड कर रहा होगा उन गुड्स को वो गुड्स उसके हो जाएंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल मिस्टर एक्स हैं। अब मिस्टर एक्स के पास जो है रिलायंस का एक शेयर वारंट है जिसके थ्रू उन्होंने जो है हजार शेयर्स खरीदे थे। ठीक है, अब क्या है, ये शेयर वारंट है, यानी कि इसके ऊपर नंबर ऑफ शेयर्स तो लिखे हुए हैं लेकिन मिस्टर एक्स का नाम नहीं लिखा हुआ। तो अभी तो मिस्टर एक्स जो हैं इस वारंट को होल्ड कर रहे हैं, तो यानी कि उन हजार शेयर्स को कौन होल्ड कर रहा है? Mister X. लेकिन अगर मिस्टर एक्स चाहें तो मिस्टर वाई को जो है ये शेयर बेच सकते हैं। कैसे? By mere delivery. देखिए इसमें जो है शेयर सर्टिफिकेट जैसा लंबा चौड़ा प्रोसेस करने की जरूरत नहीं है। जो मिस्टर वाई होंगे वो हजार शेयर के पैसे मिस्टर एक्स को दे देंगे और बदले में मिस्टर एक्स जो है बस ये शेयर वारंट जो है ऐसे ही डिलीवरी करके जो है मिस्टर वाई को दे देंगे। तो शेयर वारंट को हम क्या बोलते हैं? Document of title to goods. और हाँ, हमने जो है पिछली वीडियो में जब सिंबॉलिक डिलीवरी समझा था तो उसमें हमने क्या समझा था? रेलवे रिसीट, कि अगर रेलवे रिसीट होती है तो उसको सिंबॉलिक डिलीवरी बोलते हैं। तो जो आपकी रेलवे रिसीट है वो भी क्या है एक, बताइए? बिल्कुल सही, वो भी एक document of title to goods है। जैसे कि हमने एग्जांपल लिया था वहां पे कि मिस्टर ए ने जो है मिस्टर बी को गुड्स सेंड किए हैं रेलवे के थ्रू। मिस्टर ए दिल्ली में रहते हैं और मिस्टर बी मुंबई में रहते हैं। तो रेलवे एडमिनिस्ट्रेशन वालों ने जो है मिस्टर ए को रेलवे रिसीट दी उनके गुड्स को भिजवाने के लिए। वो रेलवे रिसीट जो है बाय पोस्ट मिस्टर बी को जो है मिस्टर ए ने भेजी और बोला ये रेलवे रिसीट दिखा दोगे तो फिर गुड्स आपको मिल जाएंगे। तो रेलवे रिसीट दिखाकर यानी कि जस्ट बाय मेयर डिलीवरी अगर जो मिस्टर बी हैं वो जो है गुड्स का पोजेशन ले लेते हैं तो उसको सिंबॉलिक डिलीवरी तो बोलते हैं, लेकिन उसको और क्या बोलते हैं? Document of title to goods. कि ये जो डॉक्यूमेंट है रेलवे रिसीट वाला, इसको बस डिलीवर करते ही जो है गुड्स की ओनरशिप मिस्टर बी के पास जा रही है। तो ये होता है आपका document of title to goods और document showing title to goods के बीच का डिफरेंस।
इसके बाद हमारी अगली डेफिनेशन Mercantile agent. अब जितनी भी डेफिनेशन है सब सिंपल ही है। Mercantile agent क्या होता है? An agent who has the authority to sell goods और consign goods for the purpose of sale in ordinary course of business. एक ऐसा पर्सन जिसको आपने अपना एज एन एजेंट अपॉइंट किया है और उसको आपने जो है अथॉरिटी दी है कि वो जो है आपके गुड्स को बेच सकता है या फिर आपके गुड्स को सेल करने के लिए कंसाइन कर सकता है किसी को भी ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक पर्सन है मिस्टर ए, दूसरे हैं मिस्टर बी। अब मिस्टर ए को जो है गुड्स बेचने हैं मिस्टर बी को, लेकिन मिस्टर ए के पास जो है टाइम नहीं है कि वो जो है सारी फॉर्मेलिटीज़ करे गुड्स को बेचने की मिस्टर बी को। तो मिस्टर ए जो है एक पर्सन है दूसरा मिस्टर सी, इसको अपना एज एन एजेंट अपॉइंट करते हैं और इसको अथॉरिटी देते हैं कि जो भी मेरे पास गुड्स हैं वो जो है सब के सब मिस्टर बी को बेचाओ। तो यहाँ पर जो सी है वो क्या हुआ आपका Mercantile agent. आप इसको सिंपल लैंग्वेज में बिजनेस एजेंट भी बोल सकते हैं, क्योंकि मिस्टर ए जो काम मिस्टर सी को करने को कह रहे हैं वो जो है ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में है। ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस का मतलब क्या है? जो डेली रूटीन के बिजनेसेस आपके होते हैं, ठीक है। या फिर consign goods for purpose of sale, इसका मतलब क्या है? देखिए मिस्टर सी जो है वो एजेंट तो है मिस्टर ए के, लेकिन मिस्टर सी के पास कुछ और काम भी है, तो वो डायरेक्टली जाके नहीं बेच सकते मिस्टर बी को। तो मिस्टर सी क्या करते हैं, वो जो है कोई दूसरा पर्सन है मिस्टर डी, जो कि मिस्टर बी के पास ही रहता है, उसको जो है गुड्स कंसाइन कर देते हैं। क्या कर देते हैं? कंसाइन, यानी कि उसको गुड्स भिजवा देते हैं और बोलते हैं कि मिस्टर बी को जाके गुड्स डिलीवर कराओ और वो जो भी पैसे देंगे तो लाकर मुझको दे देना। ऐसा मिस्टर सी मिस्टर डी को कहते हैं। तो यहाँ पर भी मिस्टर सी जो हैं वो एक Mercantile agent की तरह ही काम कर रहे हैं। इसके बाद हमारी अगली डेफिनेशन Property. Property का मतलब होता है ओनरशिप इन गुड्स, ओनरशिप और जनरल Property इन गुड्स। जैसे कि फॉर एग्जांपल मिस्टर ए ने अपने गुड्स जो हैं मिस्टर बी को बेच दिए, तो हम ये कह सकते हैं कि property in goods has been transferred to mister B, यानी कि जो ओनरशिप पहले मिस्टर ए के पास थी गुड्स की, वो ओनरशिप जो है अब मिस्टर बी के पास ट्रांसफर हो चुकी है। तो सिंपल भाषा में क्या कहेंगे कि अगर आपका कोई ओनरशिप है किसी भी गुड्स में तो उसको हम जो है Property कहते हैं आपकी, कि वो जो गुड्स है वो आपकी एक जनरल Property है।
इसके बाद इसमें दूसरा पॉइंट हमारा contract of sale property in goods must be transferred to the buyer. देखिए कोई भी जो contract of sale बनता है उस कॉन्ट्रैक्ट के अंडर जो है गुड्स की Property यानी कि गुड्स की जो ओनरशिप है वो जो है बायर के पास ट्रांसफर होनी चाहिए। अगर वो बायर के पास ट्रांसफर नहीं हुई फिर वो contract of sale जो है आपका वॉइड हो जाएगा। अच्छा देखिए यहाँ पर जो है आपकी दो टर्म्स आती है, एक तो आती है आपकी जनरल Property की। इसका मतलब क्या है, देखिए अगर मेरी कार है तो मैं ये कह सकता हूँ कि मेरी जनरल Property है कार में, कि मेरी ओनरशिप है कार में। और एक दूसरा टर्म आता है आपका स्पेशल Property का। अब सर ये स्पेशल Property क्या होती है, देखिए एक एग्जाम्पल से जो है इन दोनों के बीच का डिफरेंस समझते हैं। तो देखिए फॉर एग्जाम्पल मिस्टर ए हैं, मिस्टर ए ने जो है मिस्टर बी से पचास हजार रुपये लिए हैं, ठीक है। लेकिन मिस्टर बी ने मिस्टर ए से बोला कि मैं ऐसे ही पचास हज़ार रुपये नहीं दूंगा, आपको जो है कुछ गिरवी रखना पड़ेगा। तो मिस्टर ए ने पचास हज़ार रुपये का गोल्ड जो है अपना प्लेज कर दिया मिस्टर बी के पास, यानी कि गिरवी रख दिया। अब देखिए यहाँ पर जो गोल्ड है उसकी ओनरशिप जो है वो तो मिस्टर ए के पास है, यानी कि आप ये कह सकते हो गोल्ड की जो जनरल Property है वो मिस्टर ए के पास है, लेकिन गोल्ड की जो स्पेशल Property है वो जो है मिस्टर बी के पास है। सर स्पेशल Property कैसे, देखिए मिस्टर बी का मिस्टर ए के गोल्ड में क्यों इंटरेस्ट है, क्योंकि उन्होंने जो है उस गोल्ड को पचास हजार रुपये के गेन्स में लिया था। उन्होंने मिस्टर ए को पचास हजार रुपये दिए थे और मिस्टर ए ने बदले में जो है गिरवी रखवाया था उस गोल्ड को। कल को अगर मिस्टर ए डिफॉल्ट कर जाते हैं पेमेंट करने में, फिर मिस्टर बी जो है उस गोल्ड को बेच के अपने पैसे रिकवर कर सकते हैं और इससे ज्यादा कोई इंटरेस्ट नहीं है उनका गोल्ड में, उनकी ओनरशिप भी नहीं है, लेकिन फिर भी उनका इंटरेस्ट तो है गोल्ड में। और वो क्यों है, क्योंकि उन्होंने जो है लोन दिया है मिस्टर ए को उस वजह से। तो इसलिए हम लोग ये कहेंगे कि गोल्ड में जनरल Property तो नहीं है मिस्टर बी की, मिस्टर बी की ओनरशिप नहीं है गोल्ड में, लेकिन उनकी एक स्पेशल Property है गोल्ड में। क्यों? क्योंकि उनका इंटरेस्ट है उस गोल्ड में जो भी उन्होंने लोन दिया है पचास हजार रुपये का उसके बदले में। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट Insolvent. Insolvent को हिंदी में कहते हैं कि किसी का दिवालिया निकल गया, दिवालिया हो गया बंदा। A person not able to pay debts in ordinary course of business और can not pay debts which are due. देखिए अगर कोई पर्सन अपने डेट्स को पे नहीं कर पाता है तो फिर उसको जो है Insolvent बोलते हैं कि ये बंदा अब अपने डेट्स को पे नहीं कर सकता। तो वो जो है कोर्ट में अप्लाई करेगा और कोर्ट जो है सारी इन्वेस्टिगेशन करवाने के बाद उस पर्सन को Insolvent डिक्लेयर कर देगा कि कोर्ट को पता लग जाए कि हाँ ये जो पर्सन है अब अपने डेट्स को बिल्कुल पे नहीं कर सकता, तो उसको Insolvent डिक्लेयर कर दो। या फिर can not pay debts which are due, जो हमारे डेट्स हैं वो ड्यू हो चुके हैं और सामने वाला पर्सन जो है अब उन डेट्स को टाइम पर पे नहीं कर पा रहा है, तो उसको हम Insolvent बोलेंगे। और इनफैक्ट अगर ड्यू नहीं भी हुए हैं और हमको लगता है कि वो पर्सन पे ही नहीं कर पाएगा तो भी वो Insolvent है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मिस्टर ए ने जो है मिस्टर बी को तीस हजार रुपये दिए, ठीक है। अब मिस्टर बी जो है Insolvent डिक्लेयर हो गए। अब लेकिन तीन महीने बाद जो है मिस्टर ए को पैसे लेने थे मिस्टर बी से, लेकिन मिस्टर बी तो अभी Insolvent डिक्लेयर हो गए, तो अभी मिस्टर ए का डेट जो है वो ड्यू नहीं हुआ है, लेकिन उनको पता है कि मिस्टर बी डेट को पे नहीं कर पाएंगे उनके, क्योंकि वो Insolvent डिक्लेयर हो चुके हैं। तो कोई भी व्यक्ति अगर अपने डेट्स को ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में पे नहीं कर पाता तो फिर उसको हम क्या बोलते हैं, Insolvent. इसके बाद हमारा इसमें last point price, money consideration for sale of goods. देखिए सेलर जो भी गुड्स बायर को बेच रहा है और गुड्स बेचने के बदले में सेलर को जो पैसे मिल रहे हैं बायर से, उसको हम जो है प्राइस बोलेंगे गुड्स का। फॉर एग्जांपल मिस्टर ए ने जो है अपनी कार बेची मिस्टर बी को पाँच लाख रुपए की, तो वो जो पाँच लाख रुपए है वो जो है आपका प्राइस है, ठीक है, कि गुड्स के बदले में जो भी मनी कंसिडरेशन आपको मिल रही है उसको हम जो है गुड्स का प्राइस बोलेंगे। तो आइए एक बार जो है हमने अभी तक जो भी समझा है यहाँ से उसको रीड कर लेते हैं। Document of title to goods, section 2 clause 14. Document of title to goods includes the bill of lading, dock warrant, warehouse keeper certificate, wharfinger certificate. Wharfinger कौन होता है? देखिए वॉर्फ मतलब क्या होता है कि ऐसी जगह जहां पर जो शिप है वो आपका लोड अनलोड होता है, तो उस जगह का जो भी इंचार्ज होगा उसको हम बोलेंगे वॉर्फिंगर, ठीक है। Railway receipt, multi modal transport document, warrant or order for the delivery of goods and any other document used in the ordinary course of business as the proof of the possession or control of goods or is for authorizing or purporting to authorize either by endorsement or by delivery the possessor of the document to transfer or receive goods thereby represented. तो document of title to goods का मतलब कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट जिसको सिर्फ डिलीवर करते ही जो है गुड्स का पोजेशन आपके पास आ जाए। इसके बाद mercantile agent, section 2 clause 9. It means an agent who in the customary course of business has as such agent the authority to sell goods or to consign goods for the purpose of sale or to buy goods or to raise money on the security of the goods.
तो अगर कोई भी ऐसा पर्सन जिसको आपने अपना एज एन एजेंट अपॉइंट किया है और वो जो है ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में उसको अथॉरिटी दिया आपने कि वो जो है गुड्स को खरीद बेच सकता है या फिर गुड्स को कंसाइन कर सकता है सेल या फिर खरीदने के पर्पस के लिए, ठीक है, या फिर वो जो है अगर गुड्स की सिक्योरिटी के ऊपर जो है पैसे रेस करता है तो हम जो है उस एजेंट को क्या बोलेंगे, Mercantile agent या फिर सिंपल लैंग्वेज में बिजनेस एजेंट। इसके बाद है property, section 2 clause 11। Property means ownership और general property. In every contract of sale the ownership of goods must be transferred by the seller to the buyer or there should be an agreement by the seller to transfer the ownership to the buyer. तो या तो contract of sale बना है तो फिर सेलर को जो है गुड्स की ओनरशिप बायर को ट्रांसफर करनी पड़ेगी, या फिर अगर एग्रीमेंट टू सेल बना है तो फिर एक फ्यूचर डेट पर जो है सेलर को ओनरशिप ट्रांसफर करनी पड़ेगी बायर को गुड्स की। It means the general property and not merely a special property. और दोनों के बीच का डिफरेंस हम लोग ऑलरेडी समझ चुके हैं। इसके बाद insolvent, section 2 clause 8, a person is said to be insolvent when he ceases to pay his debts in the ordinary course of business or cannot pay his debts as they become due, whether he has committed an act of insolvency or not. इसके बाद है price, section 2 clause 10। Price means the money consideration for a sale of goods. It is the value of goods expressed in monetary terms. Price का मतलब क्या होता है कि वो गुड्स की वैल्यू को मॉनेटरी टर्म्स में दिखाता है। It is the essential requirement to make a contract of sale of goods. और बिना प्राइस के जो है, बिना मनी कंसिडरेशन के contract of sale of goods बन ही नहीं सकता। सो आई होप आप लोगों के सारे के सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे और अब जो ये नोट्स हैं आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। चलिए अब हम लोग देखते हैं अपना next topic, sale and agreement to sell. इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है, क्या इनका मीनिंग होता है, तो वो सब हम लोग जो है इस वीडियो में पढ़ेंगे। अब देखिए, हमने जो है थोड़ा बहुत इसके बारे में क्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स में पढ़ लिया था। जब हम लोगों ने वहां पर फ्यूचर गुड्स और Contingent goods के बारे में पढ़ा था तो हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था कि जो ऐसे टाइप के गुड्स का एग्रीमेंट होता है वो हमेशा एग्रीमेंट टू सेल होता है, इसमें सेल नहीं होती गुड्स की। देखिए, अगर कहीं पर लिखा हुआ है गुड्स की सेल हुई है, उसका मतलब ये है कि सेलर ने गुड्स की ओनरशिप को इमीडिएटली बायर के पास ट्रांसफर कर दिया है। लेकिन एग्रीमेंट टू सेल में क्या होता है, बायर और सेलर के बीच जो है एग्रीमेंट आज बन चुका है गुड्स को बेचने का, लेकिन गुड्स की जो ओनरशिप है वो फ्यूचर डेट पर बायर के पास जाएगी। तो आइए देखते हैं कि क्या-क्या पॉइंट्स इसमें लिखे हुए हैं। तो बहुत ही सिंपल टॉपिक है और बहुत थोड़े से ही पॉइंट्स है। इसमें जो मेन पॉइंट है हमारा वो इसका डिफरेंस का है कि सेल और एग्रीमेंट टू सेल के बीच डिफरेंस क्या होता है, तो वो हम लोग जो है अभी थोड़ी देर बाद समझेंगे। पहले ये दो पॉइंट्स देख लेते हैं। देखिए, जो भी contract of sale बनता है बायर और सेलर के बीच, तो उसमें जो है हमारे दो सिचुएशंस हैं। देखिए, जो भी contract of sale बना है बायर और सेलर के बीच में, अगर उसमें इमीडिएटली जो है जो गुड्स की Property है यानी कि गुड्स की जो ओनरशिप है वो जो है बायर के पास ट्रांसफर हो जाएगी, property in goods transfer to buyer, तो उसको हम बोल देंगे सेल, कि गुड्स की जो है सेल हो गई है बायर को। अब इसमें दूसरी सिचुएशन क्या है, अगर Property इन गुड्स जो है यानी गुड्स की ओनरशिप वो जो है बायर को किसी फ्यूचर टाइम पर ट्रांसफर होगी या फिर कोई कंडीशन फुलफिल पहले करनी पड़ेगी बायर को तभी ट्रांसफर होगी, तो फिर उसको हम जो है एग्रीमेंट टू सेल कहते हैं। Property in goods transfer to buyer at a future time और some condition to be fulfilled is called as agreement to sell. तो मोस्टली हम लोग जो है इसमें यही कंसिडर करते हैं कि जो ओनरशिप होगी वो जो है फ्यूचर टाइम पर आएगी, क्योंकि जो एक कंडीशन वाला पॉइंट है ना, कई बार इसमें ये भी होता है कि बायर अगर उसी समय कंडीशन को फुलफिल कर दे, जैसे कि सेलर जो है वो कह दे कि जी पहले एडवांस दे दो उसके बाद ही मैं गुड्स दूंगा आपको, तो एडवांस वो उसी समय दे दे, तो कंडीशन उसी समय फुलफिल हो गई, ओनरशिप भी उसी समय आ गई। तो इसमें जो है इस पॉइंट को थोड़ी तरजीह कम दी जाती है, ज्यादातर जो है इस पॉइंट को कंसिडर किया जाता है फ्यूचर टाइम वाले पॉइंट को, कि अगर फ्यूचर टाइम पर जो है बायर के पास ओनरशिप आएगी गुड्स की, तो ऐसे एग्रीमेंट को हम जो है एग्रीमेंट टू सेल कहते हैं। और सेल कब बोलेंगे, जब बायर के पास Property इन गुड्स ट्रांसफर हो जाएगी। इसके बाद इसमें दूसरा पॉइंट हमारा, when the time period expires or conditions are fulfilled, agreement to sell becomes sale। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका। देखिए, जो आपका एग्रीमेंट टू सेल बना है उसमें जो है बायर और सेलर ने आज एग्रीमेंट कर लिया है, लेकिन बायर के पास जो गुड्स होंगे उनकी Property, उनकी ओनरशिप फ्यूचर टाइम पर ट्रांसफर होगी। तो अभी तो एग्रीमेंट टू सेल है, लेकिन जब गुड्स की ओनरशिप बायर के पास उस फ्यूचर टाइम पे ट्रांसफर हो जाएगी या फिर कुछ कंडीशन फुलफिल करके ट्रांसफर हो जाएगी, तो वो जो एग्रीमेंट टू सेल होगा वो आपका जो है सेल बन जाएगा फिर। तो देखिए, इससे हमको एक बात समझ आती है, जब भी गुड्स की ओनरशिप बायर के पास ट्रांसफर होगी तो उसको हम लोग जो है सेल बोलेंगे, क्योंकि सेल का मतलब क्या होता है, property in goods transfer to the buyer. अब चाहे वो इमीडिएटली हो या फिर फ्यूचर टाइम पर हो, लेकिन जिस भी पॉइंट ऑफ टाइम पे Property इन गुड्स ट्रांसफर हो जाएगी उसको हम सेल बोल देंगे। ठीक है, अगर इमीडिएटली हो गई है तब तो वो contract of sale पूरा हो गया, लेकिन अगर फ्यूचर टाइम पे होना हो Property इन गुड्स ट्रांसफर, तो फिर वो अभी एग्रीमेंट टू सेल है। और सेल में कब कन्वर्ट होगा, जब बायर के पास गुड्स की Property चली जाएगी। जैसे कि फॉर एग्जांपल ए है और बी है, ए ने जो है अपनी कार ऑफर करी है पांच लाख रुपए की बी को, अब बी ने जो है 5 लाख रुपए यानी कि जो मनी है वो ए को दे दी और ए ने जो है गाड़ी दे दी बी को, उसकी चाबी दे दी। तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे सेल, क्योंकि यहाँ पर हाथों हाथ जो है पूरी ट्रांजैक्शन हो गई। और हम यहाँ पे देख भी सकते हैं पैसे देने के बाद ही जो है ए ने बी को जो है अपनी कार की ओनरशिप भी दे दी, तो इसको हम बोलेंगे सेल। अब इस सेम एग्जाम्पल को थोड़ा बदल देते हैं। ए है, बी है, ए ने जो है एग्रीमेंट किया बी के साथ कि वो जो है अपनी कार उसको 5 लाख रुपए की बेचेगा। एग्रीमेंट कब हुआ दोनों के बीच में? एग्रीमेंट हुआ 10 तारीख को, और जो कार की सेल होनी है पूरी तरह वो होनी है 20 तारीख को। तो आज अगर एग्रीमेंट हो गया है, ठीक है, तो बी जो है 20 तारीख को पैसे दे देगा और उसी तारीख को जो ए है वो अपनी कार की चाबी बी को दे देगा। तो ये क्या हुआ हमारा, ये हुआ हमारा एग्रीमेंट टू सेल, कि ए और बी ने आज एग्रीमेंट कर लिया है कि 10 दिन बाद जो ए है वो अपनी कार बी को बेच देगा और बदले में बी जो है ए को पैसे दे देगा। तो यहाँ पर 20 तारीख को जो है बी के पास कार की ओनरशिप आएगी, तो इसलिए ये हमारा एग्रीमेंट टू सेल हुआ। तो हमने जो अभी दो पॉइंट समझे हैं उनको यहाँ से रीड कर लेते हैं। वैसे तो ये पॉइंट इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इंपॉर्टेंट है वो इसके बाद है जो डिफरेंस है हमारा, जो कि एग्जाम में पूछा जा सकता है, लेकिन फिर भी एक बार जो है पढ़ लेते हैं यहाँ से। A contract of sale of goods is a contract whereby the seller transfers or agrees to transfer the property in goods to the buyer for a price. Section 4 subsection 1. A contract of sale may be absolute or conditional. Section 4 subsection 2. अगर सेलर ने जो है अपने गुड्स बायर को दिए हैं और बायर ने उसके बदले पैसे दे दिए हैं, तो ये हो गया आपका एब्सोल्यूट contract of sale, कि सेलर ने गुड्स दिए और बायर ने उसका प्राइस दे दिया। कंडीशनल क्या हो सकता है, सेलर ने बायर से बोला कि आप जो है पहले कुछ एडवांस दीजिए, उसके बाद ही जो है मैं गुड्स आपको दूंगा। तो बायर ने पहले एडवांस दिया, सेलर ने जो है गुड्स दिए उसको, और उसके बाद जो बाकी बचे कुछ पैसे थे वो भी बायर ने दे दिए। तो ये हो गया आपका कंडीशनल। इसके बाद where under a contract of sale the property in the goods is transferred from the seller to the buyer, the contract is called a sale. तो जब भी गुड्स की ओनरशिप सेलर से बायर के पास ट्रांसफर होगी तो उसको हम बोलेंगे sale. But where the transfer of the property in the goods is to take place at a future time or subject to some condition thereafter to be fulfilled, it is called an agreement to sell. अगर एग्रीमेंट हो चुका है ऑलरेडी बायर और सेलर के बीच में गुड्स को बेचने का, लेकिन एक फ्यूचर डेट पर जो है बायर के पास ओनरशिप आएगी गुड्स की, तो उसको हम बोलेंगे agreement to sell. Section 4 subsection 3 में ये बात लिखी हुई है।
इसके बाद an agreement to sell becomes a sale when the time elapses और the conditions are fulfilled subject to which the property in the goods is to be transferred, section 4 subsection 4। तो जो एग्रीमेंट टू सेल है वो सेल कब बनेगा? जो भी वो टाइम पीरियड होगा, जितने टाइम पीरियड में Property इन गुड्स ट्रांसफर होनी थी वो टाइम पीरियड जो है खत्म हो जाए और Property इन गुड्स ट्रांसफर हो जाए बायर के पास, या फिर जो भी कंडीशन फुलफिल करनी थी बायर को या फिर सेलर को, जिसको भी करनी थी वो जो है फुलफिल कर दे अपनी कंडीशन, और जो गुड्स की ओनरशिप है वो जो है ट्रांसफर हो जाए बायर के पास, तो उस केस में जो आपका एग्रीमेंट टू सेल है वो जो है फिर सेल में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, difference between sale and agreement to sell. इसके ऊपर जो है 3 से 4 मार्क्स का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो आपको जो है ये सारे के सारे जो बेसिस पॉइंट्स है ना, ये आपको याद रखने पड़ेंगे, क्योंकि तभी जो है ये डिफरेंस पूरा बन पाएगा आपका। तो आइए एक एक पॉइंट करके जो है पढ़ते हैं, और काफ़ी सिंपल पॉइंट है, ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट है हमारा ट्रांसफर ऑफ Property का। सेल में जो है Property कब ट्रांसफर होगी गुड्स की बायर को? Immediately. The property in the goods passes to the buyer immediately. Agreement to sell में कब होगी? किसी फ्यूचर डेट पे या फिर कोई कंडीशन फुलफिल करके। Property in the goods passes to the buyer on a future date और ऑन फुलफिलमेंट ऑफ सम कंडीशन। इसके बाद इसमें सेकंड पॉइंट है हमारा नेचर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का। जो सेल का कॉन्ट्रैक्ट होता है उसका क्या नेचर होता है और जो एग्रीमेंट टू सेल होता है उसके कॉन्ट्रैक्ट का क्या नेचर होता है। तो देखिए जो सेल होता है वो हमारा एक एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट होता है। क्यों? क्योंकि कंसीडरेशन उसी समय पे हो जाती है। क्योंकि ऊपर क्या था पहले पॉइंट में, इमीडिएटली गुड्स की Property जो है पास ऑन हो चुकी है। क्यों हो चुकी है? क्योंकि बायर ने जो है पेमेंट कर दी है। It is an executed contract, that is a contract for which consideration has been paid. Buyer जो है उसी समय पैसे पे कर देता है। लेकिन जो एग्रीमेंट टू सेल है वो आपका जो है एक एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट है, उसमें जो कंसीडरेशन होगी वो फ्यूचर डेट पर पे होगी, क्योंकि गुड्स की ओनरशिप भी जो है फ्यूचर डेट पे ही ट्रांसफर होगी। It is an executory contract, that is a contract for which consideration is to be paid at a future date. तो आप इसको ऐसे भी कह सकते हो, जो सेल है उसमें हमारा एग्जीक्यूटेड कंसीडरेशन होती है और जो एग्रीमेंट टू सेल है इसमें हमारी एग्जीक्यूटरी कंसीडरेशन होती है। आप लोग ये जो है indian contract act में भी ऑलरेडी पढ़ चुके हो। इसके बाद है रेमेडीज फॉर ब्रीच। ब्रीच का मतलब होता है तोड़ना, कि कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ना या एग्रीमेंट को तोड़ना। तो देखिए सेल में क्या है, the seller can sue the buyer for the price of the goods because of the passing of the property therein to the buyer. देखिए मान लीजिए सेलर ने जो है बायर को गुड्स बेचे और बायर ने जो है पैसे दे दिए थे उतने जितने गुड्स के थे, लेकिन बाद में जब सेलर ने देखा पैसों को तो पैसे कम निकले, यानी कि यहाँ पर बायर ने क्या किया, ब्रीच किया contract of sale का। जैसे फॉर एग्जांपल मिस्टर ए ने जो है अपनी कार ऑफर करी बी को 5 लाख रुपए की, मिस्टर बी ने 5 लाख रुपए दिए एक बैग में रख के दिए और मिस्टर ए ने जो है कार दे दी मिस्टर बी को। लेकिन बाद में जब पैसे गिने वो सिर्फ 4 लाख रुपए निकले, 1 लाख रुपए कम थे। तो यहाँ पर बी ने क्या किया, बी ने जो है ब्रीच किया contract of sale का। तो यहाँ पर जो ए है वो जो है बी को स्यू कर सकता है गुड्स के प्राइस के लिए, अपनी कार के प्राइस के लिए, कि आपने 1 लाख रुपए कम दिए हैं तो आप जो है 1 लाख रुपए दो मुझे। लेकिन देखिए यहाँ पर Property ऑलरेडी बायर के पास ट्रांसफर हो चुकी थी, तो इसलिए यहाँ पर सेलर जो है वो प्राइस के लिए स्यू कर सकता है बायर को। लेकिन एग्रीमेंट टू सेल में वो सिर्फ डैमेजेस के लिए स्यू कर सकता है। क्यों? क्योंकि ओनरशिप अभी ट्रांसफर नहीं हुई है गुड्स की बायर को। The aggrieved party could sue for damages only and not for the price unless the price was payable at a stated date. जैसे कि फॉर एग्जांपल ए और बी के बीच एग्रीमेंट बना कार को बेचने का कि 10 दिन बाद जो है मिस्टर ए अपनी कार बेचेंगे मिस्टर बी को और बदले में मिस्टर बी जो है 5 लाख रुपए देंगे मिस्टर ए को। लेकिन उसमें ऑलरेडी लिख दिया एग्रीमेंट में कि 15 तारीख को जो है, 10 तारीख को एग्रीमेंट हुआ, 20 तारीख को कार देनी है बी को, 15 तारीख को मिस्टर बी पैसे दे देंगे, ठीक है। तो 15 तारीख को पैसे आ गए मिस्टर बी के पास, ठीक है। अब देखिए यहां पर क्या होता है, मिस्टर ए 20 तारीख को मना कर देते हैं कि मैं आपको कार नहीं बेचना चाहता। तो यहां पर अब देखिए यहां पर जो मिस्टर बी हैं उनके पास गुड्स की ओनरशिप तो आई नहीं, कार की ओनरशिप तो आई नहीं है उनके पास अभी, है ना। तो इसलिए वो जो है ए को डैमेजेस के लिए स्यू कर सकते हैं और प्राइस के लिए भी स्यू कर सकते हैं, क्योंकि वो प्राइस पे कर चुके थे, ठीक है, क्योंकि वो प्राइस पे ऑलरेडी कर चुके थे। लेकिन मान लीजिए अगर वो 15 तारीख को प्राइस पे ना करते, 20 तारीख को ही प्राइस पे करना होता, लेकिन उस दिन मिस्टर ए मना कर देते बेचने से, तो फिर मिस्टर बी जो है सिर्फ और सिर्फ डैमेज के लिए स्यू कर पाते। और वाइसा वर्सा देखिए अगर कि मिस्टर बी मना कर देते मिस्टर ए को 20 तारीख को कि मेरे को कार नहीं खरीदनी, तो मिस्टर ए भी जो है प्राइस के लिए स्यू नहीं कर पाते, क्योंकि गुड्स तो उनके पास ही है, कार तो अभी उनके पास ही है, उन्होंने बेची थोड़ी है अभी, तो वो सिर्फ डैमेजेस के लिए जो है सूट फाइल कर पाते मिस्टर बी के ऊपर। इसके बाद हमारा लाइबिलिटी ऑफ पार्टीज। देखिए इस वाले पॉइंट में क्या है, इस वाले पॉइंट में ये बताया गया है कि सेल के बाद अगर गुड्स डिस्ट्रॉय हो जाएं या फिर एग्रीमेंट के बाद गुड्स डिस्ट्रॉय हो जाएं तो फिर उस केस में लाइबिलिटी किसकी होती है। तो देखिए सेल में क्या है, बायर के पास जो है Property इन गुड्स ट्रांसफर हो चुकी है, तो अगर सेल के बाद गुड्स में कोई भी लॉस होता है या फिर वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं तो उसकी लाइबिलिटी जो है बायर को ही झेलनी पड़ेगी, क्योंकि गुड्स की ओनरशिप बायर के पास जा चुकी है सेल में। लेकिन एग्रीमेंट टू सेल में जो सेलर है आपका वो जो है बेयर करेगा कोई भी लॉस या फिर डिस्ट्रक्शन की लाइबिलिटी। क्यों? क्योंकि एग्रीमेंट टू सेल में अभी गुड्स की ओनरशिप जो है बायर के पास नहीं ट्रांसफर हुई है। So in sale a subsequent loss or destruction of the goods is the liability of the buyer. In agreement to sell, such loss or destruction is the liability of the seller.
इसके बाद है इसमें बर्डन ऑफ रिस्क। अब गुड्स के रिगार्डिंग कोई भी अगर लॉस का रिस्क है तो फिर वो जो है सेल में कौन सा आएगा, एग्रीमेंट टू सेल में कौन जाएगा। तो आप लोग अब तक समझ गए होंगे, सेल में जो है रिस्क ऑफ लॉस बायर के पास चले जाएगा। क्यों? क्योंकि ओनरशिप ट्रांसफर हो चुकी है बायर को। लेकिन एग्रीमेंट टू सेल में अभी ओनरशिप ट्रांसफर नहीं हुई है, तो जो रिस्क ऑफ लॉस है वो जो है सेलर के पास ही रहेगा। In sale the risk of loss is that of the buyer since risk follows ownership. तो जो रिस्क होता है वो जो है ओनरशिप के साथ ट्रांसफर होता है। इसके बारे में हम लोग इस चैप्टर में आगे पढ़ेंगे सेक्शन 26 में। In agreement to sell the risk of loss is that of the seller. क्यों? क्योंकि गुड्स की ओनरशिप अभी भी सेलर के पास ही है, बायर के पास पास ऑन नहीं हुई है। इसके बाद इसमें हमारा नेचर ऑफ राइट्स। तो देखिए जो आपका सेल है या फिर एग्रीमेंट टू सेल है वो जो है किन राइट्स को क्रिएट करते हैं। जो सेल है वो जो है आपका जस इन रेम के राइट को क्रिएट करता है, और जो एग्रीमेंट टू सेल है वो क्रिएट करता है जस इन पर्सोनम को। इनका मतलब क्या है? देखिए जो आपका जस इन रेम है उसका मतलब है right to a property, right to a thing, कि आपका जो है किसी चीज में राइट है। अगर सेल होती है तो फिर जो सेलर है वो जो है गुड्स की ओनरशिप बायर को ट्रांसफर करता है, तो बायर का जो है गुड्स में जस इन रेम का राइट क्रिएट हो जाता है कि वो जो गुड्स हैं वो अब बायर की Property है और कोई भी जो है अब उस Property से इंटरफेयर नहीं कर सकता। अगर कोई करता है इंटरफेयर तो बायर जो है उस पर्सन के ऊपर केस कर सकता है। और जो आपका जस इन पर्सनम है इसका मतलब है right against a person to sue him और to file a suit on him, कि आपका जो राइट है वो एक पर्सन के अगेंस्ट में है। जैसे कि एग्रीमेंट टू सेल में क्या होता है, जो सेलर होता है वो एग्रीमेंट कर लेता है बायर से कि मैं जो है फ्यूचर डेट पे आपको गुड्स दे दूंगा, इतना इतना पैसा दे देना आप। अब फ्यूचर डेट जब आती है तो बायर जो है मना कर देता है खरीदने से, वो कहता है मुझको गुड्स नहीं खरीदने। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर गुड्स की ओनरशिप किसके पास है? सेलर के पास। जस इन रेम तो क्रिएट हुआ ही नहीं बायर के लिए, लेकिन सेलर के पास जो है जस इन पर्सोनम है कि वो जो है बायर के अगेंस्ट में केस कर सकता है, उसको डैमेज के लिए स्यू कर सकता है। तो यहाँ पर सेलर का क्या है, जस इन पर्सोनम का राइट है कि बायर के मना करने की वजह से उसका जो नुकसान हुआ है, जो भी उसको डैमेजेस सहने पड़े हैं, उसके लिए वो केस कर सकता है बायर के ऊपर। वाइसा वर्सा आ जाओ, जो बायर है अगर उसका कोई नुकसान हुआ, जैसे कि फ्यूचर डेट पे सेलर मना कर देता है बायर को कि मैं आपको गुड्स नहीं बेच रहा, तो बायर जो है सेलर के ऊपर केस कर सकता है डैमेजेस के लिए कि इसने मुझे मना कर दिया तो इसकी वजह से मेरा नुकसान हो गया, तो अब मैं जो है डैमेज के लिए केस कर सकता हूँ। तो बायर के पास भी जो है जस इन पर्सोनम होता है।
इसके बाद है इसमें right of resale. The seller can not resell the goods in sale. देखिए सेल हो गई, इसका मतलब क्या है, गुड्स की जो Property है, जो ओनरशिप है, वो बायर के पास पास ऑन हो चुकी है इमीडिएटली। तो अब जो गुड्स है वो बायर की Property है, तो ऑब्वियस है जो सेलर है वो अब उन गुड्स को किसी और को रीसेल नहीं कर सकता क्योंकि अब वो गुड्स उसके नहीं रहे। लेकिन एग्रीमेंट टू सेल में कर सकता है, क्यों? क्योंकि गुड्स की ओनरशिप अभी ट्रांसफर होनी बाकी है। The seller may sell the goods since the ownership is with the seller, क्योंकि अभी एग्रीमेंट हुआ है और फ्यूचर डेट तक जो है सेलर के पास टाइम है कि वो जो है किसी और को भी गुड्स रीसेल कर सकता है, पर ये उसकी मर्जी वो करे ना करे। लेकिन हाँ, उसको राइट दे रखा है कि एग्रीमेंट टू सेल में सेलर के पास राइट होता है रीसेल का, लेकिन सेल में नहीं होता। इसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट इसमें, in case of insolvency of the seller. देखिए चाहे सेल हो या फिर एग्रीमेंट टू सेल हो, अगर जो सेलर है वो Insolvent हो चुका है तो फिर उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे सेल के और एग्रीमेंट टू सेल के। तो अभी तक हम तो समझ ही चुके होंगे कि जो सेल है उसमें क्या है, गुड्स की ओनरशिप बायर के पास जा चुकी है, लेकिन एग्रीमेंट टू सेल में अभी भी ओनरशिप जो है सेलर के पास ही है, बायर के पास जानी बाकी है। तो देखिए सेल में क्या होगा, the official assignee will not be able to take over the goods but will recover the price from the buyer. यानी कि देखिए जो सेलर है वो जो है Insolvent हो चुका है, लेकिन वो गुड्स को सेल कर चुका है। सेल मतलब उसने जो है गुड्स की ओनरशिप बायर को ट्रांसफर कर दी थी, बायर से जो है प्राइस आना बाकी है। तो जो ऑफिशियल असाइनी होगा सेलर का वो जो है बायर से गुड्स का प्राइस रिकवर कर सकता है, लेकिन गुड्स को टेक ओवर नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि गुड्स की ओनरशिप जो है बायर के पास जा चुकी है। सर ऑफिशियल असाइनी कौन होता है? देखिए ऑफिशियल असाइनी जो है कोर्ट का ऑफिशियल होता है जिसको कोर्ट अपॉइंट करता है Insolvent पर्सन के बिहाफ पर सारी लीगल कार्रवाई करने के लिए, ठीक है। यानी कि सारे के सारे जो भी लीगल मैटर्स होंगे उस Insolvent पर्सन के, वो जो है ऑफिशियल असाइनी ही संभालेगा, और जो भी बिजनेस ट्रांजैक्शन वगैरह होंगी। तो इसमें जो है जैसे फॉर एग्जांपल ए है और बी है। अब ए जो है गुड्स की ओनरशिप दे चुका है बी को, लेकिन इससे पहले कि बी पैसे देता जो ए था वो Insolvent हो गया। अब कोर्ट ने अपॉइंट किया सी को एज एन ऑफिशियल असाइनी। किसके लिए अपॉइंट किया? ऑब्वियस है ए के लिए, जो कि हमारा सेलर है। तब यहां पर जो सी है वो जो है इन गुड्स को टेक ओवर नहीं कर सकता बी से, क्योंकि अब ये गुड्स जो है बी की ओनरशिप में है। लेकिन हाँ, बी से जो है सी प्राइस रिकवर कर सकता है गुड्स का, वो बी से ये रिकवर कर सकता है, ये कह सकता है कि जी देखिए गुड्स मैं नहीं ले सकता क्योंकि वो गुड्स आपके हैं, लेकिन हाँ इन गुड्स का प्राइस जो है आप दे दो मुझे, ठीक है।
एग्रीमेंट टू सेल में क्या होगा? The official assignee will acquire control over the goods but the price will not be recoverable. क्योंकि एग्रीमेंट टू सेल में जो गुड्स की ओनरशिप है वो जो है सेलर के पास ही है, तो जो सेलर के गुड्स होंगे उनके ऊपर ऑफिशियल असाइनी अपना कंट्रोल एक्वायर कर लेगा, लेकिन बायर से वो कुछ भी प्राइस रिकवर नहीं कर सकता क्योंकि बायर के पास गुड्स की ओनरशिप अभी पास ऑन नहीं हुई है। अब इसमें हमारा लास्ट पॉइंट है, in case of insolvency of the buyer. अगर बायर Insolvent हो गया फिर सेल और एग्रीमेंट टू सेल में क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। तो देखिए सेल में क्या होगा, देखिए जैसे ऑफिशियल असाइनी सेलर के लिए अपॉइंट हुआ था वैसे ही बायर के लिए भी अपॉइंट होगा क्योंकि वो Insolvent हो चुका है। The official assignee will have control over the goods. क्योंकि सेल में गुड्स की ओनरशिप बायर के पास चली गई थी तो इसलिए अब वो गुड्स जो है बायर के हैं और बायर Insolvent हो चुका है, तो जो ऑफिशियल असाइनी है वो जो है बायर के गुड्स के ऊपर अपना कंट्रोल एक्वायर कर सकता है। एग्रीमेंट टू सेल में क्या होगा, वो गुड्स के ऊपर कंट्रोल एक्वायर नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि गुड्स जो हैं अभी भी सेलर के पास ही हैं। The official assignee will not have any control over the goods, क्योंकि बायर के पास गुड्स की ओनरशिप अभी नहीं आई है। तो ये थे हमारे टोटल नौ पॉइंट्स इस डिफरेंस में। तो सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, आपको जो है सारे के सारे याद करने हैं। अगर याद नहीं हो पा रहे हैं तो आप लोग जो है इनको रीड करके समझ लीजिए और अपने वर्ड्स में भी लिख के आ सकते हो। तो इस पे जो है तीन से चार मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब हम लोग sale distinguished from other similar contracts, कुछ ऐसे सिमिलर कॉन्ट्रैक्ट्स जो कि सेल की तरह सिमिलर हैं लेकिन सेल से अलग हैं। तो इसमें जो हमारे दो डिफरेंस है, difference between sale and hire purchase and difference between sale and bailment. तो ये दोनों को जो है एक एक करके देखते हैं। अब इसमें हम लोग सबसे पहले देखते हैं difference between sale and hire purchase. देखिए सेल तो हमने समझ लिया है कि इमीडिएटली जो है सेलर से बायर के पास Property इन गुड्स ट्रांसफर हो जाएगा, लेकिन हायर परचेज में क्या होता है? देखिए हायर परचेज में जो है सेलर जो है बायर को गुड्स बेचता है लेकिन गुड्स की ओनरशिप बायर के पास नहीं आती है। गुड्स जो है बायर इंस्टॉलमेंट पे खरीदता है, जो भी डाउन पेमेंट वगैरह होती है शुरू में वो करके जो बाकी अमाउंट होता है उसकी वो जो है रेगुलर इंस्टॉलमेंट बना लेता है और रेगुलरली उनको पे करता रहता है बायर। लेकिन हाँ इसमें यह है कि गुड्स को वो यूज कर सकता है जब तक वो इंस्टॉलमेंट पे कर रहा है। कौन? बायर। जब लास्ट इंस्टॉलमेंट की बारी आएगी और बायर जब लास्ट इंस्टॉलमेंट पे कर देगा तो फिर लास्ट इंस्टॉलमेंट पे होते ही जो है गुड्स की ओनरशिप बायर के पास चली जाएगी। तो अब देखते हैं कि दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है। तो ये आपके ये पाँच से छह पॉइंट्स हैं, तीन से चार मार्क्स का क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो आइए एक एक करके सारे पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं। तो ये हमारे बेसिस ऑफ डिफरेंस है। सबसे पहला देखते हैं time of passing of property.
Property जो है गुड्स की कब पास ऑन होगी, तो सेल में तो इमीडिएटली हो जाती है। Property in the goods is transferred to the buyer immediately at the time of the contract. लेकिन हायर परचेज में कब होती है? लास्ट इंस्टॉलमेंट के पे करने पर। Property in goods passes to the hirer. देखिए सेल में जो है जो गुड्स खरीदता है उसको बोलते हैं बायर, हायर परचेज में जो गुड्स खरीदता है उसको बोलते हैं hirer. Hirer upon the payment of the last instalment. Position of the party, the position of the buyer is that of the owner of the goods. जैसे ही contract of sale कंप्लीट होगा, गुड्स की सेल होगी, तो जो बायर होगा वो जो है गुड्स का ओनर बन जाएगा। उसकी पोजीशन क्या होगी? एज एन ओनर की होगी। लेकिन हायर परचेज में क्या होगा? The position of the hirer is that of a bailee until he pays the last instalment. जो हायरर होगा, जो कि गुड्स यूज कर रहा है, जिसने हायर परचेज पे गुड्स को खरीदा है, वो जो है बेली की पोजीशन पे रहेगा जब तक लास्ट इंस्टॉलमेंट पे नहीं हो जाती। सर बेली क्यों? क्योंकि ओनरशिप अभी पास ऑन नहीं हुई है हायरर को। जिसने गुड्स हायर परचेज पे लिए हैं वो अभी इंस्टॉलमेंट भर रहा है, जैसे ही वो लास्ट इंस्टॉलमेंट भरेगा वैसे ही जो है वो बेली से ओनर में कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन जब तक लास्ट इंस्टॉलमेंट नहीं भरता वो, तब तक जो है जो हायरर होगा आपका वो जो है बेली की पोजीशन पर रहेगा। Termination of contract. Contract of sale में जो है बायर कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट नहीं कर सकता। एक बार कॉन्ट्रैक्ट बन गया बायर और सेलर के बीच में, फिर बायर को जो है गुड्स के लिए जो भी प्राइस है वो पे करना पड़ेगा। The buyer can not terminate the contract and is bound to pay for the price of goods. अगर वो टर्मिनेट करता है तो फिर इसको हम लोग जो है indian contract act के हिसाब से ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट बोलेंगे, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच हुआ है तो फिर जो भी डैमेजेस वगैरह होंगे वो बायर को पे करने पड़ेंगे। लेकिन सिंपल बात है, एक बार कॉन्ट्रैक्ट बन गया तो बायर जो है टर्मिनेट नहीं कर सकता, उसको फिर गुड्स को लेना ही पड़ेगा और उनके रिगार्डिंग जो भी प्राइस है वो पे करना पड़ेगा। लेकिन हायर परचेज में जो हायरर है वो जो है कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट कर सकता है गुड्स को वापस करके, क्योंकि गुड्स की ओनरशिप जो है अभी तक पास ऑन नहीं हुई है हायरर को। देखिए जैसे कि फॉर एग्जांपल ए है, अब ए ने जो है बी से कार ली है हायर परचेज पे, ठीक है, तो मान लीजिए कार थी उसकी पांच लाख रुपए की, जिसमें से ए ने जो है दो लाख रुपए की डाउन पेमेंट कर दी है और बाकी के जो तीन लाख रुपए हैं वो जो है ए इंस्टॉलमेंट में पे करेगा, और इसके ऊपर जो भी इंटरेस्ट होगा वो तो बात की बात है, तीन लाख प्लस इंटरेस्ट, ठीक है। तो ए ने जो है इन तीन लाख रुपए प्लस इंटरेस्ट को पे करने के लिए जो है मान लीजिए दो साल की जो है पेमेंट बना ली है, दो साल की किस्तें बना ली है उसने कि वो दो साल में पूरे के पूरे पैसे पे कर देगा। अब देखिए दो साल में हर महीने पैसे पे करेगा वो, ठीक है, जो भी किस्त बनी होगी उसकी, तो यानी कि कितनी किस्तें बन गई, 24 इंस्टॉलमेंट्स बन गई यहाँ पर उसकी, क्योंकि दो साल में 24 महीने होते हैं, तो 24 इंस्टॉलमेंट्स बन गई। अब मान लीजिए जो ए था वो जो है 12 इंस्टॉलमेंट्स पे कर चुका था, यानी कि एक साल की किस्त वो दे चुका है, और अभी कितनी बची हुई है, अभी बची हुई है 12 बची हुई है। लेकिन 12 इंस्टॉलमेंट्स पे करने के बाद जो ए है वो कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट कर सकता है। कैसे कर सकता है? कार को जो है वो बी को वापस दे देगा, और फिर जो बी है वो भी जो है अगर कार वापस ले लेता है ए से, तो फिर जो बची कुची 12 किस्तें हैं वो जो है वो ए से नहीं ले सकता। उन सब्सिक्वेंट 12 इंस्टॉलमेंट्स की जो लाइबिलिटी होगी वो ए के ऊपर से खत्म हो जाएगी एक बार वो गुड्स को वापस कर दे बी को। The hirer may terminate the contract by returning the goods to its owner without any liability to pay the remaining installments. एक बार हायरर ने गुड्स को वापस कर दिया और कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट कर दिया, फिर जो सब्सिक्वेंट इंस्टॉलमेंट्स की लाइबिलिटी होगी वो भी जो है हायरर के ऊपर से खत्म हो जाएगी। फिर इसमें अगला पॉइंट हमारा the burden of risk of insolvency of the buyer. अगर सेल में बायर Insolvent हो गया या फिर हायर परचेज में हायरर जो है हमारा, या फिर बायर बोल लीजिए उसको, Insolvent हो गया, फिर उस केस में बर्डन ऑफ रिस्क किसके ऊपर आएगा? तो देखिए सेल में क्या है, सेल में अगर सेलर ने जो है गुड्स बेच दिए हैं लेकिन जो बायर है वो Insolvent हो चुका है, वो जो है प्राइस पे नहीं कर पा रहा गुड्स का, तो सेलर जो है फिर रिकवर नहीं कर पाएगा बायर से। क्यों? क्योंकि बायर तो Insolvent हो चुका है, तो फिर जो है लॉस हुआ है सेलर को, इसका रिस्क जो है उसको खुद ही उठाना पड़ेगा। The seller takes the risk of any loss resulting from the insolvency of the buyer. Hire purchase में क्या होगा? The owner takes no such risk for if the hirer fails to pay an installment the owner has the right to take back the goods. देखिए सेम एग्जांपल लेते हैं, बी ने हायर परचेज पे कार दी ए को, अब ए ने जो है 12 इंस्टॉलमेंट्स पे कर दी है, लेकिन उसके बाद वो Insolvent हो चुका है, बी से कहता है मैं पैसे नहीं दे पाऊंगा, तो यहाँ पर बी जो है कोई भी लॉस नहीं उठाएगा, वो जो है कार को वापस ले लेगा, क्योंकि उसके पास ये राइट है, क्योंकि अभी भी ओनरशिप जो है बी के पास ही है। ए के पास कब आएगी? जब वो लास्ट इंस्टॉलमेंट पे कर देगा, लेकिन अभी लास्ट इंस्टॉलमेंट तक तो आया ही नहीं है वो, उससे पहले ही Insolvent हो चुका है। तो जो आपका ओनर होता है हायर परचेज में, यानी कि जो सेलर है, उसके पास राइट होता है गुड्स को वापस लेने का अगर हायरर जो है Insolvent हो जाए और इंस्टॉलमेंट पे ना कर पाए।
फिर इसमें अगला पॉइंट है हमारा ट्रांसफर ऑफ टाइटल। देखिए सेल में क्या होता है, जो गुड्स की ओनरशिप है वो बायर के पास पास ऑन हो चुकी है। अब जो गुड्स हैं वो बायर के हो चुके हैं, तो बायर फिर आगे उन गुड्स को किसी और को बेच सकता है, क्योंकि गुड्स की ओनरशिप जो है उसके पास है, तो वो अपने टाइटल को आगे किसी को भी ट्रांसफर कर सकता है। लेकिन हायर परचेज में जो हायरर है वो जो है उन गुड्स को आगे किसी को भी नहीं बेच सकता। क्यों? क्योंकि गुड्स अभी उसके है ही नहीं। गुड्स कब होंगे हायरर के? जब वो लास्ट इंस्टॉलमेंट पे कर देगा। जैसे कि यहाँ पर ए ने कार ली हायर परचेज पे बी से, ठीक है। अब ए जो है जब तक सारी इंस्टॉलमेंट्स पे नहीं कर देता, ए इस कार को किसी और को नहीं बेच सकता। क्योंकि देखिए बात सिंपल है, जो चीज आपकी नहीं है अभी, आप उसको जो है कैसे किसी को आगे बेच दोगे? जब वो कार ए की अभी नहीं हुई है, ए की ओनरशिप नहीं आई है, तो फिर ए जो है उस कार को कैसे आगे बेच सकता है? तो सेल में तो बायर के पास ओनरशिप जा चुकी है, तो इसलिए बायर बेच सकता है। लेकिन हायर परचेज में जो हायरर है, जब तक उसके पास पूरी की पूरी ओनरशिप नहीं आ जाएगी गुड्स की, तब तक वो जो है गुड्स को नहीं बेच सकता आगे। The buyer can pass a good title to a bonafide purchaser from him. Bonafide purchaser का मतलब यानी कि वो परचेजर जो कि गुड फेथ में खरीदता है गुड्स को। The hirer can not pass any title even to a bonafide purchaser. लेकिन जो हायरर है वो जो है किसी को भी गुड्स नहीं बेच सकता, चाहे सामने वाला बोनाफाइड परचेजर क्यों ना हो, यानी कि चाहे वो गुड फेथ में ही क्यों ना खरीद रहा हो, क्योंकि जो गुड्स हैं वो हायरर के अभी नहीं है। फिर इसमें लास्ट पॉइंट है हमारा रीसेल। क्योंकि बायर के पास सेल में क्या होता है, गुड्स की ओनरशिप आ चुकी है, गुड्स बायर के हो चुके हैं, तो बायर जो है उनको रीसेल कर सकता है आगे किसी को भी। लेकिन जो हायर परचेजर है वो जो है गुड्स को रीसेल नहीं कर सकता जब तक वो सारी के सारी इंस्टॉलमेंट्स को पे नहीं कर देता। The buyer in the sale can resell the goods but the hire purchaser can not resell unless he has paid all the instalments. तो ये थे हमारे सेल एंड हायर परचेज के बीच के डिफरेंस के पॉइंट्स। अब हम लोग देखते हैं difference between sale and bailment. तो सेल तो हमको अब तक याद हो ही गया होगा, इतनी बार पढ़ चुके हैं हम। बेलमेंट हम लोगों ने जो है, अगर आपको याद हो तो हम लोगों ने जब कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी डिस्कस किया था तो उसमें हमने जो है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट समझा था कि अगर कोई पर्सन जो है किसी दूसरे पर्सन को for a temporary time period जो है किसी पर्पस के लिए अपने गुड्स को रखवा दे किसी दूसरे पर्सन के पास, तो उसको हम कहते हैं बेलमेंट। कि उसने ओनरशिप ट्रांसफर नहीं करी है लेकिन अपने गुड्स को उसने किसी के पास किसी पर्पस के लिए रखवाया है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपके दोस्त ने आपसे कहा कि मुझको जो है आपकी चार दिन के लिए कार चाहिए, यूज़ करनी है। अब आपने अपनी कार को चार दिन के लिए अपने दोस्त को दे दिया यूज़ करने के लिए, तो आपने अपनी ओनरशिप ट्रांसफर नहीं करी है, सिर्फ जो पोजेशन है गुड्स का वो आपने ट्रांसफर किया है, तो इसको हम बोलते हैं बेलमेंट। और अगर आपने अपनी कार दी है बेलमेंट पे तो आप हुए बेलर, और जो आपका दोस्त है जिसने आपकी कार ली है उसको बोलेंगे बेली, यानी कि जो आपकी कार को होल्ड करके बैठा हुआ है। तो अब देखते हैं कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है। तो सबसे पहला पॉइंट है हमारा ट्रांसफर ऑफ Property का। सेल में the property in goods is transferred from the seller to the buyer, so it is the transfer of general property. क्योंकि सेल में जो ओनरशिप है वो ट्रांसफर करी जाती है गुड्स की बायर को, तो उसको हम और क्या बोलते हैं, ट्रांसफर ऑफ जनरल Property, कि बायर की जो है अब गुड्स में जनरल Property है, कि उसकी ओनरशिप है। बेलमेंट में there is only transfer of possession of goods from the bailor to the bailee for any of the reasons like safe custody, carriage etcetera. किसी पर्पस के लिए जो है आप अपने गुड्स की पोजेशन को ट्रांसफर करते हो, उसकी Property को या फिर बोलूं ओनरशिप, उसकी ओनरशिप को ट्रांसफर नहीं करते हो, तो इसको हम लोग ट्रांसफर ऑफ स्पेशल Property भी कहते हैं। So it is the transfer of special property. देखिए जनरल Property का मतलब क्या है कि हमारी ओनरशिप है गुड्स में, लेकिन जो बेली है अगर उसके पास आपने किसी पर्पस के लिए गुड्स रखवाए हैं तो बेली की क्या है उसमें स्पेशल Property है, क्योंकि बेली को ख्याल रखना है उन गुड्स का। लेकिन जो बेलर है उसकी जनरल Property होगी, क्योंकि गुड्स किसके थे, बेलर के। फिर इसमें second point, return of goods. The return of goods in the contract of sale is not possible. एक बार आपने अपने गुड्स को सेल कर दिया, फिर आप जो है उन गुड्स को वापस नहीं ले सकते बायर से। लेकिन बेलमेंट में आप बेली से अपने गुड्स ले सकते हो एक बार, जिस पर्पस के लिए आपने गुड्स को दिया था उसको वो पर्पस जो है आपका फुलफिल हो जाए। The bailee must return the goods to the bailor on the accomplishment of the purpose for which the bailment was made. जैसे कि आपने अपने दोस्त को जो है चार दिन के लिए कार दी थी ताकि आपका दोस्त जो है उसको यूज कर पाए। चार दिन बीत जाने के बाद जो है आपके दोस्त को जो कि बेली है उसको आपकी कार को वापस करना पड़ेगा, एक बार उसका पर्पस फुलफिल हो गया। इसके बाद consideration. The consideration is the price in terms of money. Sale में कंसिडरेशन क्या होती है, पैसे। सेलर जो गुड्स बेचता है बायर को, बायर उसके बदले में जो है उसको उसका प्राइस देता है, जो पैसे होते हैं। बेलमेंट में the consideration may be gratuitous और नॉन ग्रेट्यूटियस। इसका मतलब क्या है सर, देखिए ग्रेट्यूटियस बेलमेंट का मतलब क्या है, जैसे कि सेम एग्जांपल लेते हैं, आपने अपने दोस्त को जो है चार दिन के लिए कार दी है यूज करने के लिए, अब वो आपका दोस्त है, आपने उससे जो है कोई भी पैसे चार्ज नहीं किए हैं कार को बेल करवाने के लिए, तो यहां पर इसको हम बोलेंगे ग्रेट्यूटियस बेलमेंट, कि आपने अपने गुड्स की पोजेशन किसी और को दी है, जो बेली है वो आपके गुड्स का ख्याल रख रहा है, लेकिन उसके बदले में आप उससे कुछ भी चार्ज नहीं कर रहे हो, तो इसको हम लोग ग्रेट्यूटियस बेलमेंट बोलते हैं। नॉन ग्रेट्यूटियस बेलमेंट क्या होगी कि जब हम लोग को चार्ज करें या फिर सामने वाली पार्टी को चार्ज करें, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने जो है बैंक में लॉकर खुलवाया अपना, अपनी ज्वेलरी को सेव करवाने के लिए, तो जो बैंक है वो क्या है, वो बेली है, आप बेलर हो, क्योंकि आपने अपने गोल्ड को जो है, अपने ज्वेलरी को जो है बैंक के पास for a safe custody, for a purpose जो है, सेफ कस्टडी के पर्पस के लिए रखवाया था बैंक के लॉकर में। तो लॉकर के लिए बैंक जो है आपसे साल के कुछ पैसे चार्ज करता है, तो उसको हम बोलेंगे नॉन ग्रेट्यूटियस बेलमेंट। तो आपके जो है तीन ही पॉइंट्स है सेल और बेलमेंट के डिफरेंस में, ठीक है। तो वैसे तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, आ सकता है तीन से चार मार्क्स में दोनों में से कोई भी एक चीज़ पूछी जा सकती है, तो आप लोग जो है इसको अच्छे से रिवाइज कर लेना। चलिए अब देखते हैं अगला टॉपिक हमारा इसमें section number five, how is a contract of sale made. Exam point of view से इतना रेलिवेंट टॉपिक नहीं है, लेकिन हमारे सिलेबस का पार्ट है, तो इसलिए जो है हम लोग इसको एक बार देख लेते हैं। काफ़ी छोटा टॉपिक है, ज़्यादा कुछ घबराने की बात नहीं है, बहुत ही सिंपल है। तो जो contract of sale है वो बनता कैसे है, देखिए indian contract act के हिसाब से एक कॉन्ट्रैक्ट जैसे बनता है वैसे ही एक contract of sale भी बनता है, क्योंकि जो contract of sale है वो भी क्या है, एक कॉन्ट्रैक्ट ही है। तो वो कैसे बनेगा, जब कोई ऑफर देगा, ऑफर किस चीज़ का देगा, खरीदने का या फिर गुड्स को बेचने का। या तो बायर ऑफर देगा सेलर को कि मेरे को गुड्स खरीदने हैं, या फिर सेलर जो है ऑफर देगा बायर को कि मेरे को गुड्स बेचने हैं। सो ऑफर टू बाय और सेल गुड्स, साथ में इसमें जो है आपको एक्सेप्टेंस भी चाहिए ऑफर की, एक्सेप्टेंस ऑफ सच ऑफर। अगर सेलर ने जो है ऑफर किया है गुड्स को बेचने का बायर को, तो बायर की एक्सेप्टेंस चाहिए कि बायर भी एक्सेप्टेंस दे अपनी। और अगर बायर ने ऑफर दिया है सेलर को गुड्स को खरीदने का, तो फिर सेलर की जो है एक्सेप्टेंस चाहिए। तो जब ऑफर और एक्सेप्टेंस आ जाएंगे फिर जो है आपका contract of sale बन जाएगा। अब देखिए जो ये एक्सेप्टेंस या फिर ऑफर है ये जो है कैसे आ सकता है, या तो राइटिंग में आ सकता है या फिर ओरली यानी कि बोल के आ सकता है, या फिर पार्टली बाय बोथ, कि ओरली और राइटिंग में दोनों में। जैसे कि फॉर एग्जांपल सेलर ने जो है लेटर भेजा बायर को गुड्स को बेचने का, बायर ने बोल के सेलर को जो है बोल दिया कि मेरे को एक्सेप्टेड है, तो ये क्या हो गया, पार्टली बाय बोथ। एक बार जो है यहाँ से रीड कर लेते हैं just. A contract of sale is made by an offer to buy or sell goods for a price and the acceptance of such an offer. The contract may provide for the immediate delivery of the goods or immediate payment of the price or both, or for the delivery or payment by installments, or that the delivery or payment or both shall be postponed. तो डिलीवरी जो है या फिर जो पेमेंट है प्राइस की या फिर गुड्स की डिलीवरी की, वो जो है जैसे मर्जी हो सकती है, या तो इमीडिएट हो सकती है या फिर इंस्टॉलमेंट में हो सकती है या फिर बाद में हो सकती है, जैसे मर्जी हो सकती है। ये बात लिखी हुई है सेक्शन फाइव सब सेक्शन वन में। इसके बाद Further, subject to the provisions of any law for the time being in force, a contract of sale may be made in writing or by word of mouth or partly in writing and partly by word of mouth or may be implied from the conduct of the parties. Section 5 subsection 2. तो कोई भी contract of sale जो है कैसे बन सकता है, या तो राइटिंग में या फिर वर्ड ऑफ माउथ से, यानी कि ओरली जो है, या फिर कुछ राइटिंग में कुछ वर्ड ऑफ माउथ से। जैसे कि सेलर ने जो है लेटर लिख के ऑफर दे दिया, बायर ने एक्सेप्टेंस कैसे दी है, बोलकर, तो ये क्या हो गया आपका पार्टली हो गया, पार्टली बाय बोथ। या फिर implied from the conduct of the parties, यानी कि पार्टीज ने ऐसा कोई एक्ट किया जिससे कि contract of sale बन गया। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप जो है किसी सेल्फ सर्विस मार्केट में गए, वहां पे ग्रोसरी खरीदने गए, आपने जो है ट्रॉली ली, ग्रोसरी में जो है सामान भरा और लाके काउंटर पे रख दिया, जो भी पेमेंट थी उसने बिल पकड़ाया आपको, जो भी काउंटर पे पर्सन था, सेल्स पर्सन था, और आपने जो उसकी पेमेंट कर दी। तो यहाँ पर बिना बोले जो है पार्टीज के कंडक्ट की वजह से contract of sale बन गया कि आपने उसके काउंटर पर लाके गुड्स रख दिए जो भी आपने चूज किए हैं, और उसने जो उनका बिल बना के आपको दे दिया और उसकी पेमेंट कर दी आपने। तो implied from the conduct of the parties ये होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल प्रैक्टिकली एग्जांपल क्या है, बिग बाजार। बिग बाजार में आप खुद जाते हो, ट्रॉली ली, सामान भरा उसमें, काउंटर पे रख दिया, काउंटर वाले ने बिल दे दिया आपको, आपने पेमेंट कर दी, तो बिना बोले उसमें क्या हो गया आपका contract of sale बन गया। इसके बाद next topic, subject matter of contract of sale. Contract of sale का सब्जेक्ट मैटर क्या है, यानी कि वो जो है किस पर्पस के लिए बना है। तो किस पर्पस के लिए बनता है contract of sale, गुड्स को बाय या फिर सेल करने के पर्पस से। तो उसका मेन सब्जेक्ट मैटर क्या है contract of sale का, वो है आपका गुड्स। तो इसमें हमारे जो है छोटे-छोटे चार पॉइंट्स हैं, ठीक है। Again exam point of view से रिलेवेंट टॉपिक नहीं है, आपके सिलेबस का पार्ट है, इसलिए जो है हम लोग ये कर रहे हैं। Subject matter of contract of sale क्या होता है, सब्जेक्ट मैटर गुड्स होता है। अब देखिए हम जो है इसमें ऑलरेडी एग्जिस्टिंग और फ्यूचर गुड्स डिस्कस कर चुके हैं। अब इसमें जो बाकी के तीन पॉइंट्स हैं वो जो है एक बार डिस्कस कर लेते हैं, काफी सिंपल पॉइंट्स हैं। इसमें दूसरा पॉइंट है हमारा goods perishing before making of contract. देखिए बायर और सेलर के बीच में जो है कॉन्ट्रैक्ट होने जा रहा था, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट बनने से पहले ही जो है गुड्स पेरिश हो गए, यानी कि गुड्स खराब हो गए, डिस्ट्रॉय हो गए। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आप जो है किसी शॉप पर जाने वाले थे चीनी लेने के लिए, लेकिन इससे पहले कि आप चीनी के लिए पूछते, चीनी जो है खराब हो गई उस शॉपकीपर की, तब क्या यहाँ पर contract of sale बन सकता है? नहीं बन सकता, इम्पॉसिबल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो सब्जेक्ट मैटर है वो कॉन्ट्रैक्ट बनने से पहले ही डिस्ट्रॉय हो गया।
अब इसमें तीसरा point, goods perishing before sale but after an agreement to sell. तो अभी तक हम लोग जो है सेल और एग्रीमेंट टू सेल के बीच का डिफरेंस समझ चुके हैं। एग्रीमेंट टू सेल में जो है फ्यूचर डेट पर गुड्स की ओनरशिप ट्रांसफर होती है बायर को। तो एग्रीमेंट टू सेल सेल में कब कन्वर्ट होता है? जब गुड्स की ओनरशिप बायर के पास चली जाएगी। लेकिन अभी एग्रीमेंट टू सेल हुआ है। तो देखिए फॉर एग्जाम्पल ए है और बी है, ठीक है। अब ए ने अपनी कार ऑफर करी है बी को पांच लाख रुपए की, जिसके लिए एग्रीमेंट बन चुका है ए और बी के बीच में कि दस दिन बाद जो ए है वो अपनी कार बी को बेचेगा, बदले में बी उसके पैसे दे देगा। लेकिन अभी एग्रीमेंट टू सेल बना है, अभी सेल नहीं हुई है। सेल कब होगी? आफ्टर टेन डेज। लेकिन देखिए इसमें क्या है, एग्रीमेंट टू सेल तो बन चुका है, एग्रीमेंट टू सेल तो बन चुका है। अब यहां से दस दिन जाएंगे तब जाके सेल होगी, लेकिन उससे पहले ही बीच में क्या होता है, जो कार होती है वो डिस्ट्रॉय हो जाती है। तो यहां पर जो एग्रीमेंट टू सेल बना है वो आपका वॉइड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो सब्जेक्ट मैटर है इस कॉन्ट्रैक्ट का, इस एग्रीमेंट का, वो जो है आपका डिस्ट्रॉय हो चुका है। सब्जेक्ट मैटर डिस्ट्रॉय हो जाए और कॉन्ट्रैक्ट जो है या फिर जो एग्रीमेंट है वो वॉइड हो जाए, ये बात आपने जो है indian contract act में भी पढ़ी हुई है, ठीक है। क्योंकि सब्जेक्ट मैटर डिस्ट्रॉय हो जाता है तो इसलिए आपका कॉन्ट्रैक्ट भी जो है वॉइड हो जाएगा। फिर इसमें fourth point, perishing of future goods. अब आपको अगर याद आए तो फ्यूचर गुड्स में भी क्या बनता है, एग्रीमेंट टू सेल बनता है। तो ये तो वही बात हो गई कि एग्रीमेंट टू सेल हो गया है, लेकिन सेल होने से पहले ही गुड्स जो हैं पेरिश हो गए हैं, ठीक है। तो फ्यूचर गुड्स में क्या है, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप जो है कहीं पर कोई फल खरीदने गए, सेब खरीदने गए, तो जो फल वाला होता है वो कहता है कि दस दिन बाद जो है सेब आएंगे तब आप आके ले जाना। आप कहते हो ठीक है। तो यहाँ पे जो सेब है वो क्या है, फ्यूचर गुड है, लेकिन सेब जो है जैसे ही आ रहे थे वो खराब हो गए। तो इससे पहले कि सेल हो पाती, जो आपके एप्पल्स है वो खराब हो गए, यानी कि फ्यूचर गुड्स थे वो पेरिश हो गए, उनकी क्वालिटी बेकार हो गई, पूरी डिस्ट्रॉय हो गए। तो यहाँ पर भी क्या होगा, जो एग्रीमेंट बनाया आपका उसके साथ वो वॉइड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो सब्जेक्ट मैटर है इस एग्रीमेंट का वही डिस्ट्रॉय हो चुका है। चलिए एक बार जो है रीड कर लेते हैं इसको। Existing and future goods section six, ये तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं तो दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये तीन पॉइंट्स रीड कर लेते हैं एक बार। Section seven, goods perishing before making of contract. Where there is a contract for the sale of specific goods, the contract is void if the goods without the knowledge of the seller have at the time when the contract was made perished or become so damaged as no longer answer to their description contract. Description का यहाँ पे मतलब क्या है, यानी कि क्वालिटी यहाँ पर कि वो इतने ज्यादा डिस्ट्रॉय हो चुके हैं या फिर इतने ज़्यादा डैमेज हो चुके हैं कि उनकी क्वालिटी बेकार हो गई, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अगर ये चीज़ ना भी लिखी होती तो भी अगर आप कॉमन सेंस लगाएँ तो ऑब्वियस है जिस पर्पस के लिए आप contract of sale बना रहे हो, अगर वो पर्पस ही आपका डिस्ट्रॉय हो जाए, यानी कि जो सब्जेक्ट मैटर है वही डिस्ट्रॉय हो जाए आपका, तो फिर ऑब्वियस है contract of sale फिर बन ही नहीं सकता, वो वॉइड हो जाएगा। Goods perishing before sale but after an agreement to sell, section 8, where there is an agreement to sell specific goods and subsequently the goods without any fault on the part of the seller or buyer perish or become so damaged as no longer to answer to their description in the agreement before the risk passes to the buyer, the agreement is thereby avoided or becomes void. तो एग्रीमेंट टू सेल बन चुका है गुड्स का, लेकिन ना तो सेलर की गलती है ना तो बायर की गलती है कि गुड्स जो हैं पेरिश हो गए हैं या फिर इतने ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं कि उनकी क्वालिटी गिर गई है, तो उस चक्कर में जो एग्रीमेंट है आपका वो वॉइड हो जाएगा। इसके बाद perishing of future goods. If the future goods are specific, the destruction of such goods will amount to supervening impossibility and the contract shall become void. तो फ्यूचर गुड्स का भी क्या होता है, एग्रीमेंट टू सेल होता है, ठीक है। तो अगर फ्यूचर गुड्स डिस्ट्रॉय हो जाएं तो ऑब्वियस है सुपरवेनिंग इम्पॉसिबिलिटी आ जाएगी वहां पे, यानी कि जो कॉन्ट्रैक्ट है वो आपका वॉइड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सब्जेक्ट मैटर ही आपका डिस्ट्रॉय हो चुका है। चलिए अब हम इसमें अपना नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, ascertainment of price, section 9 and 10। Again exam point of view से इतना रेलिवेंट नहीं है, लेकिन आपका सिलेबस का पार्ट है, तो एक बार इसको जो है थोड़ा सा देख लेते हैं। तो सबसे पहले सेक्शन 9 असरटेनमेंट ऑफ प्राइस। देखिए नाम से पता लग रहा है कि कोई भी जो contract of sale बनेगा बायर और सेलर के बीच में, तो फिर उसमें जो है जो भी गुड्स को खरीदा जा रहा है या फिर बेचा जा रहा है तो उनका प्राइस कैसे असरटेन किया जाएगा, यानी कैसे आइडेंटिफाई किया जाएगा। तो इसके जो है ब्रॉडली तीन तरीके हैं। जो आपके दूसरे और तीसरा पॉइंट है वो ऑलमोस्ट सेम है। पहला क्या है, फिक्स बाय कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट में ही जो है प्राइस लिख दिया जाए कि इतने प्राइस पे जो है गुड्स को बेचा जाएगा या फिर खरीदा जाएगा। दूसरा, left to be decided in a specified contract. और तीसरा क्या है आपका, course of dealing between parties. देखिए जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने जो है कारपेंटर को बुलाया और उसको बोला कि आपको जो है एक टेबल बनवानी है। कारपेंटर कहता है दस हज़ार रुपये में बढ़िया टेबल बन जाएगी। तो ये आपका पहले पॉइंट पे आ गया, fix by contract. Already fix हो चुका है, दस हज़ार रुपये में टेबल बन जाएगी, फिर चाहे जितना मर्जी मटेरियल लगे, ठीक है, सब कुछ दस हज़ार रुपये में हो जाएगा। दूसरा क्या है, left to be decided in a specified contract. और तीसरा में क्या है, course of dealing between parties. ये ऑलमोस्ट जो है सिमिलर है। कैसे? जो कारपेंटर है वो कहता है, देखिए जो आपकी टेबल है वो जो है दस हज़ार रुपये में बन जाएगी, ठीक है, प्लस बीस परसेंट जो है मैं लेबर का लूंगा अपनी, यानी कि जो भी वो काम वाम करेगा, ठीक है, वो बीस परसेंट उसका लेगा। तो ये आपका दूसरे और तीसरे दोनों पॉइंट्स में कवर हो जाएगा, ठीक है। या फिर वो ये बोल दे, वो दस हज़ार रुपये ना बोले, वो ये बोल दे कि जितना भी मटेरियल लगेगा, ठीक है, वो प्राइस और साथ में बीस परसेंट उसका लेबर का, तो वो जो है जितना भी बैठेगा टेबल बनने के बाद उतना प्राइस वो ले लेगा। तो ये आपका स्पेसिफिकली तीसरे पॉइंट में आ जाएगा, course of dealing between parties, कि जैसे जैसे टेबल बनती रहेगी वैसे वैसे जो है उसका प्राइस पता लगता रहेगा, और आखिर में जब टेबल पूरी तरह बन जाएगी फिर उसका सही जो प्राइस है वो पता लग जाएगा और साथ में उसका बीस परसेंट लेबर का। अब इसके बाद है इसमें आपका section number ten, agreement to sell at valuation. देखिए इस वाले पॉइंट में क्या है, इसमें क्या होता है, price to be fix by a third party. Buyer और सेलर के बीच में जो है कॉन्ट्रैक्ट हुआ, लेकिन जो गुड्स का प्राइस है वो एक थर्ड पार्टी आके फिक्स करती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप किसी फल वाले के पास गए, ठीक है, अब उस फल वाले के जो थे अपने पेड़ थे सेब के, एप्पल के लिए, तो आपने जो है उसको काफ़ी अच्छा खासा बड़ा ऑर्डर दिया कि आपको जो है सौ किलो या फिर दो सौ किलो एप्पल खरीदने हैं। अब देखिए एप्पल का प्राइस क्या होगा तो इसके बारे में जो है उसको भी ज़्यादा कुछ नहीं पता। तो एक एग्रीकल्चरल एक्सपर्ट को बुलाया गया जो कि इन सब चीज़ों में माहिर होता है, उसको सब पता होता है कि कौन सा फल जो है कितना टाइम में उग जाता है और उसका क्या प्राइस बैठेगा, क्या क्वालिटी होगी उसकी। जैसे कि ए है और बी है, अब ए और बी दोनों के बीच जो है एप्पल्स का कॉन्ट्रैक्ट बना या फिर कह लीजिए एग्रीमेंट बना, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ ना agreement to sell at valuation, तो एग्रीमेंट टू सेल बना यहाँ पे किसका, एप्पल्स का, कि ए जो है बी से सौ किलो एप्पल्स खरीदेगा जो भी उसके गार्डन में अगले छः महीने में उग जाएंगे, ठीक है। लेकिन जो इनका प्राइस होगा ना तो ए पता कर पा रहा है ना ही बी पता कर पा रहा है, यानी कि फिक्स नहीं हो पा रहा प्राइस। तो उन्होंने जो है एक सी को बुलाया जो कि एक्सपर्ट है इन सब चीज़ों का, उसको पता है कि छः महीने में एप्पल की क्या क्वालिटी होगी, उनका क्या प्राइस बैठेगा मार्केट में, ठीक है, सी को सब पता है। तो अगर contract of sale में कोई थर्ड पार्टी जो है, जैसे कि इस एग्जांपल में सी जो है आपकी थर्ड पार्टी है, तो अगर कोई थर्ड पार्टी गुड्स का प्राइस डिसाइड करे तो फिर इसको हम बोलते हैं agreement to sell at valuation. अब इसमें भी जो है आपकी तीन सिचुएशंस हैं, एक, दो और तीन। पहला क्या है इसमें, price not fix by third party. Third party जो है प्राइस फिक्स नहीं करती है, सी मना कर देता है, सी बोलता है नहीं मैं प्राइस फिक्स नहीं करूंगा। अब जो ए और बी है वो भी प्राइस जो है फिक्स नहीं कर पा रहे।
अब देखिए अगर गुड्स का प्राइस फिक्स नहीं हो पा रहा है तो फिर ए क्या प्राइस पे करेगा और बी भी जो है उस प्राइस के बदले में कितने गुड्स देगा ये कभी नहीं पता लग पाएगा। तो इसलिए जो एग्रीमेंट होगा वो जो है वॉइड हो जाएगा, एग्रीमेंट इज वॉइड। फिर इसमें हमारा दूसरा point, price not fix by third party plus goods delivered to buyer, buyer to pay a reasonable price. देखिए प्राइस जो है थर्ड पार्टी ने फिक्स नहीं किया है लेकिन गुड्स बायर को डिलीवर हो चुके हैं। सी ने एप्पल्स का प्राइस फिक्स नहीं किया था लेकिन फिर भी बी जो है ए को 100 केजी एप्पल्स डिलीवर कर देता है। तो अब यहाँ पर गुड्स डिलीवर हो चुके हैं तो जो बायर है अब उसको जो है मार्केट के हिसाब से जो भी रीजनेबल प्राइस होगा वो जो है बी को पे करना पड़ेगा, यानी कि ए को जो है बी को प्राइस पे करना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर गुड्स डिलीवर हो चुके हैं बायर को। फिर इसमें हमारा तीसरा point, price not fix by third party due to fault of buyer और सेलर। मतलब जो सी है वो जो है प्राइस फिक्स नहीं कर पा रहा है या तो बी की गलती की वजह से या फिर ए की गलती की वजह से या फिर जो भी रीजन हो, ठीक है। यानी कि जो थर्ड पार्टी है वो जो है बायर या फिर सेलर के फॉल्ट की वजह से जो है प्राइस फिक्स नहीं कर पा रही है गुड्स का। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर बी जो है वो सी को इन्फ्लुएंस करता है, सी पे प्रेशर बनाता है कि आप जो है प्लीज कम प्राइस लगाना, कम प्राइस लगाना, जिसके वजह से सी जो है प्राइस को फिक्स नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पर जो सेलर आपका बी है वो फॉल्ट में है क्योंकि उसके प्रेशर के चक्कर में जो सी है वो प्राइस नहीं फिक्स कर पा रहा है। तो यहाँ पर जो एग्रीव्ड पार्टी है, यानी कि कौन है यहाँ पे एग्रीव्ड पार्टी, ए जो है वो जो है बी के ऊपर केस कर सकता है डैमेजेस के लिए। Suit against party in default by party not at fault. Party not at fault मतलब वो पार्टी जिसका कोई फॉल्ट नहीं है वो जो है पार्टी इन डिफॉल्ट के ऊपर सूट फाइल कर सकती है डैमेजेस के लिए, क्योंकि जो पार्टी इन डिफॉल्ट है उसके चक्कर में थर्ड पार्टी ने प्राइस फिक्स नहीं किया। तो आइए एक बार यहां से जो है रीड कर लेते हैं इसको। Section 9, ascertainment of price. The price in a contract of sale may be fixed by the contract or may be left to be mixed in a manner thereby agreed or may be determined by the course of dealing between the parties. Where the price is not determined in accordance with the foregoing provisions, the buyer shall pay the seller a reasonable price. A reasonable price depends upon the circumstances of each particular case. तो अगर प्राइस जो है डिटरमाइन नहीं हो पा रहा है बायर और सेलर के बीच में, फिर उस केस में जो बायर है वो जो है सेलर को एक रीजनेबल प्राइस पे करेगा।
इसके बाद agreement to sell at valuation section 10, where there is an agreement to sell goods on the terms that the price is to be fixed by the valuation of the third party and such third party cannot or does not do such valuation, the agreement is thereby avoided. अगर एग्रीमेंट टू सेल बना है जिसमें कि गुड्स का प्राइस कौन डिसाइड करेगा, थर्ड पार्टी, लेकिन थर्ड पार्टी जो है नहीं कर पाती है या फिर वो नहीं करती है डिसाइड वैल्यूएशन, तो फिर उस केस में जो एग्रीमेंट होगा वो वॉइड हो जाएगा। Provided that if the goods or any part thereof have been delivered to and appropriated by the buyer, he shall pay a reasonable price therefore. लेकिन देखिए अगर प्राइस नहीं फिक्स कर पाई थर्ड पार्टी गुड्स का या फिर उसने नहीं किया, लेकिन जो सेलर है उसने जो है सारे के सारे गुड्स या फिर कुछ पार्ट गुड्स का जो है डिलीवर कर दिया है बायर को, तो फिर उस केस में जो बायर है फिर उसको जो है एक रीजनेबल प्राइस पे करना पड़ेगा सेलर को। इसके बाद where such a third party is prevented from doing the valuation by the fault of the seller और बायर, जो थर्ड पार्टी है वो जो है गुड्स का प्राइस नहीं फिक्स कर पा रही है, किसकी वजह से, या तो सेलर के फॉल्ट की वजह से या फिर बायर के फॉल्ट की वजह से। Then the party not at fault may maintain a suit for damages against the party in default. Hello everyone, चलिए तो अब हम लोग जो है Sale of Goods Act 1930 का एक इंपॉर्टेंट पार्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं, that is condition and warranties का, जिसमें से क्वेश्चन आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं एग्जाम में। तो इस पार्ट में हमारा सबसे पहला पॉइंट जो है स्टार्टिंग में वो है हमारा section 11 stipulation as to time. अब सबसे पहले हमको जो है स्टिपुलेशन का मतलब समझना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम लोग स्टिपुलेशन का मतलब नहीं समझेंगे तो फिर हमको जो है Conditions & Warranties जो कि हम आगे पढ़ेंगे उसके बारे में समझ नहीं आएगा। तो स्टिपुलेशन का मतलब क्या होता है, देखिए, anything which is required to complete the contract of sale, कोई भी ऐसी चीज जो कि आपको रिक्वायर्ड है एक contract of sale को कंप्लीट करने के लिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप जो है कार खरीदने जाते हैं शोरूम में, तो जो सेल्समैन है वो ये कहता है जी आपको जो है ये ये सारे पेपर्स, ये ये सारी फॉर्मेलिटीज़ हैं, ये पूरी करनी पड़ेंगी आपको, आपको यहाँ यह साइन करने हैं। तो वो भी क्या है, वो भी स्टिपुलेशन है कि कार खरीदने से पहले आपको जो है इन इन पेपर्स पे साइन करना पड़ेगा, आपके पास अपनी आरसी होनी चाहिए, नंबर प्लेट होनी चाहिए, ठीक है। तो ये सब ज़रूरी होता है कार खरीदने के लिए। वैसे ही जैसे कि मान लीजिए दो बिजनेसमैन है, अब एक बिजनेसमैन दूसरे बिजनेसमैन को गुड्स बेच रहा है, लेकिन वो ये कह रहा है जी पहले आप एडवांस दो, उसके बाद ही जो है मैं आपको गुड्स बेचूंगा। तो जो एडवांस है वो क्या है, वो एक स्टिपुलेशन है। स्टिपुलेशन मतलब ये होता है कोई भी ऐसी चीज जो कि रिक्वायर्ड है एक contract of sale को कंप्लीट करने के लिए।
और जो आपकी स्टिपुलेशन है वो जो है contract of sale को कंप्लीट करने के लिए ज़रूरी है या फिर ज़रूरी नहीं है। इसमें दोनों चीज़ें हैं कि स्टिपुलेशन या तो इंपॉर्टेंट भी हो सकती है या फिर अनइम्पॉर्टेंट भी हो सकती है, वो तो contract of sale के नेचर को देख के पता लगेगा। लेकिन हाँ, इसमें एक और बात है, जो स्टिपुलेशन है उसको जो है दो पार्ट्स में बांटा है Sales of Goods Act ने। एक पार्ट है आपका कंडीशन और दूसरा है आपका वारंटी। वैसे तो प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकल लाइफ में स्टिपुलेशन को जो है कंडीशन ही बोला जाता है, रिक्वायरमेंट, ठीक है, यानी कंडीशन और स्टिपुलेशन को इंटरचेंजेबली यूज किया जाता है। लेकिन जो आपका Sales of Goods Act है, जो आपका लॉ है, वो जो है ऐसा नहीं करता, वो जो है कंडीशन को अलग डिफाइन करता है। तो कंडीशन ऑफ वारंटी क्या है ये तो हम बाद में पढ़ेंगे, लेकिन स्टिपुलेशन समझ लीजिए। स्टिपुलेशन का मतलब जो है कंडीशन समझिए अभी, ठीक है। तो जब हम लोग कंडीशन समझेंगे फिर आप लोग जो है उसको स्टिपुलेशन ही बोलना, ताकि आप लोग जो है कंडीशन और स्टिपुलेशन के बीच में डिफरेंस कर पाओ, ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। तो अब आइए back to topic, stipulation as to time, section 11। अब टाइम को लेके क्या रिक्वायरमेंट है contract of sale में, वो बताया गया है सेक्शन 11 में। तो देखिए ये बहुत ही छोटा सेक्शन है, इसमें बस सिंपल सी बात कही गई है, जो आपका प्राइस की पेमेंट का टाइम होता है, जैसे कि अगर आप गुड्स खरीदो किसी से तो आपको जो है कितने टाइम में पेमेंट करनी है प्राइस की, तो वो जो टाइम है प्राइस की पेमेंट का वो जो है contract of sale के लिए एसेंशियल नहीं है। Time for payment of price not essential to the contract of sale. जैसे कि फॉर एग्जांपल आप जो हैं ग्रोसरी शॉप पर गए और ग्रोसरी वाला आपको अच्छी तरह जानता है, ठीक है, आपने उससे 10 किलो आटा खरीदा और आपने बोला कि पैसे मैं जो है कल दे दूंगा, अभी कैश है नहीं मेरे पास इमीडिएटली, तो वो कहता है ठीक है। तो देखिए यहां पर आपको गुड्स तो मिल गए, लेकिन प्राइस कब पे होगा वो कल पे होगा, हाथों हाथ पे नहीं हुआ प्राइस। तो यहां पर इसका मतलब ये नहीं है कि वो आप पे केस कर देगा कि जी इसने मेरे पैसे नहीं दिए, ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जो प्राइस के पेमेंट का टाइम है वो जो है किसी भी contract of sale में एसेंशियल नहीं माना जाता जब तक कि कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स में कुछ डिफरेंट ना दे रखा हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल ग्रोसरी वाला जो है हाथों हाथ कहता है कि भैया अगर आटा लेना है आपको तो हाथों हाथ पैसे देने हैं आपको, वो ऐसे बोलता है, तो फिर आपको देने पड़ेंगे। लेकिन अगर वो ऐसा कुछ नहीं कहता तो फिर आप अगर उस समय पेमेंट ना भी करें, कल करे परसों करे, तो उसके लिए जो है वो आपके ऊपर कोई भी सूट फाइल नहीं कर सकता। तो जस्ट एक बार रीड कर लेते हैं यहाँ से। Unless a different intention appears from the terms of the contract, a stipulation as to the time of the payment is not deemed to be of the essence of a contract of sale.
किसी भी contract of sale में पेमेंट का टाइम क्या है वो जो है उस कॉन्ट्रैक्ट के लिए एसेंशियल नहीं है, यानी कि पेमेंट अगर बाद में भी हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, पर देखिए इसमें यह है कि गुड्स की डिलीवरी डिले नहीं होनी चाहिए, गुड्स की डिलीवरी जो है टाइम पर होनी चाहिए। Whether any other stipulation as to time is of the essence of the contract or not depends on the terms of the contract. तो जो stipulation as to time है प्राइस के पेमेंट को लेके, तो फिर वो जो है contract of sale के लिए जरूरी है या फिर नहीं है, वो जो है contract of sale के टर्म्स पे डिपेंड करता है। तो सेक्शन 11 में जो है बस इतना ही दे रखा आपको, ठीक है। I hope आपको ये समझ आ गया होगा और आपको स्टिपुलेशन का मीनिंग भी क्लियर हो गया होगा। अगर स्टिपुलेशन का मीनिंग क्लियर है तो फिर आप लोग जो है नेक्स्ट वीडियो में जब हम पढ़ेंगे कंडीशन एंड वारंटीज तो वो आप लोग जो है आसानी से समझ पाएंगे। चलिए अब हम लोग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, सेक्शन 12 Conditions & Warranties. हम लोग इस वीडियो में समझेंगे कि कंडीशन का मतलब क्या होता है और वारंटीज का मतलब क्या होता है। और हम लोगों ने पिछली वीडियो में क्या समझा था कि जो स्टिपुलेशन होती है उसको भी हम जो है कंडीशन बोलते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ पे स्टिपुलेशन को अलग करेंगे और कंडीशन को अलग कहेंगे। स्टिपुलेशन को आप जो है किसी तरीके की रिक्वायरमेंट समझ सकते हो या फिर कॉन्ट्रैक्ट की कोई टर्म। और स्टिपुलेशन के दो पार्ट्स होते हैं, एक कंडीशन और एक वारंटी। तो देखिए किसी भी contract of sale में जो स्टिपुलेशन होती है, stipulation in a contract of sale, वो दो टाइप्स की हो सकती हैं, या तो कंडीशन की या फिर वारंटी की। अब समझते हैं कि कंडीशन का मतलब क्या होता है और वारंटी का मतलब क्या होता है एक एग्जाम्पल के थ्रू। फॉर एग्जाम्पल पर्सन है मिस्टर ए। मिस्टर ए जो है एक टीवी की शॉप पर गए, वहां पर उनको मिले मिस्टर बी जो कि एक सेल्समैन है। तो मिस्टर ए ने मिस्टर बी को बोला जी मुझको टीवी चाहिए, तो सोनी ब्राविया या सैमसंग या एलजी का जो बढ़िया टीवी है ना वो दिखाओ, बिल्कुल एलईडी वाला, महंगे से महंगा, पैसों की चिंता मत करो, मेरे को बढ़िया टीवी चाहिए। तो मिस्टर बी जो है मिस्टर ए को कहते हैं जी आप ये एलजी, सोनी, सैमसंग इसको छोड़िए, हमारा खुद का होम ब्रांड का एक टीवी है। होम ब्रांड मतलब यानी कि जिसकी शॉप होती है उसका खुद का अपना ब्रांड, ठीक है। तो उनका कोई अपना होम ब्रांड है मिस्टर बी का, उसका जो है टीवी है उसके पास। अब मिस्टर ए ने मिस्टर बी को बोला जी मेरे को तो ना बढ़िया स्क्रीन वाला टीवी चाहिए कि एलईडी स्क्रीन हो पूरी, क्यू एलईडी स्क्रीन। तो मिस्टर बी कहते हैं जी जो हमारा होम ब्रांड का टीवी है ना वो है ही अपनी स्क्रीन की वजह से मशहूर। हमारी जो स्क्रीन है वो काफ़ी इमर्सिव एक्सपीरियंस देती है अपने व्यूअर्स को एक कोई भी फिल्म या फिर कुछ भी उस पर देखने का। तो मिस्टर ए कहते हैं ठीक है, आप जो है अपने इस होम ब्रांड के टीवी को 42 इंच वाला उसको पैक कर दो और मेरे घर पे भिजवा दो। मिस्टर बी कहते हैं ठीक है।
अब यहाँ पर जब मिस्टर बी और मिस्टर ए के बीच कन्वर्सेशन चली तो उसमें आपने ये नोटिस किया होगा कि मिस्टर ए जो है स्क्रीन की बात पर काफ़ी दबाव दे रहे थे कि उनको जो है ऐसा टीवी चाहिए जिसकी स्क्रीन काफ़ी बढ़िया हो, कि देखने में जो है अच्छा लगे। तो यहाँ पर जो स्क्रीन है वो मिस्टर ए के लिए जो है कंडीशन है। एक कंडीशन जो होती है वो किसी भी contract of sale में एक एसेंशियल पार्ट होता है कि अगर कंडीशन ही फुलफिल नहीं हुई तो फिर कॉन्ट्रैक्ट करने का फायदा ही क्या हुआ फिर, क्योंकि बायर की कंडीशन फुलफिल हो तभी जो है बायर ने वो प्रोडक्ट खरीदा है सेलर से, ठीक है। तो अगर वो कंडीशन ही फुलफिल नहीं हो पाई फिर जो बायर है वो जो है कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकता है। तो देखिए कंडीशन एक वो स्टिपुलेशन है contract of sale में जो कि अगर पूरी ना हो पाए तो फिर जो बायर है उसके पास ये राइट होता है कि वो जो है पूरे के पूरे contract of sale को रेपुडिएट यानी कि कैंसिल कर सकता है, वो प्रोडक्ट को वापस कर देगा और सेलर से जो है जो भी उसने प्राइस पे किया था वो रिकवर कर सकता है और साथ में जो भी डैमेजेस हैं वो भी वो रिकवर कर सकता है। ये होती है आपकी कंडीशन। अब जब मिस्टर ए के घर ये टीवी आया जो कि बी के होम ब्रांड का था, तो जो इसकी स्क्रीन थी ना वो जो है एक दिन बाद ही खराब हो गई। एक दिन सही चला, अगले दिन ही जो है स्क्रीन खराब हो गई, पिक्चर जो है सही से नहीं आ रही है, काफी नेगेटिव इफेक्ट आ रहा है इस पिक्चर में से। तो अब यहाँ पर मिस्टर ए की जो कंडीशन है वो क्या हो गई, वो कंडीशन जो है ब्रीच हो गई, यानी कि वो कंडीशन टूट गई, वो अनफुलफिल्ड हो गई। क्योंकि मिस्टर ए ने टीवी क्यों खरीदा बी के होम ब्रांड का, क्योंकि स्क्रीन बढ़िया थी, मेन कंडीशन तो वही थी खरीदने की। तो यहाँ पर जो मिस्टर ए हैं वो इस टीवी को मिस्टर बी को वापस कर सकते हैं, यानी कि इसका मतलब क्या है कि वो कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकते हैं। और जब वो कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करेंगे तो फिर वो मिस्टर बी से जो भी उन्होंने प्राइस पे किया होगा टीवी का वो रिकवर कर सकते हैं मिस्टर ए, और साथ में डैमेजेस भी अलग से रिकवर कर सकते हैं मिस्टर बी से। तो ये होती है हमारी कंडीशन। अब बात करते हैं वारंटी की। देखिए किसी भी contract of sale में वारंटी एक ऐसी स्टिपुलेशन होती है जिसके टूट जाने पे कि अगर वो वारंटी पूरी ना हो तो फिर उसकी वजह से कॉन्ट्रैक्ट तो कैंसिल नहीं होता है, लेकिन जो बायर है वो जो है डैमेजेस क्लेम कर सकता है सेलर से या फिर अपने प्रोडक्ट को रिपेयर करवा सकता है। वारंटी का आप ऐसे ही मतलब समझ सकते हैं प्रैक्टिकल लाइफ में कि अगर आप किसी प्रोडक्ट को रिपेयरेशन के लिए देते हैं तो वो भी वारंटी के अंडर होता है आपका। जैसे लिखा होता है ना कि अगर ये फोन एक साल में खराब हो गया तो फिर वारंटी के अंडर इसको जो है फ्री ऑफ कॉस्ट रिपेयर किया जाएगा।
तो वो क्या है, वो आपकी वारंटी है। उसमें आप कॉन्ट्रैक्ट तो कैंसिल नहीं करते, क्या फोन वापस करते हो? नहीं, लेकिन रिपेयरेशन के लिए देते हो, तो वो फ्री ऑफ कॉस्ट जो है रिपेयर होता है आपका, यानी कि आपने जो है ऑटोमेटिकली डैमेजेस जो है क्लेम कर लिए हैं सामने वाली पार्टी से। तो वारंटी में ध्यान रखना है आपको, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल नहीं होता लेकिन डैमेजेस जो है क्लेम हो सकते हैं। अब देखिए, मान लीजिए यहाँ पर जो टीवी आया था मिस्टर ए के पास, इसकी स्क्रीन खराब नहीं हुई थी, स्क्रीन बिल्कुल सही थी, लेकिन जो टीवी का रिमोट था वो जो है खराब हो गया, रिमोट नहीं काम कर रहा। तो अब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि रिमोट खराब होने के चक्कर में मिस्टर ए जो है पूरे के पूरे टीवी को ही वापस कर दे। टीवी तो परफेक्ट है, पूरा परफेक्ट चल रहा है, लेकिन रिमोट खराब है उसका। तो यहाँ पर मिस्टर ए जो है इस रिमोट को मिस्टर बी को देके कह सकते हैं कि देखिए, या तो आप रिमोट मुझे नया दे दीजिए या फिर रिमोट को रिपेयर करके दे दीजिए, या फिर जो भी डैमेजेस हैं वो मुझको दे दीजिए, मैं जो है नया रिमोट खरीद लूंगा बाहर से। तो यहाँ पर जो मिस्टर बी हैं वो जो है फ्री ऑफ कॉस्ट रिमोट को रिपेयर करवा देते हैं। तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे इसको, ब्रीच ऑफ वारंटी। जो यहाँ पे रिमोट खराब हुआ है ना, उसको हम बोलेंगे ब्रीच ऑफ वारंटी, कि मिस्टर ए कॉन्ट्रैक्ट को तो कैंसिल नहीं कर सकते, लेकिन हाँ डैमेजेस जरूर क्लेम कर सकते हैं वो सेलर से। तो अगर हम कंडीशन को देखें तो कंडीशन का मतलब क्या है, Stipulation essential to main purpose of the contract. Condition एक ऐसी स्टिपुलेशन है जो कि कॉन्ट्रैक्ट के मेन पर्पस के लिए इंपॉर्टेंट है, कि अगर कंडीशन ब्रीच हो जाए तो फिर कॉन्ट्रैक्ट का मेन पर्पस ही जो है वो पूरी की पूरी तरह टूट जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल भी हो सकता है। लेकिन वारंटी में क्या है, warranty is a stipulation collateral to main purpose of the contract. यहाँ पर collateral to main purpose of the contract का मतलब है कि वारंटी जो है एक एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट है कंडीशन के अलावा, कि अगर कंडीशन फुलफिल हो गई लेकिन जो वारंटी है वो अगर ब्रीच हो जाती है तो फिर उस केस में बायर के पास कॉन्ट्रैक्ट कैंसिलेशन का राइट नहीं होता है, लेकिन डैमेजेस क्लेम करने का राइट होता है। कंडीशन ऑफ वारंटी का जो है एक छोटा एग्जांपल और ले लेते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप कोई कार खरीदने गए और आपने जो है सेल्समैन को बोला कि मुझको ऐसी कार चाहिए जिसकी एवरेज कम से कम 20 की हो, यानी कि 20 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से उसकी एवरेज हो। तो जो सेल्समैन है आपको एक कार का मॉडल दिखाता है और गारंटी देता है कि इसकी एवरेज जो है 20 की है। तो आपने चलाई, अच्छी लगी आपको, आप जो है घर ले आए। अब देखिए जो कार है वो एवरेज तो सही दे रही है, 20 की एवरेज दे रही है, कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि जो कंडीशन है मेन, क्योंकि मेन कंडीशन क्या आती है कार खरीदने की, एवरेज 20 की हो।
तो एवरेज तो सही है 20 की, लेकिन जो इसके टायर हैं वो जो है 10 दिन में ही खराब हो गए। तो यहाँ पर अगर टायर खराब हो गए हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो है पूरे के पूरे कार को वापस कर दो, कि पूरे के पूरे कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर दो, क्योंकि जो आपकी मेन कंडीशन थी वो तो फुलफिल हो चुकी है। हाँ, जो वारंटी है वो आपकी ब्रीच हो चुकी है, तो आप जो है टायर्स के लिए अलग से डैमेज क्लेम कर सकते हो कि भैया टायर तो खराब हो गए, या तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं लगा के दो, या फिर जितने की भी बैठते हैं ये उतने पैसे जो हैं एज अ डैमेजेस मुझको दे दो, मैं खुद जाके लगवा लूंगा। तो ये एग्जाम्पल है आपका एक कंडीशन और वारंटी से रिलेटेड। सो आई होप आपको जो है कंडीशन और वारंटी के बारे में अच्छे से समझ आ गया होगा। तो एक बार यहाँ से जो है रीड कर लेते हैं बस, क्योंकि समझ तो हम चुके ही हैं जो मेन पार्ट था। A stipulation in a contract of sale with reference to goods which are the subject thereof may be a condition or a warranty. Section 12 subsection 1. तो किसी भी contract of sale में दो टाइप्स की स्टिपुलेशन हो सकती है, या तो कंडीशन या फिर warranty. A condition is a stipulation essential to the main purpose of the contract and the breach of which gives rise to a right to treat the contract as repudiated. Repudiated का मतलब है कि कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर देना। Section 12 subsection 2. A warranty is a stipulation collateral to the main purpose of the contract and the breach of which gives rise to a claim for damages but not to a right to reject the goods and treat the contract as repudiated. तो अगर जो वारंटी है वो ब्रीच होती है तो फिर आप डैमेजेस क्लेम कर सकते हो, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल नहीं कर सकते, यानी कि आप गुड्स को रिजेक्ट नहीं कर सकते। Section 12 subsection 3. Whether a stipulation in a contract of sale is a condition or warranty depends in each case on the construction of the contract. तो किसी भी contract of sale में जो स्टिपुलेशन है वो कंडीशन है या फिर वारंटी है, वो जो है कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स एंड कंडीशन पर डिपेंड करेगा, और जब कॉन्ट्रैक्ट बन रहा होगा तो उस पर डिपेंड करेगा। A stipulation may be a condition though called a warranty in the contract. Section 12 subsection 4. अब देखिए, एक स्टिपुलेशन जो है कंडीशन हो सकती है, लेकिन उसको कई बार जो है कॉन्ट्रैक्ट में वारंटी भी कहा जाता है। अब सर ये लाइन थोड़ी कंफ्यूजिंग है कि कोई स्टिपुलेशन कंडीशन है लेकिन उसको वारंटी क्यों कहेंगे। देखिए जैसे कि ये एग्जांपल था टीवी वाला। अब यहाँ पर जब मिस्टर ए की टीवी की स्क्रीन खराब हो गई तो कंडीशन जो है ब्रीच हो गई है ना, लेकिन जो टीवी था वो वारंटी में था। जो बी था उसने बोला कि सर कोई दिक्कत नहीं है, मैं जो है आपको स्क्रीन रिपेयर करके दे दूंगा फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई दिक्कत नहीं है, स्क्रीन खराब हो गई कोई दिक्कत नहीं है, मैं दे दूंगा फ्री ऑफ कॉस्ट रिपेयर करके। तो यहाँ पर वैसे तो वो जो स्क्रीन थी वो एक कंडीशन के तौर पे थी उस कॉन्ट्रैक्ट में जो ए और बी के बीच हुआ, लेकिन वो किस नाम से थी उस कॉन्ट्रैक्ट में, वारंटी के नाम से थी कि वारंटी के अंडर अगर टीवी है तो जो भी खराबी होगी वो जो है फ्री ऑफ कॉस्ट रिपेयर हो जाएगी। तो इसलिए यहाँ पे बोला गया है कि एक स्टिपुलेशन कंडीशन होती है, लेकिन कई बार उसको कॉन्ट्रैक्ट में जो है वारंटी कहा जाता है।
अब देखते हैं कंडीशन और वारंटी के बीच का difference. Difference between conditions and warranties. Exam point of view से इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में ऑलरेडी तीन मार्क्स का क्वेश्चन आ चुका है इसके ऊपर और आगे भी आ सकता है। तो आइए एक एक करके जो है पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं। तो काफ़ी सिंपल पॉइंट्स है, ज़्यादा कुछ समझने के लिए है नहीं। बेसिस में सबसे पहला पॉइंट हमारा मीनिंग का। तो मीनिंग हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। A condition is a stipulation essential to the main purpose of the contract. Condition एक ऐसी स्टिपुलेशन है जो कि कॉन्ट्रैक्ट के मेन पर्पस के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वारंटी क्या है? A warranty is a stipulation collateral to the main purpose of the contract. Warranty एक ऐसी स्टिपुलेशन है जो कि कंडीशन के अलावा एक एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट होती है कॉन्ट्रैक्ट के मेन पर्पस के लिए, यानी कि वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती जितनी कंडीशन होती है। इसके बाद right in case of breach, ये भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। कंडीशन अगर ब्रीच होती है तो फिर जो एग्रीव पार्टी है वो जो है कॉन्ट्रैक्ट को रेपुडिएट करने का राइट रखती है और साथ में डैमेजेस भी क्लेम कर सकती है वो। The aggrieved party can repudiate the contract और क्लेम डैमेजेस और both in the case of breach of condition, ठीक है। लेकिन जब वारंटी का ब्रीच होता है तो फिर एग्रीव पार्टी के पास कॉन्ट्रैक्ट को रेपुडिएट करने का राइट नहीं होता है, लेकिन डैमेजेस क्लेम करने का राइट होता है। The aggrieved party can claim damages in the case of breach of warranty. इसके बाद third point, conversion of stipulations. इस पॉइंट में क्या है कि क्या कंडीशन को वारंटी माना जा सकता है या फिर क्या वारंटी को कंडीशन माना जा सकता है। तो देखिए, a breach of condition may be treated as a breach of warranty. Condition की ब्रीच को आप जो है ब्रीच ऑफ वारंटी मान सकते हो, लेकिन अगर वारंटी ब्रीच हुई है तो फिर आप उसको कंडीशन की ब्रीच नहीं मान सकते। A breach of warranty can not be treated as a breach of condition. अब ऐसा क्यों है? क्योंकि देखिए, अगर वारंटी ब्रीच होती है तो फिर ऑब्वियस है वारंटी ब्रीच हुई है मतलब कोई ऐसी चीज का ब्रीच हुआ है जिससे आपको इतना फर्क नहीं पड़ा, तो आप जो है डैमेज क्लेम कर लोगे। लेकिन अगर कंडीशन का ब्रीच हुआ है तो यानी कि आपका जो मेन पर्पज है वो फुलफिल नहीं हुआ। लेकिन देखिए, कंडीशन के ब्रीच में आपके पास राइट होता है कि आप चाहो तो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकते हो या फिर नहीं भी कर सकते, आपके ऊपर है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमने जो है कार वाला एग्जांपल लिया था अभी थोड़ी देर पहले कि कार की एवरेज जो है बीस की होनी चाहिए तभी जो है कार वो खरीदेगा, ठीक है। अब मान लीजिए कार खरीद ली पर्सन ने और कार की एवरेज जो है बीस की बजाय पंद्रह की निकली, तो अब वो जो है ये चाहता है कि कार जो है मैं वापस ना करूं क्योंकि वापस करने बड़ा झंझट था, ठीक है। उसने कार को अपने पास ही रखा, उसने कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल नहीं किया, लेकिन हाँ उस चीज के जो है डैमेजेस क्लेम कर लिए सेलर से कि भैया आपने बीस का बोला था एवरेज लेकिन पंद्रह की निकली, तो जो डैमेजेस है ना आप मुझको वो दे दो। तो यहां पर ब्रीच ऑफ कंडीशन तो हुआ कि मेन पर्पस जो था एवरेज का वो फुलफिल नहीं हुआ, लेकिन फिर भी जो पर्सन था उसने जो है कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल ना करके डैमेज क्लेम कर लिया। तो इसलिए इस केस में जो है कंडीशन तो ब्रीच हुई, लेकिन उसको जो है ब्रीच ऑफ वारंटी मान लिया गया। इसके बारे में हम लोग स्पेसिफिकली इस पॉइंट के बारे में हम लोग जो है नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में पढ़ेंगे कि किन किन केसेस में जो है ब्रीच ऑफ कंडीशन को ब्रीच ऑफ वारंटी ट्रीट किया जाता है। सो आई होप आपको जो है सारे के सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे और कंडीशन और वारंटी के बीच का डिफरेंस समझ आ गया होगा। अब हम लोग देखते हैं अपना next topic, when condition to be treated as warranty, section 13। किन केसेस में जो है कंडीशन को वारंटी की तरह ट्रीट किया जाएगा। देखिए हम लोगों ने पिछली वीडियो में क्या समझा था कि कंडीशन क्या होती है और वारंटी क्या होती है, और जो ये पॉइंट है when condition to be treated as warranty, ये हमने जो है डिफरेंस के लास्ट पॉइंट में देखा था कि अगर ब्रीच ऑफ कंडीशन होती है तो फिर उसको जो है ब्रीच ऑफ वारंटी की तरह ट्रीट किया जा सकता है। तो आइए अब जो है एक एक करके वो केसेस देखते हैं जहां पर कंडीशन को वारंटी ट्रीट किया जाता है। Condition to be treated as warranty, देखिए यहाँ पर आपको चार पॉइंट दिख रहे होंगे, लेकिन जो ब्रॉडली केसेस हैं इसके वो जो है आपके तीन ही हैं। जो आपके पहले दो पॉइंट्स है ना वो ऑलमोस्ट सेम है, या फिर आप कह सकते हो कि कंटिन्यूशन में है। वो कैसे, तो हम लोग जो है सबका एक एक एग्जाम्पल लेंगे ताकि हमको जो है सारे के सारे पॉइंट्स क्लियर हो जाए। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट है हमारा buyer waives the performance of condition, और दूसरा पॉइंट क्या है हमारा, buyer elects to treat breach of condition as breach of warranty. अब देखिए पहले दो पॉइंट्स सेम क्यों है ऑलमोस्ट, क्योंकि देखिए अगर जो बायर है वो जो है ब्रीच ऑफ कंडीशन होता है तो उसके पास राइट होता है कि वो कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकता है, लेकिन पहले पॉइंट में क्या लिखा हुआ है, he waives the performance of condition, यानी कि बायर ने अपना जो ब्रीच ऑफ कंडीशन का राइट था कॉन्ट्रैक्ट को रेपुडिएट करने का, वो जो है उसने वेव ऑफ कर दिया, उसने खत्म कर दिया अपने पास से, और जानबूझकर जो है वो ब्रीच ऑफ कंडीशन को ब्रीच ऑफ वारंटी ट्रीट कर रहा है। ठीक है, तो देखिए अगर बायर जो है कंडीशन की परफॉर्मेंस को ही वेव ऑफ कर देगा तो फिर इसका मतलब क्या है कि जो बायर है वो जो है ब्रीच ऑफ कंडीशन को ब्रीच ऑफ वारंटी ट्रीट कर रहा है। तो अब आइए अब इसका जो है एक एग्जाम्पल देखते हैं सिंपल सा। फॉर एग्जाम्पल एक पर्सन है एक्स, एक्स जो है अपने दोस्त वाई के पास गया और उससे बोला कि यार मुझको जो है ना 100 किलो राइस चाहिए, और वो भी बासमती जो बढ़िया क्वालिटी का होता है, जिसको हम लोग कहते हैं फर्स्ट ग्रेड क्वालिटी, उस क्वालिटी का मुझको जो है राइस चाहिए। वाई कहता है ठीक है, इसका जो रेट है वो है तेरा 200 रुपये पर केजी का।
तो एक्स कहता है ठीक है तू पैक कर दियो, जब भी लेने आना हो मैं जो है लेने आ जाऊंगा या फिर तू भिजवा दियो। वाई कहता है ठीक है। तब दोनों के बीच जो है एक contract of sale बन चुका है। और यहाँ पर मेन कंडीशन क्या है एक्स की राइस खरीदने की, कि उसको जो है फर्स्ट ग्रेड क्वालिटी का बासमती राइस चाहिए जिसका रेट है दो सौ रुपये पर केजी। अब देखिए जो वाई है वो जो है सौ किलो राइस पैक करके एक्स को डिलीवर करता है, लेकिन जब एक्स उस राइस को खोलता है तो वो जो है सेकंड ग्रेड क्वालिटी का निकलता है, यानी कि वो जो है बासमती राइस नहीं है, वो फर्स्ट ग्रेड वाले से एक ग्रेड नीचे क्वालिटी का राइस है जिसका रेट है एक सौ अस्सी रुपये पर केजी का। तब यहां पर देखा जाए, आप लोग कहोगे कि सर यहां पे तो कंडीशन जो है ब्रीच हो गई है, एक्स को जो है कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर देना चाहिए। तो हाँ, एक्स के पास यहाँ पे राइट है कॉन्ट्रैक्ट को रेपुडिएट करने का, कि वो जो है सारे के सारे सौ किलो चावल वाई को वापस भेज सकता है और एक्स ने जो भी प्राइस पे किया होगा वो जो है वो वाई से रिकवर कर सकता है। और अगर उसको कोई डैमेज भी हुआ इसके चक्कर में तो डैमेज भी जो है क्लेम कर सकता है वो वाई से। लेकिन देखिए यहाँ पर जो एक्स होता है ना, एक तो वाई का दोस्त होता है वो, ठीक है, दोनों आपस में दोस्त होते हैं। तो एक्स कहता है यार अब जब उसने भेज ही दिए हैं सौ किलो चावल और इतने खराब भी नहीं है, हाँ ये था कि मैंने फर्स्ट ग्रेड के मांगे थे, इसने जो है सेकंड ग्रेड के दे दिए जो कि बीस रुपए कम के हैं, लेकिन चलो कोई दिक्कत नहीं है। एक्स कहता है चल छोड़ यार, समझ ले कि मैंने ये बात बोली ही नहीं थी कि फर्स्ट ग्रेड क्वालिटी का मुझको जो है चावल चाहिए, तो ये समझ ले कंडीशन कभी थी नहीं। तो यहां पर एक्स ने क्या किया, एक्स कौन है, बायर। बायर ने क्या किया, कंडीशन की परफॉर्मेंस ही वेव ऑफ कर दी, कि उसने खुद से अपना राइट ही खत्म कर दिया कि वो जो है अब कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर दे, ठीक है। और देखिए अब अगर यहां पर कंडीशन की परफॉर्मेंस को वेव ऑफ कर दिया, इसका मतलब क्या है, जो बायर है वो जो है ब्रीच ऑफ कंडीशन को ब्रीच ऑफ वारंटी ट्रीट कर रहा है, यानी कि यहां पर जो एक्स है अब वो कॉन्ट्रैक्ट को तो कैंसिल नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि उसने राइस को अपने पास रख लिया है। हाँ वो जो है वाई से ये कह सकता है कि यार तू एक काम कर, जो ये डिफरेंस अमाउंट है ना बीस रुपए का, इसके मुझको जो है बीस रुपए पर केजी के हिसाब से डैमेजेस दे दे, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो यहां पर वाई कहता है ठीक है तू जो है बीस रुपए पर केजी के हिसाब से डैमेजेस ले ले, और कितना आएंगे डैमेजेस आपके, बीस इंटू सौ, क्योंकि सौ किलो था तो दो हजार रुपए, तो दो हजार रुपए के जो है डैमेजेस दे दे मुझको वाई। वाई कहता है ठीक है। तो यहां पर एक्स ने क्या किया, एक्स ने जो है एक तो कंडीशन की परफॉर्मेंस को वेव ऑफ कर दिया, दूसरा ये करते ही उसने जो है ब्रीच ऑफ कंडीशन को ब्रीच ऑफ वारंटी मान लिया। तो यहां पर एक्स ने जो है खुद से अपने राइट को खत्म कर दिया ब्रीच ऑफ कंडीशन वाले। तो यहां पर अब कॉन्ट्रैक्ट तो कैंसिल नहीं होगा, लेकिन एक्स जो है दो हजार रुपए का डैमेज वाई से क्लेम कर सकता है।
अब इसमें हमारा तीसरा पॉइंट है, देखिए contract is not severable plus buyer has partly और फुल्ली एक्सेप्टेड द गुड्स। अगर कॉन्ट्रैक्ट ऐसा है कि आप उसको जो है अलग नहीं कर सकते और बायर ने जो है या तो पार्टली या फिर फुल्ली जो है गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है, तो फिर उस केस में ब्रीच ऑफ कंडीशन को ब्रीच ऑफ वारंटी मानना ही मानना पड़ेगा। देखिए जो आपके पहले दो पॉइंट्स है ना, फर्स्ट एंड सेकंड पॉइंट, वो हैं आपके वॉलेंट्री वेवर के, कि इन दोनों पॉइंट्स में जो है जो बायर है वो जो है खुद से अपना राइट खत्म कर रहा है ब्रीच ऑफ कंडीशन वाला। लेकिन जो आपका थर्ड एंड फोर्थ पॉइंट है उसमें जो है कंपल्सरी वेवर है। इसका मतलब क्या है कि अगर ब्रीच ऑफ कंडीशन हो भी गया है तो भी आपको उसको जो है ब्रीच ऑफ वारंटी ही मानना पड़ेगा। तो अब आइए सबसे पहले तीसरे पॉइंट को समझते हैं आप कि एक कॉन्ट्रैक्ट इज नॉट सेवरेबल का मतलब क्या है और ये इसका मतलब क्या है कि बायर ने पार्टली या फिर फुल्ली गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है। तो देखिए फॉर एग्जाम्पल पर्सन है एक्स, एक्स जो है वाई के पास गया और उसको बोला कि यार मुझको जो है हजार एप्पल्स चाहिए और वो भी बिल्कुल कश्मीरी जो बढ़िया क्वालिटी के होते हैं। एक्स ने वाई के पास ऑर्डर प्लेस कर दिया। वाई कहता है ठीक है मैं जो है तीन दिन में हजार एप्पल्स पहुंचा दूंगा। अब जब वाई जो है एक्स के पास हजार एप्पल्स के जो कार्टन है वो भेजता है, तो फिर जब एक्स ने चेक करता है कार्टन को तो क्या पता लगता है कि ये जो हजार एप्पल्स है ना, इसमें जो है कुछ कश्मीरी एप्पल्स भी हैं और कुछ लो क्वालिटी वाले एप्पल्स भी हैं जो कि अब मिक्स हो चुके हैं और पता नहीं लगाया जा सकता कि कौन सा एप्पल लो क्वालिटी का है और कौन सा कश्मीरी है। यहाँ पर वाई से जो है गलती हो गई इन हजार एप्पल्स को भेजने में, क्योंकि वो सारे के सारे कश्मीरी नहीं थे, कुछ कश्मीरी एप्पल्स थे बढ़िया क्वालिटी वाले, कुछ लो क्वालिटी के एप्पल्स थे जो कि अब मिक्स हो चुके हैं पूरी तरह। और हाँ, एक्स को जो है ये बाद में पता लगता है, उससे पहले वो क्या करता है, जैसे ही हजार एप्पल्स आते हैं ना, उसमें से वो 200 एप्पल्स को आगे सेल कर देता है किसी को, किसी कस्टमर को। तो अब यहां पर देखिए, यहां पर क्या हुआ, यहां पर एक तो हजार एप्पल्स आ गए जिसमें कि सब मिक्स था, कश्मीरी भी मिक्स थे और लो क्वालिटी मिक्स थे। चलो कोई दिक्कत नहीं है सर, वो तो देख के पता लग जाएगा एप्पल्स को, ठीक है, कि हम जो है किसी एक्सपर्ट को बुला लेंगे, वो जो है अलग करके बता देगा, चलो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक्स से गड़बड़ क्या हो गई, एक्स ने जो है 200 एप्पल्स इसमें से ऑलरेडी किसी कस्टमर को बेच दिए। तो देखिए यहां पर हम कह सकते हैं कि एक्स ने पार्टली जो है गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है, गुड्स आर एक्सेप्टेड।
आप लोगों ने जो है इसके बारे में indian contract act में ही पढ़ा होगा कि आप कोई भी एक्ट करके जो है अपनी एक्सेप्टेंस को कम्युनिकेट कर सकते हो। तो यहाँ पर एक्स ने क्या किया, जो हजार एप्पल्स आए सबसे पहले उसने बिना चेक किए ही जो है 200 एप्पल्स एक कस्टमर को बेच दिए। तो यहाँ पर एक्स ने जो है ना चाहते हुए भी पार्टली जो है गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है। तो यहाँ पर ये माना जाएगा कि उसने सारे के सारे गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है, क्योंकि वो जो है उसमें से कुछ गुड्स को यूज ऑलरेडी कर चुका है। अब यहाँ पर सवाल ये आता है कि एक्स करे तो करे क्या। अब ब्रीच ऑफ कंडीशन का मामला तो गया, क्योंकि देखिए ब्रीच ऑफ कंडीशन कब होता, अगर उसी समय जो एक्स था वो जो है हजार के हजार एप्पल्स को चेक करके वापस भेज देता और बोलता कि जो कंडीशन थी मेन वो तो फुलफिल हुई नहीं, तो आप जो है मेरे पैसे वापस कर दो, क्योंकि यहाँ पे एक्स ने ऑलरेडी हजार में से 200 एप्पल्स यूज कर लिए हैं। तो अब यहाँ पर जो एक्स है वो ब्रीच ऑफ कंडीशन के तहत कॉन्ट्रैक्ट को तो कैंसिल नहीं कर सकता, वो राइट तो गया उसका। तो अब उसको जो है यहाँ पर ब्रीच ऑफ कंडीशन को क्या मानना पड़ेगा, जल्दी बताओ। बिल्कुल सही, उसको जो है ब्रीच ऑफ कंडीशन को ब्रीच ऑफ वारंटी मानना पड़ेगा। और अगर ब्रीच ऑफ वारंटी मानना पड़ेगा तो यानी कि जो एक्स है वो कॉन्ट्रैक्ट को तो कैंसिल नहीं कर सकता, लेकिन वाई से जो है वो डैमेजेस जरूर क्लेम कर सकता है। Damages can be claimed. वो ये कह सकता है कि आपके गलती की वजह से मेरे जो भी डैमेजेस हुए हैं आप जो है मुझको वो डैमेजेस दे दो। तो ये है आपका तीसरा पॉइंट कि यहाँ पर जो कॉन्ट्रैक्ट है वो नॉन सेवरेबल है, क्योंकि देखिए यहाँ पर लो क्वालिटी वाले को और कश्मीरी एप्पल्स को अलग करना मुश्किल है हजार में से, और उसमें से ऑलरेडी 200 एप्पल्स जो है एक्स बेच भी चुका है। लिखा हुआ है ना, contract is not severable plus buyer has partly और fully accepted the goods. Buyer partly या फिर फुल्ली, या तो कुछ पार्ट या पूरी तरह गुड्स को एक्सेप्ट भी कर चुका है। तो इसलिए यहां पर अब ब्रीच ऑफ कंडीशन को ब्रीच ऑफ वारंटी मानना ही पड़ेगा। अब इसमें हम लोग अपना लास्ट और फोर्थ पॉइंट देखते हैं, fulfilment of condition excused by law. Condition जो है वो क्यों फुलफिल नहीं हो पाई, लॉ की वजह से। अब इसका एक जो है एक सिंपल एग्जांपल देखते हैं ताकि हमको ये पॉइंट जो है क्लियर हो जाए। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक पर्सन है ए, अब ए है इंग्लैंड का रहने वाला, उसने जो है इंडिया में कांटेक्ट किया एक बी को। बी कौन है, इंडिया का रहने वाला है, और बी के पास ऑर्डर प्लेस किया हजार केजी राइस का, वो भी ए क्वालिटी वाला जो टॉप क्वालिटी का होता है। तो ए ने बी से कहा कि आप जो है इंग्लैंड में हजार केजी राइस एक्सपोर्ट कर दो। अब देखिए बी तो मान गया, बी ने कहा ठीक है मैं जो है पंद्रह दिनों के अंदर अंदर हजार केजी राइस आपको जो है ए क्वालिटी वाला एक्सपोर्ट कर दूंगा।
अब ए के पास जब राइस आया एक्सपोर्ट होके और उसने जब राइस को चेक किया तो वो जो है बी क्वालिटी का निकला, वो उतना टॉप क्वालिटी का नहीं था जैसा कि ए ने डिमांड करी थी बी से। तो यहाँ पर आप बोलोगे कि सर यहाँ पर जो है ब्रीच ऑफ कंडीशन हो गई और जो ए है वो अब कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकता है, वो पूरा का पूरा वापस भिजवा देगा और बी से सारे पैसे ले लेगा प्राइस वाले जो भी उसने पे किया था ए ने बी को। देखिए यहाँ पर आप पहले बी के तो सुन लो कि बी ने जो है बी क्वालिटी वाला राइस क्यों भेजा। देखिए बी ने ए को बोला कि सर जो यहाँ की सरकार है, इंडियन जो गवर्नमेंट है, उसने जो है ए क्वालिटी वाले राइस के ऊपर एक्सपोर्ट बैन लगा दिया है कि जो ए क्वालिटी का राइस है वो जो है एक्सपोर्ट अब नहीं किया जाएगा। तो इसलिए मुझको मजबूरी में जो है कॉन्ट्रैक्ट को ऑनर करने के लिए बी क्वालिटी वाला राइस भेजना पड़ा। तो देखिए यहाँ पर ब्रीच ऑफ कंडीशन तो हुआ है, कायदे से तो ए के पास राइट है कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करने का, लेकिन फिर भी उसको जो है इस ब्रीच ऑफ कंडीशन को ब्रीच ऑफ वारंटी मानना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि बी के लिए जो है कंडीशन को फुलफिल करना इम्पॉसिबल बन गया था लॉ में चेंज की वजह से, क्योंकि लॉ निकल गया था इंडिया में गवर्नमेंट के द्वारा कि ए क्वालिटी का राइस जो है वो एक्सपोर्ट नहीं होगा, उसके एक्सपोर्ट पे बैन कर दिया। तो यहाँ पर लॉ की वजह से कंडीशन की जो फुलफिलमेंट है वो जो है इम्पॉसिबल बन गई सेलर के लिए। तो इसलिए यहाँ पर जो बायर है जो कि ए है वो जो है कॉन्ट्रैक्ट को तो कैंसिल नहीं कर सकता, लेकिन वो बी से जो है डैमेजेस क्लेम कर सकता है। तो चलिए एक बार जो है यहाँ से रीड कर लेते हैं। Where a contract of sale is subject to any condition to be fulfilled by the seller, the buyer may waive the condition or elect to treat the breach of the condition as a breach of warranty and not as a ground for treating the contract as repudiated. तो पहले पॉइंट में जो है आपका वॉलेंट्री वेवर है कि जो बायर है वो खुद से जो है ब्रीच ऑफ कंडीशन को ब्रीच ऑफ वारंटी मान रहा है। तो अगर ब्रीच ऑफ वारंटी मान लेगा फिर वो जो है कॉन्ट्रैक्ट को रेपुडिएट नहीं कर सकता, लेकिन हाँ डैमेज क्लेम कर सकता है। Section 13 subsection 1। Second point, where a contract of sale is not severable and the buyer has accepted the goods or part thereof, the breach of any condition to be fulfilled by the seller can only be treated as a breach of warranty and not as a ground for rejecting the goods and treating the contract as repudiated. तो सेकंड पॉइंट और थर्ड पॉइंट जो है आपका, इसमें जो आपका कंपलसरी वेवर है कि चाहे ब्रीच ऑफ कंडीशन हो गया है लेकिन फिर भी जो बायर है उसको जो है उसको ब्रीच ऑफ वारंटी ही मानना पड़ेगा। तो कॉन्ट्रैक्ट जो है नॉन सेवरेबल है कि कॉन्ट्रैक्ट को अलग नहीं किया जा सकता और बायर ने जो है पार्टली या फिर फुल्ली जो है गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है। तो यहाँ पर अगर कंडीशन ब्रीच हुई है तो भी जो बायर है उसको जो है उसको ब्रीच ऑफ वारंटी ही ट्रीट करना पड़ेगा। Section 13 subsection 2।
इसके बाद last point, nothing in this section shall affect the case of any condition of warranty fulfillment of which is excused by law by reason of impossibility or otherwise, section 13 subsection 3। तो अगर लॉ की वजह से जो है कंडीशन या फिर वारंटी की फुलफिलमेंट इम्पॉसिबल बन जाए, फिर उस केस में जो आपका बायर है वो ब्रीच ऑफ कंडीशन को ना चाहते हुए भी जो है उसको ब्रीच ऑफ वारंटी ही मानना पड़ेगा कि वो जो है सिर्फ और सिर्फ डैमेजेस ही क्लेम कर सकता है, कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कंडीशन या फिर वारंटी की जो फुलफिलमेंट है वो जो है लॉ की वजह से इम्पॉसिबल हो गई है। सो आई होप आपको जो है सारे के सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे ये वाले। चलिए अब एक इंपॉर्टेंट पार्ट करते हैं, express and implied conditions and warranties, sections 14 to 17। देखिए इसमें भी हमारा जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है हमारा implied conditions and implied warranties. जो एक्सप्रेस है वो तो बहुत सिंपल होता है, एक्सप्रेस कंडीशन या फिर एक्सप्रेस वारंटी जो है कॉन्ट्रैक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट डिपेंड करती हैं, वो जो है हर कॉन्ट्रैक्ट में अलग अलग होती हैं और एक्सप्रेसली लिखी जाती हैं contract of sale में। लेकिन जो आपकी इम्प्लाइड कंडीशंस और इम्प्लाइड वारंटीज होती हैं वो जो है किसी भी contract of sale में लिखी तो नहीं होती, लेकिन माना जाता है कि ये कंडीशंस और वारंटीज contract of sale में प्रेजेंट है। तो अब आइए इसको डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक्सप्रेस कंडीशंस और express warranty. Express conditions are those which are agreed upon between the parties at the time of the contract and are expressly provided in the contract. तो चाहे एक्सप्रेस कंडीशन हो या फिर एक्सप्रेस वारंटीज हो, वो जो है कॉन्ट्रैक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट डिपेंड करती हैं और पार्टीज के बीच में जो है कब आती हैं वो, जब पार्टीज उनको एक्सप्रेसली अपने contract of sale में डालती हैं। लेकिन जो आपकी इम्प्लाइड कंडीशंस हैं या फिर इम्प्लाइड वारंटीज हैं वो जो है लॉ प्रिज्यूम करता है कि वो हर contract of sale में प्रेजेंट है। Implied conditions are those which are presumed by law to be present in the contract, and same goes for implied warranties also. Implied warranties are those which are presumed by law to be present in the contract. तो अब सबसे पहले पढ़ते हैं इम्प्लाइड कंडीशंस के बारे में, कितनी तरीके की इम्प्लाइड कंडीशंस होती हैं। इम्प्लाइड कंडीशंस, सबसे पहली कंडीशन क्या है, कंडीशन एज टू टाइटल। देखिए ये माना जाता है किसी भी contract of sale में कि अगर सेलर अपने गुड्स बेच रहा है बायर को तो फिर सेलर के पास राइट है उन गुड्स को बेचने का। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप किसी शॉप पर ग्रोसरी खरीदने गए तो क्या ग्रोसरी खरीदते वक्त क्या आप ये पूछते शॉपकीपर से कि भैया ये जो आप मुझे बेच रहे हो राशन, क्या ये आप ही का है या फिर किसी और का बेच रहे हो? क्या पूछते हो आप ऐसा? नहीं पूछते ना। तो ये माना जाता है कि सेलर जो है अपने ही गुड्स बेच रहा है बायर को, यानी कि उसके पास राइट है उन गुड्स को बेचने का।
Seller must have the right to sell goods. लेकिन मान लीजिए अगर सेलर का टाइटल जो है डिफेक्टिव निकल आता है, यानी कि सेलर के पास राइट नहीं था उन गुड्स को बेचने का, हो सकता है कि वो चोरी के गुड्स बेच रहा हो, फिर उस केस में क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे? If seller's title is defective, buyer to return goods to true owner. जो भी ट्रू ओनर है, यानी कि जो भी सही मालिक है उन गुड्स का, उसको जो है बायर को गुड्स वापस देने पड़ेंगे जो भी उसने सेलर से खरीदे हैं। लेकिन हाँ, जो बायर है उसने जो भी प्राइस पे किया था सेलर को, वो जो है प्राइस को रिकवर कर सकता है सेलर से। Buyer can recover the price from seller. जैसे कि फॉर एग्जांपल ए है, ए ने जो है कार ऑफर करी बी को अपनी पांच लाख रुपए की। अब बी ने तो यही सोच के खरीदी कार कि ये कार जो है ए की है, लेकिन असल में ए जो है सी से चोरी करके लाया था वो कार, तो कार थी वो सी की असल में। तो यहाँ पर ए का जो टाइटल है वो क्या है, डिफेक्टिव है। अब ए ने पांच लाख रुपए की कार बेच दी बी को, बाद में सी को पता लग गया इस बारे में, वो बी के पास जाता है। अब बी को वापस करनी पड़ गई कार, क्योंकि सी जो है पुलिस केस कर चुका था। लेकिन यहाँ पर जो बी है वो जो है ए से अपने पांच लाख रुपए जो प्राइस था कार का, जो कि उसने पे किया था उसको, वो रिकवर कर सकता है। इसके बाद दूसरी implied condition, sale by description. अब इसका मतलब क्या है सर? देखिए यहाँ पे डिस्क्रिप्शन का मतलब है डिस्क्राइब करना, कि आप अपने गुड्स को डिस्क्राइब करके सेल कर रहे हो, आप बता रहे हो कि आपके गुड्स की शेप ऐसी है, कलर ऐसा है, और बाद में अगर आपने जो गुड्स बेचे हैं बायर को, वो गुड्स आपके बताए गए डिस्क्रिप्शन के हिसाब से ना निकले, तो फिर बायर जो है लाइबल नहीं है उन गुड्स को एक्सेप्ट करने के लिए और उनके रिगार्डिंग पेमेंट करने के लिए। Goods shall correspond with description. If goods not as per description, buyer not bound to accept and pay. जैसे कि फॉर एग्जांपल ए है और बी है, ए जो है एक पेन डीलर है, ठीक है। अब बी ए के पास गया और उसने बोला कि उसको सौ पेन चाहिए ट्राइमैक्स के, जो ट्राइमैक्स का बढ़िया वाला पेन होता है ना, वो मांगा बी ने ए से सौ। तो ए कहता है देखिए मेरे पास ट्राइमैक्स तो नहीं है, लेकिन हाँ ट्राइमैक्स जैसा एक और पेन है, बिल्कुल वैसी ही शेप का है, ठीक है, और कलर जो है रेड होगा उसका, जैसे ट्राइमैक्स का जो ओरिजिनल कलर है वो है उसका डार्क ब्लू का। लेकिन जो ए बता रहा है कि ट्राइमैक्स जैसा सिमिलर है वो, सिमिलर टू ट्राइमैक्स, लेकिन जो कलर होगा उसका बॉडी का, जो बॉडी कलर होगा पेन का, वो जो है रेड होगा, चलने में ब्लू होगा, चलेगा ब्लू ही, लेकिन बॉडी कलर रेड है। तो ऐसे जो है ए ने डिस्क्राइब किया बी को कि ऐसा ऐसा पेन होगा, बिल्कुल सेम साइज का होगा, जितना लंबा ट्राइमैक्स है उतना ही लंबा वो भी होगा दूसरा वाला पेन भी, ठीक है। बस ये है कि बॉडी कलर रेड होगा। तो यहाँ पर ए ने क्या किया, यहाँ पर ए ने जो है डिस्क्रिप्शन दिया उस पेन का जो कि वो बी को बेचना चाहता है। अब बी ने जो है 100 पेन वैसे खरीद लिए। अब देखिए अगर वो पेन जो है थोड़ा ऊपर नीचे मिला, यानी कि वो थोड़ा छोटा हुआ ट्राइमेक्स से, या फिर काफी बड़ा हुआ, या फिर वो जो है उस कलर का नहीं निकला जिस कलर का ए कह रहा था कि रेड कलर की बॉडी है, बॉडी जो है किसी और कलर की निकली, तो फिर उस केस में बी जो है वो जो है कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर इम्प्लाइड कंडीशन है, ये माना गया है कि ए जैसे डिस्क्राइब कर रहा है पेन को, तो पेन भी जो है उस डिस्क्रिप्शन से मैच होने चाहिए। तो आइए एक बार जो है रीड कर लेते हैं दोनों पॉइंट्स को, अभी हमने समझे हैं। Condition as to title, section 14 subsection A, in every contract of sale unless there is an agreement to the contrary, the first implied condition on the part of the seller is that in the case of a sale he has a right to sell the goods, and in the case of an agreement to sell he will have the right to sell the goods at the time when the property is to pass. तो दोनों में बात सेम कही गई है कि गुड्स बेचते समय जो है सेलर के पास राइट होना चाहिए उन गुड्स को बेचने का। If the seller's title turns out to be defective, the buyer must return the goods to the true owner and recover the price from the seller. इसके बाद sale by description section 15। When there is a contract of sale of goods by description, there is an implied condition that the goods shall correspond with the description. तो अगर सेलर जो है गुड्स को डिस्क्राइब करके बेच रहा है कि उसने डिस्क्राइब किया गुड्स को, डिस्क्रिप्शन दिया है उनका, तो फिर ये माना जाता है कि एक कंडीशन है contract of sale में कि जो भी गुड्स बेच रहा है वो बायर को, वो जो है उस डिस्क्रिप्शन से मैच होने चाहिए जो कि सेलर ने बायर को बताया है। The buyer is not bound to accept and pay for goods which are not in accordance with the description of the goods. It has to be determined whether the buyer has undertaken to purchase the goods by their description, that is, whether the description was essential for identifying the goods that the buyer had agreed to purchase. If that is required and the goods tendered do not correspond with the description, it would be a breach of condition entitling the buyer to reject the goods. यहाँ पे तीसरे पॉइंट में क्या बोला गया है कि कोई भी contract of sale करने से पहले अगर सेल बाय डिस्क्रिप्शन हो रहा है तो फिर उससे पहले ये चेक करना है कि क्या वाकई में गुड्स को डिस्क्राइब करना ज़रूरी है या फिर नहीं है। क्या पता बायर जो है बिना डिस्क्राइब करे गुड्स को पहचान जाए और उसको पता लग जाए कि हाँ गुड्स जो होंगे सही होंगे, है ना। देखिए अगर डिस्क्रिप्शन एसेंशियल नहीं है वहां पर तो फिर ये implied condition sale by description की नहीं लगेगी। लेकिन अगर डिस्क्रिप्शन देना ज़रूरी हो जाता है गुड्स को आइडेंटिफाई करने के लिए, फिर उस केस में अगर जो भी गुड्स सेलर ने बायर को बेचे हैं वो जो है उस डिस्क्रिप्शन से मैच नहीं होते जो कि सेलर ने बायर को दिया था, तो फिर इसको ब्रीच ऑफ कंडीशन माना जाता है और जो बायर है वो जो है गुड्स को रिजेक्ट कर सकता है।
इसके बाद है हमारी तीसरी implied condition sale by sample. नाम से ही पता लग रहा है सैंपल दिखा के जो है सेल करी जा रही है। तो देखिए इसमें इंप्लाइड कंडीशन क्या है, इसमें ये माना जाएगा कि जो सैंपल सेलर दिखा रहा है बायर को, तो जो आखिर में वो जो भी बल्क बेचेगा, जो भी गुड्स बेचेगा बायर को, वो गुड्स जो हैं उस सैंपल के साथ क्वालिटी में मैच होने चाहिए कि जिस क्वालिटी का सैंपल था उसी क्वालिटी का जो है वो बल्क भी होना चाहिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल मुझको जो है सौ शर्ट्स खरीदनी है। अब मैं जो है एक कपड़ों के होलसेलर के पास गया तो उसने मुझे एक वाइट शर्ट दिखाई सैंपल के तौर पर, तो वो जिस डिज़ाइन की थी मैंने उसको बोला कि मेरे को इसी डिज़ाइन की सौ वाइट शर्ट्स चाहिए। तब यहाँ पर ये इम्प्लाई किया जाएगा, ये माना जाएगा कि वो जो भी सौ शर्ट्स उसने मुझे बेची हैं वो जो है क्वालिटी में उसी सैंपल जैसी है जो कि उसने मुझे दिखाई थी। अगर एक भी शर्ट या फिर कोई भी शर्ट जो है सैंपल के क्वालिटी के मैचिंग की नहीं हुई तो फिर मैं जो है गुड्स को रिजेक्ट कर सकता हूँ, क्योंकि वहां पर जो है फिर ब्रीच ऑफ कंडीशन लग जाएगा हमारा। तो देखिए bulk shall corresponds with sample in quality. जो बल्क है यानी कि वो गुड्स जो कि बायर को बेचे गए हैं वो जो हैं सैंपल की क्वालिटी से मैच होने चाहिए। Opportunity to buyer to compare bulk with sample. लेकिन देखिए ये इंप्लाइड कंडीशन कब एप्लीकेबल होगी, जब बायर को अपॉर्चुनिटी दी जाएगी बल्क को सैंपल के साथ कंपेयर करने की। अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए बायर के पास कि वो जो है बल्क को यानी कि जो भी गुड्स उसको बेचे जा रहे हैं वो जो है उनको सैंपल के साथ कंपेयर करे। Goods shall be free from any latent defects. Latent का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है हिडन डिफेक्ट्स, यानी कि वो डिफेक्ट्स जो कि ऑर्डिनरी एग्जामिनेशन करने के बाद भी जो है नहीं सामने आ पाते। तो अगर कोई भी ऐसे हिडन डिफेक्ट है, ठीक है, कि हमने जो है एग्जामिन कर लिया शर्ट को लेकिन उसमें कोई ऐसा डिफेक्ट था जो कि नेकेड आई से नहीं दिखा, लेकिन बाद में पता लगा कि वो डिफेक्ट उसमें था, तो फिर हम सेलर को जो है लाइबल ठहरा सकते हैं इस लेटेंट डिफेक्ट के लिए कि भैया ये डिफेक्ट जो है आपकी शर्ट में निकला है, तो अब आप जो है इसको वापस ले लो और जो भी प्राइस मैंने पे किया था आप जो है मुझको दे दो, ठीक है। इसके बाद हमारा fourth point, sale by sample as well as description. Sample दिखा के सेल हो रही है और साथ में डिस्क्राइब भी किया जा रहा है। सर ऐसा कैसे हो सकता है? तो सेम एग्जाम्पल लेते हैं शर्ट वाला। मैंने शॉपकीपर को बोला कि मेरे को जो है वाइट शर्ट चाहिए, सौ वाइट शर्ट्स। उसने मेरे को दिखाई सैंपल के तौर पे एक वाइट शर्ट, लेकिन वो थर्टी फोर साइज की थी। मैंने उसको बोला कि मेरे को जो है थर्टी सिक्स साइज की चाहिए, तो उसने बोला अभी हमारे गोडाउन में है, अभी शॉप में है नहीं, लेकिन हाँ हम आपको जो है सौ वाइट शर्ट्स इसी डिज़ाइन में थर्टी सिक्स साइज की भेज देंगे। तो यहाँ पर उसने जो मुझे शर्ट दिखाई वो था सैंपल, लेकिन जो थर्टी सिक्स साइज था वो तो था नहीं। उसने डिस्क्राइब किया कि हाँ थर्टी फोर की साइज से जो है इतने इंचेस बड़ी होगी वो, तो वो उसने डिस्क्राइब कर दिया, डिस्क्रिप्शन दे दिया। तो यहाँ पर ये माना जाएगा कि जो बल्क बायर को बेचा जा रहा है वो जो है सैंपल और डिस्क्रिप्शन दोनों से मैच होना चाहिए। यानी कि हमारे इस वाले एग्जाम्पल में जो शर्ट बेची गई है बायर को वो जो है सैंपल से भी मैच होनी चाहिए और साथ में डिस्क्रिप्शन से भी मैच होनी चाहिए कि वो जो है 36 साइज की होनी चाहिए। Bulk shall corresponds with both sample and description. Bulk not corresponds with sample और डिस्क्रिप्शन और बोथ। या तो वो सैंपल से मैच नहीं हो रही, या फिर वो डिस्क्रिप्शन से मैच नहीं हो रही, या फिर दोनों से ही मैच नहीं हो रही। बायर जो है वो कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकता है। Buyer can repudiate the contract. चलिए आइए एक बार दोनों पॉइंट्स को रीड कर लेते हैं। Sale by sample section 17. In a contract of sale by sample there is an implied condition that the bulk shall correspond with the sample in quality. The buyer shall have a reasonable opportunity of comparing the bulk with the sample. The goods shall be free from any defect rendering them unmerchantable which would not be apparent on a reasonable examination of the sample. This condition is applicable only with regard to defects which could not be discovered by an ordinary examination of the goods. यानी कि इस वाले पॉइंट में जो है लेटेंट डिफेक्ट्स की बात करी जा रही है, यानी कि हिडन डिफेक्ट्स की। अगर हिडन डिफेक्ट्स हुए, यानी कि वो डिफेक्ट जो कि एग्जामिन करने के बाद भी सामने नहीं आ पाते, तो फिर उस केस में तो आप सेलर को लाइबल ठहरा सकते हो। If the defects are latent then the buyer can avoid the contract. The goods shall be free from any latent defect, that is a hidden defect. इसके बाद sale by sample as well as description, section 15. When the goods are sold by sample as well as by description, the implied condition is that the bulk of the goods supplied shall correspond both with the sample and the description. In case the goods supplied correspond with the sample but do not tally with the description or vice versa or both, the buyer can repudiate the contract. इसके बाद हमारी fifth implied condition, condition as to quality और फिटनेस। देखिए, वैसे तो किसी भी contract of sale में क्वालिटी या फिर फिटनेस के लिए कोई भी इम्प्लाइड कंडीशन नहीं होती। सर ऐसा कैसे कह रहे हैं, फिर इसको यहाँ पे दे क्यों रखा है? देखिए समझिए, जैसे कि स्पोर्ट्स शूज होते हैं। अब स्पोर्ट्स शूज पहन के क्रिकेटर भी खेलता है एक और फुटबॉलर भी खेलता है, लेकिन जो क्वालिटी स्पोर्ट्स शूज की क्रिकेट खेलने के लिए चाहिए उससे डिफरेंट क्वालिटी के आपको स्पोर्ट्स शूज चाहिए फुटबॉल खेलने के लिए, क्योंकि दोनों में रिक्वायरमेंट जो है अलग अलग होती है। तो यहाँ पर देखा जाए तो क्वालिटी या फिर फिटनेस की जो इम्प्लाइड कंडीशन है वो जनरल नहीं है, वो एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए है। ठीक है, कि अगर बायर को एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए गुड्स खरीदने हैं तो फिर वहां पर implied condition as to quality और फिटनेस लगती है। देखिए, No such implied condition but such implied condition applicable if. देखिए अगर यहाँ पे ये तीन जो कंडीशन दे रखी हैं ये फुलफिल हो जाएं, फिर उस केस में implied condition as to quality और fitness for a particular purpose लग जाएगी। और अगर बाद में जो है गुड्स डिफेक्टिव निकल आए, फिर उस केस में बायर जो है कॉन्ट्रैक्ट को रेपुडिएट कर सकता है ब्रीच ऑफ कंडीशन के तहत। इसमें सबसे पहला पॉइंट हमारा purpose of purchase known to seller by buyer. Buyer ने जो है सेलर को अपना पर्पस ऑफ परचेज बता रखा है कि उसको किस पर्पस के लिए गुड्स को खरीदना है। दूसरा, buyer dependent upon seller skill and judgement. जो बायर है उसको इतनी नॉलेज नहीं है, उसको बस पर्पस पता है अपना कि मेरे को इस पर्पस के लिए गुड्स खरीदने हैं। गुड्स को सिलेक्ट करने के लिए वो जो है सेलर के ऊपर निर्भर है कि उसको यकीन है कि सेलर की जो स्किल्स और जजमेंट है वो उस पर विश्वास कर सकता है और सेलर जो है वो उसको उसके पर्पस फुलफिल हो जाने वाले गुड्स ही देगा। फिर तीसरा पॉइंट इसमें, seller deals in those goods. जो गुड्स बायर खरीदना चाहता है सेलर जो है उन्हीं गुड्स में डील करता है। तो अगर ये तीनों के तीनों पॉइंट्स सेटिस्फाई हो जाते हैं फिर उस केस में कंडीशन एज टू क्वालिटी और फिटनेस आपकी एप्लीकेबल हो जाएगी। जैसे कि फॉर एग्जांपल ए है और बी है। अब ए जो है बी के पास गया और ए ने बी से बोला कि उसको ऐसे स्पोर्ट्स शूज चाहिए जिससे कि ए अपना कल का फुटबॉल मैच खेल सके आराम से, कि वो इस क्वालिटी के हों कि ए आराम से फुटबॉल मैच पूरा निकाल दे। तो उसने बी को अपना पर्पस बता दिया कि उसको स्पोर्ट्स शूज कैसे चाहिए, फुटबॉल खेलने लायक चाहिए। और हाँ, ए ने बी को ये भी बोला कि भैया आप जो जूता दोगे ना मैं वही जूता खरीद लूंगा क्योंकि मुझे आप पे पूरा विश्वास है। तो यहाँ पर जो ए है वो जो है बी के ऊपर डिपेंडेंट है शूज को सिलेक्ट करने के लिए। दूसरा, बी का जो काम है वो स्पोर्ट्स शूज का ही काम है, वो जो है स्पोर्ट्स शूज में ही डील करता है। तो यहाँ पर तीनों के तीनों कंडीशन फुलफिल हो गई हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी कंडीशन एज टू क्वालिटी और फिटनेस एप्लीकेबल हो जाएगी। अब अगले दिन जब ए जो है उन जूतों को पहन के मैच खेलता है तो फिर जूते जो हैं एक दो किक के बाद फटे आते हैं, खराब हो जाते हैं। तब यहाँ पर जो ए है वो जो है कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकता है और अपना प्राइस रिकवर कर सकता है ब्रीच ऑफ कंडीशन के तहत, क्योंकि यहाँ पर ए ने तीनों के तीनों पॉइंट्स को सेटिस्फाई कर दिया था। जो तीसरा पॉइंट है वो तो खुद सेलर ने सेटिस्फाई किया था क्योंकि वो उन्हीं गुड्स में डील करता है, ठीक है। तो ये होती है आपकी implied condition as to quality और फिटनेस। अब देखिए इसमें जो है आपका एक और पॉइंट दे रखा है, such implied condition not applicable if goods sold under trademark और पेटेंट नेम।
इसका मतलब क्या है, ए बी के पास गया और कहता है कि भैया मुझको जो है नाइकी के स्पोर्ट्स शूज चाहिए। वो ये नहीं कहता कि मेरे को फुटबॉल खेलना है या फिर फुटबॉल के लिए शूज़ चाहिए, ठीक है, वो सीधा जाके नाइकी के माँगता है। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर वो जो है एक पेटेंट नेम के अंडर, यानी कि एक ब्रांड के अंडर जो है डिमांड कर रहा है गुड्स की, तो वहाँ पर ऑटोमेटिकली इम्प्लाइड कंडीशन आपकी एप्लीकेबल नहीं होगी, क्योंकि जो बायर है उसको जो है ब्रांड से मतलब है। यहाँ पर ए को नाइकी का शूज चाहिए, चाहे वो खराब ही क्यों ना हो जाए बाद में, ठीक है। अब इसमें सिक्स पॉइंट क्या है, कंडीशन एज टू मर्चेंटेबिलिटी। देखिए मर्चेंटेबिलिटी का मतलब क्या है कि गुड्स जो है बेचने लायक हो, उनमें कोई भी डिफेक्ट ना हो। अगर कोई भी डिफेक्ट निकलता है तो फिर जो बायर है वो एंटाइटल्ड है गुड्स को रिजेक्ट करने के लिए। Goods bought by description plus seller deals in goods of that description. Goods shall be of merchantable quality. जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने जो है एक इलेक्ट्रॉनिक के शॉप से ईयरफोन ऑर्डर किए, अब उन्होंने ईयरफोन इतनी बुरी तरह पैक किए कि इनको डिलीवर करने में ही ईयरफोन डैमेज हो गए, ठीक है, स्क्रैच वगैरह आ गया और उनका जो एक हिस्सा था वो खराब हो गया। तो यहाँ पर मैं ईयरफोन्स को रिजेक्ट कर सकता हूँ ये कह के कि ये अनमर्चेंटेबल है, मर्चेंटेबल क्वालिटी के नहीं है, क्योंकि उसमें डिफेक्ट एग्जिस्ट कर रहा है। If the goods are examined no such implied condition. देखिए अगर गुड्स हमने एग्जामिन किए हैं और हमको कोई डिफेक्ट मिल गया तो ऑब्वियस है हम उस डिफेक्टिव गुड को नहीं खरीदेंगे। जैसे कि हमने ईयरफोन को चेक किया, अब एक ईयरफोन में आवाज आ रही है, एक में नहीं आ रही, तो यहाँ पर कोई भी इम्प्लाइड कंडीशन नहीं होगी अगर हम फिर भी उस खराब ईयरफोन को खरीद लेते हैं। यानी कि हमने एग्जामिन किया, डिफेक्ट पाया, उसके बाद भी हमने डिफेक्टिव चीज खरीद ली, फिर तो भैया कोर्ट भी आपकी मदद नहीं कर सकता, ठीक है, क्योंकि नॉर्मली ये माना जाता है कि अगर बायर को डिफेक्ट मिल जाता है तो फिर वो गुड्स को नहीं खरीदता। अब इसमें हमारी last implied condition, condition as to wholesomeness. देखिए होलसमनेस का मतलब होता है खाने लायक। ये जो आपकी इंप्लाइड कंडीशन है ये जो है ईटेबल्स में लगती है आपकी, यानी कि खाने पीने की चीजों में आपकी कंडीशन एज टू होलसमनेस होती है। Applicable in case of eatables. जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं मदर डेयरी से दूध ला रहा हूं तो फिर ये इंप्लाइड कंडीशन होती है कि वो दूध जो है पीने लायक है, उसको पी के जो है मेरी तबीयत खराब नहीं होगी। तो ये जो होलसमनेस की कंडीशन है ये सिर्फ कहाँ लगती है, ईटेबल्स के केस में। तो चलिए एक बार जो है तीनों पॉइंट्स को यहाँ से रीड कर लेते हैं। कंडीशन एज टू क्वालिटी और fitness, section 16 sub section 1। Ordinarily, there is no implied condition as to the quality or fitness of the goods sold for any particular purpose. However, the condition as to the reasonable fitness of the goods for a particular purpose may be implied if the buyer had made known to the seller the purpose of his purchase, Relied upon the skill and judgment of the seller to select the best goods and the seller has ordinarily been dealing in those goods. तो अगर ये तीनों के तीनों पॉइंट सेटिस्फाइड हैं तो फिर आपकी implied condition as to quality और fitness for a particular purpose applicable हो जाएगी। This implied condition will not apply if the goods have been sold under a trademark or a patent name. इसके बाद condition as to merchantability, section 16 subsection 2, where goods are bought by description from a seller who deals in goods of that description, whether he is a manufacturer or a producer or not. चाहे वो सेलर जो है वो गुड्स का मैन्युफैक्चरर है या फिर प्रोड्यूसर है या फिर नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता। There is an implied condition that the goods shall be of merchantable quality. There are two requirements for this condition to apply. Goods should be bought by description. The seller should be a dealer in goods of that description. Provided that if the buyer has examined the goods, there shall be no implied condition as regards defect which such examination ought to have revealed. तो अगर आपने गुड्स को एग्जामिन किया है और उनमें ऐसे डिफेक्ट्स हैं जो कि एक रीजनेबल एग्जामिनेशन करके रिवील हो सकते थे, तो फिर उस केस में इम्प्लाइड कंडीशन ये वाली एप्लीकेबल नहीं होगी। फिर इसके बाद condition as to wholesomeness. In the case of eatables, in addition to the implied condition as to merchantability, there is another implied condition that the goods shall be wholesome. Wholesome मतलब, wholesome मतलब खाने लायक, कि ईटेबल्स के केस में हम जो भी खाने के लिए चीज़ खरीद रहे हैं वो जो है खाने लायक है। सो आई होप आपको जो है सारी की सारी इम्प्लाइड कंडीशंस क्लियर हो गई होंगी। अब हम लोग पढ़ते हैं इम्प्लाइड वारंटीज के बारे में। जैसे कि contract of sale में इम्प्लाइड कंडीशंस होती हैं, वैसे ही इम्प्लाइड वारंटीज भी होती हैं। तो हमारी जो है चार टाइप्स की इम्प्लाइड वारंटीज है। आइए एक एक करके जो है चारों को डिस्कस करते हैं। तो जो ये हमारे चारों पॉइंट्स हैं काफ़ी सिंपल है। इन चारों पॉइंट्स को जो है एक एक छोटे एग्जाम्पल से हम लोग समझते हैं। सबसे पहला पॉइंट है हमारा अनडिस्टर्ब पोजेशन। देखिए, किसी भी contract of sale में अनडिस्टर्ब पोजेशन को लेके इम्प्लाइड वारंटी क्या होती है कि जिस भी पर्सन को गुड्स बेचे गए हैं, जो बायर है उसकी पोजेशन जो है गुड्स को लेके डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए। तो देखिए जो हमारे चारों पॉइंट्स हैं काफ़ी सिंपल है, हर पॉइंट को हम जो है एक एग्जाम्पल से समझेंगे। सबसे पहला पॉइंट है हमारा अनडिस्टर्ब पोजेशन। देखिए इसमें क्या है, फॉर एग्जांपल मिस्टर ए जो है मिस्टर बी से कार खरीदते हैं, ठीक है, buys a car. Mister E जो है ए को कार भेज देते हैं। अब देखिए क्या होता है, एक हफ्ते बाद आफ्टर one week, mister B जो है दो दिन के लिए कार मांगते हैं। वो कहते हैं जी दो दिन के लिए कार चाहिए, बस थोड़ा यूज़ करना है, कुछ काम है। तो मिस्टर ए कहते हैं चलो कोई नहीं, ठीक है। अब लेकिन हर हफ्ते का मिस्टर बी ने जो है खेल बना लिया है, हर हफ्ते जो है वो दो दिन के लिए कार मिस्टर ए की ले जाते हैं। तो यहाँ पर क्या है, देखिए अगर आप कभी भी किसी को गुड्स बेचते हैं तो फिर उस पर्सन का उस पर ओनरशिप राइट आ जाता है। और हाँ, ओनरशिप राइट के साथ साथ वो जो है फ्री टू यूज भी हो जाते हैं उसके लिए, कि उसकी पोजीशन जो है डिस्टर्ब ना हो, फ्रीली जो है उन गुड्स को आराम से यूज कर सकता है। अब आप जो है बार बार जाके उसकी पोजीशन को डिस्टर्ब करोगे तो फिर ऑब्वियस है जो मिस्टर ए हैं यहाँ पर ब्रीच ऑफ कंडीशन तो नहीं हुआ है क्योंकि कार बिल्कुल सही है, लेकिन हाँ ब्रीच ऑफ वारंटी कैसे हुआ है, बी जो है हर हफ्ते दो दिन के लिए कार मांग के ले जाते हैं, जिससे कि मिस्टर ए की जो पोजीशन है कार को लेके वो जो है डिस्टर्ब हो गई है। ठीक है, तो यहाँ पर मिस्टर ए जो है डैमेजेस क्लेम कर सकते हैं मिस्टर बी से ब्रीच ऑफ वारंटी के तहत कि जी आप जो है हर हफ्ते मुझे डिस्टर्ब कर रहे हो, हर हफ्ते दो दिन के लिए मेरी कार ऐसे ले जाते हो। तो इसको हम बोलते हैं implied warranty as to undisturbed possession. इसके बाद हमारा दूसरा point, non existence of encumbrances. Same example लेते हैं, मिस्टर ए ने जो है कार खरीदी है मिस्टर बी से, बाइज अ कार। अब एक हफ्ते बाद क्या होता है, आफ्टर वन वीक कुछ बैंक वाले जो हैं वो आते हैं मिस्टर ए के पास और कहते हैं जी ये जो कार है ना इसके ऊपर जो है अभी ना लोन चल रहा है और इसकी जो है चार से पाँच ई एम आईज बची हुई हैं, तो अगर आप भर दोगे तो फिर ये लोन जो है उतर जाएगा पूरा और हम आपको फिर एन ओ सी दे देंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बी जो था उसने एक्चुअली लोन पे ली थी कार। अब उसने लोन वाली कार जो है मिस्टर ए को बेच दी और मिस्टर ए को बताया भी नहीं कि इस कार के ऊपर जो है लोन है और अभी चार से पांच ई एम आईज बाकी हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, एनकम्ब्रेंसेस का मतलब क्या होता है, चार्जेस, कि अगर आप कोई भी गुड्स बेचते हो तो फिर वो जो है सारे के सारे चार्जेस और लोन से फ्री होने चाहिए। अब यहाँ पर मिस्टर ए को मजबूरी में ई एम आई भरनी पड़ती है, लेकिन हाँ उन्होंने जो भी पैसे बैंक को भरे हैं वो जो है मिस्टर बी से ब्रीच ऑफ वारंटी के तहत रिकवर कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर contract of sale में इंप्लाइड वारंटी है कि जो भी गुड्स आप बेच रहे हो वो जो है सारे के सारे चार्जेस से फ्री होने चाहिए। There should not be any charge और loan existing on the goods. फिर इसके बाद है हमारा तीसरा पॉइंट, क्वालिटी और fitness by usage of trade. देखिए हमने जब इम्प्लाइड कंडीशन पढ़ा था तो उसमें हमने कंडीशन पढ़ी थी कंडीशन एज टू क्वालिटी और फिटनेस, जिसमें हमने तीन चीजें पढ़ी थी कि अगर ये तीनों के तीनों पॉइंट्स फुलफिल हो रहे हैं तो फिर Implied condition as to quality और फिटनेस जो है पर्टिकुलर पर्पस के लिए एप्लीकेबल हो जाती है। वो तीन कंडीशंस कौन कौन सी थी, तीन पॉइंट्स कौन कौन से थे? सबसे पहला, जो बायर है उसने जो है अपना पर्पस ऑफ परचेज बता रखा हो सेलर को कि उसको गुड्स किस पर्पस के लिए चाहिए। दूसरा, जो बायर है वो पूरी की पूरी तरह सेलर के ऊपर डिपेंडेंट है गुड्स को खरीदने के लिए। तीसरा, जो सेलर है वो जो है उन्हीं गुड्स में डील करता है जो कि बायर को चाहिए। अगर ये तीनों के तीनों पॉइंट्स फुलफिल हो जाते हैं तो फिर बाद में अगर गुड्स में कोई भी डिफेक्ट निकलता है तो उसके लिए बायर जो है ब्रीच ऑफ कंडीशन का केस डाल सकता है सेलर के ऊपर। तो हम लोगों ने जो है उस कंडीशन को समझने के लिए फुटबॉल शूज़ का एग्जांपल लेता कि जैसे कोई पर्सन जो है वो जो है जूते की दुकान पर जाता है और उससे कहता है शॉपकीपर से कि उसको फुटबॉल खेलने के लिए शूज़ चाहिए, ठीक है। अब जो आपका बायर है, जो पर्सन है, वो जो है पूरी की पूरी तरह डिपेंडेंट है सेलर के ऊपर, शॉपकीपर के ऊपर, कि वो उसको जो है वैसे ही शूज़ देगा जो कि फुटबॉल खेलने के लिए सही है। और उसने अपना पर्पस भी बता दिया था। और जो शॉपकीपर था वो जो है स्पोर्ट्स शूज़ में ही डील करता था, तो वहाँ पर अगर उसके शूज़ जो हैं फट के ख़राब हो गए हैं तो फिर वहाँ पर ब्रीच ऑफ कंडीशन लग सकती है, वो जो है शूज़ वापस करके अपना पूरा का पूरा प्राइस रिकवर कर सकता है। अब यहाँ पर बात हो रही है वारंटी की, तो वारंटी के केस में कॉन्ट्रैक्ट तो कैंसिल नहीं हो सकता, हाँ डैमेज ज़रूर क्लेम कर सकते हो। तो फिर यहाँ पर जो पॉइंट है क्वालिटी और fitness by usage of trade, sir फिर इसका मतलब क्या है? देखिए सेम एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि मिस्टर ए हैं, मिस्टर ए जो है बी के पास गए। अब बी कौन है? वो जो है स्पोर्ट्स शूज़ का डीलर है, स्पोर्ट्स शूज़ डीलर। तो अब जो ए है उसको जो है फुटबॉल खेलने के लिए ही शूज़ चाहिए, फुटबॉल शूज़ चाहिए उसको। उसने अपना पर्पस बता दिया, ठीक है, और बी जो है उन्हीं गुड्स में डील करता है। अब बी ने क्या बोला ए से? बी ने बोला देखिए ये जो रैक है ना हमारे यहाँ, ये पूरा का पूरा जो है स्पोर्ट्स शूज़ के लिए ही है, ठीक है। तो आप जो है इनमें से कोई भी शूज़ सिलेक्ट कर लीजिए, सारे के सारे बढ़िया हैं, आपके मैच में जो है चल जाएंगे। अब यहाँ पर जो ए है वो जो है खुद से शूज़ को सिलेक्ट करता है इस रैक में से फुटबॉल खेलने के लिए। अब जब अगले दिन ए फुटबॉल खेलता है तो फिर दोबारा से वही होता है, आधे मैच में ही जो शूज़ होते हैं वो फट जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर जो ए है वो कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल नहीं कर सकता, ब्रीच ऑफ कंडीशन के तहत वो जो है प्राइस रिकवर नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो तीन पॉइंट्स थे ना कि सेलर को जो है पर्पस बता दिया, तीसरा क्या था उसमें, सेलर जो है उन्हीं गुड्स में डील करता है, लेकिन सेकंड पॉइंट फुलफिल नहीं हुआ कि जो ए है वो जो है बी के ऊपर डिपेंडेंट है उन शूज़ को लेने के लिए, क्योंकि यहाँ पर रैक में से खुद ए ने जो है शूज़ को सिलेक्ट किया था।
तो इसलिए यहाँ पर जो ए है वो कॉन्ट्रैक्ट को तो कैंसिल नहीं कर सकता, लेकिन हाँ एक इंप्लाइड वारंटी भी एग्जिस्ट कर रही थी शूज के साथ। वो क्या थी, जब बी ने बोला कि इस रैक में सारे के सारे शूज बढ़िया हैं तो फिर वहां पर ऐसा होना चाहिए था कि शूज जो है अच्छी क्वालिटी का निकले, इतना खराब भी ना हो कि आधे मैच में फट जाए। तो यहाँ पर जो बी है वो प्राइस तो पे नहीं करेगा ए को, लेकिन हाँ वो जो है डैमेजेस जरूर देगा ए को। ए जो है डैमेजेस क्लेम कर सकता है ब्रीच ऑफ वारंटी के तहत बी से क्वालिटी और फिटनेस के लिए। अब इसके बाद है हमारा fourth point, disclosure of dangerous nature of goods. अगर गुड्स का नेचर डेंजरस है तो फिर उसको जो है सेलर को डिस्क्लोज करना पड़ेगा। अगर सेलर ने जो है वो डेंजरस नेचर गुड्स का डिस्क्लोज नहीं किया और उस डेंजरस नेचर की वजह से बायर का कोई नुकसान हो गया, फिर उस चक्कर में जो सेलर है उसको जो है उस नुकसान को बेयर करना पड़ेगा, यानी कि वो डैमेजेस पे करेगा फिर बायर को। देखिए जैसे कि फॉर एग्जांपल मिस्टर ए हैं, मिस्टर ए बी के पास गए और मिस्टर ए ने जो है अपने घर के काम के लिए जो है कुछ केरोसिन खरीदा। केरोसिन ऑयल होता है ना, काफ़ी फ्लेमेबल होता है ये बी से। अब देखिए जो डब्बा मिस्टर बी ने केरोसिन ऑयल का दिया ए को, उसके ऊपर जो है ऐसी कोई वार्निंग नहीं थी कि ये जो है फ्लेमेबल लिक्विड है, इसको जो है आपको दूर रखना है फ्लेमेबल चीज़ों से। बाकी अब ए क्या करते हैं, वो इसको जो है अपने किचन में रखते हैं और किचन में जो है गैस वगैरह भी जलती है, माचिस भी जलती है, जिसकी वजह से एक बार क्या होता है कि जो जली हुई माचिस होती है वो केरोसिन के पास गिर जाती है और आग लग जाती है। वो तो बाय चांस अच्छा होता है, मिस्टर को कोई नुकसान नहीं होता। लेकिन यहाँ पर देखिए जो केरोसिन ऑयल का जो नेचर है वो क्या है, वो काफ़ी डेंजरस है कि थोड़ी सी भी आग से जो है वो पूरा पकड़ लेगा आग। तब यहाँ पर जो बी है, चाहे डब्बे के ऊपर कोई वार्निंग नहीं थी, लेकिन फिर भी बीइंग अ सेलर उसको जो है मिस्टर ए को डिस्क्लोज करना चाहिए था कि जो केरोसिन ऑयल होता है वो काफ़ी फ्लेमेबल होता है, तो आपको इसको जो है काफ़ी अलग रखना है, जो ज्वलनशील पदार्थ होते हैं उनसे भी अलग रखना है। किचन वगैरह में मत रखना, अपने कमरे में रखना, ठीक है, जहां पर कि आप कुछ भी ना जलाते हो। ऐसे बोलना चाहिए था मिस्टर बी को मिस्टर ए को, लेकिन वो नहीं बोलते हैं। तो यहाँ पर अब जो मिस्टर ए हैं वो मिस्टर बी से जो है डैमेज क्लेम कर सकते हैं, क्योंकि उन्होंने इस गुड का जो डेंजरस नेचर है वो डिस्क्लोज नहीं किया था। चलिए एक बार यहाँ से जो है रीड कर लेते हैं। Implied warranties, warranty as to undisturbed possession, section 14 subsection B, an implied warranty that the buyer shall have and enjoy quiet possession of the goods. If the buyer has got possession of the goods is later on disturbed in his possession, he is entitled to sue the seller for the breach of the warranty. इसके बाद warranty as to the non-existence of encumbrances, section 14 subsection C.
An implied warranty that the goods shall be free from any charge or encumbrances in favor of any third party not declared or known to the buyer before or at the time the contract is entered into. जैसे कि कार वाला एग्जांपल था ना ये वाला, तो इस कार के ऊपर जो लोन क्रिएट हो रखा था वो जो है बैंक के फेवर में क्रिएट हो रखा था। तो अगर कोई थर्ड पार्टी जो है इन्वॉल्व है जिसका उस गुड के फेवर में कोई भी चार्ज क्रिएटेड है, तो फिर वो जो है सेलर को बायर को डिस्क्लोज करना पड़ेगा कॉन्ट्रैक्ट करते वक्त। इसके बाद वारंटी एज टू क्वालिटी और fitness by the usage of trade, section 16 subsection 3। An implied warranty as to quality और fitness for a particular purpose may be annexed or attached by the usage of trade. इसके बाद disclosure of dangerous nature of goods, where the goods are dangerous in nature and the buyer is ignorant of the danger, the seller must warn the buyer of the probable danger. If there is a breach of warranty, the seller may be liable for the damages. चलिए अब हम लोग देखते हैं इस चैप्टर में अपना अगला टॉपिक और एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक, caveat emptor. अब caveat emptor जो है आपका एक अलग से कॉन्सेप्ट दे रखा है Sales of Goods Act में। इसका मतलब क्या होता है, इसमें कौन-कौन से आपके पॉइंट्स आते हैं, इसकी एक्सेप्शन क्या है, तो आइए डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले caveat emptor का मीनिंग क्या होता है। देखिए लिटरली इसका मतलब होता है लेट द बायर बीवेयर, यानी कि जो लिटरल मीनिंग है बिल्कुल, क्योंकि जो आपका caveat emptor है वो एक लीगल वर्ड है, ठीक है। तो इसका जो इंग्लिश में जो मीनिंग आएगा वो क्या आएगा, लेट द बायर बीवेयर, कि जो बायर है वो सावधान रहे। अब बायर क्यों सावधान रहे, तो देखिए इसका मीनिंग क्या है वैसे, यानी कि इसको इंटरप्रेट कैसे किया गया है, seller not responsible for buyer selection और चॉइस ऑफ गुड्स। देखिए अगर ओपन मार्केट में सेलर्स जो हैं गुड्स बेच रहे हैं तो फिर जो बायर है उसको सावधान होना चाहिए कि वो जो है जो भी गुड्स खरीद रहा है सेलर से, अगर बाद में उन गुड्स में कोई भी डिफेक्ट निकल के आता है तो फिर जो बायर होगा वो खुद रिस्पॉन्सिबल होगा उस लॉस के लिए, वो जो है सेलर को लाइबल नहीं ठहरा सकता। जैसे कि मान लीजिए अगर जो बायर है वो जो है जूते खरीदने गया है, अब वो जो है खुद जूते वगैरह खरीदता है, खुद ही सिलेक्ट करता है, वो यहाँ पे लिखा हुआ है not responsible for buyer selection और चॉइस ऑफ गुड्स। बायर जो है खुद ही सिलेक्ट कर रहा है जूतों को, तो बायर अगर खुद ही सिलेक्ट कर रहा है जूतों को और बाद में जूतों में कोई भी डिफेक्ट निकल के आता है तो फिर बायर जो है सेलर से ये नहीं कह सकता कि आपने मुझे खराब जूता बेचा है, क्योंकि सिलेक्ट किसने किया था, बायर ने किया था, तो एग्जामिन भी जो है बायर को ही करना पड़ेगा।
तो एक बार जो है रीड करते हैं यहाँ से। The doctrine of caveat emptor means let the buyer beware. When the seller displays their goods in the open market, it is for the buyers to make a proper selection or choice of the goods. If the goods turn out to be defective, he cannot hold the seller liable. The seller is in no way responsible for the bad selection of the buyer. The seller is not bound to disclose the defects in the goods which he is selling. देखिए, अगर गुड्स में कोई डिफेक्ट भी है तो फिर बायर को जो है उस डिफेक्ट को खुद ही ढूंढना पड़ेगा एग्जामिन करके। सेलर जो है इस चीज के लिए भी बाउंड नहीं है कि वो जो है गुड्स में जो भी डिफेक्ट है उसको वो डिस्क्लोज करे बायर को, क्योंकि बायर जो है खुद अपनी चॉइस से गुड्स खरीद रहा है, खुद वो सिलेक्ट कर रहा है। अब देखिए, जो हमारा डॉक्ट्रिन ऑफ caveat emptor है उसने तो बोल दिया let the buyer beware, buyer जो है वो खुद रिस्पॉन्सिबल है गुड्स को सिलेक्ट करने के लिए और उनमें कोई भी डिफेक्ट निकलता है तो उसके लिए बायर ही रिस्पॉन्सिबल है, सेलर को वो रिस्पॉन्सिबल नहीं ठहरा सकता। लेकिन हर बार ही ऐसा नहीं होता, हर बार ही नहीं है कि जो सेलर है वो जो है खराब गुड्स बेच दे और बायर जो है चाहे उसने खुद ही खरीदे हो लेकिन वो जो है रिस्पॉन्सिबल ना ठहरा पाए। इसके कुछ एक्सेप्शंस भी हैं। किसके? caveat emptor के। एक्सेप्शंस में क्या होगा? एक्सेप्शन में ये होगा कि जो बायर है वो जो है सेलर को रिस्पॉन्सिबल ठहरा सकता है अगर गुड्स में कोई भी डिफेक्ट निकल के आता है, लेकिन वो एक्सेप्शन में है। तो आइए अब देखते हैं exceptions to the doctrine of caveat emptor. Exceptions to caveat emptor, देखिए इसमें हमारे जो है टोटल आठ पॉइंट्स हैं, लेकिन आठ पॉइंट्स में से मोस्ट पॉइंट्स हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। इसमें जो है आपके इंप्लाइड कंडीशन और इंप्लाइड वारंटीज के पॉइंट्स हैं जो कि हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिनमें हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि अगर ब्रीच ऑफ कंडीशन होता है कि कोई भी इंप्लाइड कंडीशन का ब्रीच होता है तो फिर उस केस में कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो सकता है। अगर इंप्लाइड वारंटी का ब्रीच होता है फिर उस केस में कॉन्ट्रैक्ट तो कैंसिल नहीं होगा, लेकिन हाँ डैमेजेस क्लेम हो सकते हैं। तो इसमें से काफ़ी सारे पॉइंट्स हमारे सिमिलर हैं, तो उन पॉइंट्स को हम लोग दोबारा नहीं पढ़ेंगे, लेकिन हाँ जो पॉइंट्स नए हैं उनको एक बार समझ लेंगे। हमारा सबसे पहला point fitness as to quality और यूज, इसको हमने जो है अपने इंप्लाइड कंडीशन में पढ़ा था, implied condition as to quality और फिटनेस। तो देखिए नॉर्मली तो किसी भी गुड्स के लिए कोई भी क्वालिटी या फिर फिटनेस के लिए इंप्लाइड कंडीशन नहीं होती है, लेकिन हाँ एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए हो सकती है, जिसमें हमने तीन पॉइंट्स पढ़े थे कि अगर ये तीनों फुलफिल हो गए फिर जो ये वाली इंप्लाइड कंडीशन है ये आपकी फुलफिल हो जाएगी, यानी कि एप्लीकेबल हो जाएगी। जिसमें कि पहला पॉइंट था हमारा, जो बायर है वो सेलर को जो है अपना पर्पस बताता है गुड्स खरीदने का। दूसरा, बायर पूरी तरह डिपेंडेंट होता है सेलर के ऊपर गुड्स को खरीदने के लिए। तीसरा, सेलर जो है उन्हीं गुड्स में डील करता है जो कि बायर खरीदना चाहता है। अगर तीनों के तीनों पॉइंट्स फुलफिल्ड हैं तो फिर हमारी जो इंप्लाइड कंडीशन है क्वालिटी और फिटनेस है वो अप्लाई हो जाएगी। अगर वो अप्लाई हो गई और गुड्स जो हैं डिफेक्टिव निकल आते हैं, फिर जो बायर है वो सेलर के ऊपर केस कर सकता है, सूट फाइल कर सकता है ब्रीच ऑफ इम्प्लाइड कंडीशन का, और उससे जो है रिकवरी कर सकता है। यह है हमारा पहला point exception to caveat emptor में। अब देखिए जो हमारा दूसरा पॉइंट है ना, उसको अगर मैं समझाऊं तो वो एक्सेप्शन नहीं है। सर ये क्या बात कर रहे हो, फिर इसमें दे क्यों रखा है? जी हाँ बेटा, यही तो कंफ्यूजन है। आपके कोर्स में इसको एक्सेप्शन में दे रखा है दूसरे वाले पॉइंट को, गुड्स परचेज अंडर पेटेंट और ब्रांड नेम, लेकिन इसके लिए कोई भी इंप्लाइड कंडीशन या फिर इंप्लाइड वारंटी नहीं होती। इसका मतलब क्या है, जैसे कि अगर आपने आईफोन 13 खरीदा तो आपने जो है उसके नाम के चलते, उसके ब्रांड नेम के चलते जो है आपने फोन को खरीदा, जबकि जो सेलर था वो आपको और भी अच्छे अच्छे फोन दिखा रहा था, लेकिन आप जो है ब्रांड के पीछे अटके हुए थे। आपने बोला नहीं आपको जो है आईफोन 13 ही चाहिए। तो अगर बाद में आईफोन 13 में कोई दिक्कत आती है तो उसके लिए वो सेलर रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा, वो कंपनी रिस्पॉन्सिबल होगी। तो यहाँ पर गुड्स अगर आप किसी पेटेंट या फिर ब्रांड नेम के अंडर खरीदते हो तो फिर उसके लिए जो है आपका सेलर रिस्पॉन्सिबल नहीं होता है अगर गुड्स डिफेक्टिव निकल आते हैं। लेकिन हाँ, ये जो है आपकी एक्सेप्शन नहीं है, it is not an exception caveat emptor. लेकिन पता नहीं यहाँ पर आपके मॉड्यूल में भी जो है इसको एक्सेप्शन में ही दे रखा है। अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन आ जाता है तो फिर आपको दूसरा पॉइंट जो है नहीं लिख के आना है, ठीक है, क्योंकि दूसरा पॉइंट जो है आपका एक्सेप्शन नहीं है। लेकिन फिर भी आपकी बुक में दे रखा है तो फिर आप जो है एग्जाम में इसको लिख के आ सकते हैं, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपके बुक में दे रखा है, आपके सिलेबस में है ये पॉइंट, तो चाहे लिख के आओ या फिर ना आओ कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये जो पॉइंट है आपका एक्सेप्शन ही नहीं है। फिर इसमें हमारा जो तीसरा पॉइंट है गुड्स सोल्ड बाय डिस्क्रिप्शन, कि जो सेलर है वो जो है गुड्स को डिस्क्राइब करके बताता है कि गुड्स ऐसे हैं वैसे हैं, इनका साइज इतना है, कलर इतना है, तो फिर उसके लिए इंप्लाइड कंडीशन क्या होती है। हमने जो इसको इंप्लाइड कंडीशन में पढ़ा था कि जैसा कि डिस्क्राइब कर रखा है सेलर ने गुड्स को, अगर जो भी फाइनली गुड्स बेचे गए हैं बायर को वो जो है डिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग नहीं हुए, फिर जो बायर है वो जो है गुड्स को वापस कर सकता है और अपना प्राइस रिकवर कर सकता है। फिर जो हमारा फोर्थ पॉइंट है वो भी हम लोगों ने इंप्लाइड कंडीशन में पढ़ा था, गुड्स ऑफ मर्चेंटेबल क्वालिटी, यानी कि गुड्स जो है बेचने लायक होने चाहिए। अगर गुड्स आपके बेचने लायक नहीं है फिर उस केस में क्या होगा, जो बायर है वो जो है गुड्स को वापस कर सकता है और सेलर से अपना प्राइस रिकवर कर सकता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपने जो है टीवी खरीदा, ठीक है, अब जो टीवी था उसको पैक तो कर दिया, लेकिन पैकिंग इतनी बुरी करी कि घर लाते हुए ना वो खराब हो गया, उसकी स्क्रीन टूट गई। तो यहाँ पर अब वो अनमर्चेंटेबल है, यानी कि बेचने लायक वो नहीं था क्योंकि पैकिंग भी खराब करी थी शॉपकीपर ने। तो यहाँ पर आप जो है उस टीवी को वापस करके अपना प्राइस रिकवर कर सकते हो, क्योंकि टीवी जो था वो अनमर्चेंटेबल हो गया था।
इसके बाद आपका फिफ्थ पॉइंट, ये भी आपका इंप्लाइड कंडीशन है एक। हमने इंप्लाइड कंडीशन में दूसरा पॉइंट पढ़ा था, सेल बाय सैंपल। अगर सैंपल दिखा के जो है सेल करी जा रही है तो ऑब्वियस है इंप्लाइड कंडीशन क्या होगी कि जो बल्क बेचा गया है बायर को वो जो है सैंपल से मैच होना चाहिए, यानी कि जो बल्क की क्वालिटी है वो सैंपल की क्वालिटी के बराबर होनी चाहिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप जो है चावल खरीदने गए, अब चावल का सैंपल देखकर आपने जो है ऑर्डर दे दिया, तो जो चावल आपको फाइनली बेचे गए अगर वो सैंपल वाले चावलों के साथ क्वालिटी में मैच नहीं हुए, फिर आप जो है सारे के सारे चावल को वापस कर सकते हो और अपना प्राइस रिकवर कर सकते हो सेलर से। इसके बाद है हमारा सिक्स्थ पॉइंट, ये भी हमारा इंप्लाइड कंडीशन का पॉइंट है। कैसे? Goods sold by sample as well as description. ये भी हमने वहां पे पढ़ा था कि अगर सैंपल दिखाया गया है गुड्स का और साथ में उनको डिस्क्राइब भी किया गया है तो फिर क्या इंप्लाइड कंडीशन होती है कि फाइनली जो गुड्स बायर को बेचे गए हैं वो अगर सैंपल से मैच नहीं हुए या फिर डिस्क्रिप्शन से मैच नहीं हुए या फिर दोनों से ही मैच नहीं हुए, तो फिर किसी भी केस में जो बायर है वो जो है गुड्स को रिजेक्ट कर सकता है और अपना प्राइस रिकवर कर सकता है सेलर से। फिर इसमें हमारा सेवन्थ पॉइंट, ट्रेड यूजेज। ये हमने जो है पिछली वीडियो में पढ़ा है इंप्लाइड वारंटी वाली वीडियो में, जिसमें हमारा तीसरा पॉइंट था implied warranty as to quality और fitness by usage of trade. कि अगर वहां पे हमने एग्जांपल क्या लिया था कि मान लीजिए आप स्पोर्ट्स शूज खरीदने गए, आपका फुटबॉल का मैच था, तो जो शॉपकीपर था वो स्पोर्ट्स शूज का ही डीलर था, उसने आपसे बोला कि इस रैक में जितने शूज हैं सबके सब बढ़िया हैं, कोई भी शूज ले लो। अब आपने अपनी पसंद से शूज ले लिया, लेकिन आपने वो अपनी पसंद से लिया था, आपने खुद सिलेक्ट किया था उसको, सेलर ने जो है सिलेक्ट नहीं किया था उसको, आप उस पर डिपेंडेंट नहीं थे सिलेक्ट करने के लिए, आपने सिलेक्ट किया था। लेकिन हुआ क्या, मैच खेलते हुए शूज फट गया, खराब हो गया। तो यहाँ पर आप कॉन्ट्रैक्ट को तो कैंसिल नहीं कर सकते, लेकिन हाँ डैमेजेस जरूर क्लेम कर सकते हो कि आपने बोला था शॉपकीपर ने कि रैक में सारे बढ़िया शूज हैं, लेकिन ये तो खराब निकल आया, तो माना कि मैं कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल नहीं कर सकता, लेकिन हाँ डैमेजेस जरूर क्लेम कर सकता हूँ। तो ये वही वाला पॉइंट है हमारा। अब इसमें आपका eighth point, seller actively conceal a defect और गिल्टी ऑफ फ्रॉड, ये आपका नया पॉइंट है। इसमें ये क्या है, देखिए मान लीजिए आप लोग गुड्स खरीदने गए, ठीक है, अब गुड्स में डिफेक्ट था और अगर आप अच्छी तरह रीजनेबली एग्जामिन करते तो डिफेक्ट का पता लगा सकते थे। अब इस डिफेक्ट के बारे में सेलर को भी पता था, सेलर ने क्या किया, सेलर ने जो है उस डिफेक्ट को इस तरीके से कंसील किया, इस तरीके से छुपाया कि आपने एग्जामिन किया फिर भी उस डिफेक्ट का नहीं पता लगा पाए। आपने अच्छी तरह अपने पास से रीजनेबली एग्जामिन किया लेकिन फिर भी वो डिफेक्ट सामने नहीं आया। लेकिन वो बाद में पता लगता है जब आप गुड्स को यूज करते हो। तो अगर ऐसा कुछ होता है, सेलर जो है वो जानबूझकर किसी डिफेक्ट को कंसील करता है, तो फिर उस केस में गुड्स अगर डिफेक्टिव निकल आए तो फिर आप जो है सेलर को रिस्पॉन्सिबल ठहरा सकते हो और उसको फ्रॉड के लिए गिल्टी मान सकते हो। क्यों? क्योंकि उसने ये सब जो है जानबूझ के किया है।
जैसे कि फॉर एग्जांपल मिस्टर ए जो है बी के पास गए, बी जो है एक टीवी शॉप का ओनर है। मिस्टर ए ने बोला कि उनको जो है एक एलईडी टीवी खरीदना है, तो मिस्टर बी उनको जो है टीवी दिखाते हैं। तो मिस्टर ए बी से कहते हैं कि इसको खोल के दिखाओ, मुझको पूरी अच्छी तरह चेक करना है कि इसका कलर क्वालिटी सही है या नहीं है, सही चलता है या नहीं है। तो मिस्टर बी डर जाते हैं क्योंकि उनको पता है कि इस टीवी की जो है कलर ट्यूब खराब है। तो मिस्टर बी ए से कहते हैं कि आप थोड़ी देर बैठिए, मैं जो है ज़रा इसको टेस्टिंग के लिए आपके पास भिजवाता हूँ। मिस्टर बी क्या करते हैं, जो खराब कलर ट्यूब होती है ना, उसको जो है एक टेम्परेरी कलर ट्यूब से चेंज कर देते हैं। अब टेम्परेरी कलर ट्यूब जो होती है वो जो है कुछ टाइम के लिए तो सही दिखाएगी आपको, लेकिन बाद में वो खराब हो जाएगी। ठीक है, तो उस समय उस टीवी को बेचने के लिए उन्होंने ऐसा काम कर दिया, उन्होंने जानबूझ के डिफेक्ट छुपाया। अब मिस्टर ए के सामने जो टीवी चलाया तो सही चल रहा था क्योंकि उस समय तो लगाई थी वो टेम्परेरी कलर ट्यूब, लेकिन जब घर ले गए मिस्टर ए तो दो दिन बाद ही उसी कलर ट्यूब बोल गई टेम्परेरी वाली। अब यहाँ पर जब मिस्टर ए बी के पास गए टीवी लेके तो सारी बातचीत वगैरह हुई, तो पता लगा कि मिस्टर बी ने जो है जानबूझ के ऐसा किया था। तो यहाँ पर अब मिस्टर ए जो है वो मिस्टर बी के ऊपर सूट फाइल कर सकते हैं और इनफैक्ट वो कॉन्ट्रैक्ट भी कैंसिल कर सकते हैं क्योंकि फ्रॉड का केस लगेगा मिस्टर बी के ऊपर सीधा सीधा, क्योंकि उन्होंने जानबूझ के किया ये सब। तो मिस्टर ए जो है कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकते हैं और जो भी उन्होंने प्राइस पे किया था वो रिकवर कर सकते हैं और इनफैक्ट डैमेजेस के लिए भी क्लेम डाल सकते हैं मिस्टर बी के ऊपर। सो, काफ़ी सिंपल पॉइंट्स है क्योंकि ज़्यादातर पॉइंट्स हम लोग ऑलरेडी इंप्लाइड कंडीशंस और इंप्लाइड वारंटीज में पढ़ चुके हैं। तो अब यहाँ से जो है उन सिमिलर पॉइंट्स को अपने लेवल पर रीड कर सकते हैं, जैसे कि फिटनेस एज टू क्वालिटी और यूज सेक्शन 16 सबसेक्शन 1। एक बार इसको रीड कर लेते हैं पॉइंट नंबर 2 को, गुड्स परचेज अंडर पेटेंट और brand name section 16 subsection 1। In the case where the goods are purchased under its patent name or brand name, there is no implied condition that the goods shall be fit for any particular purpose. तो इस पॉइंट के लिए मैं यही कहूँगा कि आप लोग जो है एग्जाम में इसको मत लिख के आना क्योंकि ये आपकी एक्सेप्शन नहीं है। जो आपका तीसरा पॉइंट है, चौथा पॉइंट है, वो भी सिमिलर है, गुड्स सोल्ड बाय डिस्क्रिप्शन और गुड्स ऑफ मर्चेंटेबल क्वालिटी। पहला पॉइंट तो है ही सेम। फिर आपका जो फिफ्थ पॉइंट है वो भी सेम है, sale by sample section 17। Six भी आपका सेम है, इंप्लाइड कंडीशन का पॉइंट है, goods sold by sample as well as description section 15। जो आपका सेवन पॉइंट है वो भी सेम है, trade usage section 16 subsection 3, इसको हमने अभी पढ़ा था पिछली वीडियो में इंप्लाइड वारंटी में।
एट्थ पॉइंट पढ़ते हैं एक बार। Seller actively conceals a defect or is guilty of fraud. Where the seller sells the goods by making some misrepresentation or fraud and the buyer relies on it, or when the seller actively conceals some defects in the goods so that the same could not be discovered by the buyer on reasonable examination, then the rule of caveat emptor will not apply. In such a case, the buyer has a right to avoid the contract and claim damages. अब कॉन्ट्रैक्ट को अवॉइड कर लेगा, इसका मतलब क्या है कि वो गुड्स को रिजेक्ट कर सकता है और प्राइस रिकवर कर सकता है और साथ में डैमेजेस भी जो है वो क्लेम कर सकता है। सो आई होप आपको जो है caveat emptor का कॉन्सेप्ट और इसके एक्सेप्शंस क्लियर हो गए होंगे। चलिए अब हम लोग Sale of Goods Act में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, passing of property. Sections 18 to 26 हम लोग जो है इसमें पढ़ेंगे। अब देखिए, हम लोगों ने जब इंपॉर्टेंट डेफिनेशन शुरू में कवर करी थी तो उसमें एक डेफिनेशन थी Property की, कि Sale of Goods Act में कहीं पर भी ये वर्ड आएगा तो इसका मतलब क्या होगा, गुड्स की ओनरशिप, ओनरशिप ऑफ गुड्स। मतलब गुड्स तो इसलिए बोला क्योंकि ये जो आपका चैप्टर है गुड्स के ऊपर है, ठीक है, लेकिन वैसे Property का जो जनरल मतलब होता है वो होता है ओनरशिप सिर्फ। तो पासिंग ऑफ ओनरशिप यानी कि Passing of property, इस वाले टॉपिक में हम लोग ये समझेंगे कि कब माना जाएगा कि सेलर ने गुड्स की ओनरशिप को ट्रांसफर कर दिया है बायर को। तो ये स्टार्ट करते हैं। तो अब सबसे पहले हम लोग जो है कुछ जनरल पॉइंट्स की बात करते हैं। तो सबसे पहली बात जो हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं वो क्या है, Passing of property का मतलब क्या है, passing of ownership. Property pass to buyer, risk in goods is that of buyer. देखिए ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसमें, ये हम लोग आगे अलग से भी पढ़ेंगे सेक्शन नंबर 26 में। तो अभी आप थोड़ा बहुत समझ लीजिए कि जैसे ही गुड्स की ओनरशिप बायर के पास पास ऑन होगी सेलर के द्वारा, तो इसका मतलब ये है कि गुड्स बायर के हैं, ठीक है, ये तो आपको समझ आ ही गया है। लेकिन गुड्स के रिगार्डिंग जो रिस्क है वो भी बायर का होगा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ए है, ए और बी के बीच कॉन्ट्रैक्ट हुआ है कि ए जो है गुड्स को बी को बेचेगा। अब दोनों के बीच कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है, जो ओनरशिप है गुड्स की वो बी के पास जा चुकी है, ए को बस डिलीवर करना है गुड्स को। अब मान लीजिए डिलीवर करते हुए गुड्स का कोई नुकसान हो जाता है, कोई एक्सीडेंट हो जाता है गाड़ी का जिससे वो डिलीवर हो रहे थे, तो वो जो गुड्स का नुकसान हुआ है वो कौन उठाएगा, वो कौन बेयर करेगा? वो बेयर करेगा बी, जो बायर है हमारा। सेलर बेयर नहीं करेगा ए। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि गुड्स की ओनरशिप पास ऑन हो चुकी थी बायर को।
इसके बाद देखिए, जो आपके गुड्स की Property का ट्रांसफर है, सेलर उसको ट्रांसफर तो करेगा ही गुड्स की ओनरशिप को बायर को, लेकिन जो वो ट्रांसफर ऑफ Property है ना गुड्स का, वो आपका जो है दो फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है। Factors on which transfer of property in goods is dependent. तो वो दो फैक्टर्स कौन कौन से हैं? सबसे पहला आइडेंटिफिकेशन ऑफ goods. गुड्स जो है एसरटेन्ड होने चाहिए। अनअसरटेन्ड गुड्स का अगर एग्रीमेंट बना है तो फिर उस एग्रीमेंट को कॉन्ट्रैक्ट में कन्वर्ट करने के लिए, उस एग्रीमेंट टू सेल को contract of sale में कन्वर्ट करने के लिए गुड्स को एसरटेन करना पड़ेगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल ए और बी है। अब ए जो है बी के पास जाता है और कहता है कि मिस्टर बी मुझको जो है आपसे 100 पेन खरीदने हैं। तो कोई दिक्कत नहीं है, 100 पेन खरीद सकता है, लेकिन वो 100 पेन अभी अनअसरटेन्ड है। कैसे? क्योंकि यहाँ पर ए ने ये नहीं बताया कि उसको ब्लू पेन चाहिए या फिर रेड पेन चाहिए या फिर ब्लैक पेन चाहिए, ठीक है, और कौन सी कंपनी का चाहिए, अगर कंपनी का नाम बता दे तो, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज के पेन है बी के पास और बहुत सारे कलर के पेन है उसके पास। तो यहाँ पर जब ए स्पेसिफाई कर देगा कि मुझको ब्रांड से मतलब नहीं है, मुझको बस ब्लू पेन चाहिए, 100 ब्लू पेन, तो यहाँ पर गुड्स जो होंगे वो आपके एसरटेन्ड हो जाएंगे कि बी को पता होगा कि हाँ ए को जो है 100 ब्लू पेन चाहिए। तो जैसे ही बी आइडेंटिफाई कर लेगा उन गुड्स को और अलग निकाल के रख देगा ए के लिए 100 ब्लू पेन उसको बेचने के लिए, तो फिर जो उन पेन की Property है, जो उन पेन की ओनरशिप है, वो ए के पास पास ऑन हो जाएगी। तो गुड्स का आइडेंटिफाई होना जरूरी है यहाँ पे। इसके बाद दूसरा पॉइंट, इंटेंशन ऑफ पार्टीज। इसमें क्या है, देखिए बहुत ही सिंपल है ये, दोनों पार्टीज की इंटेंशन होनी चाहिए contract of sale बनाने के लिए। अगर ए पेन को खरीदना चाहता है ना, तो बी की इंटेंशन भी उनको बेचने की होनी चाहिए। अब मान लो ए ने बोला मुझको 100 ब्लू पेन चाहिए, बी मना कर देता है, बी कहता है मैं ब्लू पेन नहीं बेच सकता, ब्लैक और रेड चाहिए तो वो ले लो। तो यहाँ पर क्या कॉन्ट्रैक्ट बन सकता है? नहीं बन सकता। इनफैक्ट यहाँ पर जब कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं बनेगा तो फिर जो गुड्स की ओनरशिप है वो भी कैसे ट्रांसफर होगी, क्योंकि बी की इंटेंशन नहीं थी उनको बेचने की। अच्छा चलो मान लो इसको उल्टा कर देते हैं, बी ऑफर करता है ए को कि क्या आप मुझसे 100 ब्लू पेन खरीदोगे। अब ए खरीदना नहीं चाहता तो ऑब्वियस है कॉन्ट्रैक्ट कैसे बनेगा, और कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा तो गुड्स की Property कैसे ट्रांसफर होगी। तो यहाँ पर पार्टीज की इंटेंशन भी होनी चाहिए कॉन्ट्रैक्ट को बनाने के लिए, और सेलर और बायर की एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग भी होनी चाहिए उस contract of sale को पूरा करने के लिए। तो एक बार यहाँ से जो है रीड कर लेते हैं हम लोग। Passing of property implies passing of ownership. If the property has passed to the buyer, the risk in the goods sold is that of the buyer. तो एक बार गुड्स की Property बायर के पास पास ऑन हो चुकी है तो फिर गुड्स के रिगार्डिंग जो भी रिस्क होगा वो भी जो है बायर का हो जाएगा। And not of the seller, though the goods may still be in the seller's possession.
इवन दो जो गुड्स हैं वो अभी भी सेलर के पास ही हैं, लेकिन गुड्स की जो ओनरशिप है वो बायर के पास चली गई है, तो जो भी रिस्क होगा वो बायर का ही होगा, सेलर का नहीं होगा। The rules regarding the transfer of property in goods from the seller to the buyer depend on two basic factors. Identification of goods, section 18, where there is a contract of sale for unascertained goods, the property in goods cannot pass to the buyer unless and until the goods are ascertained. तो इस बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी अनअसर्टेन गुड्स का contract of sale बनेगा तो वहां पर उन गुड्स की जो ओनरशिप होगी वो बायर के पास तभी जाएगी जब गुड्स जो हैं एसर्टेन्ड होंगे, जब आइडेंटिफाइड होंगे। The buyer can get the ownership right on the goods only when the goods are specific and ascertained. The intention of parties, the property in goods is transferred to the buyer at such time as the parties to the contract intended to be transferred. तो किस टाइम पर जो है गुड्स की Property ट्रांसफर करी जाएगी बायर के पास, जैसा कि इंटेंशन होगी बायर और सेलर की कि जिस भी टाइम पे ट्रांसफर करना है तो उस टाइम पे जो है ट्रांसफर करी जाएगी, यानी कि जैसा भी म्यूचुअली डिसाइड करेंगे बायर और सेलर। इसके बाद it has been further provided that for the purpose of ascertaining the intention of the parties regard shall be. तो इसमें क्या बोला गया है कि इंटेंशन जानने के लिए जो है इन तीन बातों का हमको ध्यान रखना है। क्या क्या? To the terms of the contract, contract की टर्म्स एंड कंडीशन क्या है जो भी बायर और सेलर के बीच बना है। To the conduct of the parties, buyer और सेलर का कंडक्ट क्या है, कंडक्ट मतलब कि क्या वाकई में वो कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होना चाहते थे या फिर नहीं। To the circumstances of the case, किन सर्कमस्टांसेस में जो है वो कॉन्ट्रैक्ट बनाया गया है। तो इन तीनों बातों का ध्यान रखना है हमको इंटेंशन जानने के लिए, किसकी, बायर और सेलर की। इसके बाद हमारा जो है सेक्शन 19 आता है, property passes when intended to pass. तो इसमें कुछ नहीं है ज़्यादा, इसमें जो है वही सेम बातें लिखी हुई है जो कि हम लोग यहाँ पर पढ़ चुके हैं। आइए जस्ट एक बार रीड कर लेते हैं। जो मेन पार्ट है वो जो है नेक्स्ट वीडियो से चालू होगा Passing of property का। तो आइए देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है सेक्शन नंबर 19 में। Where there is a contract for the sale of specific or ascertained goods, the property in them is transferred to the buyer at such time as the parties to the contract intended to be transferred. तो वही सेम बात है जो लिखी हुई थी section 19 sub section 1। For the purpose of ascertaining the intention of the parties, regard shall be had to the terms of the contract, the conduct of the parties and the circumstances of the case. Section 19 subsection 2, ये तो पढ़ ही चुके हैं हम लोग अभी।
Unless a different intention appears, the rules contained in sections 20 and 24, तो 20 24 जो है हम लोग आगे की वीडियोस में पढ़ेंगे, are the rules for ascertaining the intention of the parties as to the time at which the property in the goods is to pass to the buyer. तो जो आपके सेक्शन नंबर 20 और 24 है उनमें हम लोग समझेंगे कि किस टाइम पर जो है गुड्स की ओनरशिप बायर के पास पास ऑन होगी। तो ये बात लिखी हुई है आपकी सेक्शन 19 सबसेक्शन 3 में। तो ज्यादा कुछ था नहीं इसमें, काफी सिंपल था कि Passing of property का मतलब क्या है, पासिंग ऑफ ओनरशिप। और अगर अनअसर्टेन गुड्स का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है तो फिर जब तक गुड्स असर्टेन नहीं हो जाएंगे तब तक जो है गुड्स की ओनरशिप बायर के पास ट्रांसफर नहीं करी जाएगी। चलिए अब हम लोग Passing of property में अपना अगला पॉइंट देखते हैं, stages of goods while passing of property. देखिए इसमें हम लोग जो है सेक्शन नंबर 20, 21 और 22 पढ़ेंगे। इनमें क्या है, देखिए इन तीनों में ना स्पेसिफिक गुड्स का ही कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, लेकिन हम लोग इन तीनों में अलग अलग केसेस में ये समझेंगे कि इन गुड्स की जो Property है वो जो है बायर के पास कब पास ऑन हो रही है। तो आइए एक एक करके जो है डिस्कस करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है हमारा सेक्शन नंबर 20 का, specific goods in a deliverable state. देखिए जैसे कि फॉर एग्जांपल ए और बी है। अब ए जो है बी के पास गए और उन्होंने उनसे बोला कि मेरे को 100 ब्लू पेन खरीदने हैं। ए ने बी से बोला कि मुझको 100 ब्लू पेन खरीदने हैं। अब देखिए यहाँ पर जो पेन है वो ऑलरेडी डिलीवरेबल स्टेट में है, बस मिस्टर बी को वो 100 पेन जो ब्लू हैं वो निकालने हैं अपनी शॉप से और मिस्टर ए को दे देने हैं। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जैसे ही मिस्टर ए और मिस्टर बी के बीच कॉन्ट्रैक्ट बनेगा, जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट जो है वो आपका क्या हो जाएगा, कंप्लीट होगा, उसी समय जो पेन की Property है या फिर ये बोलें कि जो गुड्स की Property है वो मिस्टर ए को पास ऑन हो जाएगी, जो कि हमारे कौन है, बायर है। अब मिस्टर ए प्राइस या तो उसी समय पे करे या फिर बाद में पे करे, वो जो है ए और बी के बीच की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है और कॉन्ट्रैक्ट की टर्म्स एंड कंडीशन पे भी डिपेंड करता है। लेकिन हाँ, अगर specific goods in a deliverable state का कॉन्ट्रैक्ट है फिर उस केस में जो आपके गुड्स हैं वो ऑलरेडी डिलीवर होने लायक हैं, तो जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट हो जाएगा वैसे ही उन गुड्स की जो Property है वो बायर के पास चली जाएगी। इसके बाद है हमारा दूसरा point, specific goods to be put into a deliverable state. Specific goods का ही कॉन्ट्रैक्ट है इसमें भी, लेकिन उनको डिलीवर होने लायक अभी बनाना है कि जो सेलर है उसको कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि वो उनको डिलीवर कर पाए बायर को।
जैसे कि फॉर एग्जांपल ए है और बी है। अब ए जो है वो एक फर्नीचर शॉप के ओनर है, उनका काम है फर्नीचर बनाना, लेकिन जो रॉ मटेरियल है, जो टिम्बर है, जो लकड़ी है, वो जो है मिस्टर बी सप्लाई करते हैं। तो ए जो है टिम्बर मांगने गए बी से और बोला कि मेरे को जो है 200 केजी टिम्बर की रिक्वायरमेंट है। अब देखिए ऐसा तो होगा नहीं कि बी जो है पूरा का पूरा पेड़ लाके जो है ए को दे देंगे। मिस्टर बी क्या करेंगे, वो पहले पेड़ को देखेंगे, उसको काटेंगे, फिर उसको जो है छोटे छोटे पीसेस में कट करेंगे और फिर डिलीवर होने लायक जो है उसको बनाकर ए को भेज देंगे ट्रक व्रक में लोड करवा के। ये पूरा प्रोसेस होगा। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पे स्पेसिफिक गुड्स तो है कि मिस्टर ए ने बोला कि मेरे को इस क्वालिटी का ये लकड़ी चाहिए। जैसे कि मान लो वो कहते हैं मेरे को शीशम की लकड़ी चाहिए, तो यहाँ पे स्पेसिफिक गुड है, उन्होंने स्पेसिफाई कर दिया। लेकिन जो मिस्टर बी हैं उनको उस लकड़ी को डिलीवर होने लायक बनाना पड़ेगा। अभी पहले वो काटेंगे उसको, फिर उसके पीसेस करेंगे, फिर उसको ट्रक में लोड करवाएंगे, फिर उसको भिजवाएंगे मिस्टर ए के पास। तो देखिए यहाँ पर जैसे ही मिस्टर बी उसको डिलीवरेबल स्टेट में ले आएंगे, किसको, टिम्बर को, कि जब वो टिम्बर डिलीवर होने लायक हो जाएगा और इस चीज की इंफॉर्मेशन जो है वो मिस्टर ए को दे देंगे, वो इन्फॉर्म कर देंगे मिस्टर ए को कि जो टिम्बर है वो मैं भिजवा रहा हूं, भिजवाने लायक वो हो गया है। तब जाके जैसे ही वो इन्फॉर्म हो जाएगा ना मिस्टर ए को, वैसे ही इस टिम्बर की जो Property है वो मिस्टर ए के पास पास ऑन हो जाएगी। इसके बाद है हमारा तीसरा point, specific goods in a deliverable state when the seller has to do anything to ascertain the price. देखिए इसको जो है तोड़ तोड़ के पढ़िए। पहले क्या है, specific goods in a deliverable state, जो गुड्स हैं वो जो हैं डिलीवर होने लायक हैं, ठीक है। अब दूसरी लाइन पढ़िए इसमें, when the seller has to do anything to ascertain the price, उनका प्राइस डिसाइड नहीं हुआ है अभी, जो सेलर है उसको कुछ ऐसा करना पड़ेगा जिससे कि उन स्पेसिफिक गुड्स का प्राइस डिसाइड हो पाए। आइए इसके लिए जो है एक एग्जांपल लेते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल मिस्टर ए हैं। अब मिस्टर ए का जो घर है और उस घर का जो वो है फ्लोर है, उस फ्लोर के ऊपर मिस्टर ए को जो है एक कारपेट बिछवाना है ताकि जो घर है वो और बढ़िया लगे। तो इसके लिए मिस्टर ए जो है कारपेट के लिए गए मिस्टर बी के पास, जो कि एक कारपेट डीलर है। अब जो मिस्टर ए हैं वो अपनी पसंद का कारपेट जो है, जो भी डिज़ाइन वगैरह है, जो कलर है, वो चूज़ करते हैं और मिस्टर बी को बताते हैं कि उनको जो है ये वाला कारपेट चाहिए। तो यहाँ पे स्पेसिफिक गुड्स तो हैं कि मिस्टर ए ने जो है चूज़ करके बता दिया है कि उनको यही वाला कारपेट चाहिए। अब देखिए उस कारपेट का जो प्राइस होगा, वो कैसे डिसाइड होगा? क्योंकि मिस्टर ए का जो घर है, जो भी फ्लोर है, पहले उसका नाप लेना पड़ेगा, फिर कारपेट बिछा के देखना पड़ेगा, फिर बिछाने के बाद जो है जितना भी साइज आएगा कारपेट का, उस साइज के हिसाब से जो है मिस्टर बी प्राइस को डिसाइड कर पाएंगे कि कितना मीटर बिछ पाएगा और फिर कितने मीटर का जो है टोटल प्राइस बैठेगा। जैसे कि मान लीजिए सौ रुपये पर मीटर का प्राइस है कारपेट का। अब मिस्टर ए के जो घर है उसमें जो है कारपेट बिछा दस मीटर, तो कितने रुपए हो गए? हजार रुपये हो गए। या फिर मान लीजिए अगर उनके घर का फ्लोर नौ मीटर का निकला, आठ मीटर का निकला, क्योंकि हर घर का अलग अलग साइज होता है ना हर एक के फ्लोर का। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर गुड्स स्पेसिफिक है कि मिस्टर ए ने स्पेसिफाई कर दिया है उनको कैसा कारपेट चाहिए, लेकिन उस कारपेट का प्राइस डिसाइड करने के लिए जो बी है, जो कि सेलर है, उसको जो है पहले उस कारपेट को मिस्टर ए के घर में जाके बिछाना पड़ेगा। बिछाने के बाद वो साइज चेक करेगा उसका, उसको नापेगा, फिर उसका प्राइस जो है वो मिस्टर ए को बताएगा। अब यहाँ पर सवाल ये आता है कि सर फिर मिस्टर ए के पास, जो कि हमारे कौन है, बायर हैं, उनके पास फिर कारपेट की Property कब पास ऑन होगी? तो देखिए जैसे ही मिस्टर बी प्राइस असरटेन कर लेंगे, यानी कि जैसे ही वो प्राइस डिसाइड कर लेंगे कारपेट का, और वो जो प्राइस होगा वो जो है मिस्टर ए को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा कि इतने प्राइस का जो है आपका कारपेट बैठेगा, तो फिर उसी टाइम जो है कारपेट की जो Property है वो मिस्टर ए के पास पास ऑन हो जाएगी। तो एक बार जो है यहाँ से तीनों के तीनों पॉइंट्स को रीड कर लेते हैं, वही सेम बातें लिखी हुई है जो कि हमने यहाँ पर समझी हैं। Stages of goods while passing of property. सबसे पहला specific goods in a deliverable state, section number twenty. Where there is an unconditional contract for the sale of specific goods in a deliverable state, the property in the goods passes to the buyer when the contract is made. तो आपको बस इतनी सी बात ध्यान रखनी है, कौन सी? The property in goods passes to the buyer when the contract is made. और कॉन्ट्रैक्ट किसका हुआ है? Specific goods in a deliverable state का। And it is immaterial whether the time of payment of the price or the time of delivery of the goods or both is postponed. तो देखिए specific goods in deliverable state में जो है जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट बन जाएगा वैसे ही जो है गुड्स की जो Property है वो बायर के पास चली जाएगी, फिर चाहे प्राइस कभी भी पे हो या फिर गुड्स कभी भी डिलीवर हो, जो गुड्स की ओनरशिप है वो बायर के पास चली गई है कॉन्ट्रैक्ट बनते ही। इसके बाद specific goods to be put into a deliverable state, section number 21।
Where there is a contract for the sale of specific goods and the seller is bound to do something to the goods for the purpose of putting them into a deliverable state, the property does not pass until such thing is done and the buyer has notice thereof. तो देखिए यहाँ पे दोनों चीजें जरूरी हैं कि जो सेलर है वो जो है उन स्पेसिफिक गुड्स को डिलीवरेबल स्टेट में लाएगा और बायर को इन्फॉर्म भी करेगा। Buyer has notice thereof, buyer को पता होना चाहिए कि गुड्स जो हैं डिलीवरेबल स्टेट में आ गए हैं। जैसे ही बायर को इन्फॉर्म हो जाएगी ये बात, उसी समय उन गुड्स की जो ओनरशिप है वो बायर के पास पास ऑन हो जाएगी। इसके बाद specific goods in a deliverable state when the seller has to do anything thereto in order to ascertain the price. Section number 22. Where there is a contract for the sale of specific goods in a deliverable state, but the seller is bound to weigh, measure, test or do some other act or thing with reference to the goods for the purpose of ascertaining the price. तो जैसे कि इस वाले एग्जांपल में था, यहाँ पर कारपेट को मेजर किया गया था बी के द्वारा, तभी वो जो है कारपेट का प्राइस आइडेंटिफाई कर पाया था। The property does not pass until such act or thing is done and the buyer has notice thereof. तो इसमें भी क्या है, इसमें भी वो काम करना पड़ेगा सेलर को कि उसको जो है असर्टेन करना पड़ेगा प्राइस और फिर बायर को बताना भी पड़ेगा, बायर को इन्फॉर्म भी करना पड़ेगा। जैसे ही बायर को इन्फॉर्म कर देगा उसी समय उन स्पेसिफिक गुड्स की जो Property है वो बायर के पास पास ऑन हो जाएगी। सो आई होप आपको ये तीनों के तीनों पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। हाय एवरीवन, तो चलिए हमने अभी तक जो है ट्रांसफर ऑफ Property में बेसिक पॉइंट्स क्या होते हैं उसके वो समझ लिए हैं। स्पेसिफिक गुड्स का कॉन्ट्रैक्ट हो जिसमें कि स्पेसिफिक गुड्स आपके डिलीवरेबल स्टेट में हैं या फिर नहीं है, या फिर उनका प्राइस जो है सर्टेन नहीं है, तो फिर उस केस में स्पेसिफिक गुड्स की Property कब पास ऑन होती है बायर को, तो वो सब हम जो है डिस्कस कर चुके हैं। अब हम लोग जो है अनअसर्टेन गुड्स को लेके कुछ पॉइंट्स पढ़ते हैं। Passing of property of unascertained goods. तो देखिए हम लोग जो है पहले ही थोड़ा बहुत डिस्कस कर चुके हैं कि जो आपके अनअसर्टेन गुड्स होते हैं उनकी जो ओनरशिप होगी वो बायर के पास तभी ट्रांसफर होगी जब वो असर्टेन्ड हो जाएंगे। तो सबसे जो पहला पॉइंट है हमारा इसी बारे में है, contract of sale of unascertained goods, ownership not transferred until goods are ascertained. तो आपको ये हमेशा ध्यान रखना है, दोबारा रिपीट कर रहा हूं मैं, अनअसर्टेन गुड्स का जब भी कॉन्ट्रैक्ट बनेगा तो उनकी ओनरशिप तब तक ट्रांसफर नहीं होगी जब तक कि वो गुड्स असर्टेन ना हो जाए। अब इसमें हमारा दूसरा पॉइंट है sale of unascertained goods by description. देखिए इसको समझे आप इस वाले पॉइंट को। हम लोग जो हैं अनअसर्टेन गुड्स का कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं वो भी बाय डिस्क्रिप्शन। जैसे कि फॉर एग्जांपल ए है और बी है। अब ए जो है बी को कॉल करता है और कहता है कि उसको जो है हंड्रेड ट्यूब लाइट्स चाहिए, और वो भी कैसी, छः वॉट की चाहिए एलईडी।
अब जो बी होता है वो ए से कहता है 6 वॉट की तो नहीं है, लेकिन 7 वॉट की जो है एलईडी मिल जाएगी। तो बी ए से कहता है आप आके जो है चेक कर सकते हो गोडाउन पे। ए कहता है नहीं नहीं कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे आप पे पूरा विश्वास है, अगर आप कह रहे हो कि 7 वॉट की है एलईडी तो आप जो है 7 वॉट की एलईडी 100 ट्यूबलाइट्स मुझे भिजवा दो। तो यहाँ पर देखा जाए ए ने गुड्स को देखा नहीं, उसने ये नहीं देखा कि ट्यूबलाइट जो थी वो 7 वॉट की थी या 6 वॉट की थी, बस जैसा कि सेलर ने यानी कि बी ने जैसा कि डिस्क्राइब किया ना, ए ने जो है उसको मान लिया और अपनी एसेंट दे दी उसको कि आप जो है भिजवा दो ये। अब देखिए यहाँ पर जो मिस्टर बी हैं उनके गोडाउन में तो बहुत सारी ट्यूबलाइट्स हैं, तो वो पहले क्या करेंगे, वो पहले मिस्टर ए के लिए 7 वॉट की एलईडी 100 ट्यूबलाइट्स निकालेंगे, उनको आइडेंटिफाई करेंगे वो, फिर उनको अलग निकाल के रखेंगे, उनको पैक करेंगे, फिर पैक करवाने के बाद जो है उनको वो डिलीवर करेंगे मिस्टर ए को। तो जो ये सारा प्रोसेस मिस्टर बी करेंगे बीइंग अ सेलर, क्या क्या करेंगे, सबसे पहले तो वो आइडेंटिफाई करेंगे, ठीक है, फिर वो क्या करेंगे, उनको अलग से निकाल कर क्या करेंगे वो उनको पैक करेंगे, वो उनकी पैकिंग होगी। तो जब पैकिंग हो जाएगी पूरी तो इसको हम क्या बोलेंगे, एप्रोप्रिएशन बोलेंगे। जब गुड्स को डिलीवरेबल स्टेट में ला दिया जाता है इसको हम बोलते हैं एप्रोप्रिएशन, कि जब गुड्स के साथ कुछ ऐसा कर देता है सेलर कि जो गुड्स हैं वो जो हैं बायर को डिलीवर होने लायक बन जाते हैं। तो यहाँ पर देखा जाए जैसे ही आइडेंटिफाई किया मिस्टर बी ने, यानी कि जैसे ही वो 100 ट्यूबलाइट्स अलग से निकाल ली मिस्टर ए के लिए, तो वो जो 100 ट्यूबलाइट्स थी वो अनअसरटेन्ड से असरटेन्ड बन गई। और जैसे ही मिस्टर बी इसकी इंफॉर्मेशन मिस्टर ए को दे देंगे कि जो ट्यूबलाइट्स आपकी 100 ट्यूबलाइट्स वो बस डिलीवर होनी रह गई है, तो जो मेरा ट्रांसपोर्टर है वो आपके यहाँ कभी भी आता ही होगा। जैसे ही ये इन्फॉर्म कर देंगे मिस्टर बी मिस्टर ए को, उसी समय उन ट्यूबलाइट्स की जो Property है वो मिस्टर ए के पास पास ऑन हो जाएगी। अब इसमें एक और बात है, ये एप्रोप्रिएशन के लिए भी जो है एसेंट चाहिए होती है, या तो बायर की एसेंट या फिर सेलर की एसेंट। कैसे सर? देखिए मिस्टर बी मिस्टर ए से पूछेंगे कि मैंने जो है 100 ट्यूबलाइट्स आपके लिए अलग से निकाल के रख दी हैं, क्या मैं इनको पैक करके भिजवा दूं? तो जैसे ही मिस्टर बी ये पूछेंगे मिस्टर ए से और मिस्टर ए जब हाँ बोलेंगे तो इसको हम क्या बोलेंगे, appropriation by seller with the assent of buyer. Appropriation में आपका एक और चीज आती है, appropriation by buyer with the assent of the seller. Sir ये कब होता है? जैसे कि मान लीजिए सेम एग्जांपल में जो मिस्टर ए हैं वो जो हैं गोडाउन जाते हैं मिस्टर बी के और अपने हिसाब से 100 ट्यूबलाइट्स निकलवा लेते हैं। मिस्टर ए मिस्टर बी को फोन करके पूछते हैं कि मैंने 100 ट्यूबलाइट्स निकलवा ली हैं, क्या मैं इनको पैक करवा के अपने साथ ले जाऊं? अगर मिस्टर बी हाँ बोल दें तो फिर इसको हम बोलेंगे appropriation by buyer with the assent of the seller.
और इसमें एक और बात है, अभी आप लोग कह रहे होंगे सर एक और बात एक और बात करके कितनी बातें बताओगे, बस ये आखिरी बात है इसमें। देखो एप्रोप्रिएशन में जो एसेंट होगी ना, या तो बायर की या सेलर की, वो जो है वो जो एसेंट है या तो बिफोर एप्रोप्रिएशन या फिर वो जो है आफ्टर एप्रोप्रिएशन भी आ सकती है। अब सर इसका मतलब क्या हुआ कि बिफोर एप्रोप्रिएशन या फिर आफ्टर एप्रोप्रिएशन। देखिए आफ्टर एप्रोप्रिएशन तो हम लोग ऑलरेडी समझ चुके हैं कि जैसे ही आइडेंटिफाई हो जाएंगे गुड्स और उनकी पैकिंग वगैरह हो जाएगी तो बस उनको डिलीवर करवाना है, तो उसके लिए जो एसेंट होगी या तो बायर देगा सेलर देगा, एज the case may be. ये होता है आपका आफ्टर एप्रोप्रिएशन। बिफोर एप्रोप्रिएशन क्या होता है? बिफोर एप्रोप्रिएशन का मतलब क्या हुआ, देखिए सेम एग्जांपल लेते हैं। यहाँ पर ए ने ऑर्डर प्लेस कर दिया सौ ट्यूबलाइट्स का बी के पास, बी ने बोला मेरे पास सात वाट की एलईडी सौ ट्यूबलाइट्स हैं, ए कहते हैं ठीक है। ए बी से बोलते हैं कि आप इन सौ के सौ ट्यूबलाइट्स को जो है ना पैक करवा के भिजवा देना, मुझको फ़ोन मत करना, अपने ट्रांसपोर्टर से कहना सीधा जब वो पहुंच जाए मेरी दुकान पर तभी फ़ोन करे मुझे। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर मिस्टर बी जो हैं आइडेंटिफाई भी कर लेते हैं सौ ट्यूबलाइट्स को, उनको पैक भी करवा देते हैं और डिलीवर भी करवा देते हैं। तो यहाँ पर बिना बायर को इन्फॉर्म करे मिस्टर बी ये सब काम कर चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पे सेलर ने जो है एप्रोप्रिएशन से पहले ही अपनी एसेंट दे दी थी कि आप पैक वैक करवा के जो है सीधा भिजवा देना, मुझको फोन करने की जरूरत नहीं है। तो इसको बोलते हैं बिफोर एप्रोप्रिएशन। सेलर के केस में क्या हो सकता है, जैसे कि मिस्टर ए जो है मिस्टर बी को फोन करते हैं, कहते हैं मैं ना गोडाउन जा रहा हूँ तो गोडाउन पहुंच के फोन करूंगा आपको, आप बता देना, मैं जो है पैक करवा दूंगा सौ ट्यूबलाइट्स, फिर ले जाऊंगा। तो मिस्टर बी ए से कहते हैं गोडाउन पहुंच के ना फोन करने की जरूरत नहीं है, सीधा गोडाउन जाइए और अपनी सौ ट्यूबलाइट जो है पैक करवा के ले जाओ। तो ये क्या है, before appropriation in the case of seller, कि यहाँ पे सेलर ने जो है एप्रोप्रिएशन से पहले ही अपनी एसेंट दे दी। इसके बाद इसमें हमारा तीसरा point, delivery to the carrier. Carrier मतलब जो आपका ट्रांसपोर्टर होता है जो कि आपके गुड्स को डिलीवर करता है और आपके गुड्स को डिलीवर करने के वो पेमेंट लेता है। तो देखिए इसमें क्या लिखा गया, seller delivers goods without reserving right of disposal. अगर जो सेलर है वो जो है कैरियर के थ्रू, ट्रांसपोर्टर के थ्रू गुड्स डिलीवर करवाता है बिना राइट ऑफ डिस्पोजल को रिजर्व किए, फिर उसके लिए हम लोग ये कह सकते हैं कि सेलर ने जो है अनकंडीशनली गुड्स को अप्रोप्रिएट कर दिया है। अब सर यहाँ पे without reserving right of disposal का मतलब क्या है, तो उसके लिए एग्जाम्पल देखते हैं। तो नया एग्जाम्पल लेने की जरूरत नहीं है, हम लोग सेम एग्जाम्पल ही समझ लेते हैं। मान लीजिए मिस्टर ए रहते हैं हमारे दिल्ली में और मिस्टर बी रहते हैं मान लीजिए लखनऊ में रहते हैं वो, ठीक है। अब वही सेम बात है, मिस्टर ए ने जो है सौ ट्यूबलाइट्स का ऑर्डर लगाया मिस्टर बी के पास। मिस्टर बी से पूछा कि छः वाट की चाहिए, लेकिन मिस्टर बी कह रहे हैं सात वाट की है। मिस्टर ए ने बोला कोई दिक्कत नहीं है, आप सौ ट्यूबलाइट जो है भिजवा दो। तो सबसे पहले तो यहाँ पे बायर कौन था, ए।
सेलर कौन है यहाँ पे? बी है। तो बी जो होगा, जो बी होगा वो अपने ट्रांसपोर्टर के थ्रू या फिर आप कह सकते हो कैरियर उसको, तो इसके थ्रू जो है वो मिस्टर ए को दिल्ली गुड्स भिजवाएगा। अब इसमें हम लोग जो है अपने दो केसेस लेते हैं। ये हमारा पहला केस है। देखिए पहले केस में क्या हुआ, मिस्टर ए ने ऑर्डर प्लेस करवाया बी के पास, ठीक है। बी ने जो है अपने ट्रांसपोर्टर के ट्रक में उनका माल लोड करवा दिया जो सौ ट्यूबलाइट्स थी, और मिस्टर बी ने जो है दो कॉपी बनाई इनवॉइस की, ठीक है। एक तो अपने पास रखी, एक कॉपी भेज दी जो फर्स्ट कॉपी थी उसकी, ओरिजिनल तो मिस्टर बी के पास था, फर्स्ट कॉपी थी ए के पास, और अपने ट्रांसपोर्टर को बोला कि जब आप मिस्टर ए की दुकान पर पहुंच जाओगे दिल्ली में, तो जैसे ही वो इस इनवॉइस की कॉपी को आपको शो करेंगे ना, तभी जो है उनको गुड्स अनलोड करके देना। कि अनलोडिंग गुड्स की तभी करनी है मिस्टर ए के शॉप पर जब वो उस इनवॉइस की कॉपी को ट्रांसपोर्टर को शो कर दे। तो यहाँ पर हम लोग ये नहीं कह सकते कि मिस्टर बी ने अनकंडीशनली गुड्स को अप्रोप्रिएट किया है, क्योंकि यहाँ पर मिस्टर बी ने जो है कंडीशन डाल दी है कि मिस्टर ए को गुड्स तभी मिलेंगे जब वो इनवॉइस की कॉपी शो करेंगे ट्रांसपोर्टर को। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, राइट ऑफ डिस्पोजल, कि मिस्टर बी अपने गुड्स को तभी डिस्पोज ऑफ करेंगे ए को जब मिस्टर ए जो है उस इनवॉइस की कॉपी उनके ट्रांसपोर्टर को शो कर दे। तो यहाँ पर हम लोग ये भी कह सकते हैं कि मिस्टर बी ने जो सेलर है उसने जो है राइट ऑफ डिस्पोजल रिजर्व किया है अपने पास। अब इसमें हमारा दूसरा केस, दूसरा केस अपोजिट है हमारा। दूसरे केस में क्या होगा, बी अपने ट्रांसपोर्टर को बोलेगा कि जाओ इन ट्यूब लाइट्स को जो है मिस्टर ए को डिलीवर कराओ, ठीक है, और ज़्यादा उनसे सवाल मत पूछना, बस आप जो है अनलोडिंग करके आ जाना उनकी शॉप पर। वो कोई इनवॉइस दे या ना दे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप बस उनके यहाँ पे गुड्स को छोड़ाओ। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर मिस्टर बी ने अपने राइट ऑफ डिस्पोजल को रिजर्व नहीं किया, did not reserve his right of disposal. तो जो सेकंड केस है हमारा, इसमें हम लोग ये कह सकते हैं कि मिस्टर बी ने बिना किसी कंडीशन के अनकंडीशनली गुड्स को कॉन्ट्रैक्ट में अप्रोप्रिएट कर दिया है। सो आई होप आपको जो है अब राइट ऑफ डिस्पोजल का मीनिंग क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ तीसरे पॉइंट में क्या बोला गया कि जो सेलर है वो अगर गुड्स को बिना राइट ऑफ डिस्पोजल रिजर्व किए डिलीवर कर देता है तो फिर इसको हम लोग ये मान लेते हैं कि सेलर ने जो है अनकंडीशनली गुड्स को अप्रोप्रिएट कर दिया है। अब आइए अब एक बार जो है इन सभी के सभी चीज़ों को यहाँ से रीड कर लेते हैं। वही सेम बातें हैं जो हमने यहाँ पे डिस्कस करी थी।
तो सबसे पहले goods must be ascertained section 18। Where there is a contract of sale of unascertained goods, no property in the goods is transferred to the buyer unless the goods are ascertained. तो ये तो हमने जो है इस टॉपिक के वीडियो के पहले पार्ट में ही पढ़ी थी कि जब तक अनअसर्टेन गुड्स असर्टेन ना हो जाए तब तक उनकी Property जो होगी बायर के पास पास ऑन नहीं होगी। इसके बाद passing of property of unascertained goods, sale of unascertained goods by description, section 23 sub section 1। Where there is a contract for the sale of unascertained or future goods by description and goods of that description and in a deliverable state are unconditionally appropriated to the contract. Appropriation का मतलब I hope आप लोग समझ चुके होंगे। Either by the seller with the assent of the buyer or by the buyer with the assent of the seller. ये वाले केस भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं दोनों के दोनों। The property in the goods thereupon passes to the buyer. तो जैसे ही अनकंडीशनली अप्रोप्रिएट हो जाएंगे गुड्स कॉन्ट्रैक्ट की तरफ तो फिर तब जो है गुड्स की जो Property होगी वो बायर के पास पास ऑन हो जाएगी। Such assent may be express or implied and may be given either before or after the appropriation is made. तो बिफोर और आफ्टर हम ये दोनों भी जो है डिस्कस ऑलरेडी कर चुके हैं। इसके बाद delivery to the carrier section 23 sub section 2। Where in pursuance of the contract the seller delivers the goods to the buyer or to a carrier or other bailee for the purpose of the transmission to the buyer and does not reserve the right of disposal, he is deemed to have unconditionally appropriated the goods to the contract. तो काफ़ी अच्छा टॉपिक था ये और काफ़ी इम्पोर्टेंट भी था। तो वीडियो देखने के बाद इस टॉपिक को अच्छे से एक बार रिवाइज ज़रूर कर लेना और इसकी राइटिंग प्रैक्टिस भी आप लोग अच्छे से कर लेना। चलिए अब हम अपना नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, गुड्स सेंट ऑन अप्रूवल और सेल और रिटर्न। ये क्या है सर? देखिए जैसे कि फॉर एग्जांपल ए और बी है। ए ने जो है कुछ गुड्स बी को भेजे और बोला कि तुम इन गुड्स को जो है यूज करके देखो, अगर तुमको पसंद आ जाते हैं तो फिर बता देना, अगर नहीं आते तो फिर इनको वापस भिजवा देना। अब मान लीजिए एक हफ्ते तक बी जो है ए के गुड्स को यूज करता है और बी को पसंद आ जाते हैं। बी ए से कहता है कि मुझको गुड्स अच्छे लगे, मैं जो है इनको रख रहा हूं। तो जैसे ही बी ने इन्फॉर्म किया ए को कि मैं इन गुड्स को रख रहा हूं, यानी कि मैं इन गुड्स को एक्सेप्ट कर रहा हूं, उसी समय जो वो गुड्स ए ने भेजे थे उनकी जो ओनरशिप होगी वो बी के पास चली जाएगी, पास ऑन हो जाएगी। तो इसी को हम बोलते हैं गुड्स सेंट ऑन अप्रूवल और सेल और रिटर्न बेसिस, कि हम जो है अप्रूवल के लिए बायर के पास गुड्स भेजते हैं कि बायर अगर अप्रूव कर देगा तो फिर उसी समय उन गुड्स की जो ओनरशिप है वो बायर के पास ट्रांसफर हो जाएगी। तो आइए इसमें जो है क्या-क्या पॉइंट्स हमारे उनको डिस्कस करते हैं।
तो यहाँ पर हमको जो है तीन पॉइंट्स दे रखे हैं। इसमें ये बताया गया है कि बायर किस तरीके से जो भी गुड्स उसको अप्रूवल बेसिस पर भेजे गए हैं उनके रिगार्डिंग अपनी एक्सेप्टेंस या फिर अप्रूवल कैसे दे सकता है। तो सबसे पहला पॉइंट इसमें हमारा buyer signifies his approval और एक्सेप्टेंस टू दी सेलर। तो ये तो बहुत ही सिंपल पॉइंट है। इसमें ये बताया गया है कि जो भी गुड्स सेल और रिटर्न या फिर अप्रूवल बेसिस पर भेजे गए हैं तो उनकी जो ओनरशिप है, जो भी Property है, वो बायर के पास कब पास ऑन होगी? जब बायर अपनी अप्रूवल या फिर एक्सेप्टेंस जो है सिग्निफाई कर देगा सेलर को, यानी कि सेलर को इन्फॉर्म कर देगा कि हाँ मैं इन गुड्स को एक्सेप्ट कर रहा हूं, इनको मैंने अप्रूव कर दिया है। तो उसी समय उन गुड्स की जो ओनरशिप होगी वो बायर के पास ट्रांसफर हो जाएगी। अब इसमें हमारा दूसरा पॉइंट देखिए, जो बायर है वो अगर अपनी अप्रूवल या फिर एक्सेप्टेंस ना सिग्निफाई करे सेलर को, फिर उस केस में क्या होगा? Buyer not signifies his approval और एक्सेप्टेंस। तो देखिए यहां पर जो है आपकी दो चीजें हैं, एक में फिक्स टाइम पीरियड है और दूसरे में रीजनेबल टाइम पीरियड है। जैसे कि फॉर एग्जांपल ए ने जो है बी के पास गुड्स भेजे और बी से बोला कि आपके पास एक हफ्ते का टाइम है, आप जो है एक हफ्ते यूज करके देख लो गुड्स को, अगर एक हफ्ते के बाद भी आप सेटिस्फाई नहीं हुए फिर आप गुड्स को जो है वापस भिजवा सकते हो। अब देखिए जो बी होता है वो क्या करता है, एक हफ्ते तक गुड्स को यूज करता है और उसको गुड्स पसंद भी आ जाते हैं, लेकिन वो अपनी अप्रूवल या फिर एक्सेप्टेंस को जो है सिग्निफाई नहीं करता ए को। वो ए को ये इन्फॉर्म करना भूल जाता है कि मुझको गुड्स अच्छे लग गए। तो अब यहां पर देखिए, यहां पर फिक्स टाइम पीरियड था। क्या था फिक्स टाइम पीरियड इस एग्जाम्पल में? वन वीक का, एक हफ्ते के लिए भेजे थे ना। तो जैसे ही ये वन वीक एक्सपायर हो जाएगा तो उसी समय ये मान लिया जाएगा कि जो गुड्स की जो ओनरशिप है वो बायर के पास पास ऑन हो चुकी है, क्योंकि बायर ने यहां पर जो है अपनी अप्रूवल या फिर एक्सेप्टेंस को सिग्निफाई नहीं किया है और जो फिक्स टाइम पीरियड था वो भी जो है एक्सपायर हो चुका है। तो ये मान लिया जाएगा कि गुड्स बायर को पसंद आ गए हैं। फिक्स टाइम पीरियड एक्सपायर्स और रीजनेबल टाइम पीरियड एक्सपायर्स। अगर फिक्स टाइम पीरियड नहीं है फिर उस केस में यानी कि टाइम पीरियड ही मेंशन नहीं है, ए ने गुड्स भेजे बी को और ए ने टाइम पीरियड मेंशन नहीं किया, ए ने ये बोला कि आप गुड्स को यूज कर लो, आपको पसंद आ गए तो अपनी अप्रूवल दे देना, नहीं आए तो फिर वापस भिजवा देना। अब ऐसा नहीं है कि बी जो है चार महीने पांच महीने एक साल तक कुछ ना बोले, उसको एक विद इन ए रीजनेबल टाइम जो है अपनी अप्रूवल या फिर एक्सेप्टेंस देनी पड़ेगी अगर उसको गुड्स को रखना है आगे। अगर उसको नहीं रखना है तो फिर उसको ये भी बताना पड़ेगा विद इन ए रीजनेबल टाइम कि जो गुड्स हैं वो मेरे को नहीं चाहिए।
तो मान लीजिए अगर जो रीजनेबल टाइम पीरियड है वो आपका एक्सपायर हो जाता है, फिर उस केस में ये मान लिया जाएगा कि बायर को जो है गुड्स पसंद आ गए हैं, उसने जो है अप्रूव कर दिया है, तो उसी समय जो गुड्स की ओनरशिप है वो बायर के पास पास ऑन हो जाएगी। और रीजनेबल टाइम पीरियड क्या हो सकता है, तो ये आपका जो है कॉन्ट्रैक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट पे डिपेंड करता है कि जो भी सर्कमस्टांसेस में कॉन्ट्रैक्ट बना है, जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, उस पर जो है वो रीजनेबल टाइम डिपेंड करेगा। लेकिन अगर फिक्स टाइम पीरियड है तो वो तो ऑलरेडी लिखा होगा कॉन्ट्रैक्ट में। इसके बाद है हमारा तीसरा point, buyer does some act which is equal to accepting the goods. इसका क्या मतलब है सर? देखिए जैसे कि फॉर एग्जांपल ए और बी है, ए ने जो है बी को गुड्स भेजे हैं और कैसे भेजे हैं, अप्रूवल बेसिस पर, ठीक है। मान लेते हैं ए ने जो है वन मंथ का टाइम पीरियड फिक्स कर रखा है कि एक महीने का टाइम है बी के पास, अगर उसको गुड्स अच्छे लगते हैं तो एक महीने के अंदर अंदर वो अपनी अप्रूवल दे सकता है, अगर नहीं तो फिर उसको जो है गुड्स को वापस ए को देना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर जो है बी के पास दो ऑप्शन है, या तो वो एक्सप्रेसली एक महीने के अंदर अंदर अपनी अप्रूवल को या फिर एक्सेप्टेंस को सिग्निफाई कर दे, तो वहां पर गुड्स की जो भी Property होगी वो जो है बी के पास चली जाएगी, यानी कि पास ऑन हो जाएगी। अगर जो टाइम पीरियड है एक महीने का वो एक्सपायर हो गया, फिर तो ऑटोमेटिकली गुड्स को जो है बी का मान लिया जाएगा। उसी समय जैसे ही टाइम पीरियड एक्सपायर होगा और बी जो है ए को कुछ भी सिग्निफाई नहीं करेगा, तो फिर ये मान लिया जाएगा कि गुड्स की Property बी के पास पास ऑन हो चुकी है। लेकिन यहाँ पे बी क्या करता है, जैसे ही ए जो है बी के पास अप्रूवल बेसिस पर गुड्स को भेजता है, तो उसके वन वीक के अंदर अंदर बी जो है एक पर्सन होता है सी, जो कि उसका कस्टमर है, किसका, बी का, कस्टमर ऑफ बी। बी जो है सी को यही सेम गुड्स जो कि उसको ए से आए होते हैं इनको आगे सी को बेच देता है। तो अगर आप लोगों को याद हो तो हम लोगों ने जो है इस चैप्टर की शुरुआत में पढ़ा था condition as to title, implied condition में, कि कोई भी पर्सन अगर गुड्स को बेच रहा है तो फिर ये माना जाता है कि वो गुड्स जो हैं वो उसी के हैं। अब यहाँ पर अगर सी जो है बी से ये गुड्स खरीद रहा है तो सी क्या मानेगा कि ये गुड्स जो हैं वो बी के होंगे। तो यहाँ पर बी ने एक ऐसा एक्ट कर दिया जो कि गुड्स को एक्सेप्ट करने के बराबर था। वैसे गुड्स तो ए के थे जब तक बी ने अप्रूवल नहीं दी थी, लेकिन यहाँ पे बी ने अप्रूवल भी नहीं दी और अभी तक जो है टाइम पीरियड भी एक्सपायर नहीं हुआ, लेकिन उसने जो है एक ऐसा एक्ट करके दिखा दिया है जिससे कि ये सिग्निफाई हो गया कि जो बी है उसने जो है ए के गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है। क्योंकि मान लीजिए अगर प्रीवियसली जो ए था वो अगर अप्रूवल बेसिस पे गुड्स को ना भेजता, वो बेच ही देता बी को, फिर तो आगे बी जो है आराम से बेच देता सी को, है ना। लेकिन यहाँ पर ए ने अप्रूवल बेसिस पे गुड्स भेजे और बी ने बिना अपनी अप्रूवल को या एक्सेप्टेंस को सिग्निफाई करे गुड्स को आगे सी को बेच दिया, तो ऑटोमेटिकली ये माना जाएगा कि बी ने जो है ए के गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है। तो उसी समय गुड्स की जो ओनरशिप है वो बी के पास चली गई थी और बी ने जब सी को बेचा तो सी के पास तो चली गई है। लेकिन मेन मकसद क्या था? मेन मकसद ये समझना था कि बी के पास जो है कब ओनरशिप आई उन गुड्स की, जैसे ही उसने जो है आगे वो सी को बेचा, यानी कि उसने गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया उसने ऐसा एक्ट करके। फिर इसमें जो है एक और पॉइंट आता है, सेल फॉर कैश ओनली और रिटर्न। अब देखिए ये ना आपका ऊपर जैसे सेम है, यहां पर भी क्या है, जो ए होगा वो बी के पास जो है कैश ओनली या फिर रिटर्न बेसिस पे जो है गुड्स को भेजेगा, यानी कि जो बी है वो गुड्स को यूज करेगा, अगर उसको पसंद आ जाते हैं तो वो अपनी एक्सेप्टेंस या फिर अप्रूवल को सिग्निफाई करेगा, और जब तक वो कैश पे नहीं कर देता तब तक गुड्स की Property जो है बी के पास पास ऑन नहीं होगी। क्यों? क्योंकि यहां पर सेल कैसे करी है ए ने, सेल फॉर कैश ओनली और रिटर्न। अगर बी को गुड्स चाहिए जो कि ए ने भेजे हैं तो फिर बी जो है पहले अपनी एक्सेप्टेंस को सिग्निफाई करेगा, फिर उनका वो कैश पे करेगा और उसके बाद ही जो है उन गुड्स की Property बी के पास पास ऑन होगी। Property in goods does not pass to the buyer unless cash for goods is paid. चाहे गुड्स बी के पास ही पड़े हुए हों, लेकिन बी के पास जो गुड्स हैं वो तब तक ए के रहेंगे जब तक बी उनके ऊपर कैश पे नहीं कर देता, इस वाली कंडीशन के हिसाब से। तो आइए एक बार यहाँ से जो है रीड कर लेते हैं, वही सेम बातें लिखी हुई हैं जो कि हमने यहाँ पर डिस्कस करी थी। Goods sent on approval और ऑन सेल और return, section 24। When goods are delivered to the buyer on approval or on sale or return or other similar terms, the property therein passes to the buyer when he signifies his approval or acceptance to the seller or does any other act adopting the transaction, or if he does not signify his approval or acceptance to the seller but retains the goods without giving notice of the rejection, then if a time has been fixed for the return of the goods on the expiration of such time, and if no time has been fixed on the expiration of a reasonable time. तो अगर टाइम पीरियड फिक्स है गुड्स को एक्सेप्ट करने का या फिर उनको अप्रूव करने का, तो फिर जैसे ही वो फिक्स टाइम पीरियड एक्सपायर हो जाएगा तो फिर गुड्स की जो Property है वो बायर के पास पास ऑन हो जाएगी। या फिर अगर फिक्स टाइम पीरियड नहीं है, फिर रीजनेबल टाइम जब एक्सपायर होगा तो फिर रीजनेबल टाइम के एक्सपायर होते ही बायर के पास Property पास ऑन हो जाएगी गुड्स की। और He does something to the goods which is equivalent to accepting the goods, जैसे कि उनको आगे बेच देना या फिर किसी को प्लेज कर देना। इसके बाद सेल फॉर कैश ओनली और return. It may be noted that where the goods have been delivered by a person on sale or return on the terms that the goods were to remain the property of the seller till they are paid for, the property therein does not pass to the buyer until the terms are complied with, that is cash is paid for. तो यहाँ पर भी क्या है, सेल और रिटर्न बेसिस पर ही जो है गुड्स को भेजा गया है, लेकिन इसमें एक और टर्म ऐड हो गई है, वो क्या है, बायर जो है जब अपनी एक्सेप्टेंस सिग्निफाई कर देगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसके बाद भी उसको जो है पहले कैश पे करना पड़ेगा उन गुड्स के लिए, उसके बाद ही जो है वो गुड्स की जो ओनरशिप होगी उसके पास जा पाएगी। सो आई होप आपको जो है सारे के सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे और अब जो ये नोट्स हैं आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। चलिए, तो Passing of property में हमारा next point reservation of right of disposal. अगर आपको याद हो तो जब हमने अनअसर्टेन गुड्स के Passing of property को लेके पढ़ा था तो उसमें डिलीवरी टू द कैरियर में एक पॉइंट था हमारा राइट ऑफ डिस्पोजल को लेके, जिसको हमने समझा था। उसका मतलब क्या होता है, अगर जो सेलर है वो जो है अपने ट्रांसपोर्टर से ये कहता है कि बायर जब तक इनवॉइस ना दिखाए या फिर रिसिप्ट ना दिखाए तब तक उसको गुड्स मत देना, तो इसका मतलब क्या है कि गुड्स को डिस्पोज करने का राइट जो है सेलर ने अपने पास रिजर्व करके रखा है, कि उसने कंडीशन लगा दी कि बायर जब तक एक कंडीशन फुलफिल नहीं करेगा तब तक जो है गुड्स उसको डिस्पोज ऑफ नहीं किए जाएंगे। लेकिन अगर ऐसी कोई भी कंडीशन सेलर नहीं लगाता है तो फिर हम ये कहते थे कि सेलर ने जो है राइट ऑफ डिस्पोजल को रिजर्व करके नहीं रखा है। तो अब आइए, अब इस वाले पॉइंट में जो है हम लोग राइट ऑफ डिस्पोजल से लेके तीन छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, सिंपल से पॉइंट्स हैं, उनको डिस्कस करते हैं। तो देखिए, इसमें सबसे पहला पॉइंट क्या है हमारा, जो फोरमोस्ट रूल है राइट ऑफ डिस्पोजल का, until certain conditions of seller are fulfilled property in goods does not pass to the buyer. तो ये तो हमने पहले भी समझा था, राइट ऑफ डिस्पोजल जो हमने थोड़ा सा समझा था वहां पे अनअसर्टेन गुड्स को लेके, कि जब तक जो कंडीशन सेलर ने लगा रखी है जब तक वो फुलफिल नहीं हो जाती तब तक जो है गुड्स की ओनरशिप बायर के पास पास ऑन नहीं होगी। जैसे कि फॉर एग्जांपल ए है और बी है। अब ए ने जो है कुछ गुड्स भेजे हैं, हंड्रेड यूनिट्स गुड्स भेजे हैं बी को एक ट्रांसपोर्टर के थ्रू, ठीक है। अब जो ए है जो कि हमारा कौन है, सेलर, और बी कौन है, बी है बायर। ए ने अपने ट्रांसपोर्टर को बोला जब तक बी जो है इनवॉइस ना दिखा दे तुमको तब तक ये गुड्स जो होंगे बी को मत देना, अगर वो इनवॉइस दिखा दे तो फिर अनलोड करवा देना उसकी शॉप पर। तो यहां पर हमें कह सकते हैं कि इन गुड्स के रिगार्डिंग ए ने जो है राइट ऑफ डिस्पोजल को रिजर्व करके रखा है, right of disposal has been reserved by A, जो कि हमारा सेलर है। अब इसमें हमारा दूसरा पॉइंट है, देखिए अगर सेलर ने जो है गुड्स को शिप के थ्रू भेजा है या फिर रेलवेज के थ्रू भेजा है, कि उसने या तो ट्रेन से भेजा है या फिर शिप के थ्रू भेजा है, तो ऑब्वियस है वहां पर अगर आपने गुड्स को रेलवेज या फिर शिप के थ्रू भेजा है तो फिर शिप के केस में जो बायर होगा उसको बिल ऑफ लेडिंग दिखाना पड़ेगा और रेलवेज के केस में उसको रेलवे रिसीट दिखानी पड़ेगी रेलवे एडमिनिस्ट्रेशन को, तभी जाके उसको जो है गुड्स मिलेंगे। तो यहाँ पर क्या बोला गया इस पॉइंट में कि अगर सेलर ने जो है गुड्स को शिप के थ्रू या फिर रेलवेज के थ्रू भेजा है जिसमें कि आपका रेलवे रिसीट या फिर bill of lading as the case में भी इन्वॉल्व है, तो यहाँ पर ये माना जाएगा, अपने आप ही अज्यूम कर लिया जाएगा कि सेलर ने जो है राइट ऑफ डिस्पोजल को रिजर्व करके रखा है। क्योंकि देखिए अगर मान लीजिए ट्रेन के थ्रू आप गुड्स भेजते हैं तो फिर जो बायर होगा उसको रेलवे रिसीट जो होगी वो दिखानी पड़ेगी, जो स्टेशन मास्टर वगैरह होता है, जो भी इंचार्ज होता है प्लेटफॉर्म का, ठीक है। अगर वो रेलवे रिसीट नहीं दिखाएगा ना तो जो रेलवे एडमिनिस्ट्रेशन वाले हैं वो गुड्स को रिलीज नहीं करेंगे। So here seller is deemed to have reserve the right of disposal. अब इसके बाद इसमें हमारा तीसरा पॉइंट, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें क्या दे रखा है देखिए, seller transmits bill of exchange to the buyer to secure acceptance और payment of bill of exchange. Buyer does not honour the bill of exchange. Buyer is bound to return railway receipt और बिल ऑफ लेडिंग। देखिए इसको जो है हम लोग एक एग्जाम्पल से समझते हैं। तो देखिए जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ए है और बी है। अब ए और बी के बीच कॉन्ट्रैक्ट बनता है कि ए जो है हंड्रेड यूनिट्स गुड्स के बी को बेचेगा। ए रहता है दिल्ली में, बी रहता है मुंबई में। तो ए ने जो है रेलवेज के थ्रू गुड्स को भेजने का डिसीजन लिया है। अब रेलवेज के थ्रू है तो ऑब्वियस है क्या इन्वॉल्व होगा, रेलवे रिसीप्ट। और यहाँ पर ये डीम करा जाएगा कि ए ने जो है राइट ऑफ डिस्पोजल अपने पास रिजर्व करके रखा है, क्योंकि जब तक बी ये रेलवे रिसीप्ट शो नहीं करेगा रेलवे एडमिनिस्ट्रेशन को, तब तक जो उसके गुड्स हैं वो उसको रिलीज नहीं किए जाएंगे। तो अब देखिए यहाँ पर ए जो है एक और काम करता है, वो क्या करता है, ए जो है एक बिल ऑफ एक्सचेंज भी बनाता है बी के ऊपर, ताकि जब बी रेलवे रिसीट शो करे तो उसी समय उसको जो है बिल ऑफ एक्सचेंज को भी ऑनर करना पड़ेगा, ठीक है। तो जो ए होता है वो क्या करता है, वो बिल ऑफ एक्सचेंज और रेलवे रिसीट दोनों को जो है बी के पास ट्रांसमिट कर देता है। क्या कर देता है, ट्रांसमिट यानी कि भेज देता है। और उससे कहता है कि जैसे ही आपका गुड्स आएंगे तो ये रेलवे रिसीट और बिल ऑफ एक्सचेंज दोनों दिखा देना और बिल ऑफ एक्सचेंज की पेमेंट कर देना।
तो अब देखिए यहाँ पर लॉ ने क्या बोला है कि अगर सेलर ऐसा करता है कि वो बिल ऑफ एक्सचेंज भी बनाता है और रेलवे रिसीट या फिर जो भी बिल ऑफ लेडिंग है एज द केस में भी, दोनों के दोनों बायर को जो है ट्रांसमिट कर देता है, तो यहाँ पर बायर की क्या ड्यूटी बनती है? यहाँ पर बायर की ये ड्यूटी बनती है कि जैसे ही गुड्स उसके पास आएंगे तो सबसे पहले बायर को जो है जो बिल ऑफ एक्सचेंज है उसकी पेमेंट करनी पड़ेगी, payment for bill of exchange. तो अगर पेमेंट कर देगा तो फिर जो बायर है उसको गुड्स दे दिए जाएंगे। लेकिन अगर उसने पेमेंट नहीं करी फिर उस केस में जो बायर होगा उसके पास जो भी रेलवे रिसीट है या फिर जो बिल ऑफ लेडिंग है उसको जो है वो उसको वापस करना पड़ेगा, रिटर्न बैक करना पड़ेगा उस रेलवे रिसीट को या फिर बिल ऑफ लेडिंग को। लेकिन ये कब वापस करेगा? अगर जो बायर है वो जो है बिल ऑफ एक्सचेंज की पेमेंट नहीं करता है। लेकिन यहाँ पर जो है एक और सिनेरियो हो सकता है, वो क्या हो सकता है कि सर अगर वो वापस ना करे, वो जबरदस्ती जो है अपने पास रिटेन करके रख ले रेलवे रिसीट को, बिल ऑफ लेडिंग को, तो फिर उस केस में जो गुड्स होंगे वो भी उसको नहीं दिए जाएंगे, गुड्स वापस सेलर के पास चले जाएंगे अगर बायर जो है जबरदस्ती रिटेन करके रखता है इस रेलवे रिसीट को, बिल ऑफ लेडिंग को। और वैसे भी उसको गुड्स नहीं दिए जाएंगे क्योंकि उसने जो है पेमेंट नहीं करी है बिल ऑफ एक्सचेंज की। तो यहाँ पर लॉ ने बायर के ऊपर ड्यूटी डाल दी है कि अगर वो पेमेंट कर दे तो उसको गुड्स मिल जाएंगे सारे, पेमेंट नहीं करता है वो बिल ऑफ एक्सचेंज की तो फिर उसको रेलवे रिसीट को वापस करना पड़ेगा। अगर वो वापस नहीं करता है तो तब तक गुड्स उसको नहीं दिए जाएंगे बिल्कुल भी। तो आइए एक बार यहाँ से जो है रीड कर लेते हैं, एक बार वही सेम बातें लिखी हुई हैं जो कि हमने यहाँ पर डिस्कस करी हैं। Reservation of right of disposal section 25, where there is a contract for the sale of specific goods or where goods are subsequently appropriated to the contract, the seller may by the terms of the contract or appropriation reserve the right of disposal of the goods until certain conditions are fulfilled. In such a case, notwithstanding the delivery of the goods to a buyer or to a carrier or other bailee for the purpose of transmission to the buyer, the property in goods does not pass to the buyer until conditions imposed by the seller are fulfilled. Section 25 subsection 1. तो जो कंडीशन लगा रखी है सेलर ने, यानी कि जो राइट ऑफ डिस्पोजल रिजर्व करके रखा है, जब तक वो सर्टेन कंडीशंस फुलफिल नहीं कर देता बायर, तब तक जो है उसको गुड्स की Property नहीं पास ऑन होगी। दूसरा, where goods are shipped or delivered to a railway administration for carriage by railway and by the bill of lading or railway receipts as the case may be, the goods are deliverable to the order of the seller or his agent. The seller is prima facie deemed to reserve the right of disposal. तो अगर गुड्स जो हैं सेलर ने या तो शिप करवा रखे हैं या फिर रेलवे के थ्रू भिजवा रखे हैं, तो वहां पर आपका बिल ऑफ लैडिंग या फिर रेलवे रिसीट जो है इन्वॉल्व होगा एज द केस में भी। तो जो गुड्स होंगे उनके ऊपर जो है सेलर ने अपना राइट ऑफ डिस्पोजल रिजर्व करके रखा होगा, ये मान लिया जाएगा अगर वो इन दोनों में से किसी भी मोड के थ्रू गुड्स को भिजवाता है।
ये था आपका सेक्शन 25 सबसेक्शन 2। इसके बाद section 25 subsection 3, where the seller of goods draws on the buyer for the price. Draws मतलब यहाँ पर बिल ऑफ एक्सचेंज की बात हो रही है। And transmits to the buyer the bill of exchange together with the bill of lading or as the case may be the railway receipt to secure acceptance or payment of the bill of exchange. The buyer is bound to return the bill of lading or the railway receipt if he does not honor the bill of exchange. तो अगर बिल ऑफ एक्सचेंज के साथ साथ जो है बिल ऑफ लेडिंग या फिर रेलवे रिसीट जो है भेजी गई है बायर को, तो फिर उस केस में बायर अगर बिल ऑफ एक्सचेंज के ऊपर पेमेंट नहीं करता है तो फिर बायर को बिल ऑफ लेडिंग या फिर उस रेलवे रिसीट को वापस करना पड़ेगा। And if he wrongfully retains the bill of lading और the railway receipt, the property in the goods does not pass to him. अगर वो जबरदस्ती जो है गलत तरीके से बिल ऑफ लेडिंग को या रेलवे रिसीट को अपने पास रिटेन करके रखता है बायर, तो फिर गुड्स की जो Property होगी वो उसके पास पास ऑन नहीं होगी। अब इसके बाद देखते हैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारा ट्रांसफर ऑफ Property में, section 26, risk prima facie passes with property. Prima facie का क्या मतलब होता है? सबसे पहले तो प्राइमा फेसी का मतलब होता है based on the first impression. अब सर यहां पर इस वर्ड का क्या यूज है, risk prima facie passes with property? देखिए इसका मतलब ये है कि जैसे ही गुड्स की Property बायर को ट्रांसफर हो जाएगी तो Property के साथ साथ गुड्स के रिगार्डिंग जो भी रिस्क है वो भी जो है बायर के पास ट्रांसफर हो जाएगा। रिस्क किस चीज का हो सकता है सर? गुड्स को नुकसान हो जाने का, या फिर गुड्स खराब भी हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन देखो अगर एक बार गुड्स की Property बायर के पास चली गई और उसके बाद जो है गुड्स में कोई नुकसान होता है तो फिर वो नुकसान जो है बायर को ही सहना पड़ेगा, सेलर जो है नहीं सहेगा। क्यों? क्योंकि गुड्स की ओनरशिप जो है वो बायर के पास जा चुकी है। तो सिर्फ Property जो है पास ऑन नहीं होती बायर के पास, Property के साथ साथ जो है गुड्स के रिगार्डिंग जो रिस्क होता है वो भी ट्रांसफर होता है। अब आइए अब ये देखते हैं कि इसमें क्या-क्या पॉइंट्स हमको दे रखे हैं। तो देखिए ये भी काफ़ी सिंपल टॉपिक है, ज़्यादा कुछ समझने के लिए है नहीं, काफ़ी सिंपल चीज़ें दे रखी हैं। Risk prima facie passes with property, सबसे पहला पॉइंट इसमें property in goods is transfer to the buyer. Goods की Property को ट्रांसफर कर दिया गया है बायर के पास। Goods are at buyer's risk, delivery made और नॉट मेड। मतलब फॉर एग्जाम्पल ए और बी के बीच जो है कॉन्ट्रैक्ट हुआ कि ए जो है 100 यूनिट्स गुड्स बेचेगा बी को, ठीक है। अब कॉन्ट्रैक्ट पूरा हो चुका है, बस डिलीवरी होनी बाकी है, डिलीवरी इज रिमेनिंग, और जो गुड्स की ओनरशिप है वो बी के पास जा चुकी है, यानी कि जो Property होती है गुड्स की वो बी के पास जा चुकी है, बस ए को डिलीवर करना है। अब क्या होता है, डिलीवरी करते हुए जो है कुछ गुड्स खराब हो जाते हैं, तो यहां पर जो खराब गुड्स हैं उनका नुकसान कौन सहेगा? Loss of those damaged goods. कौन सहेगा वो नुकसान? बेयर बाय बी, जो कि हमारा बायर है। क्यों? क्योंकि गुड्स की जो ओनरशिप थी वो ऑलरेडी बी के पास जा चुकी थी, ए को बस डिलीवर करने थे। तो यहां पर यही बोला गया है, एक बार गुड्स की Property बायर के पास ट्रांसफर हो गई, फिर उस गुड्स के रिगार्डिंग जो भी रिस्क है वो भी बायर का होता है, फिर चाहे डिलीवरी हो गई हो गुड्स की या फिर नहीं हुई हो। इसके बाद है आपका दूसरा point, delivery delay due to fault of buyer और सेलर। देखिए, माना कि यहाँ पे बोला गया कि गुड्स की जो Property है वो अगर ट्रांसफर हो गई तो फिर सारा का सारा रिस्क जो होगा वो बायर उठाएगा, फिर चाहे डिलीवरी हुई हो या फिर ना हुई हो। लेकिन यहाँ पर एक और बात बोली गई लॉ के द्वारा, वो क्या बोली गई कि मान लीजिए अगर डिलीवरी रिमेनिंग थी लेकिन डिलीवरी जितने टाइम में होनी थी उतने टाइम में नहीं हो पाई, डिलीवरी जो है डिले हो गई, और इस डिले की जो वजह है वो बायर या फिर सेलर की गलती है, या तो बायर या फिर सेलर की वजह से जो है, यानी कि उनकी गलती की वजह से जो है डिले हुई है डिलीवरी। तो फिर जो भी पार्टी फॉल्ट में है, यानी कि जिस भी पार्टी की वजह से जो है डिले हुई डिलीवरी, तो गुड्स तब तक जो है उसके रिस्क पर रहेंगे। Goods are at risk of the party at fault. तो एक बार सेम एग्जांपल लेते हैं, ए है बी है, दोनों के बीच कॉन्ट्रैक्ट होता है कि ए जो है हंड्रेड यूनिट्स गुड्स बेचेगा बी को, ठीक है। ए कौन है? सेलर। बी कौन है? बायर, ठीक है। अब बी जो है ए से कहता है कि मैं जो है तीन दिन बाद आके डिलीवरी लूंगा, आफ्टर थ्री डेज। तीन दिन बाद आके बी जो है गुड्स को ले जाएगा अपने साथ। ऐसा जो है बी ए को कम्युनिकेट कर देता है। अब देखिए अब क्या होता है, जो आपके तीन दिन है वो तो बीत जाते हैं और बी आता नहीं है। जो आपका फोर्थ डे होता है उस दिन क्या होता है, उस दिन जो है ए के गोडाउन में आग लग जाती है और जो भी सारा माल होता है वो सब जल जाता है, जो भी गुड्स होते हैं वो सारे के सारे डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो बाकी गुड्स पड़े हुए थे ए के, जो कि उसने बी को नहीं बेचे थे, उनका नुकसान तो ए सहेगा ही, ठीक है। लेकिन देखिए जो ये सौ यूनिट्स थे गुड्स के, इनका नुकसान कौन सहेगा? इनका नुकसान जो है बी सहेगा। क्यों सहेगा? क्योंकि देखिए यहां पर क्या हुआ था, कॉन्ट्रैक्ट तो हो गया था, ठीक है, अब डिलीवरी करनी थी। डिलीवरी के लिए बी ने बोला कि मैं जो है लेने आऊंगा तीन दिन बाद। ए कहता है ठीक है, फिर मैं नहीं भिजवा रहा, आप आ जाना। अब तीन दिन तक वो आता नहीं है, चौथे दिन में आग लग जाती है, बी आता पांचवें दिन, तो ए कहता है जी आपका माल जो है तो जल गया, अब बी ए से कहता है कि ना आप नुकसान की भरपाई करो, तो ए कहता है डिलीवरी लेने के लिए आपको आना था, आपने बोला तीन दिन में आओगे, आप तीन दिन में नहीं आए, आप आए पांचवें दिन हो, कल आग लग गई, तो यहाँ पर जो 100 यूनिट्स गुड्स के डिस्ट्रॉय हुए हैं उनका नुकसान जो है आप ही को सहना पड़ेगा। कौन सहेगा नुकसान यहाँ पे? बी सहेगा, बायर सहेगा। क्यों? क्योंकि उसी के वजह से जो है डिलीवरी डिले हुई थी। अब इसको जरा वाइसा वर्सा केस कर देते हैं। मान लीजिए ए ने बोला होता बी को कि मैं तीन दिन में डिलीवर कर दूंगा, लेकिन ए जो है तीन दिन में डिलीवर नहीं करता और चौथे दिन पर जो है आग लग जाती है एक गोडाउन में। फिर इन सौ यूनिट्स का जो नुकसान है वो ए सहता, ए बेयर करता, बी को नहीं बेयर करना पड़ता। यानी कि यहाँ पर फिर बी जो है उसने जो भी अगर पेमेंट करी होती वो जो है वापस ले सकता था ए से। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अब डिलीवरी जो है किसकी वजह से डिले हुई है? सेलर की वजह से डिले हुई है। तो फिर उस केस में अगर सेलर की वजह से डिले हुई है तो फिर सेलर जो है नुकसान सहता सारा। तो आइए एक बार यहां से जो है रीड कर लेते हैं। Unless otherwise agreed, the goods remain at the seller's risk until the property therein is transferred to the buyer. तो ये बात तो हम लोग ऑलरेडी पहले भी पढ़ चुके हैं इस टॉपिक के शुरुआत में, Passing of property की शुरुआत में। But when the property therein is transferred to the buyer, the goods are at the buyer's risk whether the delivery has been made or not. एक बार गुड्स की ओनरशिप बायर के पास चली गई, फिर जो भी रिस्क होगा वो भी बायर का होगा, फिर चाहे गुड्स की डिलीवरी हो गई हो या फिर नहीं हुई हो। It is provided that where the delivery has been delayed because of the fault of either buyer or seller, the goods are at the risk of the party as regards any loss which might not have occurred but for such fault. तो वही सेम बात कही गई है जो कि डिस्कस करी थी हमने कि अगर बायर या फिर सेलर दोनों में से किसी की भी वजह से जो है डिलीवरी डिले हुई है तो फिर जो भी नुकसान होता है बाद में गुड्स का वो जो है उस पार्टी को सहना पड़ेगा जिसके वजह से डिलीवरी डिले हुई थी। इसके बाद इसमें तीसरा पॉइंट हमारा लास्ट पॉइंट है, provided also that nothing in this section shall affect the duties or liabilities of either seller or buyer as bailee of the goods of the other party. इसका मतलब क्या है, देखिए जैसे ये वाला एग्जाम्पल था हमारा, अब यहाँ पर ए और बी के बीच जब कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट हुआ तो 100 यूनिट्स जो थे उन गुड्स की जो Property थी वो बी के पास चली गई थी, बी की ओनरशिप जो है उन पर आ गई थी, बस डिलीवरी होना बाकी रह गया था। तो यहाँ पर जो ए था जब तक डिलीवरी नहीं हुई थी तब तक वो जो है एज अ बेली गुड्स को होल्ड करके बैठा हुआ था। और इसके बारे में हम लोगों ने जो है कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी में भी पढ़ा था कि अगर जो सेलर है वो जो है as a bailee goods hold करके बैठता है बायर के बिहाफ पे तो उसको हम क्या बोलते हैं, कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी। तो देखिए यहाँ पर जो Property है गुड्स की वो तो चली गई बी के पास, ए जो है एज अ बेली होल्ड करके बैठा हुआ है, अब वो डिलीवर करेगा। अब डिलीवरी के दौरान कोई भी नुकसान होता है तो वो बी का होगा, ए का नहीं होगा। यानी कि ए की जो भी ड्यूटीज या लाइबिलिटीज थी एज अ बेली उसके ऊपर जो है कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा गुड्स की Property ट्रांसफर होने के बाद भी।
सो आई होप आपको ये सारे के सारे पॉइंट जो हैं समझ आ गए होंगे। हेलो एवरीवन, तो आइए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, transfer of title by non owners, sections 27 to 30 जो है हम लोग इसमें पढ़ेंगे। तो देखिए नाम क्या है टॉपिक का, transfer of title by non owners. किसका टाइटल सर? ऑब्वियस है गुड्स का, क्योंकि Sales of Goods Act पढ़ रहे हैं। तो नॉन ओनर्स कौन होते हैं? वो पर्सन्स जिनके पास किसी गुड्स की ओनरशिप नहीं होती है, लेकिन फिर भी अगर वो टाइटल ट्रांसफर करते हैं उसका, यानी कि अगर किसी को वो बेचते हैं तो भी जो है सामने वाले पर्सन को वैलिड टाइटल जाएगा। सर ऐसा कैसे हो सकता है? तो हम लोग जो है सेक्शन 27 से लेकर 30 में यही पढ़ेंगे कि अगर कोई नॉन ओनर जो है गुड्स बेचता है तो फिर किन किन केसेस में जो परचेजर होगा उसके पास एक वैलिड टाइटल गुड्स का जाएगा। तो देखिए जो एक बेसिक रूल है हमारा Sales of Goods Act में, वो क्या है, अगर कोई नॉन ओनर जो है गुड्स को बेचता है, यानी कि कोई ऐसा पर्सन जिसके पास ओनरशिप राइट नहीं है गुड्स का, और वो जो है किसी और के गुड्स जो है किसी आगे पर्सन को बेच रहा है, तो फिर जो खरीदने वाला है, जो बायर है, उसके पास जो है उन गुड्स का गुड टाइटल नहीं आएगा। Buyer will not acquire any title to goods. जैसे कि फॉर एग्जांपल ए जो है कोई कार चोरी करके बी को बेचता है। अब यहाँ पर ए जो है एक नॉन ओनर है, क्योंकि उसने किसी और की कार चुराई और फिर आगे उस कार को जो है वो बी को बेच रहा है, तो बी के पास जो है उस कार का गुड टाइटल नहीं आएगा। अब इसमें जो है आपका एक लैटिन वर्ड आता है, ये आपको याद करना है, इंपॉर्टेंट है। अगर एग्जाम में इसके ऊपर कोई क्वेश्चन आता है, बेसिक क्वेश्चन सेक्शन 27 के ऊपर, तो फिर आपको ये लैटिन वर्ड लिख के आना है। बहुत ही सिंपल है, लैटिन वर्ड है आपका नेमो dat quod non habet. इसका मतलब क्या है सर? देखिए इसका मतलब है no one can give what he has not got, यानी कोई भी पर्सन ऐसी कोई भी चीज जो है नहीं दे सकता जो कि उसकी नहीं है। जैसे कि अभी हमने जो है ए और बी का एग्जांपल लिया, ए ने किसी और की कार चुराई, अब वो कार किसी और की थी लेकिन चुराई ए ने और ए ने फिर अपनी बोल के बी को बेच दी, तो यहाँ पर ए ऐसा नहीं कर सकता। Nemo dat quod non habet, no one can give what he has not got, ये मतलब है इसका। तो आइए एक बार यहाँ से जो है रीड कर लेते हैं। Sale by a person not the owner, section 27।
where goods are sold by a person who is not the owner thereof and who does not sell them under the authority or with the consent of the owner. The buyer acquires no better title to the goods than the seller had unless the owner of the goods is by his conduct precluded from denying the seller's authority to sell. तो क्या लिखा हुआ है इसमें? वही सेम बातें लिखी हुई है जो कि हमने अभी डिस्कस करी है कि अगर किसी पर्सन के पास कोई अथॉरिटी नहीं है गुड्स को बेचने की, ना तो उसके ओनर से और ना ही वो खुद ओनर है, वो एक नॉन ओनर है, ठीक है, तो फिर वो जो है गुड्स का गुड टाइटल नहीं दे सकता बायर को। लेकिन अगर ओनर जो है उसको अथॉरिटी दे दे, ओनर जो है ओनर के सामने वो बंदा गुड्स बेच रहा है और ओनर कुछ भी नहीं कह रहा है, यानी कि ओनर ने उसको अलाउ कर दिया है गुड्स को बेचने के लिए, फिर उस केस में बायर के पास गुड टाइटल जा सकता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल ए और सी है, अब जो ए है वो सी का एजेंट है, अब सी के सामने जो ए होता है वो सी की कार को बी को बेच देता है और सी जो है कुछ भी नहीं बोलता है। तो इसका मतलब ये है कि सी ने जो है ए को अलाउ कर दिया है उसकी कार को बेचने के लिए, यानी कि उसको ऑथराइज कर दिया है ए को कि वो उसकी कार बेच सकता है। तो इससे हम लोगों ने क्या समझा कि किसी भी केस में जो नॉन ओनर है वो जो है गुड्स का गुड टाइटल बायर को ट्रांसफर नहीं कर सकता जब तक कि उसके पास ओनर की जो है कंसेंट या फिर अथॉरिटी ना हो। अगर ओनर की कंसेंट या फिर अथॉरिटी है तो फिर जो नॉन ओनर है वो जो है गुड्स का गुड टाइटल ट्रांसफर कर सकता है बायर को, वरना नहीं कर सकता। अब देखिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो आपका इंपॉर्टेंट है इसमें वो ये है एक्सेप्शंस आपकी। इसमें जो है आपके 7 से 8 पॉइंट्स हैं। इनमें क्या बताया गया है एक्सेप्शन में, देखो मेन टॉपिक क्या है आपका, ये सेक्शन 27 कि जो ओनर नहीं है वो पर्सन जो है गुड्स को सोल्ड नहीं कर सकता बायर को। लेकिन एक्सेप्शन में क्या होगा, एक्सेप्शन में आपके जितने भी केसेस हैं इनमें जो गुड्स सोल्ड कर रहा है पर्सन वो एक नॉन ओनर है, लेकिन नॉन ओनर होने के बाद भी जो है वो पर्सन बायर को गुड्स कैसे बेच रहा है, वो कैसे गुड टाइटल को ट्रांसफर कर रहा है बायर को, तो आइए वो समझते हैं एक एक करके इन सारे केसेस में। और इतने मुश्किल केस भी नहीं है, काफी सिंपल सिंपल केसेस हैं। अच्छा, इससे पहले कि हम लोग आगे बढ़ें और इन पॉइंट्स को डिस्कस करें एक्सेप्शन के पॉइंट्स को, एक और बात जान लीजिए, इन सभी के सभी केसेस में जो आपका बायर है यानी कि जो खरीदार है, जो परचेजर है, वो एक बोनाफाइड बायर है, बोनाफाइड बायर या फिर परचेजर कुछ भी कह लीजिए। सर आपने ऐसा क्यों बोला, और ये बोनाफाइड का मतलब क्या होता है? देखिए सबसे पहले तो बोनाफाइड का मीनिंग होता है गुड फेथ।
इन सभी के सभी केसेस में जो पर्सन है जो गुड्स बेच रहा है वो एक नॉन ओनर है, ठीक है, और एक्सेप्शन के केसेस आई हैं, तो नॉन ओनर अगर इन केसेस में गुड्स बेच रहा है तो फिर बायर के पास जो है गुड टाइटल जाएगा। लेकिन जो बायर है वो भी जो है गुड फेथ में गुड्स को खरीद रहा है, यानी कि बायर को ये लगता है कि इसके पास अथॉरिटी होगी ओनर की सेल करने की, या फिर यही ओनर है इन गुड्स का, बायर जो है ऐसा सोचता है। तो इसलिए ये अज्यूम किया गया है लॉ के द्वारा कि इन सभी केसेस में जो खरीदने वाला है वो एक बोनाफाइड बायर है या फिर बोनाफाइड परचेजर है। तो अब आइए अब जो है स्टार्ट करते हैं एक एक करके सारे पॉइंट्स। सबसे पहला पॉइंट हमारा sale by a mercantile agent. तो Mercantile agent के बारे में हम लोगों ने शुरू में इंपॉर्टेंट डेफिनेशन जब हमने पढ़ी थी तब डिस्कस किया था कि बिजनेस के दौरान अगर आप किसी पर्सन को अपना एज एन एजेंट अपॉइंट करते हो और वो सारे के सारे आपके बिजनेस डील्स वगैरह संभालता है, आपके बिहाफ पे ट्रांजैक्शंस में डीलिंग करता है, तो फिर वो जो पर्सन है वो आपका Mercantile agent है। तो यहाँ पर जो Mercantile agent है देखा जाए तो वो एक तरीका क्या है, नॉन ओनर है। अगर वो अपने प्रिंसिपल के गुड्स को बेच रहा है तो फिर उसके पास अथॉरिटी है प्रिंसिपल की बेचने की, लेकिन बेच कौन रहा है गुड्स को, एक एजेंट जो कि नॉन ओनर है। वो ओनर नहीं है उन गुड्स का, ओनर कौन है, जो उसका प्रिंसिपल है। तो देखिए बहुत ही सिंपल है ये पॉइंट। इसमें क्या कहा गया कि जो Mercantile agent है अगर उसके पास ओनर की अथॉरिटी है या फिर वो जो है ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में कोई भी गुड्स बेचता है एक बोनाफाइड बायर को, तो फिर उस बोनाफाइड बायर के पास जो है गुड टाइटल आ जाएगा गुड्स का। बस इतना ही कहा गया है इस वाले पॉइंट में। मैंने आपको बताया था ना काफी सिंपल पॉइंट्स हैं, अगर आप प्लेन रीडिंग भी करेंगे इनकी बुक से तो भी आपको जो है समझ आ जाएंगे। इसके बाद है हमारा दूसरा point, sale by one of the joint owners. Joint owners का मतलब क्या होता है सर यहाँ पे, मतलब अगर किसी चीज के जो हैं एक से ज्यादा ओनर्स हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल एक कार है, अब उस कार के तीन ओनर हैं ए बी सी, तीनों ने जो है मिलके कार खरीदी थी। अब जो ए है जो कि क्या है, ए कौन है, ए एक जॉइंट ओनर है। अब जो ए होता है वो जाके डी को वो कार बेच देता है। तो यहां पर जो डी है वो क्या है, बोनाफाइड बायर। उसको लगा कि हाँ ए जो है ओनर है कार का, इसके पास अथॉरिटी होगी इसको सेल करने की, तो डी ने जो है ए से वो कार खरीद ली, जबकि और भी को ओनर्स थे उस कार के, बी और सी भी थे, लेकिन ए ने जो है अपने से कार बेच दी। तो यहाँ पर बी और सी जो होंगे वो डी से कार वापस नहीं ले सकते, क्योंकि यहाँ पर डी जो है एक बोनाफाइड बायर है और उसके पास एक गुड टाइटल जो है ए ने ट्रांसफर किया है कार का डी को।
अब देखते हैं तीसरा point, sale by a person in possession under a voidable contract. एक ऐसे पर्सन ने जो है गुड्स की सेल करी है जिसके पास उन गुड्स का पोजेशन एक वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट के अंडर आया है। वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट के बारे में आप लोगों ने जो है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट में पढ़ा होगा, जहां पर फ्री कंसेंट के टॉपिक में पांच चीजें थी, coercion, undue influence, fraud, misrepresentation, mistake. अगर इनके अंडर जो है कोई भी कंसेंट ली जाती है तो फिर उस केस में जो कॉन्ट्रैक्ट होता है वो आपका वॉइडेबल होता है एक पार्टी के ऑप्शन पर, यानी कि वो जो एग्रीव पार्टी है वो चाहे तो कॉन्ट्रैक्ट को कंटिन्यू भी रख सकती है या फिर कोर्ट में जाके अवॉइड कर सकती है। तो उसके बारे में है ये पॉइंट। तो आइए अब देखते हैं एग्जाम्पल के थ्रू कि इस पॉइंट में क्या होता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल सी है, सी के पास जो है एक कार है अच्छी सी, जो ए होता है वो सी के साथ फ्रॉड करके उसकी कार ले लेता है, तो यहां पर वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट हो गया ए और सी के बीच में। अब ए क्या करता है, ए जो है इस कार को अब बी को बेचने जा रहा है। अब देखिए जब वो बी को बेचेगा ना तो इसके रिगार्डिंग जो है आपकी दो सिचुएशंस हैं। तो पहली सिचुएशन क्या है, देखिए C has not yet avoided the contract. इसका मतलब क्या है, सी ने अभी तक जो है कॉन्ट्रैक्ट को जो कि उसका ए के साथ हुआ था उसको अवॉइड नहीं किया है, यानी कि वो अभी तक कोर्ट में नहीं गया है कॉन्ट्रैक्ट को अवॉइड करवाने, और वो अब तक नहीं गया है। और इतने में जो ए होता है वो बी को कार बेच देता है, सोल्ड कर देता है कार बी को। तो यहां पर जो ए है वो कार का एक गुड टाइटल बी को ट्रांसफर कर देगा। क्यों? क्योंकि अभी तक जो ए और सी का कॉन्ट्रैक्ट था ना, वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट जो था वो अभी तक अवॉइड नहीं हुआ था। तो इस केस में अगर इतने में ही ए जो है बी को कार बेच देता है तो फिर बी के पास कार का गुड टाइटल आ जाएगा और फिर सी जो है बी से अपनी कार वापस नहीं ले सकता। और ऑब्वियस है बी कौन है, बी जो है एक बोनाफाइड बायर है या फिर बोनाफाइड परचेजर। अब इसमें सेकंड सिचुएशन क्या हो सकती है, C has avoided the contract. A B को बेचने ही जा रहा था कार, किसी ने जो है उससे पहले ही कोर्ट में जाके कॉन्ट्रैक्ट को अवॉइड करवा दिया। तो फिर यहां पर अब ए जो है बी को कार का गुड टाइटल ट्रांसफर नहीं कर सकता, क्योंकि ए और सी के बीच का जो कॉन्ट्रैक्ट था वो अब वॉइड हो चुका है, क्योंकि सी ने जाके उसको वॉइड करवा दिया है कोर्ट में।
तो ये बातें हैं आपकी इस पॉइंट में कि अगर किसी वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट के अंडर जो है किसी पर्सन के पास गुड्स का पोजेशन आया है तो फिर जिसके साथ भी उसने कुछ भी किया था, फ्रॉड किया था या फिर कोर्शन अप्लाई किया था या फिर undue influence as the case में भी, जिससे भी उसने गुड्स एक्वायर किए थे, वो पर्सन अगर तब तक जो है कॉन्ट्रैक्ट को वॉइड करवा दे तो फिर वो जो नॉन ओनर होगा उन गुड्स का, वो जो है आगे बोनाफाइड बायर को नहीं बेच पाएगा गुड्स। लेकिन अगर वो पर्सन जिससे कि गुड्स एक्वायर हुए थे वो अगर तब तक कॉन्ट्रैक्ट को अवॉइड नहीं करवा पाता और इतने में जो नॉन ओनर होता है वो बोनाफाइड बायर को गुड्स बेच देता है, तो फिर बायर के पास जो है गुड टाइटल आ जाएगा गुड्स का। अब इसमें हमारा फोर्थ पॉइंट है sale by one who has already sold the goods but continues in possession thereof. मतलब जैसे कि फॉर एग्जांपल ए और बी के बीच जो है कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, contract of sale, जिसमें कि ए ने गुड्स ऑलरेडी बी को बेच दिए हैं लेकिन गुड्स का पोजेशन जो है वो अभी भी ए के पास ही है। बी ने जो है ए को बोला है कि जी गुड्स तो बेच दिया आपने, लेकिन मैं जो है तीन दिन बाद आके गुड्स ले जाऊंगा। ए जो है इसके लिए मान जाता है। तो यहां पर क्या है, गुड्स ऑलरेडी ए ने बेच दिए हैं, गुड्स की ओनरशिप बी के पास जा चुकी है, लेकिन गुड्स का जो पोजेशन है वो अभी भी ए के पास ही है। बी तीन दिन बाद आके गुड्स की डिलीवरी ले जाएगा। अब देखिए होता क्या है, जो बी होता है वो तो तीन दिन बाद आएगा, दो दिन के अंदर जो ए होता है उन गुड्स को सी को बेच देता है। तो यहां पर क्या है, ए अब नॉन ओनर है क्योंकि गुड्स की ओनरशिप बी के पास जा चुकी है, लेकिन पोजेशन ए के पास था। लेकिन ए क्या करता है, उन सेम गुड्स को जो कि वो बी को ऑलरेडी बेच चुका है सी को बेच देता है। अब जो सी होता है वो हमारा कौन होता है, एक इनोसेंट बायर या परचेजर, बोनाफाइड बायर होता है वो। तो यहां पर सी की कोई गलती नहीं है, सी को जो है गुड्स का पोजेशन भी मिल जाएगा और उन गुड्स का गुड टाइटल भी मिल जाएगा। बी जो है बाद में ए से अपना प्राइस और डैमेजेस रिकवर कर सकता है, लेकिन वो बात की बात है, अभी के लिए जो सी है उसको जो है गुड टाइटल मिल जाएगा, बी जो है सी से गुड्स को क्लेम नहीं कर सकता। तो ये है ये point, sale by one who has already sold the goods, यानी कि एग्जाम्पल के हिसाब से sale by A who has already sold the goods to B but A continues the possession of goods thereof. तो यहां पर अगर जो सेलर है उसके पास से गुड्स की ओनरशिप जा चुकी है, लेकिन फिर भी वो सेम गुड्स को किसी और को बेच देता है, एक बोनाफाइड बायर को, तो उस बोनाफाइड बायर के पास गुड्स का गुड टाइटल पास ऑन हो जाता है।
इसके बाद है आपका fifth point, sale by buyer obtaining possession before the property in goods has vested in him. इसका मतलब क्या है सर कि बायर को जो है गुड्स का पोजेशन मिल गया है, लेकिन अभी भी गुड्स की जो Property है वो बायर के पास पास ऑन नहीं हुई है, गुड्स की Property अभी भी सेलर के पास ही है। चलिए तो इसको जो है इस वाले पॉइंट को एक छोटे एग्जाम्पल से समझते हैं। ए है, अब ए ने जो है अपने गुड्स का पोजेशन, ध्यान रखना इस वर्ड को, पोजेशन है ओनरशिप नहीं है। ए ने अपने गुड्स का पोजेशन बी को दे दिया है, लेकिन ओनरशिप गुड्स की अभी भी ए के पास ही है। बी ने जो है अभी तक गुड्स का प्राइस पे नहीं किया था, लेकिन ए ने जो है बी को गुड्स दे दिए हैं। बी ने बोला है कि वो सात दिन के अंदर अंदर पेमेंट कर देगा। ए कहता है ठीक है। अब बी क्या करता है, बी जो है इन गुड्स को सी को बेच देता है और सात दिन के बाद भी बी जो है ए को पेमेंट नहीं करता है। अब यहां पर जो सी होता है वो क्या है, वो तो एक बोनाफाइड परचेजर है, यानी कि उसने जो है गुड फेथ में गुड्स को खरीदा है। सी को नहीं पता था कि बी ने अभी तक इन गुड्स का प्राइस पे नहीं किया था। तो यहां पर जो ए है वो सी से कुछ भी रिकवर नहीं कर सकता, क्योंकि सी की कोई गलती नहीं है। सी ने तो इनोसेंटली गुड्स को खरीदा था, मेन जो कल्प्रिट है वो तो बी है। तो ए जो है बी से अपने गुड्स का प्राइस और साथ में जो भी डैमेजेस हैं वो क्लेम कर सकता है। तो यही चीज लिखी हुई है इस पॉइंट में, sale by buyer obtaining possession. Buyer को जो है बी को पहले ही गुड्स का पोजेशन मिल चुका है, इससे पहले कि गुड्स की Property उसके पास ट्रांसफर होती। तो अभी तक गुड्स की Property जो थी वो ए के पास ही थी, बी के पास सिर्फ पोजेशन था। लेकिन अगर फिर भी जो बी है, जो कि हमारा इस केस में नॉन ओनर है, अगर वो किसी बोनाफाइड परचेजर को गुड्स बेचता है तो फिर वो जो बोनाफाइड परचेजर है उसके पास उन गुड्स का गुड टाइटल आ जाएगा। इसके बाद है हमारा sixth point, effect of estoppel. Estoppel का मतलब क्या होता है? एस्टॉपल हम लोगों ने indian contract act में ही पढ़ा था, प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के एक्सेप्शन में। एस्टॉपल का मतलब होता है स्टॉप फ्रॉम डिनाइंग, यानी कि किसी को मना करने से रोकना। तो सर इसका मतलब क्या है, इसमें नॉन ओनर का क्या रोल रहता है? तो एक एग्जाम्पल से जो है इस पॉइंट को समझते हैं। तो देखिए, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ए है, बी है और सी है, ठीक है। अब सी के पास ना एक हॉर्स होता है, एक घोड़ा होता है। अब ए जो होता है वो सी का फ्रेंड होता है और बी जो है सी के फार्म हाउस पे आता है उस हॉर्स को खरीदने। अब क्या होता है, ए जो है बी से डील करता है इस हॉर्स की, और जो सी होता है वो जो है चुपचाप इन दोनों को देख रहा होता है। बस वो चुपचाप देख रहा होता है कि ए जो है कैसे उसका घोड़ा बेच रहा होता है, जबकि सी चाहता नहीं घोड़े को बेचना, लेकिन फिर भी सी चुप रहता है वहां पे। अब उसका रीजन क्या है वो तो सी ही जानता है।
ए जो है हॉर्स को बी को बेच देता है, बदले में जो भी प्राइस होता है वो जो है बी ए को पे कर देता है। तब देखा जाए यहाँ पर जो आपका ए है वो कौन है, वो है एक नॉन ओनर। ट्रू ओनर कौन है यहाँ पे? ट्रू ओनर तो आपका सी है, और बी कौन है यहाँ पे? परचेजर। ऐसा वैसा परचेजर नहीं, बोनाफाइड परचेजर, क्योंकि बी को लगा कि ए ही जो है इस घोड़े का मालिक है। अब यहाँ पर जो है सारी डीलिंग्स हो चुके हैं ए और बी के बीच में। सी जो है अब बी के पास जाता है और कहता है कि ना घोड़ा वापस करो, घोड़े का असली मालिक मैं हूं। तो अब जो बी है वो यहाँ पर सी से ये कह सकता है कि जब ए जो है मुझको तुम्हारा घोड़ा बेच रहा था तब तुम चुप क्यों थे, तब क्यों नहीं बोले। तो यहाँ पर बी जो है सी को एस्टॉप कर सकता है, एस्टॉप्ड कि मना करने से रोक सकता है कि जब आपको पता था कि ए आपका घोड़ा बेच रहा है तो फिर उस समय आपने क्यों नहीं रोका, अब क्यों आ रहे हो मेरे पास। तो यहाँ पर सी जो है वो बी से कुछ भी रिकवर नहीं कर सकता। हाँ, वो ए से जो है अपना हॉर्स का प्राइस या फिर जो भी डैमेजेस हैं वो रिकवर कर सकता है, वो तो ए और सी के आपस की बात है, लेकिन सी जो है यहाँ पे बी से कुछ भी रिकवरी नहीं कर सकता। Being a bonafide purchaser B को जो है यहाँ पे हॉर्स का गुड टाइटल मिल जाएगा। इसके बाद है हमारा seven point, sale by unpaid seller. Unpaid seller कौन होता है? वो पर्सन जिसने गुड्स की ओनरशिप ट्रांसफर कर दी हो बायर को, लेकिन अभी तक उसको जो है पेमेंट नहीं मिली है गुड्स की, तो उसको हम बोलते हैं अनपेड सेलर। तो इसके बारे में हम लोग जो है डिटेल में आगे इसी चैप्टर में डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी थोड़ा बहुत जो है इस टॉपिक के लिए समझ लेते हैं। देखिए, जो आपका अनपेड सेलर होता है उसके पास जो है दो राइट्स होते हैं गुड्स के अगेंस्ट में। एक होता है राइट ऑफ लियन, दूसरा होता है right of stoppage in transit. Lien में क्या होता है? लियन में जो सेलर है वो जो है गुड्स की ओनरशिप को पास ऑन कर चुका होता है बायर के पास, लेकिन बायर ने जो है टाइम पर पेमेंट नहीं करी होती है और वो आगे पे भी नहीं कर पाता सेलर को। तो फिर जो यहाँ पे आपका अनपेड सेलर होता है वो जो है उन गुड्स को किसी और को आगे बेच सकता है। ये होता है आपका राइट ऑफ लियन। और right of stoppage in transit में क्या होता है? Right of stoppage in transit में सेलर जो है गुड्स को बेच चुका होता है, यानी कि ओनरशिप ट्रांसफर कर दी होती है उसने, और पोजेशन भी जो है उसके पास से चली जाती है। तो फिर यहाँ पर जो आपका अनपेड सेलर है वो जो है बायर से ऐसे ही गुड्स को रिकवर नहीं कर सकता, उसको जो है लॉ के प्रोसेस से रिकवरी करनी पड़ेगी। लेकिन लियन में क्या होता है? लियन में जो पोजेशन है गुड्स का वो अभी भी सेलर के पास ही होता है, तो इसलिए क्योंकि गुड्स का पोजेशन उसके पास ही है तो फिर वो जो है उनको कभी भी किसी और को आगे बेच सकता है।
तो यहाँ पर देखा जाए जो आपका अनपेड सेलर होता है वो भी एक टाइप का नॉन ओनर ही होता है, बस फर्क क्या होता है यहाँ पर उसको जो है प्राइस पे नहीं हुआ होता। तो इस वाले टॉपिक को लेके हम लोग डिटेल में डिस्कशन करेंगे आगे इसी चैप्टर में। इसके बाद है आपका eighth point, sale under provisions of other acts. कुछ और एक्ट्स के अंडर अगर जो है किसी नॉन ओनर को अथॉरिटी दी गई हो लॉ के द्वारा कि वो जो है गुड्स को सेल कर सकता है, तो फिर उस केस में वो सेल जो होगी नॉन ओनर के द्वारा वैलिड होगी। इसमें ब्रॉडली जो है आपके तीन पॉइंट्स बताए गए हैं। तो देखिए, sale under provisions of other acts, तो इसमें ब्रॉडली आपके तीन पॉइंट्स हैं। सबसे पहला, sale by an official receiver, और आप कह सकते हैं उसको लिक्विडेटर ऑफ द कंपनी। जब कंपनी Insolvent होती है तो फिर कोर्ट जो है एक ऑफिशियल रिसीवर या फिर लिक्विडेटर जो है उसके लिए अपॉइंट करता है, जो कि कंपनी की लाइबिलिटीज को पे ऑफ करने के लिए एसेट्स को सेल करता है। तो वो जो लिक्विडेटर या फिर ऑफिशियल रिसीवर है वो एक नॉन ओनर है, उसके पास कंपनी के एसेट्स का ओनरशिप नहीं है, लेकिन फिर भी लॉ ने उसको जो है पावर दे रखी है सेल करने की। तो उस केस में जो सेल होगी वो जो है बिल्कुल वैलिड होगी और जो भी परचेजर होगा उसको जो है गुड टाइटल दिया जाएगा। इसके बाद आपका दूसरा point, purchase of goods from a finder of lost goods. ये हम लोगों ने जो है indian contract act 1872 के सेक्शन 169 में समझा था, जहां पर हमने क्वासी कॉन्ट्रैक्ट के टॉपिक को लेके बात करी थी। वहां पर उसमें से एक चीज ये भी थी क्वासी कॉन्ट्रैक्ट के अंडर कि अगर आप जो है यानी कि फाइंडर ऑफ लॉस्ट गुड्स कौन होता है, जिसको सड़क चलते खोए हुए गुड्स मिले हों, अगर वो जो है ट्रू ओनर को ढूंढने की कोशिश करता है और ट्रू ओनर जो है उसके लाख कोशिशों करने के बाद भी नहीं मिलता है, फिर जो फाइंडर होता है वो जो है किसी बोनाफाइड परचेजर को जो भी खोए हुए गुड्स होते हैं उनको बेच सकता है और वो जो सेल होगी वो बिल्कुल वैलिड होगी। इसके बाद इसमें तीसरा पॉइंट, ये भी हमारा जो है indian contract के सेक्शन 176 का है, सेल बाय पॉनी। पॉनर और पॉनी की जो है यहाँ पे बात करी गई है। जैसे कि फॉर एग्जांपल ए और बी है, अब ए ने जो है अब ए ने जो है कोई लोन लिया है बी से 2 लाख रुपए का, ठीक है। उस लोन को सिक्योर करने के लिए ए ने अपनी कार बी के पास रखवा रखी है, तो ए हो गया आपका पॉनर और बी हो गया पॉनी। अगर ए जो है लोन को नहीं चुका पाता, फिर जो बी है इवन दो वो एक नॉन ओनर था, उसके पास ए की कार थी, लेकिन फिर भी वो जो हमने लोन की रिकवरी के लिए ए की कार को बेच सकता है, क्योंकि उसके पास है लॉ के द्वारा राइट है, और जो भी वो सेल करेगा कार की वो बिल्कुल वैलिड सेल होगी। तो अब आइए अब एक बार जो है फटाफट से हमने जितने भी पॉइंट्स अभी तक डिस्कस किए हैं एक्सेप्शन में उनको एक बार जो है यहाँ से रीड कर लेते हैं। Exceptions. In the following cases, a non-owner can convey a better title to the bona fide purchaser of goods for the value. सबसे पहला पॉइंट क्या था हमारा? Sale by a mercantile agent. A sale made by a mercantile agent of the goods for the document of title to goods would pass a good title to the buyer in the following circumstances. तो ये सब बातें हमने डिस्कस करी थी, इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है ये, बस आपको ये ध्यान रखना है कि जो एजेंट है वो अगर कोई भी गुड्स आगे बेचता है किसी बोनाफाइड परचेजर को, तो फिर उस परचेजर के पास जो है गुड टाइटल आ जाता है। एक बार फिर भी रीड कर लेते हैं इसको। If he was in possession of the goods or documents with the consent of the owner, if the sale was made by him when acting in the ordinary course of business as a mercantile agent, if the buyer had acted in good faith and has at the time of the contract of sale no notice of the fact that the seller had no authority to sell. तो काफी सिंपल पॉइंट्स हैं ये हमारे। इसके बाद है हमारा sale by one of the joint owners. If one of the several joint owners of goods has possession of them by permission of the co-owners, the property in the goods is transferred to any person who buys them from such a joint owner in good faith and has not at the time of the contract of sale noticed that the seller has no authority to sell. Section 28. इसके बाद था हमारा sale by a person in possession under a voidable contract. A buyer would acquire a good title to the goods sold to him by a seller who had obtained possession of the goods under a contract voidable on the ground of coercion, fraud, misrepresentation or undue influence, provided that the contract had not rescinded until the time of sale. Section 29. Then thereafter, sale by one who has already sold the goods but continues in possession thereof. If a person has sold goods but continues to be in possession of them or of the documents of title to them, he may sell them to a third person, and if such person obtains the delivery thereof in good faith and without the notice of the previous sale, he would have a good title to them, although the property in goods had passed to the first buyer earlier. A pledge or other disposition of the goods or documents of title by the seller in possession is equally valid. Section 30 subsection 1. इसके बाद sale by buyer obtaining possession before the property in goods has vested in him.
Where a buyer with the consent of the seller obtains possession of the goods before the property in them has passed to him, he may sell, pledge or otherwise dispose of the goods to a third person, and if such person obtains delivery of the goods in good faith and without the notice of lien or other rights of the original seller in respect of the goods, he will get a good title to them. तो यहाँ पर जो इतना बड़ा लिखा हुआ है ना, without the notice of lien or other rights of the original seller in respect of the goods, आप यहाँ पे सिंपली बस ये भी लिख सकते हो विदाउट द नॉलेज, अगर आपको एग्जाम में ये याद ना आए, that without the knowledge of the ownership right of the original seller he will get a good title to them. Section 30 subsection 2. इसके बाद effect of estoppel, where the owner is estopped by the conduct of denying the seller's authority to sell, the transferee will get a good title against the true owner. But before a good title by estoppel can be made, it must be shown that the true owner had actively suffered or held out the other person in question as the true owner or as a person authorized to sell goods. Sale by an unpaid seller, where an unpaid seller who had exercised his right of lien or stoppage in transit resells the goods, the buyer acquires a good title to the goods as against the original buyer. Section 54 subsection 3, इसके बारे में हम लोग डिटेल में आगे पढ़ेंगे। इसके बाद sale under the provisions of other acts. Sale by an official receiver or liquidator of a company will give the purchaser a valid title. Purchase of goods from a finder of goods will get a valid title under certain circumstances. और क्या था इसमें, sale by pawnee can convey a good title to the buyer. So I hope आपको जो है सारे के सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। अब चलिए अब हम लोग जो है Sales of Goods Act में अपना नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, performance of the contract of sale, sections 31 to 34। तो इस वाले टॉपिक में हम लोग जो है contract of sale की परफॉर्मेंस के रिगार्डिंग क्या क्या रूल्स होते हैं, प्रोविजंस क्या क्या हैं वो पढ़ेंगे, और सेक्शन 31 से 44 जो है इसमें कवर करेंगे। सर इतने सारे सेक्शन, देखिए घबराने की बात नहीं है, सारे जो हैं छोटे मोटे सेक्शन है और आसान भी है समझने, ठीक है, तो घबराइए मत। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इसमें जो है हमारे सबसे पहले दो पॉइंट्स देखते हैं, बहुत ही सिंपल है, अगर मैं ना भी समझाऊं तो भी आप लोग जो है समझ जाओगे इनको सिर्फ पढ़ के ही। देखो सबसे पहला point, duties of buyer and seller. Buyer और सेलर की जो है contract of sale में क्या ड्यूटी होती है, तो बायर की ड्यूटी होती है कि वो जो है जो भी गुड्स सेलर उसको बेच रहा है वो उनको एक्सेप्ट करे और उनके लिए पेमेंट करे सेलर को। और जो सेलर होता है उसकी क्या ड्यूटी बनती है कि वो जो है जो भी गुड्स के लिए बायर पे कर रहा है उन गुड्स को जो है बायर को वो डिलीवर करे।
इसके बाद इसमें दूसरा पॉइंट है हमारा, जो देखो दो कंडीशन होती हैं किसी भी contract of sale को पूरा करने के लिए, पेमेंट और डिलीवरी। पेमेंट करता है बायर, डिलीवरी करता है सेलर। तो दोनों के दोनों कंडीशन जो है वो कॉन्करेंट कंडीशंस होती हैं। कॉन्करेंट का मतलब होता है साइमल्टेनियसली। कॉन्करेंट कंडीशंस का मतलब होता है कि वो कंडीशंस जो कि इकट्ठे पूरी होंगी, एक साथ पूरी होंगी, कि जो दोनों पार्टीज है contract of sale में, बायर और सेलर, वो जो है दोनों के दोनों कंडीशंस को इकट्ठे पूरा करेंगे, एक साथ पूरा करेंगे। यानी कि जैसे ही सेलर जो है गुड्स को डिलीवर करने को तैयार हो जाएगा, वैसे ही बायर को भी जो है प्राइस पे करना पड़ेगा उन गुड्स के लिए। और वाइसा वर्सा अगर बायर जो है तैयार है प्राइस पे करने के लिए, तो फिर सेलर को भी जो है गुड्स को डिलीवर करना पड़ेगा बायर को। तो देखो जरूरी नहीं है कि ये जो कॉन्करेंट कंडीशन है ये हर एक में जो है एप्लीकेबल है, हर contract of sale में। अगर मान लीजिए कोई और कोई कंडीशन दे रखी है contract of sale में कि पेमेंट बाद में होगी लेकिन डिलीवरी पहले होगी, या फिर डिलीवरी बाद में होगी पेमेंट पहले होगी, अगर ऐसी कोई कंडीशन है तो फिर उस केस में ये कंडीशन एप्लीकेबल नहीं होगी। लेकिन अगर कुछ भी मेंशन नहीं है contract of sale में तो फिर ये माना जाएगा कि पेमेंट और डिलीवरी जो है वो दोनों एक कॉन्करेंट कंडीशंस हैं। आइए एक बार यहाँ से जो है रीड कर लेते हैं, वही सेम बातें लिखी हुई हैं। Section 31, duties of seller and buyer. It is the duty of the seller to deliver the goods and of the buyer to accept and pay for them in accordance with the terms of the contract of sale. इसके बाद section 32, payment and delivery are concurrent conditions unless otherwise agreed, यानी कि जब तक कि कुछ और एग्रीमेंट ना हो बायर और सेलर के बीच में। The delivery of goods and payment of the price are concurrent conditions. That is to say, the seller shall be ready and willing to give possession of the goods to the buyer in exchange for the price of goods. और इसमें एक और लाइन ऐड कर दीजिए आप लोग, the buyer shall be ready and willing to give the price in exchange for the possession of the goods from the seller. ठीक है, तो बहुत ही सिंपल रूल्स हैं ये तो पहले दो पॉइंट्स हमारे। अब इसके बाद हमारे आते हैं डिलीवरी के रूल्स। चलिए तो अब हम लोग जो है एक इंपॉर्टेंट पार्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं, rules regarding delivery of goods. अब इसमें हम लोग जो है गुड्स की डिलीवरी के रिगार्डिंग क्या क्या रूल्स होते हैं, मतलब रूल्स समझिए या फिर इनको केसेस भी मान सकते हैं आप कि इन इन केसेस में जो है कैसे कैसे गुड्स की डिलीवरी होगी या फिर क्या क्या माना जाएगा इनमें। ठीक है, तो यहाँ पर टोटल जो है हमारे थर्टीन पॉइंट्स हैं, तो इन थर्टीन पॉइंट्स में जो जो लिखा होगा वो हम लोग जो है यहाँ से एक एक करके समझेंगे। ठीक है, ये पूरे के पूरे के थर्टीन पॉइंट्स है, तो घबराने की बात नहीं है, सारे के सारे पॉइंट जो है काफी सिंपल है। ठीक है, हाँ बस देखने में ज्यादा है लेकिन है सिंपल ही। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट है हमारा डिलीवरी का। बहुत ही सिंपल पॉइंट है। देखिए डिलीवरी के बारे में हम लोग जो है ऑलरेडी शुरू में पढ़ चुके हैं चैप्टर के कि डिलीवरी का मतलब क्या होता है। डिलीवरी का मतलब होता है वॉलेंट्री ट्रांसफर ऑफ पोजेशन।
कि जब खुद से जो है सेलर बायर को जो है गुड्स की पोजेशन ट्रांसफर करे बायर को, वॉलंटरी ट्रांसफर ऑफ पोजेशन। ठीक है, तो देखिए इस पॉइंट के लिए क्या रूल है। इस पॉइंट के लिए रूल ये है कि जो सेलर है अगर उसको गुड्स की डिलीवरी करनी है बायर को, तो फिर उसको कोई ऐसा काम करना होगा जिससे कि गुड्स की पोजेशन जो है वो बायर के पास चली जाए, और वो काम जो है कुछ भी हो सकता है, बस डिलीवरी करनी है बायर को। जैसे कि सेलर जो है फिजिकली खुद ही गुड्स को छोड़ा है बायर के पास, ठीक है, या फिर सेलर जो है बायर के एजेंट को गुड्स डिलीवर कर दे, तो भी यही माना जाएगा कि गुड्स जो हैं बायर को डिलीवर हो गए हैं। तो कोई भी ऐसा एक्ट जिससे कि गुड्स की पोजेशन जो है सेलर अपने पास से बायर को ट्रांसफर कर दे, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, डिलीवरी। अच्छा, हम लोग जो है साथ साथ में एक बार रीड भी करते रहेंगे, ठीक है, ताकि आखिर में जो है टाइम बच जाए हमारा, कम टाइम में जो है ज्यादा चीजें हो जाएं। तो डिलीवरी समझ लिया हमने, एक बार इसको रीड कर लेते हैं यहाँ से। Rules regarding the delivery of goods, section 33 to 41। Delivery, delivery of goods sold may be made by doing anything which the parties agree shall be treated as delivery or which has the effect of putting the goods in possession of the buyer or of any person authorized to hold them on his behalf. Section 33 में बात लिखी हुई है कि गुड्स की डिलीवरी कैसे होगी। सेलर को जो है कोई ऐसा एक्ट करना पड़ेगा जिससे कि गुड्स का पोजेशन बायर के पास जा सके, या फिर अगर बायर ने किसी पर्सन को ऑथराइज कर रखा है उसके बिहाफ पे गुड्स होल्ड करने के लिए, तो फिर अगर उसको भी गुड्स का पोजेशन दे दिया जाए तो भी यही माना जाएगा कि गुड्स को बायर को डिलीवर कर दिया गया है। अब इसमें दूसरा पॉइंट है हमारा effect of part delivery. Sir ये पार्ट डिलीवरी का क्या कॉन्सेप्ट है? देखिए पार्ट डिलीवरी का मतलब समझ ही गए होंगे आप, क्या होता है कि पार्ट्स में आप डिलीवरी दे रहे हो। अब इसके लिए जो है लॉ ने क्या रूल बनाया, लॉ ने ये रूल बनाया, जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लीजिए ए और बी के बीच जो है कॉन्ट्रैक्ट हुआ कोई, ठीक है, जिसमें कि बी जो है गुड्स की 100 यूनिट्स ए को बेचेगा, कोई भी गुड्स हो सकते हैं वो, ठीक है, उसकी 100 यूनिट्स, 100 यूनिट्स ए को वो बेचेगा। अब यहां पर जो बी है और जो ए है दोनों के बीच कॉन्ट्रैक्ट पूरा 100 यूनिट्स का हुआ था, ए ने पेमेंट भी जो है 100 यूनिट्स की करी थी, लेकिन बी ने क्या बोला, बी ने बोला कि मैं इकट्ठे 100 यूनिट्स नहीं भेज पाऊंगा, मैं जो है 50 यूनिट आज भेजूंगा और बाकी 50 यूनिट्स कल भेजूंगा। अब देखो यहां पर क्या बोला गया लॉ के द्वारा, यहां पर यह बोला गया कि जो पार्ट डिलीवरी बी ने करी है ए को, वो है तो पार्ट डिलीवरी ही, लेकिन उसको जो है कॉन्ट्रैक्ट के पर्पस के लिए होल गुड्स की डिलीवरी माना जाएगा, क्योंकि यहां पर जब कॉन्ट्रैक्ट हुआ तो पूरे के पूरे 100 यूनिट्स के लिए हुआ था, ठीक है। अब मान लो कि ए को 100 यूनिट से खरीदने थे, लेकिन उसने जो है कॉन्ट्रैक्ट को सेवर डाउन कर दिया, सेवर डाउन का मतलब क्या है, उसने कॉन्ट्रैक्ट को बांट दिया कि उसने दो कॉन्ट्रैक्ट किए, एक 50 यूनिट का और दूसरा कॉन्ट्रैक्ट किया वो भी 50 यूनिट का। उसमें जो पेमेंट हुई है वो भी अलग अलग हुई है और डिलीवरी भी जो है अलग अलग ही होगी। फिर वहां पर पार्ट डिलीवरी आप बोलोगे कि वहां पर क्या है कि वहां पर ए लेगा तो 100 यूनिट सी, लेकिन वहां पे कॉन्ट्रैक्ट ही बना अलग अलग 50-50 यूनिट्स का है और जो पेमेंट हुई है वो भी 50-50 यूनिट्स के हिसाब से ही हुई है। और डिलीवरी भी बी ने जो है पहले 50 यूनिट की करी तो वो एक कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट हो गया। फिर दूसरा कॉन्ट्रैक्ट कब कंप्लीट होगा, जब बाकी की 50 यूनिट जो है पूरी चली जाएंगी। तो वहां पर तो आप पार्ट डिलीवरी बोल सकते हो। लेकिन जो पहला केस था हमारा जहां पे 100 यूनिट्स की पूरी पेमेंट हुई थी और 100 यूनिट्स का ही एक इकलौता कॉन्ट्रैक्ट बना था, और वहां पर अगर पार्ट डिलीवरी हो तो फिर वो पार्ट डिलीवरी को भी जो है होल डिलीवरी ही माना जाता है। अब एक बार जो है यहां से रीड कर लेते हैं। Effect of part delivery. A delivery of part of goods in the progress of the delivery of the whole has the same effect for the purpose of passing the property in such goods as a delivery of the whole. तो अगर पार्ट गुड्स की डिलीवरी हुई है, लेकिन किस रिस्पेक्ट में हुई है, किस कॉन्ट्रैक्ट के रिस्पेक्ट में हुई है, कॉन्ट्रैक्ट जो था वो पूरे के पूरे गुड्स का बना था, पूरे होल डिलीवरी का ही कॉन्ट्रैक्ट बना था। तो वहां पर अगर पार्ट गुड्स डिलीवर होते हैं तो यही माना जाता है कि डिलीवरी जो है सारे गुड्स की हो गई है। But the delivery of the part of goods with the intention of severing it from the whole, कि वहां पर जो है पूरा एक कॉन्ट्रैक्ट नहीं बना है। जैसे कि एग्जांपल में था 100 यूनिट्स का कॉन्ट्रैक्ट नहीं बना था, सेकंड वाले केस में हमारे 50-50 यूनिट्स के दो कॉन्ट्रैक्ट बने थे। Does not operate as delivery of the remainder. फिर वहां पर सेकंड केस में ये नहीं माना जाएगा कि अगर बी ने 50 यूनिट दे दिए हैं तो वो जो है 100 यूनिट्स की डिलीवरी के बराबर ही है, फिर वहां पर ही नहीं बोला जाएगा। क्यों? क्योंकि वहां पर कॉन्ट्रैक्ट भी अलग अलग बना था। लेकिन पहले केस में क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट इकट्ठे बना था तो इसलिए वहां पर पार्ट डिलीवरी होने के बाद भी यही माना गया था कि सारे गुड्स की डिलीवरी हो गई है। अब इसके बाद हमारा तीसरा point, buyer to apply for delivery. देखिए, अगर बायर और सेलर के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हो गया है गुड्स का तो अच्छी बात है। अब बात आती है डिलीवरी की। तो देखिए, जब तक बायर जो है अपनी तरफ से कुछ ना बताए तब तक सेलर जो है बाउंड नहीं है गुड्स को डिलीवर करने के लिए। बायर को जो है सेलर को बताना पड़ेगा कि आप जो है यहाँ पर डिलीवरी लेके आ जाओ, या फिर मैं जो है इस जगह पर आ जाता हूँ, आप जो है मुझको इस जगह पर डिलीवर कर दो। तो जब तक बायर जो है अप्लाई नहीं करेगा डिलीवरी के लिए तब तक सेलर जो है बाउंड नहीं है गुड्स को डिलीवर करने के लिए, फिर चाहे कॉन्ट्रैक्ट क्यों ना हो गया हो, बन गया हो दोनों के बीच में। देखिए सेक्शन 35 में बात लिखी हुई है। जो ऊपर वाला पार्ट था हमारा इफेक्ट ऑफ पार्ट डिलीवरी, वो था हमारा section 34। Buyer to apply for the delivery. Apart from any express contract, the seller of goods is not bound to deliver them until the buyer applies for the delivery. तो जब तक बायर अपने पास से कुछ ना बताए तब तक सेलर भी जो है बाउंड नहीं है गुड्स को डिलीवर करने के लिए।
अब इसके बाद है हमारा fourth point, place of delivery. Goods को डिलीवरी करने की जगह क्या होगी, तो उसके बारे में जो है इसमें हम लोग बात करेंगे। तो हम लोग जो है इसमें एक चार्ट के थ्रू जो है चीज़ों को समझेंगे, ठीक है। आप इस चार्ट को जो है नोट डाउन भी कर लेना, प्लेस ऑफ डिलीवरी। तो देखिए इसमें जो है ब्रॉडली आपकी दो चीज़ें हैं, ठीक है। पहला पॉइंट है आपका कि अगर कॉन्ट्रैक्ट में ही मेंशन है प्लेस ऑफ डिलीवरी, कि कॉन्ट्रैक्ट में ही लिखा हुआ है कि इस जगह पर डिलीवरी होगी, तो फिर डिलीवरी जो है गुड्स की उसी जगह पर होगी। Mention in the contract delivery at such place. तो ये तो बहुत ही सिंपल है, अगर जगह का नाम लिखा हुआ है कॉन्ट्रैक्ट में तो फिर उसी जगह पर जाकर डिलीवरी होगी। लेकिन जो दूसरा क्लॉज है आपका इसमें, जो दूसरा पॉइंट है वो थोड़ा इंपॉर्टेंट है, नॉट मेंशन इन कॉन्ट्रैक्ट। अगर कॉन्ट्रैक्ट में जो है जगह का नाम नहीं लिखा गया कि किस जगह पे जो है डिलीवरी होगी, फिर आपको उसमें क्या चेक करना है, फिर आपको उसमें ये चेक करना है कि क्या गुड्स एग्जिस्टिंग है या फिर क्या फ्यूचर गुड्स हैं या फिर क्या Contingent goods हैं। तो उसके हिसाब से जो है हमारा आंसर फ्रेम होगा, उसके हिसाब से जो है हमारा लॉ होगा। तो आइए देखते हैं कि इन तीनों में जो है क्या क्या दे रखा है प्लेस ऑफ डिलीवरी के बारे में। अब इसमें हमारा सबसे पहला पॉइंट Existing goods. अगर Existing goods का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है तो फिर कॉन्ट्रैक्ट के टाइम पर गुड्स किस जगह पर हैं उस जगह पे जो है डिलीवरी होगी। प्लेस ऑफ डिलीवरी हमारा वही जगह होगी जहां पर गुड्स उस समय पे होंगे, where goods are at the time of the contract of sale. मान लो अगर बायर और सेलर का जो है कॉन्ट्रैक्ट हुआ है और कॉन्ट्रैक्ट के समय जो गुड्स हैं वो वेयर हाउस में है, तो फिर जो प्लेस ऑफ डिलीवरी है वो जो होगा वो वेयर हाउस ही होगा, यानी कि वहां से जो है फिर बायर गुड्स की डिलीवरी ले जाएगा। फिर इसमें हमारा दूसरा पॉइंट फ्यूचर गुड्स। अब देखो अगर फ्यूचर गुड्स का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, अब फ्यूचर गुड्स के लिए हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि वो फ्यूचर में प्रोड्यूस होंगे या फिर मैन्युफैक्चर होंगे, तो जैसे ही वो मैन्युफैक्चर या फिर प्रोड्यूस होंगे तभी जाके उनकी ओनरशिप जो है बायर के पास ट्रांसफर होगी फ्यूचर में। तो अब यहां पर जो है प्लेस ऑफ डिलीवरी क्या होगा, तो जिस भी जगह पर गुड्स मैन्युफैक्चर या फिर प्रोड्यूस होंगे वही जगह हमारी प्लेस ऑफ डिलीवरी होगी, where goods will be manufactured और प्रोड्यूस्ड। जैसे कि फॉर एग्जांपल ए और बी के बीच कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, बी जो है एक एप्पल सेलर है। अब जो एप्पल है उनको अभी प्रोड्यूस होने में टाइम लगेगा, छह महीने लगेंगे प्रोड्यूस होने में, तो वो जहां पर भी प्रोड्यूस होंगे उसी जगह पर जो है ए जाके उनकी डिलीवरी ले आएगा। तो ये हमारा किसका एग्जाम्पल हो गया, फ्यूचर गुड्स के केस में प्लेस ऑफ डिलीवरी क्या होगी, तो जहां पर भी गुड्स मैन्युफैक्चर या फिर प्रोड्यूस होंगे। अब इसके बाद हमारा तीसरा पॉइंट इसमें Contingent goods को लेके। अब Contingent goods के लिए हमने क्या पढ़ा था शुरू में, हमने ये पढ़ा था कि ये ऐसे गुड्स होते हैं जिनमें अनसर्टेनिटी का एलिमेंट होता है, कि इसमें श्योरिटी नहीं होती एग्रीमेंट तो बन जाता है बायर और सेलर के बीच में, लेकिन श्योरिटी नहीं होती कि फ्यूचर में क्या गुड्स वाकई में सेलर बेच पाएगा बायर को या फिर नहीं बेच पाएगा, लेकिन एग्रीमेंट हो जाता है। तो फिर इस केस में हम लोग अभी मान लेते हैं कि हाँ बेच पाएगा वो, ठीक है, लेकिन अनसर्टेनिटी का एलिमेंट हमेशा रहता है। तो फिर Contingent goods के केस में प्लेस ऑफ डिलीवरी क्या होगी? तो गुड्स जहां पर भी है, गुड्स जिस भी जगह पर हो, कौन से टाइम पे, जब एग्रीमेंट टू सेल बना था जिस भी टाइम पर, where goods are at the time of agreement to sell, to sell भी लिख लीजिए आप लोग यहाँ पे, ठीक है, कि जिस भी वक्त पे एग्रीमेंट टू सेल बना था तो उस वक्त पे गुड्स जहां पर भी हैं वो आपका जो है प्लेस ऑफ डिलीवरी बन जाएगा। तो आइए एक बार जो है यहाँ से रीड कर लेते हैं, वही सेम बातें लिखी हुई हैं जो कि हमने अभी डिस्कस करी हैं। Place of delivery, whether it is for the buyer to take possession of the goods or for the seller to send them to the buyer is a question depending on each case of the contract, express or implied between the parties. ठीक है, apart from any such contract, goods sold are to be delivered at the place at which they are at the time of the agreement to sell, or if not then in existence at the place at which they are manufactured or produced. तो अगर कॉन्ट्रैक्ट में प्लेस मेंशन्ड है तो फिर आपको जो है उसी जगह पर डिलीवरी करनी है, यानी कि वही आपका जो है प्लेस ऑफ डिलीवरी है। लेकिन अगर कॉन्ट्रैक्ट में मेंशन नहीं है फिर उस केस में आपको ये देखना है कि Types of goods कौन से हैं, कि Existing goods है या फिर फ्यूचर गुड्स है या फिर Contingent goods है। ये बात लिखी हुई है सेक्शन 36 सब सेक्शन 1 में। इसके बाद है हमारा fifth point, time for delivery. Delivery का टाइम क्या होना चाहिए? तो देखिए, अगर contract of sale में मेंशन्ड है कि इतने टाइम में जो है डिलीवरी हो जानी चाहिए, जैसे कि फॉर एग्जांपल ए और बी है, बी जो है गुड्स बेचेगा ए को। अब डिलीवरी का टाइम मेंशन था कि जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट होगा तो जो बी होगा वो जो है एक हफ्ते के अंदर अंदर गुड्स को डिलीवर कर देगा ए को। तो यहाँ पर एक हफ्ते में बी को जो है गुड्स को डिलीवर करना पड़ेगा ए को। लेकिन अगर टाइम मेंशन ही ना हो फिर उस केस में क्या होगा सर? देखिए, अगर टाइम फिक्स है फिर तो पता ही है, जो फिक्स टाइम है उसमें डिलीवरी हो जानी चाहिए। लेकिन अगर टाइम फिक्स नहीं है, कुछ भी मेंशन नहीं है कॉन्ट्रैक्ट में, फिर उस केस में रीजनेबल टाइम के अंदर अंदर डिलीवरी हो जानी चाहिए। रीजनेबल टाइम क्या होगा सर? तो वो जो है कॉन्ट्रैक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट डिपेंड करेगा, जो भी सर्कमस्टांसेस रहे होंगे उस केस में वो डिपेंड करेंगे। Time of delivery, where under a contract of sale the seller is bound to send the goods to the buyer but no time for sending them is fixed, the seller is bound to send them within a reasonable time. ये बात लिखी हुई है सेक्शन 36 सब सेक्शन 2 में। टाइम फिक्स है फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है ना, कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है इतना टाइम में भेजने हैं तो इतना टाइम में डिलीवर कर देने हैं। लेकिन अगर टाइम नहीं लिखा हुआ फिर उस केस में जो सेलर होगा उसको जो है within a reasonable time goods को डिलीवर करना पड़ेगा बायर को। इसके बाद आपका सिक्स पॉइंट है goods in possession of a third party.
मतलब क्या सर, थर्ड पार्टी के पोजीशन में गुड्स कैसे हो सकते हैं? देखिए जैसे कि फॉर एग्जांपल ए और बी है, ठीक है। अब बी ने जो है ए से कॉन्ट्रैक्ट किया है कुछ गुड्स बेचने का, जो गुड्स बी के गोडाउन में रखे हुए हैं और गोडाउन में जो है सी जो है बी के बिहाफ पे गुड्स को होल्ड करके बैठा हुआ है। तो जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट होता है ए और बी के बीच में, बी ए से कहता है कि आपने जो गुड्स मुझसे परचेस किए हैं ना, वो गुड्स आप जो है जाकर सी से ले सकते हो गोडाउन से, ये लो सी का नंबर। अब देखो यहां पर जो गुड्स की डिलीवरी है वो तब तक नहीं होगी जब तक सी जो है ए को कांटेक्ट नहीं करेगा, क्योंकि यहां पर सी कौन है, वो एक थर्ड पार्टी है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट तो ए और बी के बीच में हुआ था, है ना। तो यहां पर जब तक सी कांटेक्ट नहीं कर लेता मिस्टर ए को, तब तक जो है गुड्स की डिलीवरी नहीं मानी जाएगी। एक बार यहां से जो है रीड कर लेते हैं। Goods in possession of a third party, where the goods at the time of sale are in possession of a third person, there is no delivery unless and until such third person acknowledges to the buyer that he holds the goods on his behalf. तो थर्ड पर्सन अगर गुड्स का पोजीशन होल्ड करके बैठा हुआ है तो फिर थर्ड पर्सन को जो है बायर को एक्नॉलेज करना है, उसको इन्फॉर्म करना है कि गुड्स मेरे पास हैं आपके, तभी जो है गुड्स की डिलीवरी पॉसिबल है। Provided that nothing in this section shall affect the operation of the issue or transfer of any document of title to goods. तो देखिए इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि अगर document of title to goods जो है वो चाहे बायर के पास क्यों ना हो गुड्स के, लेकिन फिर भी इस केस में जो गुड्स का पोजीशन है वो थर्ड पार्टी के पास है। तो जब तक वो थर्ड पार्टी जो है बायर को कांटेक्ट करके इन्फॉर्म ना कर दे कि गुड्स मैंने जो है होल्ड करके रखे हुए हैं आपके बिहाफ पे, तब तक जो है डिलीवरी नहीं हो पाएगी। ये बात लिखी हुई है सेक्शन 36 सब सेक्शन 3 में। इसमें जो है एक और एक सिंपल एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल ए जो है कोई कार खरीदने गया, ठीक है, मान लीजिए मारुति के शोरूम में गया। अब जो कार शोरूम में होती है वो तो दिखाने के लिए होती है, असल में कार जो होती है वो वेयर हाउस में होती है शोरूम वालों के, ठीक है। तो सारा कॉन्ट्रैक्ट वगैरह सब हो गया, ए ने जो है पैसे जमा करा दिए, पेमेंट भी कर दी। अब जो सेल्समैन था उसने बोला कि जो हमारा एम्प्लॉय है वो वेयर हाउस में है, तब वेयर हाउस से जाके कार ले लो। अब देखो जो गाड़ी के पेपर्स हैं वो तो उसको दे दिए ए को, यानी कि गाड़ी की ओनरशिप जो है वो ए को दे दी गई है, लेकिन जो उसकी डिलीवरी है गाड़ी की वो तब तक नहीं होगी जब तक जो वेयर हाउस का एम्प्लॉय है वो जो है ए को कांटेक्ट ना कर ले। यानी कि document of title to car जो है आपका, document of title to goods, car का जो है डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल वो ए के पास चला गया है। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि चाहे डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल ही क्यों ना हमने ट्रांसफर कर दिया हो बायर को, डिलीवरी तब तक नहीं मानी जाएगी जब तक वो थर्ड पर्सन जो है बायर को इन्फॉर्म ना कर दे कि वो गुड्स को उसके बिहाफ पर होल्ड करके बैठा हुआ है।
तो हम लोगों ने इस वीडियो में जो है छह पॉइंट्स डिस्कस कर लिए हैं, ठीक है। आई होप आपको ये छह के छह पॉइंट समझ आ गए होंगे। अब देखते हैं seventh point, time for tender of delivery. मतलब क्या है इसका कि बायर को जो है गुड्स की डिलीवरी चाहिए तो वो कौन से टाइम पे डिलीवरी मंगा सकता है सेलर से। तो देखिए इसके लिए लॉ ने एक बात बोली है कि वो जब भी डिलीवरी मंगाना चाहता है मंगा सकता है, लेकिन एक रीजनेबल आवर में मंगा सकता है, यानी कि एक रीजनेबल टाइम पीरियड में मंगा सकता है। आप कह सकते हो कि जो बिजनेस आवर्स होते हैं आपके, जो कि नॉर्मली होते हैं सुबह के नौ बजे से लेके शाम के छः बजे तक, तो वो जो है बिजनेस आवर्स में या फिर आप कह लो रीजनेबल आवर्स में जो है डिलीवरी मंगा सकता है। ऐसा नहीं है कि रात को तीन बजे एट थ्री ए एम वो डिलीवरी मंगा रहा है, जब पूरी दुनिया सो रही है वो डिलीवरी मंगा रहा है, या फिर रात को दो बजे मंगा रहा है, या फिर बारह बजे या सवेरे चार बजे मंगा रहा है डिलीवरी, ऐसा नहीं होगा। हमेशा डिलीवरी जो है रीजनेबल आवर्स में ही करी जाएगी। एक बार जो रीड कर लेते हैं इसको। Time for tender of delivery, demand और tender of delivery may be treated as ineffectual unless made at a reasonable hour. Section 36 subsection 4 में जो है बात लिखी हुई है। इसके बाद है हमारा eighth point, expenses for delivery. Goods को डिलीवर करने का जो भी खर्चा है वो कौन बेयर करेगा? तो ऑब्वियस है ऑलमोस्ट सारे के सारे केसेस में सेलर ही जो है खर्चा करेगा डिलीवर करने का गुड्स को, ठीक है। तो इसमें कोई शक की बात नहीं होनी चाहिए, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। देखिए expenses for delivery, the expenses of and incidental to putting the goods into a deliverable state must be borne by the seller in the absence of a contract to the contrary. Section 36 subsection 5। देखिए कॉन्ट्ररी का मतलब क्या है, मान लीजिए अगर कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है कि सेलर जो है गुड्स को डिलीवरेबल स्टेट में डाल देगा, उसका खर्चा वो करेगा, लेकिन डिलीवरी ले जाने का खर्चा जो है गुड्स का वो बायर करेगा। अगर कॉन्ट्रैक्ट में ऐसी कोई बात लिखी हुई है फिर उस केस में ये सेक्शन जो है आपका एप्लीकेबल नहीं होगा। लेकिन अगर कॉन्ट्रैक्ट में कुछ भी नहीं मेंशन्ड है इस चीज को लेके तो फिर जो भी खर्चा है डिलीवरी का वो सेलर को ही करना पड़ेगा। Then thereafter ninth point, delivery of wrong quantity, यानी कि जितने भी गुड्स मंगाए थे बायर ने उसको जो है गलत क्वांटिटी के गुड्स डिलीवर कर दिए गए हैं। कैसे? जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लीजिए ए और बी के बीच कॉन्ट्रैक्ट हुआ, बी जो है 100 यूनिट्स बेचेगा ए को, ठीक है, कोई भी गुड्स हो सकते हैं वो, उसके 100 यूनिट्स वो ए को बेचेगा। अब बी ने डिलीवर कर दिए 50 यूनिट, यानी कि कम कर दिए डिलीवर, लेकिन ज्यादा भी हो सकता है। मान लीजिए कॉन्ट्रैक्ट हुआ 100 यूनिट्स का, बी ने डिलीवर कर दिए 150 यूनिट, यानी कि 150 यूनिट्स, 50 एक्स्ट्रा डिलीवर कर दिए। तो फिर उस केस में प्रोविजन क्या कहता है, तो आइए एक चार्ट के थ्रू जो है इसको समझते हैं क्या क्या सिनेरियोस हो सकते हैं हमारे इस पॉइंट को लेके। Wrong quantity of goods delivered, देखिए दो चीजें हो सकती है इसमें, लेस देन ऑर्डर्ड और मोर देन ऑर्डर्ड। या तो जितने ऑर्डर किए हैं उससे कम आए हैं गुड्स, या फिर जितने ऑर्डर किए थे उससे ज्यादा गुड्स आ गए। तो पहला देखते हैं लेस देन ऑर्डर्ड। मान लीजिए ए ने जो है बी के पास 100 यूनिट्स का ऑर्डर प्लेस करवाया था, तो कायदे से तो 100 यूनिट्स आने चाहिए थे, लेकिन बी ने जो है 80 यूनिट डिलीवर किए, यानी कि 20 यूनिट कम डिलीवर किए। तो यहां पर ए के पास दो ऑप्शन है, क्या क्या? पहला ऑप्शन है ए जो है जो लेस यूनिट है, यानी कि जो रिड्यूस यूनिट्स है 80 यूनिट्स है, उनको एक्सेप्ट कर ले और बाकी 20 यूनिट के लिए डैमेजेस क्लेम कर दे, ठीक है। या फिर दूसरा ऑप्शन, सारे के सारे गुड्स को रिजेक्ट कर दे, 80 के 80 यूनिट को रिजेक्ट कर दे वो, कि बी को बोल दे नहीं चाहिए, और जो भी प्राइस पे किया होगा ए ने वो जो उससे क्लेम कर सकता है, क्योंकि रिजेक्ट ऑल करने का मतलब क्या है, कॉन्ट्रैक्ट को ही कैंसिल कर रहा है ए। तो ये कौन से हमारे ऑप्शंस हैं जो कि लेस देन ऑर्डर्ड में है। अब अगर मोर देन ऑर्डर्ड हो गए, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट हुआ था 100 यूनिट्स का, बी ने डिलीवर कर दिए 150 यूनिट्स, यानी कि 50 एक्स्ट्रा कर दिए, फिर उस केस में क्या है वो देखते हैं। तो अगर मोर देन ऑर्डर्ड है फिर उस केस में जो ए होगा उसके पास तीन ऑप्शन होंगे। सबसे पहला ऑप्शन एक्सेप्ट ऑल। उसने जो कॉन्ट्रैक्ट किया था वो 100 यूनिट्स का किया था, लेकिन उसके पास आई कितनी, 150 यूनिट्स, यानी कि 50 ज्यादा आ गई, एक्स्ट्रा आ गई। तो फिर जो ए होगा वो एक्स्ट्रा गुड्स के लिए पे करेगा, pay for extra goods delivered. Order quantity से जितने ज्यादा होंगे गुड्स, और अगर बायर जो है सारे के सारे एक्सेप्ट कर ले, फिर जो ऑर्डर क्वांटिटी से ज्यादा के गुड्स होंगे उनके लिए जो है बायर पे करेगा, ठीक है। दूसरा ऑप्शन क्या है, जो ए है वो जो है एक्स्ट्रा गुड्स को रिजेक्ट कर सकता है, ठीक है। जितने भी ऑर्डर थे वो उनको अगर एक्सेप्ट कर लेता है तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि उसने जितने यूनिट्स मंगाए थे वो उतने के लिए पे करेगा ही करेगा। जो एक्स्ट्रा है वो उसने रिजेक्ट कर दिए, तो उनको वापस ले जाने का खर्चा जो है बी को बेयर करना पड़ेगा, जो कि हमारा सेलर है, ठीक है। यानी कि 100 का ऑर्डर किया था, ठीक है, आ गए 150, लेकिन ए ने जो है 100 ही एक्सेप्ट करे, तो वो पैसे 100 के ही देगा, 100 यूनिट्स के पैसे देगा, जो बाकी 50 यूनिट्स हैं वो बी जो है अपने खर्चे पे वापस ले जाएगा। फिर इसमें तीसरा ऑप्शन जो कि दोनों पॉइंट्स में कॉमन है, रिजेक्ट ऑल। चाहे गुड्स लेस देन ऑर्डर्ड हो या फिर मोर देन ऑर्डर्ड हो, अगर बायर ने जो है रिजेक्ट ऑल कर दिया गुड्स, यानी कि सारे के सारे गुड्स को रिजेक्ट कर दिया, फिर तो पे करने का कोई सवाल ही नहीं उठता। तो आइए एक बार यहाँ से जो है रीड कर लेते हैं, डिलीवरी ऑफ रॉन्ग क्वांटिटी, ये है हमारा सेक्शन 37। इसमें जो है हमको सब सेक्शन 1 2 3 दे रखे हैं।
Where the seller delivers to the buyer a quantity of goods less than he contracted to sell, the buyer may reject them, but if the buyer accepts the goods so delivered, he shall pay for them at the contract rate. Section 37 subsection 1. Second, where the seller delivers to the buyer a quantity of goods larger than he contracted to sell, the buyer may accept the goods included in the contract and reject the rest, or he may reject the whole. If the buyer accepts the whole of the goods so delivered, he shall pay for them at the contract rate. Section 37 subsection 2. Third point इसमें, where the seller delivers to the buyer the goods he contracted to sell mixed with goods of a different description not included in the contract, the buyer may accept the goods which are in accordance with the contract and reject or may reject the whole. Section 37 subsection 3। देखो इसमें नई बात लिखी हुई है, जैसे कि मान लो ए और बी के बीच कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, जो ए होगा वो जो है कश्मीरी एप्पल्स जो होते हैं, ठीक है, जो प्योर कश्मीरी एप्पल्स होते हैं वो बी से मंगाएगा। अब उसने 100 एप्पल्स का ऑर्डर किया, ठीक है, अब उन 100 एप्पल्स में जो है बी ने 20 एप्पल्स ऐसे डाल दिए जो कि कश्मीरी क्वालिटी के नहीं थे, तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन जो है अलग हो गया, बल्कि कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ था कश्मीरी एप्पल 100 के 100, लेकिन उसमें 20 एप्पल्स ऐसे थे जो कि उस डिस्क्रिप्शन के नहीं थे। तो यहाँ पर जो ए होगा वो जो है जो बाकी के 80 कश्मीरी एप्पल्स है उनके लिए पे कर देगा और बाकी जो है वो रिजेक्ट कर सकता है, या फिर पूरे के पूरे लॉट को वो रिजेक्ट कर सकता है। अब इसमें हमारा 10th पॉइंट, इंस्टॉलमेंट डिलीवरीज। देखो दुनिया में कुछ भी हो जाए, चाहे सूरज पश्चिम से निकल जाए या फिर कुछ भी हो जाए, जब तक कॉन्ट्रैक्ट में नहीं लिखा हुआ तब तक जो बायर है वो जो है इंस्टॉलमेंट में डिलीवरीज लेने के लिए बाउंड नहीं है, ठीक है। मान लो अगर कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है कि जो सेलर है वो जो है इंस्टॉलमेंट में डिलीवरीज देगा और बायर जो है अपनी कंसेंट दे देता है उस चीज को, तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर कॉन्ट्रैक्ट में कुछ भी मेंशन नहीं है, फिर सेलर जो है वो अपने पास से इंस्टॉलमेंट में डिलीवरी नहीं दे सकता, उसको जो है गुड्स को पूरी के पूरी तरह डिलीवर करना पड़ेगा, but subject to the contract between buyer and seller. एक बार पढ़ लेते हैं इसको। Installment deliveries. Unless otherwise agreed, the buyer is not bound to accept delivery in installments. The rights and liabilities in cases of delivery by installments and payments thereon may be determined by the parties to the contract. यानी कि उनके बीच जो भी कॉन्ट्रैक्ट है उससे जो है जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है उसमें उससे डिटरमाइन किया जाएगा कि डिलीवरी इंस्टॉलमेंट में होगी या फिर पेमेंट इंस्टॉलमेंट में होगी या फिर कैसे होगी। ये बात लिखी हुई है सेक्शन 38 में।
इसके बाद है हमारा eleventh point, delivery to the carrier. ये वाला पॉइंट भी हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं reservation of right of disposal में। हमने पढ़ा था ना वहां पे कि अगर मान लो कैरियर के थ्रू जो है गुड्स को डिलीवर किया जा रहा है और वहां पर जो सेलर है वो अगर राइट ऑफ डिस्पोजल को रिजर्व नहीं रखता है अपने पास, तो फिर ये माना जाता है, ये डीम किया जाता है कि गुड्स को जो है बायर को डिलीवर कर दिया गया है। क्योंकि अगर राइट ऑफ डिस्पोजल रिजर्व्ड है तो इसका मतलब क्या है, जब तक कि बायर कोई कंडीशन फुलफिल ना करे तब तक जो कैरियर भी होगा वो भी जो है गुड्स को नहीं देगा बायर को। ठीक है, जैसे कुछ भी हो सकता है, जैसे मान लो ए और बी है, बी ने जो है गुड्स भिजवाए ए के पास कैरियर के थ्रू और अपने ट्रांसपोर्टर को बोला उसने जो कि कैरियर है कि जब तक ए इनवॉइस ना दिखाए तब तक जो इसको गुड्स मत देना। तो यहाँ पे राइट ऑफ डिस्पोजल जो है बी ने अपने पास रिजर्व करके रखा हुआ है। लेकिन अगर बी जो है ऐसा कुछ ना बोले उसको, उसको बोलता है कि जाके बस गुड्स डिलीवर कराओ ए को, तो यहाँ पर ये माना जाएगा कि गुड्स बायर को डिलीवर कर दिए हैं बी ने। एक बार रीड कर लेते हैं यहाँ से, delivery to the carrier, subject to the terms of the contract, the delivery of the goods to the carrier for transmission to the buyer is prima facie deemed to be delivery to the buyer. Section 39 subsection 1 में ये बात लिखी हुई है। अब इसके बाद है हमारा twelfth point, deterioration during transit, यानी कि ट्रांजिट मतलब रास्ते में है गुड्स। ठीक है, अब रास्ते में ही जो है गुड्स को कोई डैमेज हो गया, जैसे कि फॉर एग्जांपल ए और बी है। ठीक है, अब ए ने जो है कुछ आयरन रॉड्स मंगाई है बी से। अब ए रहता है मुंबई में, बी रहता है दिल्ली में, ठीक है, तो डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है। अब बी जब आयरन रॉड्स को कैरियर के थ्रू भेजता है ए के पास, ठीक है, जो कि बहुत दूर रहता है, ए मुंबई में रहता है, दिल्ली से काफ़ी दूर है, तो आयरन रॉड्स के ऊपर जो थोड़ी जंग लग जाती है, क्योंकि ऑब्वियस है लोहा है, अब हवा में जब आएगा लोहा, जब बाहर निकलेगा तो ऑब्वियस है जंग तो थोड़ी बहुत लगेगी उसमें, जब वो ऑक्सीजन के कॉन्टेक्ट में आएगा, है ना। तो यहाँ पर जो भी डिटोरिएशन हुआ है गुड्स का, उसके लिए जो है जो बायर होगा आपका, यानी कि इस केस में हमारा ए, वो जो है रिस्पॉन्सिबल होगा। इवन दो जो सेलर है वो अगर ये भी कहता है कि मैं अपने रिस्क पे भेज रहा हूँ, लेकिन अगर रास्ते में गुड्स को कोई भी डैमेज हुआ है तो उसके लिए बायर ही रिस्पॉन्सिबल माना जाएगा। आइए एक बार यहाँ से देख लेते हैं, deterioration during transit where goods are delivered to a distant place, यानी कि दूर जगह पे डिलीवर हो रहे हैं। The liability for deterioration is necessarily incidental to the course of transit and will fall on the buyer though the seller agrees to deliver at his own risk. ये बात लिखी हुई है सेक्शन 40 में। अब इसके बाद इसमें हमारा last point, buyer's right to examine. क्या एग्जामिन? गुड्स। यहाँ पे पूरा लिख लो आप।
Buyer's right to examine the goods. देखो ये जो राइट है ना बायर का कि गुड्स को एग्जामिन करना खरीदने से पहले, ये चाहे कॉन्ट्रैक्ट में ना भी लिखा हो तो भी उसके पास जो ये राइट होता है। सेलर को जो है बायर को एक रीजनेबल अपॉर्चुनिटी फॉर एग्जामिनेशन देना पड़ेगा, वो उसके लिए एंटाइटल्ड है। कौन? बायर, कि वो जो भी गुड्स खरीद रहा है तो खरीदने से पहले उसके पास राइट है कि वो जो है उन गुड्स को एग्जामिन कर सकता है। देखिए वन यहाँ से रीड कर लेते हैं। Buyer's right to examine the goods. Where goods are delivered to the buyer who has not previously examined them, he is entitled to a reasonable opportunity of examining them in order to ascertain whether they are in conformity with the contract. कि बायर ने जो गुड्स मंगवाए हैं, जो भी खरीदे हैं उसने, क्या वो उसके हिसाब से हैं गुड्स या फिर नहीं है, तो इस चीज के लिए जो है वो एंटाइटल्ड है उन गुड्स को एग्जामिन करने के लिए। Unless otherwise agreed, the seller is bound on request to afford the buyer a reasonable opportunity of examining the goods. और सेलर की भी जो है ड्यूटी बनती है कि वो जो है बायर को मौका दे गुड्स को एग्जामिन करने का। ये बात लिखी हुई है सेक्शन 41 में। तो ये थे हमारे सारे रूल्स डिलीवरी को लेके। अब आप जो है इन नोट्स को नोट डाउन कर लीजिए और जो चार्ट बने हुए हैं यहाँ पे प्लेस ऑफ डिलीवरी के और wrong quantity of goods delivered के, इनको भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। चलिए तो कंटिन्यू करते हैं परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के टॉपिक को ही, ठीक है। उसमें हम लोगों ने क्या क्या समझ लिया है अभी तक? हम लोगों ने ये समझ लिया है कि गुड्स के डिलीवरी के रिगार्डिंग क्या क्या रूल्स होते हैं और परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट को लेकर क्या क्या बेसिक पॉइंट्स होते हैं। अब इसमें जो है तीन पॉइंट्स और बचे हमारे सेक्शन 42, 43, 44, उनको भी हम जो है इस वीडियो में डिस्कस करके ख़त्म करते हैं। अब इसमें आते हैं सबसे पहले rules related to acceptance of delivery of goods. अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, acceptance of delivery of goods. पिछली दो वीडियोस में हमने कौन से रूल्स पढ़े हैं, गुड्स के डिलीवरी को लेके। अब हम यहाँ पर कौन से रूल्स पढ़ रहे हैं, गुड्स की डिलीवरी को एक्सेप्टेंस को लेके, गुड्स के डिलीवरी की एक्सेप्टेंस को लेके हम लोग जो है रूल्स देखेंगे कि कब माना जाएगा कि बायर ने जो है गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है। तो देखिए buyer deemed to have accepted the goods, इसमें जो है हमारे तीन केसेस हैं कि इन तीनों केसेस में जो है ये मान लिया जाएगा कि बायर ने जो है गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है। सबसे पहला केस हमारा informs the seller that he has accepted the goods. बहुत ही सिंपल पॉइंट है, बायर जो है सेलर को इन्फॉर्म कर देता है कि मैं गुड्स को एक्सेप्ट करता हूं, तो ऑब्वियस है फिर ये मान लिया जाएगा कि बायर ने जो है गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है। बहुत ही सिंपल पॉइंट था ये तो, ज़्यादा कुछ समझने के लिए था नहीं इसमें। देखिए फॉर एग्जांपल ए और बी के बीच जो है कॉन्ट्रैक्ट हुआ कि बी जो है ए को कुछ गुड्स बेचेगा और ए ने जो है बी को इन्फॉर्म कर दिया कि मैं गुड्स को एक्सेप्ट करता हूं, तो यहाँ पर मान लिया जाएगा कि ए ने जो है गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है। अब इसमें दूसरा पॉइंट हमारा, यानी कि दूसरा case, Goods have been delivered. देखिए सेलर ने जो है बायर को गुड्स डिलीवर कर दिए हैं, ठीक है। Buyer does something which is inconsistent with ownership of seller. Buyer कोई ऐसा काम कर देता है जिससे कि सेलर की ओनरशिप के ऊपर जो है इफेक्ट पड़ता है। देखिए इसका मतलब क्या है, एग्जाम्पल के थ्रू जो है समझते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ए है और बी है। अब बी ने जो है अप्रूवल बेसिस पर कुछ गुड्स ए को दिए हैं, ठीक है, अप्रूवल बेसिस पे गुड्स दिए हैं और बी ने ए को बोला है कि इन गुड्स को यूज करके देख लो, अगर अच्छे लगते हैं तो फिर मुझको इन्फॉर्म कर देना और मुझको जो है पेमेंट भी कर देना, ठीक है। तब यहाँ पर ए क्या करता है, ए के पास से गुड्स डिलीवर हो चुके हैं बी की तरफ से। जो बी कौन है, वो हमारा सेलर है, और ए कौन है हमारा, ए है बायर, ठीक है। अब बी जो है गुड्स को डिलीवर कर चुका है ए को। अब ए क्या करता है, ए कोई ऐसा एक्ट करता है जो कि बी की ओनरशिप के लिए इनकंसिस्टेंट है, क्योंकि देखिए गुड्स की जो ओनरशिप है वो अभी भी बी के पास ही है। बी ने जो है अप्रूवल बेसिस पर ए को गुड्स दिए हैं। अब जो ए होता है वो इन गुड्स को आगे सी को बेच देता है। सी जो है ए का एक कस्टमर है, वो इन गुड्स को आगे सी को बेच देता है। वो बी से कुछ कहता भी नहीं है कि मेरे को गुड्स एक्सेप्टेड है या फिर नहीं है। वो बस एक ऐसा काम कर देता है जिससे कि बी की जो ओनरशिप थी गुड्स के ऊपर उस पर इफेक्ट पड़ता है। तो यहाँ पर ए ने जो है काम किया है ना कि गुड्स को सी को बेच दिए हैं, तो फिर यहाँ पर ये मान लिया जाएगा कि ए ने जो है इन गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है। क्योंकि देखिए कोई भी पर्सन अगर कोई भी चीज को बेचता है तो अपना समझ के ही बेचता है, किसी और की चीज को बेचेगा नहीं, है ना। तो यहाँ पे बी जो है ये मान लेगा कि ए ने जो है उसको गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है, तो इस केस में डीम कर लिया जाएगा कि बायर ने गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है। इसके बाद जो हमारा तीसरा पॉइंट है वो भी हम जो है इस एग्जाम्पल से ही समझ लेंगे। जैसे कि बी ने अप्रूवल बेसिस पर ए को गुड्स दिए। अब बी ने ए से बोला कि आपके पास जो है सेवन डेज का टाइम है, सेवन डेज के अंदर अंदर मुझको इन्फॉर्म कर देना कि आपको गुड्स चाहिए या फिर नहीं चाहिए। अब यहाँ पे सेवन डेज एक्सपायर हो जाते हैं, सात दिन बीत जाते हैं, उसके बाद भी जो है ए गुड्स को वापस नहीं करता बी को और ना ही उसको कुछ इन्फॉर्म करता है, वो अपने पास से गुड्स को रिटेन करके रखता है। तो भी यहाँ पर सात दिन एक्सपायर होने के बाद ये मान लिया जाएगा कि ए ने जो है बी के गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है, कि बायर ने गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया है। After expiry of a reasonable time buyer retain goods without informing the seller, ठीक है। तो अगर टाइम पीरियड फिक्स है तो फिक्स टाइम पीरियड के एक्सपायर होने के बाद या फिर रीजनेबल टाइम पीरियड एक्सपायर होने के बाद।
अब हमारा इस टॉपिक में overall fifth point, buyer not bound to return rejected goods. इसमें क्या है सर, देखिए सेलर ने जो है गुड्स को बायर को डिलीवर कर दिया है, गुड्स डिलीवर्ड टू बायर। चलो जी समझ आ गया सर। लेकिन जो बायर होता है वो गुड्स को रिजेक्ट कर देता है, बायर रिजेक्ट्स दी गुड्स। जैसे कि फॉर एग्जांपल बी और ए के बीच जो है कॉन्ट्रैक्ट हुआ, बी जो है ए को गुड्स बेचेगा। अब बी जब गुड्स को डिलीवर कर देता है ए को, तो ए जो है मना कर देता है गुड्स को एक्सेप्ट करने से, वो रिजेक्ट कर देता है, वो कहता है मुझको गुड्स नहीं चाहिए। लेकिन यहाँ पर गुड्स को डिलीवर कर दिया है बायर को, तो अब यहाँ पर गुड्स को वापस लेना पड़ेगा सेलर को अपने पास। तो यहाँ पर क्या बोला गया, अगर गुड्स को डिलीवर कर दिया जाता है बायर को और बायर जो है फिर रिजेक्ट कर देता है गुड्स को, तो फिर उस केस में जो बायर होगा वो जो है उन रिजेक्टेड गुड्स को रिटर्न करने के लिए बाउंड नहीं होगा। Buyer not bound to return such rejected goods. ठीक है, तो देखिए यहां पर इसका मतलब ये नहीं है कि बायर अपने पास ही रख लेगा, वो बायर के पास रहेंगे गुड्स, लेकिन उनको वापस ले जाने की जिम्मेदारी सेलर की ही होगी। हाँ, पर बायर को एक काम करना पड़ेगा, बायर जो है सेलर को इन्फॉर्म करेगा इस रिजेक्शन के बारे में कि मान लो बी ने जो है ए को गुड्स डिलीवर करवा दिए, अब ए जो है गुड्स को रिजेक्ट कर देता है, तो यहां पर ए जो होगा वो वापस से गुड्स को देने बी को नहीं जाएगा, वो बाउंड नहीं है उस चीज के लिए। लेकिन हाँ, ए जो है बी को इन्फॉर्म कर देगा कि मेरे को गुड्स नहीं लेने हैं, तो आके अपने गुड्स वापस ले जाओ, but inform the seller about such rejection. तो आइए एक बार जो है यहां से रीड कर लेते हैं। Rule related to acceptance of delivery of goods, section 42। The buyer is deemed to have accepted the goods when he intimates to the seller that he has accepted them or when the goods have been delivered to him and he does any act in relation to them which is inconsistent with the ownership of the seller, or when after the lapse of a reasonable time he retains the goods without intimating to the seller that he has rejected them. तो ये था हमारा डिलीवरी ऑफ गुड्स की एक्सेप्टेंस के रिगार्डिंग रूल्स। इसके बाद था हमारा section 43, buyer not bound to return rejected goods unless otherwise agreed where goods are delivered to the buyer and he refuses to accept them having the right to do so. देखिए बायर के पास राइट है कि गुड्स उसके पास चाहे डिलीवरी क्यों ना हो जाए, फिर भी जो है वो मना कर सकता है उनको एक्सेप्ट करने से। He is not bound to return them to the seller but it is sufficient if he intimates to the seller that he refuses to accept them. तो यहाँ पर जो बायर है वो जो है लाइबल नहीं है रिजेक्टेड गुड्स को वापस देने के लिए, लेकिन हाँ वो जो है इतना कर सकता है कि वो सेलर को जो है इन्फॉर्म कर दे कि मैं जो है गुड्स को एक्सेप्ट नहीं करता हूं।
इसके बाद liability of buyer for neglecting और रिफ्यूजिंग डिलीवरी ऑफ गुड्स। अब देखिए, अब जो ये वाला पॉइंट है हमारा, इसमें क्या है कि अगर बायर जो है कॉन्ट्रैक्ट बनने के बाद गुड्स की डिलीवरी को लेने से मना कर देता है या फिर इग्नोर कर देता है गुड्स की डिलीवरी को, तो फिर उस केस में बायर के ऊपर जो है क्या लाइबिलिटी आती है। तो अब देखिए इस पॉइंट में क्या है, देखिए समझिए, जो आपका सेलर है वो जो है तैयार है गुड्स को डिलीवर करने के लिए, यानी गुड्स को देने के लिए तैयार है वो। तो इसके लिए वो जो है बायर को रिक्वेस्ट करता है कि आओ आप आकर डिलीवरी ले जाओ। तो बायर जब आएगा तो सेलर जो है खुशी खुशी उसको गुड्स दे देगा। It is as simple as that. ठीक है, ये अज्यूम किया जाएगा कि सेलर बिल्कुल तैयार है गुड्स को देने के लिए और उसने बायर को रिक्वेस्ट करी है आके गुड्स को ले जाने की, लेकिन जो बायर होता है वो जो है within a reasonable time goods को नहीं ले जाता या फिर वो जो है उसकी बात को इग्नोर कर देता है। Buyer does not take delivery of goods. ठीक है, तो यहां पर जो बायर होगा वो लाइबल होगा किस चीज के लिए? Buyer is liable for any loss incurred by seller for charges for care custody of goods. तो बायर के गुड्स की डिलीवरी ना ले जाने की वजह से अगर सेलर को कोई भी नुकसान होता है, कोई भी लॉस होता है, तो उस लॉस के लिए जो है बायर लाइबल होगा, यानी कि लॉस को कंपनसेट करेगा बायर, और साथ में सेलर का जो भी खर्चा हुआ है गुड्स के देखभाल करने में, ठीक है, जो भी उसके चार्जेस लगे हैं उन चार्जेस के लिए भी, उस खर्चे के लिए भी जो है बायर लाइबल होगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल ए है और बी है। अब ए जो है 100 यूनिट्स खरीदेगा बी से गुड्स के, ठीक है, कोई भी गुड्स हो सकते हैं, तो उसके 100 यूनिट्स जो है ए बी से खरीदेगा। अब बी बिल्कुल तैयार है उनको डिलीवर करने के लिए गुड्स को, तो वो जो है ए से रिक्वेस्ट करता है कि आप आके जो है अपने गुड्स को ले जाओ, मैं देने को तैयार हूं, मैंने पैक वैक सब कर दिया है, आपको बस आके ले जाना है। तो ये रिक्वेस्ट जो है बी ए से करता है। अब देखिए यहाँ पर ए जो है, जो कि हमारा बायर है, उसकी ड्यूटी बनती है कि वो जो है within a reasonable time B के पास जाके उन गुड्स को ले आए। अब यहाँ पे क्या होता है, एक दिन बीत जाता है, दो दिन बीत जाता है, ए ना कोई रिस्पॉन्स नहीं देता बी को, वो उसको ये भी नहीं कहता कि मेरे को गुड्स नहीं चाहिए, और जबकि बी ने रिक्वेस्ट भी कर रखी होती है। अगर ए को नहीं चाहिए थे तो उसको सेलर को इन्फॉर्म करना है कि मेरे को गुड्स नहीं चाहिए, लेकिन यहाँ पर ए इन्फॉर्म भी नहीं करता, हो सकता है कि उसने इग्नोर कर दिया उसकी बात को या फिर वो लेना ही नहीं चाहता। तो यहाँ पर क्या होता है, with in a reasonable time, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, जो भी होगा, ठीक है, तो वो जो है कॉन्ट्रैक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट डिपेंड करता है। अब क्या होता है, तीन दिन बाद जो है अचानक से गुड्स जो है खराब हो जाते हैं, बारिश होती है काफी और गुड्स खराब हो जाते हैं उसमें। तो यहाँ पर जो भी लॉस हुआ है गुड्स का, ठीक है, वो ए को बेयर करना पड़ेगा, बी उसको बेयर नहीं करेगा, ए बेयर करेगा, यानी कि बी जो है अपने पैसे ले लेगा ए से और उसको बोलेगा कि भैया अब ये गुड्स तुम्हारे ही थे, तो जो भी नुकसान होगा तुम्हें ही उठाना पड़ेगा, मेरे को तुम्हें पैसों से मतलब है।
और साथ में चार दिन तक इन गुड्स को संभाल के रखने में जो भी खर्चा हुआ है बी का, बिजली पानी वगैरह का, वो भी जो है ए बी को देगा, क्योंकि यहाँ पर सेलर के रिक्वेस्ट करने के बाद भी बायर ने जो है डिलीवरी नहीं ली गुड्स की। इसके बाद इसमें दूसरा पॉइंट हमारा, ये हमारा पहला पॉइंट था, rights of seller will not be affected if the contract is repudiated due to buyer not taking delivery. अब देखिए, बायर अगर डिलीवरी नहीं लेगा तो ऑब्वियस है कॉन्ट्रैक्ट क्या हो जाएगा, रेपुडिएट, यानी कि कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, तो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि सेलर के जो राइट्स हैं वो भी जो है खत्म हो जाएंगे। सेलर का क्या राइट है यहाँ पे कि वो जो है ये सारे लॉसेस जो भी इंकर किए हैं उसने, उसके लिए बायर लाइबल है, और जो भी खर्चा हुआ है उसका गुड्स को देखभाल करने में, तो वो खर्चा भी जो है वो बायर से ले सकता है। तो अगर कॉन्ट्रैक्ट जो है कैंसिल हो गया है बायर के डिलीवरी ना लेने से, तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो सेलर होगा वो जो है ये खर्चे नहीं ले सकता बायर से। चाहे कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल ही क्यों ना हो गया हो, फिर भी सेलर के राइट्स के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो आइए एक बार यहाँ से जो है रीड कर लेते हैं section 44, liability of the buyer for neglecting or refusing delivery of goods. When the seller is ready and willing to deliver the goods and request the buyer to take delivery and the buyer does not within a reasonable time after such request take delivery of goods, he is liable to the seller for any loss occasioned by his neglect or refusal to take the delivery and also for a reasonable charge for the care and custody of goods. Provided further that nothing in this section shall affect the rights of the seller where the neglect or refusal of the buyer to take the delivery amounts to a repudiation of the contract. तो काफी सिंपल पॉइंट्स है इस वीडियो में, ठीक है, ज्यादा कुछ समझने के लिए था नहीं। अगर आप लोग प्लेन रीडिंग भी करते तो भी जो है पॉइंट्स क्लियर हो जाते। Rights of an unpaid seller. देखिए सबसे पहले तो अनपेड सेलर का मतलब क्या होता है, एक ऐसा सेलर जिसने गुड्स की ओनरशिप तो दे दी है लेकिन अभी तक उसको जो है गुड्स का प्राइस नहीं मिला है। किससे नहीं मिला है? ऑफ कोर्स बायर से प्राइस नहीं मिला है। तो फिर ऐसे सेलर को हम क्या बोलते हैं, अनपेड सेलर। अब हम लोग ये देखते हैं कि अगर जो अनपेड सेलर होता है उसको प्राइस जो है नहीं मिल पाता किसी भी रीजन की वजह से, जो भी रीजंस हम लोग आगे चल के पढ़ेंगे, तो फिर उसके पास क्या-क्या राइट्स आते हैं। तो देखिए जो आपका अनपेड सेलर होता है उसके पास दो राइट्स होते हैं। कौन-कौन से? एक होता है राइट्स अगेंस्ट गुड्स, गुड्स के अगेंस्ट में राइट्स, और दूसरा होता है against buyer, right against buyer. तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे राइट अगेंस्ट गुड्स, कि गुड्स के अगेंस्ट में क्या-क्या राइट्स होते हैं। तो सबसे पहला टॉपिक हमारा यही है, right of unpaid seller against the goods. जो आपका अनपेड सेलर है उसके पास गुड्स के अगेंस्ट में दो राइट्स होते हैं।
एक होता है राइट ऑफ लियन और दूसरा होता है right of stoppage of goods in transit. तो एक अनपेड सेलर के पास जो है गुड्स के अगेंस्ट में ये दो राइट्स होते हैं, राइट ऑफ लियन और right of stoppage in transit. इस वाली वीडियो में हम लोग जो है राइट ऑफ लियन को समझेंगे कि राइट ऑफ लियन में जो अनपेड सेलर है उसके पास गुड्स के अगेंस्ट में कैसे राइट आते हैं। तो सबसे पहला है हमारा राइट ऑफ लियन। तो देखिए जो आपका राइट ऑफ लियन होता है, अब ऑब्वियस है किसका राइट है ये, एक अनपेड सेलर का, ठीक है। और वो ये राइट कब एक्सरसाइज कर सकता है, तो देखिए इसके लिए जो आपका बेसिक रूल है राइट ऑफ लियन को एक्सरसाइज करने का, right of lien to be exercised only when goods are in the possession of seller. देखिए अभी हम समझेंगे कि राइट ऑफ लियन का मतलब क्या होता है, लेकिन आप पहले एक बात समझ लीजिए, जो आपका अनपेड सेलर है वो इस राइट को कब यूज कर सकता है, कब एक्सरसाइज कर सकता है, जब गुड्स का पोजेशन अनपेड सेलर के पास ही हो। अगर गुड्स का पोजेशन उसके पास नहीं है फिर उस केस में राइट ऑफ लियन आपका जो है एक्सरसाइज नहीं हो सकता। तो ये एक फोरमोस्ट बेसिक रूल है जो कि राइट ऑफ लियन के यूज के लिए बताया गया है कि कोई भी अनपेड सेलर जो है वो राइट ऑफ लियन का यूज तभी कर सकता है जब गुड्स का पोजेशन उसके पास हो। अब देखते हैं किन किन केसेस में राइट ऑफ लियन यूज हो सकता है और इसका मतलब क्या है। तो देखिए सबसे पहले तो लियन का मतलब क्या होता है। लियन का मतलब होता है राइट टू पोजेस, और इस केस में क्या पोजेस कर रहा है सेलर, गुड्स को पोजेस कर रहा है। तो आप कह सकते हैं Sales of Goods Act के हिसाब से लियन का मतलब क्या है, right to possess goods until the price for them is paid by the buyer. मतलब देखिए अनपेड सेलर कौन है, जिसको अभी तक प्राइस पे नहीं हुआ है उसके गुड्स का, और गुड्स का पोजेशन जो है सेलर के पास ही है। तो यहां पर लियन का मतलब क्या है कि जो अनपेड सेलर है वो गुड्स को तब तक रिलीज नहीं करेगा बायर को जब तक बायर जो है उन गुड्स का प्राइस पे ना कर दे। और अगर उस प्राइस के बदले जो सेलर है वो जो है गुड्स को अपने पास रिटेन करके रख रहा है तो फिर हम इसमें क्या बोलेंगे कि जो अनपेड सेलर है उसने जो है राइट ऑफ लियन का यूज किया है।
जैसे कि ए और बी के बीच जो है एक contract of sale बनता है, किसके बीच? ए और बी के बीच, कि बी जो है ए को गुड्स बेचेगा। अब देखिए ए ने पेमेंट नहीं करी है गुड्स की, लेकिन बी ने जो है गुड्स की ओनरशिप ए को ट्रांसफर कर दी है और बी ऐसा कर भी सकता है। लेकिन यहाँ पे बी कौन है अभी? अनपेड सेलर, कि अभी तक बी को जो है उसके गुड्स का प्राइस नहीं मिला है, लेकिन गुड्स की ओनरशिप जो है ए के पास चली गई है, लेकिन गुड्स का पोजेशन अभी भी बी के पास ही है। तो यहां पर अगर ए जो है टाइम पर प्राइस को पे नहीं कर पाता, फिर बी जो है राइट ऑफ लियन का यूज करके गुड्स को अपने पास रिटेन कर सकता है। यानी कि वो जो है जब तक उसको प्राइस ना मिल जाए तब तक जो है वो गुड्स को ए को नहीं देगा। और ये राइट जो है लॉ ने एक अनपेड सेलर को दिया है कि वो ऐसा कर सकता है, इवन दो ओनरशिप गुड्स की किसके पास है? बायर के पास, यानी कि ए के पास है हमारे इस एग्जाम्पल में। तो यहाँ पर जो बी है वो चाहे तो राइट ऑफ लियन का यूज करके गुड्स को अपने पास रिटर्न करके रख सकता है जब तक ए जो है उनके रिगार्डिंग प्राइस पे ना कर दे। अब देखते हैं किन किन केसेस में राइट ऑफ लियन जो है यूज हो सकता है। सबसे पहला पॉइंट है इसमें आपका goods sold without any stipulation as to credit, कि गुड्स जब बेचे गए तो उधार पे नहीं बेचे गए, लिखा हुआ है ना without any stipulation as to credit, यानी कि बिना क्रेडिट की कंडीशन के बेचे गए, कि कैश बेसिस पे जो है, आप इसको लिख सकते हो शॉर्ट में कैश बेसिस, कैश बेसिस पे जो है गुड्स बेचे जा रहे हैं। अब यहां पर मान लो ए और बी है, बी जो है ए को कैश बेसिस पे गुड्स बेचेगा, तो ऑब्वियस है वो गुड्स का पोजेशन कब रिलीज करेगा ए को, जब ए जो है कैश दे देगा। अगर ए जो है मना कर देता है कैश देने से तो फिर बी के पास राइट ऑफ लियन आ जाएगा। राइट ऑफ लियन के तहत बी जो है गुड्स को अपने पास रिटर्न करके रख सकता है जब तक ए जो है उनके रिगार्डिंग कैश पे ना कर दे। क्लियर है, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है, बहुत ही सिंपल पॉइंट था ये। अब इसमें हमारा दूसरा point, goods sold on credit, उधार पर जो है गुड्स बेचे गए हैं, यानी कि गुड्स की ओनरशिप ट्रांसफर कर दी गई है, ठीक है, और पैसे जो हैं बाद में आएंगे, जो भी टाइम पीरियड फिक्स होगा, ठीक है, जो भी क्रेडिट टर्म फिक्स हो गई, क्रेडिट पीरियड जो भी फिक्स होगा उस पीरियड के दौरान जो है पैसे आएंगे बायर से। लेकिन हाँ, इसमें ध्यान रखना है क्योंकि राइट ऑफ लियन पढ़ रहे हैं हम लोग, तो राइट ऑफ लियन का बेसिक रूल क्या है, गुड्स का पोजेशन किसके पास होना चाहिए, अनपेड सेलर के पास, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल ए है और बी है, बी ने जो है ए के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट किया है गुड्स बेचने का, ठीक है, contract of sale किया है, सिंपल। अब यहाँ पे जो गुड्स हैं उनकी ओनरशिप ए के पास जा चुकी है, जो भी गुड्स थे उनकी क्या जा चुकी है, ओनरशिप जो है ए के पास जा चुकी है, लेकिन गुड्स का जो पोजेशन है वो अभी भी बी के पास ही है, जो कि हमारा एक अनपेड सेलर है। अब एक महीने का टाइम पीरियड जो है बी ने दिया ए को, दस हजार रुपये के गुड्स खरीदे ए ने, ठीक है। बी ने ए से बोला कि आपके पास एक महीने का टाइम है दस हजार रुपये पे करने के लिए। ए कहता है ठीक है। तो यहाँ पर हमारा क्रेडिट टर्म कितना हुआ, एक महीने का, यानी कि आप कह सकते हो क्रेडिट पीरियड कि ए को जो है एक महीने में दस हजार रुपये देने पड़ेंगे। लेकिन अगर यहाँ पर एक महीने के एक्सपायरी के बाद ए जो है पैसे नहीं देता है तो फिर राइट ऑफ लियन के तहत बी जो है जो भी उसके पास गुड्स पड़े हुए हैं वो उनको अपने पास रिटेन करके रख सकता है। जब तक ए पैसे नहीं देगा तब तक जो है बी उन गुड्स को रिलीज नहीं करेगा। तो राइट ऑफ लियन कब आया इस केस में, जब वो क्रेडिट पीरियड या फिर क्रेडिट टर्म जो है एक्सपायर हो गई, तब जो है right of lien unpaid seller के पास यानी कि बी के पास आ गया। क्लियर है, कोई डाउट? ये भी सिंपल पॉइंट था काफी। अब इसमें हमारा third point, buyer becomes insolvent. Buyer जो है Insolvent हो गया, उसका दिवालिया निकल गया। तो ऑब्वियस है जो पर्सन Insolvent हो जाता है इसका मतलब क्या होता है कि वो जो है पर्सन अब अपने डेट्स को पे नहीं कर सकता, अपनी लाइबिलिटी को पे ऑफ नहीं कर सकता। जैसे कि फॉर एग्जांपल सेम एग्जांपल लेते हैं, बी ने एक महीने का टाइम पीरियड दिया दस हजार रुपये पे करने के लिए ए को गुड्स के लिए। गुड्स का पोजेशन किसके पास है, अभी बी के पास ही है। तो यहाँ पर फिफ्टीन डेज जो है एक्सपायर हो चुके हैं, ठीक है। तो अभी तो क्रेडिट पीरियड जो है खत्म नहीं हुआ है, अभी पंद्रह दिन और है, है ना, एक महीने के हिसाब से देखा जाए तो नॉर्मली। अब क्या होता है, सोलहवें दिन सिक्सटींथ डे जो ए होता है वो Insolvent हो जाता है। अब देखिए यहां पर चाहे क्रेडिट पीरियड एक्सपायर ना हुआ हो, ठीक है, लेकिन ए जो है वो जो है Insolvent हो गया। अब ए Insolvent हो गया, इसका मतलब क्या है, ए जो है अब कभी भी गुड्स के पैसे नहीं पे कर पाएगा बी को, क्योंकि अब वो अपने किसी भी डेट को पे नहीं कर पाएगा, तभी जो है वो Insolvent हुआ है। तो यहां पर जैसे ही बायर Insolvent होगा तो उसी समय जो आपका अनपेड सेलर है उसके पास जो है राइट ऑफ लियन रहेगा, और राइट ऑफ लियन के तहत जो बी है वो जो है गुड्स को रिटेन कर लेगा, यानी कि फिर बी बाउंड नहीं है गुड्स को डिलीवर करने के लिए ए को, इवन दो गुड्स की ओनरशिप जो थी वो किसके पास थी, ए के पास थी। ठीक है, क्लियर है, कोई डाउट इसमें? ये भी आसान था। तो हमने अभी तक जो भी समझा है उसको एक बार यहाँ से रीड कर लेते हैं, वही सेम बातें लिखी हुई हैं। सेलर्स लियन यानी कि right of lien, section 47, subject to the provisions of this act, the unpaid seller of goods who is in possession of them is entitled to retain possession of them until payment or tender of the price in the following cases. तो इन केसेस में जो है आपका अनपेड सेलर गुड्स को रिटर्न करके रख सकता है जब तक कि उसके पास पेमेंट ना आ जाए।
Where the goods have been sold without any stipulation as to credit, or where the goods have been sold on credit but the term of credit has expired, or where the buyer becomes insolvent. इसमें एक और लाइन लिखी हुई है, the seller may exercise his right of lien notwithstanding that he is in possession of the goods as agent or bailee for the buyer. देखिए अभी मैंने क्या बताया आपको, जब हम ये समझ रहे थे कि ओनरशिप जो है ट्रांसफर हो चुकी है बायर के पास, यानी कि गुड्स किसके हैं, बायर के हैं, लेकिन पोजेशन किसके पास है, सेलर के पास है। तो यहां पर सेलर जो है एज अ बेली बायर के गुड्स को होल्ड करके रख रहा है, या फिर आप कह सकते हो एज एन एजेंट बायर के गुड्स को होल्ड करके रख रहा है। हमने बेलमेंट में जो है ये तो पढ़ा था कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी में कि बेलमेंट का मतलब क्या होता है, जब आप अपनी चीज जो है किसी को रखने के लिए दे देते हो टेम्परेरी पीरियड के लिए। तो यहां पर भी क्या है, गुड्स किसके हो गए हैं, बायर के। तो बायर के गुड्स को सेलर होल्ड करके रख रहा है उसके बिहाफ पे, लेकिन अगर बायर जो है प्राइस पे नहीं करेगा तो लॉ ने उसको राइट दे दिया है कि चाहे आपके पास गुड्स का जो पोजेशन है वो जो है एज एन एजेंट या फिर एज अ बेली है बायर के बिहाफ पे, लेकिन आप जो है फिर भी राइट ऑफ लियन का यूज कर सकते हो। कौन यूज कर सकता है, जो आपका अनपेड सेलर है, ठीक है। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसके पास गुड्स का जो पोजेशन है वो या तो एज एन एजेंट है या फिर एज अ बेली है। अगर उसको प्राइस जो है नहीं मिला अपने गुड्स का तो वो जो है राइट ऑफ लियन का यूज कर सकता है। लेकिन राइट ऑफ लियन कब यूज कर सकता है वो, जब गुड्स का पोजेशन उसके पास हो। अब राइट ऑफ लियन में हमारे दो पॉइंट्स और है, इन दो पॉइंट्स को डिस्कस करने के बाद हमारा राइट ऑफ लियन जो है खत्म हो जाएगा। देखिए अगला पॉइंट है इसमें हमारा पार्ट डिलीवरी का। तो पार्ट डिलीवरी का मतलब क्या है कि अभी पूरे गुड्स की डिलीवरी नहीं हुई है, आधे गुड्स के या फिर कुछ पार्ट की जो है डिलीवरी हुई है। जैसे कि फॉर एग्जांपल ए और बी है, अब बी ने ए के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया कि वो उसको जो है हंड्रेड यूनिट्स बेचेगा किसी भी गुड्स के। अब बी क्या करता है, बी जो है फिफ्टी यूनिट्स डिलीवर कर चुका है, फिफ्टी यूनिट्स डिलीवर्ड। लेकिन हाँ यहाँ पे बात ध्यान रखनी है क्योंकि अनपेड सेलर के राइट के बारे में बात हो रही है, तो इसलिए बी कौन है हमारा, एक अनपेड सेलर, कि उसको अभी तक जो है अपने गुड्स का प्राइस नहीं मिला है। तो कॉन्ट्रैक्ट तो सौ यूनिट्स का था, जिसमें से फिफ्टी यूनिट्स ऑलरेडी ए को जो है मिल चुकी हैं। लेफ्ट कितनी हुई, यानी कि बची कितनी, पचास यूनिट ही बची, सौ में से गई तो। तब देखिए यहां पर राइट ऑफ लियन एक्सरसाइज करने के लिए इंपॉर्टेंट क्या था कि गुड्स का पोजेशन अनपेड सेलर के पास ही हो। अब अनपेड सेलर के पास जो है आधे गुड्स का पोजेशन नहीं है, क्योंकि 100 में से 50 यूनिट्स वो ए को भेज चुका है, उसके पास बची हैं 50 यूनिट्स। तो जो बचे हुए गुड्स हैं उनके ऊपर जो सेलर है वो जो है राइट ऑफ लियन एक्सरसाइज कर सकता है, या फिर आप कह सकते हो कि बचे हुए गुड्स के ऊपर सेलर जो है राइट ऑफ लियन का यूज कर सकता है। यानी कि जब तक सेलर को पेमेंट नहीं मिल जाती अपने गुड्स की, तब तक जो है वो बचे हुए गुड्स को रिटेन करके रख सकता है। ठीक है, क्लियर है। Unpaid seller made part delivery, right of lien on rest of the goods. तो जो भी गुड्स बच जाएंगे उसके पास पोजेशन में, उन गुड्स के ऊपर जो है unpaid seller right of lien exercise कर सकता है। अब राइट ऑफ लियन में आपका last point termination of lien. Right of lien जो है अनपेड सेलर के पास से कब खत्म हो जाएगी? तो देखिए जरूरी क्या था राइट ऑफ लियन को यूज करने के लिए? गुड्स का पोजेशन। अगर गुड्स का पोजेशन चला गया सेलर से तो फिर उसके पास राइट ऑफ लियन नहीं रहेगा, फिर वो राइट ऑफ लियन यूज नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो इसमें हमारे तीन केसेस हैं, आइए एक एक करके जो है डिस्कस करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है इसमें goods delivered without reserving right of disposal. Right of disposal हमने जो है अलग से पढ़ा था इसका टॉपिक कि राइट ऑफ डिस्पोजल का मतलब क्या होता है। अगर सेलर जो है किसी कैरियर को अपॉइंट करता है गुड्स को भिजवाने के लिए, गुड्स को डिलीवर करवाने के लिए, किसको? बायर को, और राइट ऑफ डिस्पोजल वो रिजर्व करता है। इसका मतलब क्या है कि सेलर कोई ऐसी कंडीशन लगाता है कि उस कंडीशन को फुलफिल करने के बाद ही बायर को जो है गुड्स मिलेंगे। तो फिर हम लोग क्या कहते हैं कि सेलर ने जो है राइट ऑफ डिस्पोजल रिजर्व करके रखा हुआ है। जैसे कि फॉर एग्जांपल ए है और बी है। अब ए जो है वो रहता है दिल्ली में, बी रहता है मुंबई में। अब ए को गुड्स डिलीवर करने हैं बी को, जो कि मुंबई में रहता है। ए जो है सी को अपॉइंट करता है, जो कि कौन है? एक कैरियर है, एक कह सकते हो ट्रांसपोर्टर है वो एक, जिसका काम ही क्या है? गुड्स को पहुंचाना उनके डेस्टिनेशन तक। ए सी को अपॉइंट करता है और ए जो है सी से क्या कहता है? सी को गुड्स डिलीवर करता है, ये गुड्स डिलीवर्ड टू कैरियर। किस चीज के लिए डिलीवर किए हैं? ताकि सी जो है बी के पास इन गुड्स को पहुंचा सके। ए सी से कहता है कि जाओ जाके इन गुड्स को बी को दे देना, ठीक है, बस इतना ही कहता है। तो यहां पर हम लोग कह सकते हैं कि ए ने जो है बिना राइट ऑफ डिस्पोजल रिजर्व किए कैरियर को गुड्स डिलीवर कर दिए हैं ताकि बायर के पास गुड्स जा सके।
तो यहाँ पर मान लीजिए ए जो है कौन है, एक अनपेड सेलर, उसको अभी तक जो है प्राइस पे नहीं हुआ था। अब यहाँ पर अगर ए जो है अपने कैरियर को गुड्स डिलीवर करता है बिना राइट ऑफ डिस्पोजल रिजर्व किए, तो जो कैरियर होगा वो भी जो है ऐसे ही गुड्स जाके बी को दे देगा। तो यहाँ पर जैसे ही ए ने गुड्स सी को दिए, जो कि ट्रांसपोर्टर है हमारा कैरियर है, उसी समय उसका राइट ऑफ लियन जो है खत्म हो गया, क्योंकि उसने राइट ऑफ डिस्पोजल को अपने पास रिजर्व नहीं किया था। अब इसमें दूसरा पॉइंट है हमारा, बायर और his agent lawfully obtains possession of goods. Buyer या फिर उसका एजेंट जो है लीगली गुड्स का पोजेशन ऑब्टेन कर ले। जैसे कि फॉर एग्जांपल सेम एग्जांपल लेते हैं, ए और बी है, बी मुंबई में रहता है, ए दिल्ली का है। बी ने अपने एजेंट डी को, अपने एजेंट को दिल्ली भेजा ए के साथ डील करने के लिए, कॉन्ट्रैक्ट बनाने के लिए। अब डी जो है बी के नाम का कॉन्ट्रैक्ट बनाएगा, क्योंकि डी जो है बी का एजेंट है। तो यहाँ पर प्राइस जो है बाद में पे होगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो ए है वो गुड्स डी को दे देता है, वो कहता है प्राइस पे बाद में कर देना, तुम गुड्स ले जाओ। और यहाँ पर बी जो है बाद में प्राइस नहीं पे कर पाता, लेकिन वो पे तो नहीं कर पाता, लेकिन क्या राइट ऑफ लियन यूज कर सकता है ए? नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि गुड्स का पोजेशन जो है उसने अपने पास से निकाल दिया था, उसने जो है बायर के एजेंट को गुड्स का पोजेशन दे दिया था, और जो एजेंट था उसके पास भी जो है लीगली पोजेशन आया था गुड्स का, उसने जो है कोई जोर जबरदस्ती से पोजेशन नहीं लिया था, ए ने जो है खुद अपनी मर्जी से गुड्स का पोजेशन उसको दे दिया था। तो एक केस तो आपका ये हो सकता है जहां पर राइट ऑफ लियन जो है अनपेड सेलर का खत्म हो जाएगा। इसमें हमारा तीसरा पॉइंट और आखिरी पॉइंट वेवर ऑफ लियन। ये बहुत ही सिंपल है। इसका मतलब क्या है, वेवर का मतलब क्या होता है, वेव ऑफ करना, खत्म कर देना, अबैंडन कर देना। जो अनपेड सेलर था उसने खुद ही अपना राइट ऑफ लियन जो है अबैंडन कर दिया। कैसे कर दिया? गुड्स को डिलीवर करके बायर को। जो ए था उसने बी को गुड्स भिजवा दिए और कहा प्राइस जो है बाद में पे कर देना। तो ए ने यहाँ पर खुद ही जो है अपने राइट ऑफ लियन को खत्म कर दिया, क्योंकि राइट ऑफ लियन कब तक रहेगा सेलर के पास? जब तक उसके पास गुड्स का पोजेशन है। एक बार गुड्स का पोजेशन निकल गया उसके हाथ से तो फिर राइट ऑफ लियन भी जो है खत्म उसी समय हो जाएगा। तो यहाँ पर एक केस ये भी हो सकता है जहां पर सेलर जो है खुद ही राइट ऑफ लियन को खत्म कर दे, जो कि उसके पास तब तक था जब तक गुड्स का पोजेशन उसके पास था। तो अभी हमने जो भी समझा है उसको एक बार यहाँ से रीड कर लेते हैं। Part delivery section 48, where an unpaid seller has made part delivery of the goods, he may exercise his right of lien on the remainder unless such part delivery has been made under such circumstances to show an agreement to waive the lien. Section 49, termination of lien. The unpaid seller of goods loses lien thereon when he delivers the goods to a carrier or other bailee for the purpose of transmission to the buyer without reserving the right of disposal of the goods, or when the buyer or his agent lawfully obtains possession of the goods or by waiver thereof. अच्छा, इसमें आपकी जो है एक और लाइन है, the unpaid seller of goods having a lien thereon does not lose his lien by reason only that he has obtained a decree for the price of goods. Decree का मतलब क्या होता है? डिक्री का मतलब होता है ऑफिशियल कोर्ट ऑर्डर। अगर जो सेलर था, यानी कि जो आपका अनपेड सेलर था, वो अगर कोर्ट से जाके जो है गुड्स के प्राइस का ऑफिशियल कोर्ट ऑर्डर भी लिया है, तब भी जो है उसका राइट ऑफ लियन खत्म नहीं होगा। तो ये आपकी एक एक्सेप्शन की लाइन है कि किस केस में जो है लियन खत्म नहीं होगा। सर पर मतलब समझ नहीं आया कुछ, वो गुड्स के प्राइस के लिए कोर्ट से ऑर्डर क्यों लेगा? देखिए एग्जाम्पल से समझिए इसको। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ए है और बी है। अब ए ने जो है कॉन्ट्रैक्ट किया है कि वो बी को जो है 100 यूनिट्स, जिसमें कि वो 10 रुपए पर यूनिट के हिसाब से गुड्स बेचेगा, ठीक है, 100 यूनिट बेचेगा और हर यूनिट का प्राइस कितना होगा, 10 रुपए। तो टोटल कितना हुआ? टोटल हुआ 1000 रुपए। टोटल 1000 रुपए के जो है गुड्स ए बी को बेचेगा, ठीक है। अब देखिए ए को पता है कि बी जो है क्या पता आगे चल के 10 रुपए पर यूनिट ना पे कर पाए, तो ए क्या करता है, ए जो है कोर्ट जाता है और एक डिक्री ले आता है, डिक्री फॉर प्राइस ले आता है, यानी कि official court order for price. और उसमें क्या लिखा होता है डिक्री में? डिक्री में यह लिखा होता है कि जो बी है चाहे कुछ भी हो जाए उसको जो है कम से कम 5 रुपए पर यूनिट तो देने ही देने हैं। कितने देने हैं? कम से कम 5 रुपए पर यूनिट तो देने ही देने हैं, ठीक है। तो अब ए को पता है कि बी के यहां से 5 रुपए पर यूनिट आ जाएंगे, लेकिन देखिए ये जो प्राइस का ऑफिशियल कोर्ट ऑर्डर था इसको ऑब्टेन करने के बाद भी इसका मतलब ये नहीं है कि ए का जो राइट ऑफ लियन है वो खत्म हो जाएगा। जब तक ए के पास गुड्स का पोजेशन है उसके पास जो है राइट ऑफ लियन हमेशा रहेगा, इवन दो वो जाके जो है ये भी कंफर्म करवा ले कोर्ट से कि बी इतना प्राइस पे करेगा ही करेगा। तो हम लोगों ने इस वीडियो में राइट ऑफ लियन को लेके जो जो पॉइंट डिस्कस किए हैं, I hope आपको सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। चलिए, तो हम लोगों ने जो है पिछली वीडियो में क्या समझा था कि एक अनपेड सेलर के दो राइट्स होते हैं गुड्स के अगेंस्ट में, एक होता है आपका राइट ऑफ लियन और दूसरा होता है आपका right of stoppage of goods in transit. ठीक है, या फिर जनरली ये भी कह सकते हो right of stoppage in transit. तो हमने जो है एक राइट समझ लिया था, राइट ऑफ लियन। अब जो है दूसरे राइट के ऊपर आते हैं जो कि एक अनपेड सेलर का गुड्स के अगेंस्ट में होता है, जो कि है right of stoppage in transit. इसमें जो है हम लोग सेक्शन 50 से 52 तक पढ़ेंगे। तो ये स्टार्ट करते हैं। अब देखिए सबसे पहला सवाल जो इस राइट को लेके आता है कि ये राइट जो है कब आएगा एक अनपेड सेलर के पास। ठीक है, कि जो अनपेड सेलर होगा वो जो है कब इस राइट को यूज कर पाएगा। देखिए राइट ऑफ लियन के लिए क्या था, राइट ऑफ लियन के लिए ये था कि वो राइट ऑफ लियन तभी यूज कर सकता है जब गुड्स का पोजेशन सेलर के पास हो। लेकिन एक बार गुड्स का पोजेशन उसके हाथ से निकल जाता है फिर राइट ऑफ लियन भी जो है वहीं के वहीं खत्म हो जाता है। फिर आपका चालू होता है right of stoppage in transit. यानी कि आप लोग कह सकते हो कि जब राइट ऑफ लियन एंड होगा सेलर का तो फिर उसके एंड होते ही क्या स्टार्ट हो जाएगा उसका right of stoppage in transit. I think आप लोगों के बात क्लियर हो रही होगी, है ना? क्योंकि देखिए अगर राइट ऑफ लियन जो है तब मिलता है जब गुड्स का पोजेशन हो, तो ऑब्वियस है right of stoppage in transit कब मिलेगा, जब गुड्स का पोजेशन निकल जाएगा। Right of stoppage in transit कब आएगा ये राइट उसके पास? देखिए जब बायर Insolvent हो जाएगा, बायर बिकम्स Insolvent. Insolvent हो गया इसका मतलब क्या है, बायर जो है अब गुड्स का प्राइस नहीं पे कर पाएगा और जो गुड्स का पोजेशन है वो भी जो है अनपेड सेलर के हाथ से निकल चुका है। Unpaid seller parted with possession of goods. जब ये दोनों पॉइंट्स फुलफिल हो जाएंगे उसके बाद ही जो है अनपेड सेलर के पास ये राइट आएगा। Unpaid seller has the right to stop such goods in transit. Transit का मतलब क्या होता है? ट्रांजिट का मतलब होता है जब गुड्स रास्ते में हो, यानी कि गुड्स जब बायर के पास डिलीवर होने जा रहे हैं, अभी डिलीवर हुए नहीं है, ठीक है। तो ट्रांजिट का यहाँ पे क्या मतलब है? ट्रांजिट का मतलब ये भी हो सकता है कि goods not yet delivered to buyer, या फिर आप ये भी कह सकते हो ट्रांजिट का मतलब कि ऑन द वे है गुड्स, ठीक है। तो एक बार यहां से रीड कर लेते हैं, वही सेम बातें लिखी हुई हैं जो कि हमने अभी डिस्कस करी हैं। Section 50, right of stoppage in transit, subject to the provisions of this act, when the buyer of goods becomes insolvent, the unpaid seller who has parted with the possession of the goods, यहाँ पे विद है, पार्टेड विद दी, ठीक है। तो आप लोग इसको अगर नोट डाउन करेंगे तो यहाँ पे विद दी लिख लेना।
Who has parted with the possession of the goods has the right to stopping them in transit. That is to say, he may resume possession of the goods as long as they are in the course of transit. देखिए लिखा हुआ ना क्लियरली यहाँ पे कि वो गुड्स की पोजेशन वापस कब ले सकता है, जब तक गुड्स जो हैं ट्रांजिट में हैं, यानी कि अगर गुड्स डिलीवर नहीं हुए हैं और वो रास्ते में ही हैं तो वो बीच रास्ते से गुड्स को जो है वापस मंगा सकता है। And may retain them until paid और tendered price of the goods, और वो उनको बीच रास्ते से वापस मंगवा के अपने पास रिटर्न करके रख सकता है जब तक उसको जो है अपने गुड्स का प्राइस ना मिल जाए। इसके बाद आता है आपका ड्यूरेशन ऑफ ट्रांजिट, ये इंपॉर्टेंट है आपका। इसमें हम लोग जो है अलग-अलग पॉइंट्स में समझेंगे कि कब जो है जो ट्रांजिट होती है गुड्स की, ठीक है, कि गुड्स की जो ट्रांजिट है यानी कि गुड्स जब जा रहे हैं बाहर के पास तो कब वो ट्रांजिट जो है खत्म हो जाएगी और कब माना जाएगा कि ट्रांजिट में गुड्स अभी भी हैं, यानी कि कब माना जाएगा कि गुड्स पहुंच चुके हैं या फिर कब माना जाएगा कि गुड्स अभी भी रास्ते में हैं। सबसे पहला पॉइंट है इसमें goods delivered to buyer plus buyer और his agent not took delivery yet. Sir कुछ सेंस नहीं बना इसका। यहाँ पे आप कह रहे हो गुड्स जो है बायर को डिलीवर कर दिए गए हैं, फिर आप कह रहे हो बायर या फिर उसके एजेंट ने जो है डिलीवरी नहीं ली अब तक। देखिए गुड्स डिलीवर्ड टू बायर, इसका मतलब क्या है, क्योंकि देखिए ट्रांजिट जहां पे वर्ड आएगा, right of stoppage in transit जहां पर भी आएगा ये, वहां पर ये माना जाएगा कि गुड्स जो हैं कैरियर के थ्रू भेजे जा रहे हैं। तो यहाँ पर जो ये लिखा हुआ है ना गुड्स डिलीवर्ड टू बायर, इसका मतलब क्या है कि हमने जो है कैरियर के थ्रू जो है गुड्स को डिलीवर करवाया है बायर को, लेकिन हाँ अभी तक जो है डिलीवर नहीं हुए हैं बायर के पास, ठीक है। तो अब देखिए क्या हुआ है, मान लीजिए ए है, ए ने जो है कैरियर को हायर किया सी को, जो कि बी के पास, बी कौन है, बी बायर है हमारा, ए हमारा सेलर है, यानी कि अनपेड सेलर। ए जो है सी को गुड्स डिलीवर करेगा ताकि सी जो है बी के पास इनको डिलीवर कर पाए गुड्स को। अब यहां पर क्या होता है, मान लीजिए बी मुंबई में रहता है, सी जो है मुंबई में उस जगह पे पहुंच जाता है जहां पर बी ने उसको बोला था कि वहां पे गुड्स जो है डिलीवर कर देना, जो भी जगह हो वो, चाहे कोई वेयर हाउस हो या फिर फैक्ट्री हो या फिर उसका गोडाउन ही क्यों ना हो, ठीक है। अब जो सी है जो कि हमारा कैरियर है वो जो है गुड्स लेके पहुंच गया है, लेकिन जो बायर है या फिर उसका एजेंट है उसने अभी तक जो है डिलीवरी नहीं ली है कैरियर से। कैरियर ने पहुंचा दिए गुड्स बायर की जगह पर, लेकिन अभी तक बायर या फिर उसका एजेंट जो है डिलीवरी लेने नहीं पहुंचा है।
तो फिर माना जाएगा कि गुड्स जो हैं वो अभी भी ट्रांजिट में ही हैं। Goods deemed to be in transit, यानी कि ये माना जाएगा कि गुड्स अभी भी रास्ते में ही है और जो ए है वो अगर चाहे तो right of stoppage in transit का यूज करके गुड्स को वापस मंगा सकता है। ठीक है, लेकिन वो कब मंगा सकता है? जब बायर Insolvent हो जाए, जो कि इस केस में नहीं हुआ है। लेकिन हाँ, ये जरूर माना जाएगा कि गुड्स अभी भी ट्रांजिट में ही है, ट्रांजिट जो है अभी भी खत्म नहीं हुई है। अब दूसरा पॉइंट देखिए, बायर जो है गुड्स को रिजेक्ट कर देता है, गुड्स रिजेक्टेड बाय बायर, यानी कि अभी जो गुड्स हैं वो रास्ते में ही हैं। बायर फोन करके सेलर को बोलता है कि मुझको गुड्स नहीं चाहिए, और गुड्स का पोजेशन किसके पास है? ऑब्वियस है, कैरियर के पास, क्योंकि वो गुड्स को पहुंचा रहा है। Possession of goods with carrier. तो अगर ऐसा सिनेरियो हो कि गुड्स के पहुंच जाने से पहले बायर जो है रिजेक्ट कर दे गुड्स को और गुड्स का पोजेशन कैरियर के पास हो, तब भी जो है माना जाएगा कि गुड्स अभी भी रास्ते में ही है, यानी कि अभी भी ट्रांजिट में ही है। Goods deemed to be in transit. जैसे कि सेम एग्जांपल लेते हैं, ए ने जो है सी को गुड्स दिए ताकि वो बी के पास पहुंचा सके। अब सी गुड्स लेके जा ही रहा था, रास्ते में था, बी इतने में ए को फोन करके कहता है मुझको गुड्स नहीं चाहिए, मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगा। और गुड्स किसकी पोजीशन में है? सी की पोजीशन में, जो कि कैरियर है। तो यहां पर यह माना जाएगा कि गुड्स अभी भी रास्ते में ही हैं। हाँ, मान लो अगर ए ने जो है मना कर दिया कि मैं भी जो है फिर गुड्स को वापस नहीं लूंगा, तो भी जो है ट्रांजिट नहीं खत्म होगी। जब तक गुड्स का पोजीशन कैरियर के पास है तब तक जो है ट्रांजिट खत्म नहीं होगी। ठीक है, इसके बाद है हमारा तीसरा point, goods delivered to a ship chartered by buyer. देखिए क्या मतलब है इसका कि सेलर ने जो है गुड्स को डिलीवर किया है शिप को, ताकि जो शिप है वो जो है बायर के पास गुड्स को पहुंचा सके। लेकिन उस शिप को हायर किसने किया था गुड्स को डिलीवर करवाने के लिए? वो बायर ने किया था। जैसे कि ए जो है शिप के थ्रू गुड्स भिजवाना चाहता है बी को, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इस शिप को जो हायर है वो जो है बायर ने किया है। तो यहां पर जैसे ही आप जो है एक ऐसे कैरियर को या फिर एक ऐसे शिप को जो है आप गुड्स देते हो जिसको बायर ने हायर किया है, तो फिर उसी समय जो है जो ट्रांजिट है आपकी वो खत्म हो जाएगी। सेम चीज जो है आपकी कैरियर पे भी अप्लाई होती है। ठीक है, कि अगर जो कैरियर है जो कि ट्रांसपोर्टर है वो जो है बायर का है, कि बायर ने जो है उसको हायर किया है ताकि जो उसका ट्रांसपोर्टर होगा बायर का वो जो है सेलर से गुड्स ला सके। तो जैसे ही अनपेड सेलर उसको गुड्स देगा ऐसे ट्रांसपोर्टर को, तो उसी समय जो है ट्रांजिट खत्म हो जाएगी, यानी कि जो अनपेड सेलर का right of stoppage in transit है वो उसी समय एंड हो जाएगा। तो शिप के केस में कौन होता है? शिप के केस में मास्टर होता है उसका शिप का। ठीक है, हर शिप का एक मास्टर होता है या फिर आप उसको कैप्टन भी कह सकते हो।
तो फिर अगर एक ऐसा शिप जिसको बायर ने हायर किया था उसको डिलीवर किए गए हैं गुड्स ताकि वो बायर के पास पहुंचा सके, तो फिर ये माना जाएगा कि जो गुड्स का पोजेशन है वो जो है शिप के मास्टर के पास है और उस मास्टर को जो है बायर का एजेंट या फिर कैरियर कहा जाएगा। Goods in possession of master as a carrier और एजेंट ऑफ बायर। तो ये माना जाएगा कि जो मास्टर है शिप का वो जो है बायर का एज अ कैरियर या फिर एज अ एजेंट जो है गुड्स को पोजेस कर रहा है। इसके बाद है हमारा fourth point, part delivery made to buyer. Part delivery मतलब जैसे कि ए, बी और सी। सी कौन है? सी तो कैरियर है, ठीक है। अब ए और बी के बीच कॉन्ट्रैक्ट होता है, ए जो है हंड्रेड यूनिट्स बेचेगा बी को, ठीक है, सोल्ड करेगा बी को। अब हंड्रेड में से फिफ्टी यूनिट्स जो है ए सी को यानी कि जो कैरियर है उसको दे देता है और कैरियर जो है इन फिफ्टी यूनिट्स को बी को डिलीवर कर देता है। ये डिलीवर्ड हो चुकी हैं, बी के पास पहुंच चुकी है। तो फिर जो बाकी बची फिफ्टी हैं, फिफ्टी आर लेफ्ट। जब सौ यूनिट्स में से पचास यूनिट डिलीवर हो चुकी हैं तो बची कितनी? पचास, जो कि सेलर के पास है। अब देखिए अब क्या होता है, जैसे ही पचास डिलीवर होती है बी के पास, सी वापस ए के पास जाता है और जो बाकी बची हुई पचास होती हैं उनको लाता है। अब देखिए जब वो पहले वाली पचास यूनिट्स पहुंच गई बी के पास तो उसी समय सारे गुड्स के रिस्पेक्ट में जो ट्रांजिट है वो खत्म हो गई। इनफैक्ट जो बची हुई पचास यूनिट अभी रास्ते में ही है उनके रिस्पेक्ट में भी जो ट्रांजिट है वो खत्म हो जाएगी, उसको एंड मान लिया जाएगा। Transit for remaining goods comes to end even in transit. जो बचे हुए गुड्स हैं जो कि अभी रास्ते में ही हैं उनके लिए मान लिया जाएगा कि उनका भी ट्रांजिट जो है खत्म हो चुका है। तो एक बार जो है यहाँ से रीड कर लेते हैं, वही सारी सेम बातें हैं जो कि हमने यहाँ पर डिस्कस करी हैं। Section 51, duration of transit. Goods are deemed to be in the course of transit from time when they are delivered to a carrier or other bailee for the purpose of transmission to the buyer until the buyer or his agent on that behalf takes delivery of them from such carrier or other bailees. तो अगर आपने कैरियर को जो है गुड्स डिलीवर किए हैं और बायर या फिर उसके एजेंट ने अभी तक डिलीवरी नहीं ली है तो फिर माना जाएगा कि जो ट्रांजिट है गुड्स का वो अभी खत्म नहीं हुआ है, जैसे कि हमने यहाँ पे पढ़ा था। If the goods are rejected by the buyer and the carrier or other bailees continue in possession of them, the transit is not deemed to be an end even if the seller has refused to receive them back.
When goods are delivered to a ship chartered by the buyer, it is a question depending on the circumstances of the particular case whether they are in possession of the master as a carrier or as an agent of the buyer. तो अगर आपने जो है शिप को गुड्स डिलीवर किए हैं ताकि वो बायर के पास गुड्स पहुंचा सके, या फिर किसी ऐसे कैरियर को डिलीवर किए हैं गुड्स जिसको हायर किसने किया हो, बायर ने, और उस शिप को हायर किसने किया हो, बायर ने, तो फिर वहां पर ये माना जाएगा कि जो मास्टर है शिप का या फिर जो ट्रांसपोर्टर है कैरियर का, वो जो है बायर का एज अ कैरियर या फिर एज एन एजेंट जो है गुड्स को पोजेस कर रहा है। फिर इसमें last point, where part delivery of the goods has been made to the buyer or his agent on that behalf, the remainder of the goods may be stopped in transit unless such part delivery has been given in such circumstances as to show an agreement to give up possession of the whole of the goods. अब right of stoppage in transit में आपका लास्ट टॉपिक है ये, how stoppage in transit is effected. इसका मतलब है कि कब माना जाएगा कि अनपेड सेलर ने जो है अपना right of stoppage in transit का एक्सरसाइज किया है, उसको यूज किया है। तो देखिए सबसे पहला पॉइंट इसमें कैसे कर सकता है वो, यानी कि हम कब मान सकते हैं कि उसने जो है right of stoppage in transit का यूज किया है, by taking actual possession of goods. जब गुड्स रास्ते में हो और जो सेलर है उसको पता लग जाए कि जो बायर है वो Insolvent हो चुका है और वो रास्ते से जो है गुड्स को वापस मंगा ले और एक्चुअली में उनका फिजिकल पोजेशन अपने पास ले ले, तो फिर उस समय ये माना जाएगा कि जो अनपेड सेलर है उसने जो है right of stoppage in transit का यूज किया है, उसको एक्सरसाइज किया है। या फिर दूसरा तरीका क्या है, अगर ये तरीका नहीं तो दूसरा क्या है, by giving notice to the carrier to not deliver goods. दूसरा तरीका ये हो सकता है कि जो अनपेड सेलर है वो जो है कैरियर को नोटिस भिजवा दे कि गुड्स को डिलीवर नहीं करना। यहाँ पे नोटिस भिजवाने का मतलब क्या है, यानी कि नोटिस देना नहीं, यहाँ पर ये मतलब है कि वो कैरियर को इन्फॉर्म कर दे कि गुड्स को जो है बायर को डिलीवर नहीं करना। अगर अनपेड सेलर जो है ऐसा कुछ इन्फॉर्म करता है कैरियर को कि गुड्स को डिलीवर नहीं करना है बायर को, तो फिर उस समय ये माना जाएगा कि अनपेड सेलर ने जो है right of stoppage in transit का यूज किया है। तो एक बार यहां से जो है रीड कर लेते हैं, वही सब कुछ सेम लिखा हुआ है जो कि हमने यहाँ पे डिस्कस किया है। Section 52, how is a stoppage in transit effected? The unpaid seller may exercise his right to stoppage in transit either by taking actual possession of the goods or by giving a notice of his claim to the carrier or other bailee in whose possession of the goods are. या तो एक्चुअली में पोजेस कर ले गुड्स को या फिर कैरियर को नोटिस दे दे कि गुड्स को डिलीवर ना किया जाए।
Such notice may be given either to the person in actual possession of the goods or his principal. In the latter case, the notice to be effectual shall be given at such time and in such circumstances that the principal by the exercise of reasonable diligence may communicate it to his servant or agent in time to prevent the delivery to the buyer. जैसे कि इसमें क्या होता है, जैसे कि मानो ट्रांसपोर्टर है, अब जो ट्रांसपोर्टर है उसका भी मालिक होता है अपना, जिसकी अपनी खुद की ट्रांसपोर्ट एजेंसी होती है। अब जो ट्रांसपोर्टर है उससे आपको कोई लेना देना नहीं है, क्यों? क्योंकि आपने डीलिंग जो है उसके ओनर से करी थी, जो ट्रांसपोर्ट एजेंसी का ओनर है। आपको गुड्स को जो है वापस बुलवाना है, यानी रुकवाना है बीच में, आपको बायर को डिलीवर नहीं करवाने। तो आप जो है अगर ट्रांसपोर्ट एजेंसी के ओनर को भी नोटिस दे दो इस चीज का कि आप जो है अपने ट्रांसपोर्टर को रोको और मेरे गुड्स को वापस बुलवा लो, तो भी जो है वहां पर ये माना जाएगा कि जो अनपेड सेलर है उसने जो है right of stoppage in transit का यूज किया है। फिर इसमें second point, when notice of stoppage in transit is given by the seller to the carrier or other bailee in possession of the goods, he shall redeliver the goods to or according to the directions of the seller. तो जो कैरियर है आपका, अगर उसको एक बार नोटिस मिल गया सेलर से कि गुड्स को डिलीवर नहीं करना है, फिर उसकी क्या ड्यूटी बनती है कि वो जो है गुड्स को दोबारा से वापस डिलीवर कर दे सेलर को। The expenses of such redelivery shall be borne by the seller. और हाँ, गुड्स को वापस मंगवाने में जो एक्स्ट्रा खर्चा हुआ है वो जो है कौन बेयर करेगा? ऑब्वियस है, बायर तो बेयर नहीं करेगा, सेलर बेयर करेगा। तो हम लोगों ने इस वीडियो में right of stoppage in transit को लेके जो जो पॉइंट्स डिस्कस किए हैं, I hope आपको क्लियर हो गए होंगे। इसमें हमने जो है राइट ऑफ लियन और right of stoppage in transit के बारे में डिस्कशन करी थी कि जो अनपेड सेलर होता है वो जो है गुड्स के अगेंस्ट में इन दो राइट्स को एक्सरसाइज कर सकता है। अब इससे रिलेटेड जो है कुछ और टॉपिक्स हमारे, जैसे कि सब सेल हो गया या फिर रीसेल हो गया, जो कि अनपेड सेलर के ही राइट्स होते हैं। तो आइए एक बार उनको भी जो है इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। तो देखिए, इसमें हमारा सबसे पहला पॉइंट है इफेक्ट ऑफ सब सेल और प्लेज बाय बायर। किसका इफेक्ट? सब सेल या फिर बायर जो प्लेज करता है। सब सेल का मतलब क्या होता है, जैसे कि जो एक्स है, एक्स ने गुड्स बेचे वाई को, वाई ने आगे बेचे जेड को, तो जो ओरिजिनल सेलर था वो कौन था? वो था एक्स, जिसने कि वाई को गुड्स बेचे। वाई ने जो है गुड्स क्यों खरीदे एक्स से? क्योंकि उसको जो है जेड को बेचने थे। तो यहाँ पर जो वाई है उसने क्या किया, उसने जो है सब सेल किया, ठीक है। तो उसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात करते हैं। तो इसको हम लोग जो है एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। लेकिन देखिए यहाँ पर भी जो बातें होंगी वो जो है एक अनपेड सेलर से रिलेटेड ही होंगी। तो हमको ये अज्यूम करना है कि हम कोई भी एग्जाम्पल लेंगे अभी, उसमें जो है जो भी सेलर होगा वो जो है अनपेड ही होगा, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक्स है, अब एक्स और वाई के बीच जो है एग्रीमेंट हुआ है, एक्स जो है 100 यूनिट्स वाई को बेचेगा, ठीक है, सोल्ड करेगा।
अब जो इन गुड्स की ओनरशिप है वो वाई के पास जा चुकी है, लेकिन हमने क्या अज्यूम कर रखा है कि जो सेलर है वो हमारा अनपेड है, यानी कि जो एक्स है उसको अभी तक प्राइस पे नहीं हुआ है, वो है हमारा अनपेड सेलर। ठीक है, तो वैसे तो गुड्स वाई के हो चुके हैं। ठीक है, तो वाई क्या करता है, वाई जो है इस ओनरशिप के बेसिस पर एक और वो आगे कॉन्ट्रैक्ट करता है जेड के साथ। वाई जो है जेड के साथ कॉन्ट्रैक्ट करता है इन्हीं गुड्स को आगे बेचने का। तो वाई क्या करता है, अब देखो ये जो 100 यूनिट्स की ओनरशिप है वो वाई की हो चुकी है, तो ऑब्वियस है इन गुड्स को वो बेचे या फिर अपने पास रखे वो वाई की मर्जी है। ठीक है, तो ये जो 100 यूनिट्स हैं अब इनकी ओनरशिप जो है वाई ने जेड को दे दी है। तो यहां पर जो ओनरशिप ट्रांसफर करी गई है वाई के द्वारा जेड को, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इस चीज को हम लोग बोलेंगे सब सेल। किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, एक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि एक्स ने वाई को बेचे और वाई ने जेड को बेचे। तो एक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से जो वाई है वो कौन हुआ, वो हुआ हमारा फर्स्ट बायर। ठीक है, और जेड कौन हुआ, जेड हुआ हमारा सेकंड बायर। लेकिन देखिए एक बार को हम लोग अगर अज्यूम कर लें कि जो गुड्स का पोजेशन है वो अभी भी एक्स के पास ही है, ठीक है, गुड्स का पोजेशन अभी भी एक्स के पास ही है और एक्स को जो है अभी तक अपना प्राइस नहीं मिला है, तो फिर हम लोगों ने क्या पढ़ा था, अगर ऐसा कोई सिनेरियो हो तो फिर जो अनपेड सेलर है वो जो है राइट ऑफ लियन का एक्सरसाइज कर सकता है अगर उसको उसके पैसे टाइम पे नहीं मिलते हैं। अब यहाँ पर देखें तो वाई ने ऑलरेडी उन गुड्स को बेच दिया है जेड को, तो चाहे यहाँ पर वाई ने उन गुड्स को जेड को बेच दिया है, उन 100 यूनिट्स को बेच दिया है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा एक्स के राइट ऑफ लियन पे या फिर right of stoppage in transit पे। वाई अगर प्राइस नहीं पे करता है तो भी एक्स जो है राइट ऑफ लियन का यूज कर सकता है। और अगर पोजेशन जा भी चुका था एक्स के पास से, यानी कि गुड्स अभी ट्रांजिट में है, गुड्स रास्ते में है, तो भी एक्स के पास जो है अभी भी right of stoppage in transit है। फिर चाहे वाई ने गुड्स को जेड को बेच दिया हो या फिर जेड को प्लेज ही क्यों ना कर दिया हो। प्लेज करने का मतलब होता है गिरवी रखवाना, ठीक है। तो जो आपका फर्स्ट बायर है वो चाहे गुड्स को बेचे या फिर उनको प्लेज करे, लेकिन उससे जो है अनपेड सेलर के राइट ऑफ लियन या फिर right of stoppage in transit के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा। बायर सेल्स और pledges the goods, right of lien और stoppage in transit not affected. तो बायर चाहे गुड्स को बेचे या फिर उनको गिरवी रखवा दे, लेकिन उससे जो है अनपेड सेलर के राइट ऑफ लियन या फिर right of stoppage in transit के ऊपर कोई भी असर नहीं पड़ेगा, यानी कि वो जो राइट्स हैं उस अनपेड सेलर के वो जो है खत्म नहीं हो जाएंगे जब तक कि उसका प्राइस पे नहीं हो जाएगा। इसके बाद इसमें हमारा दूसरा पॉइंट है cases where right of lien और स्टॉपेज इज डिफीटेड।
ये वो केसेस है जहां पर राइट ऑफ लियन या फिर right of stoppage in transit जो है खत्म हो जाएगा, ठीक है। यानी कि कौन से केसेस हैं, देखिए हमने पढ़ा था पिछले दो वीडियोस में कि कब राइट ऑफ लियन खत्म होता है और कब right of stoppage in transit खत्म होगा। लेकिन यहां पर जो बात करी गई है इन दोनों राइट्स के खत्म होने की, वो जो है सब सेल या फिर प्लेज के रिस्पेक्ट में करी गई है कि कब जो है माना जाएगा कि बायर के गुड्स को सेल या फिर प्लेज करने से जो है अनपेड सेलर का राइट ऑफ लियन या फिर right of stoppage in transit जो है खत्म हो चुका है। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट हमारा, seller consented to sale और pledge of goods by buyer. बहुत ही इजी पॉइंट है, तो पढ़ के ही पता लग रहा है। देखिए सेम एग्जांपल था, एक्स ने जो है कॉन्ट्रैक्ट किया वाई के साथ कि वो उसको हंड्रेड यूनिट्स बेचेगा, हंड्रेड यूनिट्स की ओनरशिप वाई के पास जा चुकी है, तो वाई जो है उनको गिरवी रखवा सकता है या फिर आगे बेच भी सकता है। अब देखिए यहां पर जेड को बेचने से पहले वाई ने जो है एक्स की कंसेंट ले ली कि क्या मैं जेड को ये गुड्स बेच दूं, यानी कि क्या मैं आगे कॉन्ट्रैक्ट कर लूं और जेड के साथ जो भी आपने मुझे गुड्स बेचे हैं, तो एक्स जो है हाँ क्या देता है, एक्स वाई से कहता है हाँ आप जो है बेच सकते हो। तो जैसे ही एक्स ने कंसेंट दी इस सब सेल को लेके, तो उसी समय एक्स का जो भी राइट ऑफ लियन था या फिर जो भी right of stoppage in transit था वो जो है वहीं के वहीं खत्म हो गया उसका, क्योंकि यहाँ पर जो आपका फर्स्ट बायर है उसने अगर आगे गुड्स को बेचा भी है तो वो किसकी परमिशन से बेचा है, अपने सेलर की परमिशन से बेचा है। तो सेलर का जो राइट ऑफ लियन है या फिर right of stoppage in transit है वो जो है वहीं के वहीं खत्म हो गया जब उसने परमिशन दी। यानी कि यहाँ पर अब जो एक्स है वो जो है राइट ऑफ लियन या फिर right of stoppage in transit को एक्सरसाइज नहीं कर सकता। यानी कि अब जो गुड्स हैं वो डिलीवर होंगी होंगे वाई को, और वाई जो है फिर उन गुड्स को किसको बेचेगा, जेड को। या फिर इसमें दूसरा पॉइंट हमारा, अगर ये केस नहीं है तो फिर ये केस है। देखिए buyer transfers document of title और pledges goods to a sub buyer in good faith and for consideration. मतलब यहां पर एक्स ने जो है डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल ट्रांसफर किया वाई को। डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल हम लोग जो है शुरू में पढ़ चुके हैं, क्या होता है, एक ऐसा डॉक्यूमेंट जिसपे कि पर्सन का नाम लिखा होता है और उस पर्सन की ओनरशिप को स्पेसिफाई किया जाता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक्स की कार है, अब जो एक्स की कार है उसके कार के डॉक्यूमेंट्स में एक्स का नाम लिखा हुआ है, तो वो जो भी डॉक्यूमेंट्स है कार के वो क्या है, डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल। तो ऐसे ही गुड्स के जो डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल है वो जो है एक्स ने इस एग्जाम्पल में वाई को दे दिए हैं। और जो जेड था उसने जो है गुड फेथ में, यानी कि उसको नहीं पता था कि वाई ने जो है प्राइस पे कर दिया है अभी, ठीक है, जेड को इस बारे में कुछ नहीं पता था। जेड को जो है वाई ने क्या कर दिया है, डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल जो होते हैं गुड्स के वो दे दिए हैं, और जेड ने जो है उसके पैसे भी वाई को दे दिए हैं, लिखा हुआ ना फॉर अ कंसिडरेशन। तो यहां पर जेड ने गुड फेथ में डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल गुड्स का ले लिया है और साथ में उसने पैसे भी दे दिए हैं वाई को। तो यहां पर जेड के पास जो है गुड्स का गुड टाइटल आ जाएगा, यानी कि गुड्स का वैलिड टाइटल आ जाएगा, यानी कि जो एक्स है वो जो है अपने गुड्स को जेड से रिक्लेम नहीं कर सकता अगर कल को वाई जो है उसके पैसे नहीं भरता है। यानी कि उसी समय जब एक्स ने वाई को डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल ट्रांसफर किया था और जब जेड ने गुड फेथ में और फॉर अ कंसिडरेशन जो है उसने डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल लिया था वाई से, तो फिर उसी समय एक्स का जो राइट ऑफ लियन था या फिर जो right of stoppage in transit था वो वहीं के वहीं खत्म हो गया। तो आइए एक बार यहाँ से जो है रीड कर लेते हैं, वही सारी सेम बातें लिखी हुई हैं जो कि हमने यहाँ पे समझी हैं। इफेक्ट ऑफ सबसेल और pledge by the buyer, section 53। The right of lien और stoppage in transit is not affected by the buyer selling और pledging the goods unless the seller has assented to it. तो जब तक सेलर ने जो है अपनी कंसेंट नहीं दी है किसको, बायर को, कि वो आगे गुड्स को बेच सकता है या फिर प्लेज कर सकता है, तब तक बायर चाहे गुड्स को बेचे या फिर प्लेज करे, तब तक जो है राइट ऑफ लियन या फिर right of stoppage in transit के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। This is based on the principle that a second buyer cannot stand in a better position than his seller, the first buyer. अब देखो जो सेकंड बायर है उसका सेलर कौन होगा, जो कि ओरिजिनल सेलर का फर्स्ट बायर होगा, है ना। तो अगर यहाँ पर ये बोला गया कि जो राइट ऑफ लियन है या फिर right of stoppage in transit है वो खत्म नहीं हो जाएगा बायर के, मतलब कह सकते हो फर्स्ट बायर के गुड्स को बेचने या फिर प्लेज करने के बाद भी, तो ऑब्वियस है जो पोजीशन फर्स्ट बायर की होगी वही सेम पोजीशन जो है सेकंड बायर की भी होगी। The right of stoppage is defeated if the buyer has transferred the document of title or pledges the goods to a sub buyer in good faith and for consideration. ये पार्ट हम लोग जो है नीचे पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप लोग जो है चाहे तो इन दोनों के दोनों पार्ट्स को, जो एसेंट वाला पार्ट है और ये वाला पार्ट है, आप इसको यहाँ पे ना लिख के यहाँ पर भी लिख सकते हो अलग से, ठीक है। ये ऊपर वाले पार्ट में जो है बस यही लाइन आपकी काम की है मेन, ठीक है। Exceptions where unpaid sellers right of lien and stoppage in transit are defeated. When the seller has assented to the sale, mortgage or other disposition of the goods made by the buyer, कि बायर ने जो भी किया हो गुड्स के साथ वो जो है सेलर के कहने पे किया हो, यानी कि उसकी कंसेंट से किया हो। Second point, when a document of title to goods has been transferred to the buyer and the buyer transfers the document to a person who has bought goods in good faith and for value. या फिर बायर ने जो है document of title to goods जो है वो जो है सेकंड बायर को, ठीक है, यानी कि वो जिसको बेच रहा है उसको ट्रांसफर किया हो गुड फेथ में और एक वैल्यू के साथ, यानी कि वो जो भी पर्सन खरीद रहा है फर्स्ट बायर से गुड्स, उसको जो है जो भी डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल रिसीव हुआ है वो गुड फेथ में रिसीव हुआ हो और फॉर अ कंसिडरेशन रिसीव हुआ हो।
Effect of stoppage. The contract of sale is not rescinded when the seller exercises his right of stoppage in transit. The contract still remains in force and the buyer can ask for delivery of goods on payment of the price. तो देखिए, जब जो अनपेड सेलर है वो जब अपना right of stoppage in transit use करता है तो इसका मतलब ये नहीं होता कि contract of sale जो है उसके और बायर के बीच में कैंसिल हो गया है। सेलर ने जो है बस गुड्स को वापस मंगा लिया है। अगर बायर जो है प्राइस की पेमेंट कर देता है, गुड्स के प्राइस की पेमेंट कर देता है, तो फिर उस केस में बायर जो है वो दोबारा से डिलीवरी गुड्स की मंगवा सकता है। अब इसके बाद है हमारा राइट ऑफ रीसेल। देखिए, रीसेल का मतलब क्या होता है? अगर सेलर ने जो है गुड्स बायर को बेचे हैं और बायर जो है उन गुड्स को आगे किसी को बेच रहा है तो वो रीसेल नहीं होता, ठीक है, उसको हम बोलते हैं सब सेल। अगर जो सेलर है उसने जो गुड्स बायर को बेचे हैं और बायर अगर प्राइस पे नहीं कर पाता तो इसके चक्कर में जो आपका वो होता है सेलर, वो जो है उन्हीं सेम गुड्स को किसी और को बेच देता है, तो फिर उसको हम बोलते हैं रीसेल, कि सेम गुड्स को जो है दोबारा बेच देना, उसको बोलेंगे हम लोग रीसेल। तो आइए अब राइट ऑफ रीसेल को लेके क्या क्या पॉइंट्स हैं उनको जो है हम लोग डिस्कस करते हैं। लेकिन पहले जो है आप लोग एक बात समझ लीजिए, जो आपका राइट ऑफ लियन होता है और जो आपका right of stoppage in transit होता है, लियन और स्टॉपेज इन ट्रांजिट, इन दोनों में क्या होता है? लियन में क्या होता है कि गुड्स का पोजीशन अगर सेलर के पास है तो फिर वो जो है गुड्स को रिटेन कर सकता है अगर बायर जो है टाइम पर प्राइस नहीं पे कर पाता या फिर वो Insolvent हो जाता है। और स्टॉपेज इन ट्रांजिट में क्या होता है कि गुड्स का पोजीशन जा चुका है सेलर के पास से, लेकिन गुड्स अभी रास्ते में ही है, कैरियर जो है पहुंचा रहा है गुड्स को बायर को। अगर बायर उससे पहले Insolvent हो जाए तो फिर जो सेलर है वो जो है बीच रास्ते में गुड्स को वापस मंगवा सकता है और अपने पास रिटर्न करके रख सकता है, और जब तक बायर प्राइस पे ना करे तब तक जो है वो गुड्स को अपने पास रिटेन करके रख सकता है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो फिर ये दोनों के दोनों जो राइट्स हैं आपके, राइट ऑफ लियन और right of stoppage in transit, इन दोनों में जो अनपेड सेलर है उसके पास राइट टू रिटेन गुड्स है, ठीक है, राइट टू रिटेन गुड्स है। इन दोनों राइट्स में जो है उसके पास रीसेल का राइट नहीं होता। रीसेल का राइट जो है वो अलग है इन दोनों राइट से। सिर्फ लियन में और स्टॉपेज इन ट्रांजिट, यही ऐसे दो राइट है जहां पे बायर जो है गुड्स को रीसेल नहीं कर सकता लेकिन रिटेन करके रख सकता है, ठीक है। तो अगर राइट ऑफ रीसेल जो है आप अनपेड सेलर को ना दो तो फिर इन दोनों राइट्स का भी जो है कोई यूज नहीं रह जाएगा। क्यों? क्योंकि इन दोनों राइट्स के तहत जो सेलर है वो जो है सिर्फ गुड्स को रिटेन करके रख सकता है लेकिन आगे किसी को बेच नहीं सकता। बेच कैसे सकता है वो सेम गुड्स को? राइट ऑफ रीसेल से। तो अब आइए अब राइट ऑफ रीसेल के जो है पॉइंट्स डिस्कस करते हैं।
अब इसमें आपका सबसे पहला पॉइंट है goods are of perishable nature. ऐसे गुड्स जो कि पेरिशेबल नेचर के हैं, यानी कि ऐसे गुड्स जो कि कुछ टाइम बाद खराब हो सकते हैं। सबसे बड़ा एग्जाम्पल है इसका फूड आइटम्स जो होती हैं आपकी। जितनी भी फूड आइटम्स होती है उनकी जो है एक टाइमलाइन होती है कंज्यूम करने की, कि आप जो है इतने टाइम में अगर इसको कंज्यूम कर लो तो ये सही रहेगा, वरना इस टाइम के बाद जो है इतने टाइम के बाद ये कंज्यूम करने लायक नहीं रहेगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल जो ब्रेड होती है, ब्रेड की जो शेल्फ लाइफ होती है वो चार दिन की होती है। आपको चार दिन में कंज्यूम उसको करना ही करना है, अगर नहीं करते हो तो फिर उसके ऊपर जो है फंगस जमना चालू हो जाती है। तो ज़्यादातर फूड आइटम्स जो हैं ऑलमोस्ट सारी की सारी फूड आइटम्स पेरिशेबल नेचर की होती हैं। तो इनमें क्या होता है, इनमें जो है टाइम पर सेल करनी पड़ती है ताकि आगे जो बायर है वो जो है टाइम पर उसको कंज्यूम कर पाए, या फिर बायर भी जो अगर कोई रिटेलर है वो जो इनको टाइम पर आगे बेच पाए, ताकि जो फाइनल कंज्यूमर है वो जो है इनको सही सलामती कंज्यूम करे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए एक्स और वाई है, एक्स और वाई के बीच जो है कॉन्ट्रैक्ट बनता है कि एक्स एप्पल्स बेचेगा वाई को, ठीक है। अब एक्स कौन है, अनपेड सेलर, ठीक है, कि कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है, एप्पल्स जो हैं बेचे जा चुके हैं वाई को, यानी कि एप्पल्स की ओनरशिप वाई की हो चुकी है, बस डिलीवरी लेना बाकी है और उसका प्राइस पे करना बाकी है, ठीक है। तो वाई जो है कभी भी आकर डिलीवरी ले, क्योंकि अब गुड्स की जो ओनरशिप है, जो एप्पल्स की ओनरशिप है वो वाई की है, तो ऑब्वियस है ओनरशिप के साथ साथ जो रिस्क होगा वो भी वाई का होगा। तो रिस्क से जो है एक्स को कोई मतलब नहीं है, लेकिन हाँ प्राइस से जो है मतलब है एक्स को। तो वाई को जो है टाइम पर प्राइस पे करना पड़ेगा एक्स को। अगर एक्स को लगता है कि वाई जो है प्राइस पे टाइम पे नहीं करेगा और अगर उसने टाइम पर प्राइस पे नहीं किया तो फिर ये एप्पल जो है यहीं पे पड़े पड़े सड़ जाएंगे और फिर एक्स का भी नुकसान होगा इसमें, क्योंकि एक्स खरीद के लाया था ना बेचने के पर्पज से, तो ऑब्वियस है एक्स का भी नुकसान होगा। तो यहाँ पर अगर एक्स को लगता है कि एप्पल जो है जल्दी खराब हो सकते हैं, जल्द से जल्द अगर प्राइस नहीं आया तो, तो फिर एक्स जो है एक वाई को नोटिस ऑफ रीसेल भेजेगा, ठीक है। और इस नोटिस में एक्स जो है वाई को ये कन्वे करेगा कि आप जो है जल्द से जल्द प्राइस पे कर दीजिए और इन एप्पल्स की डिलीवरी ले जाइए, वरना मैं इन एप्पल्स को जो है किसी और को बेच दूंगा। ऐसे जो है रीसेल की इंटेंशन जो सेलर है वो जो है बायर को कन्वे करेगा। तो ये नोटिस देने के बाद जो है सेलर के पास रीसेल का राइट आ जाएगा। अब इसके बाद हमारा दूसरा पॉइंट है notice to buyer of reselling the goods, ठीक है। अब देखिए ज़रूरी नहीं है कि गुड्स जो पेरिशेबल नेचर के हों उन्हीं में जो है गुड्स को रीसेल करने का नोटिस दे बायर, ठीक है, और टाइप्स के गुड्स में भी जो है दे सकता है। ये सारे पॉइंट जो है आपके अलग अलग हैं, एक दूसरे से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। लेकिन हाँ सारे के सारे जो है रीसेल से ही रिलेटेड हैं।
तो पहला पॉइंट क्या था हमारा कि अगर ऐसे गुड्स का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है जो कि पेरिशेबल नेचर के हैं तो फिर उस केस में एक टाइम पीरियड होता है गुड्स को बेचने का, तो जो सेलर है उसको जो है बायर को रीसेल का नोटिस देना पड़ता है अगर उसकी इंटेंशन होती है उन गुड्स को रीसेल करने की। लेकिन देखिए इस दूसरे पॉइंट में क्या है, दूसरे पॉइंट में जो सेलर है उसने जो है बायर को नोटिस दे दिया है कि मैं जो है गुड्स को रीसेल करना चाहता हूं, उनको रीसेल करना चाहता हूं। अब यहाँ पे बायर को जब भी नोटिस रिसीव होगा तो नोटिस रिसीव होने के विद इन ए रीजनेबल टाइम में, एक सही सही टाइम में जो है उसको जो है प्राइस पे कर देना है गुड्स का, ठीक है। अगर वो गुड्स का प्राइस पे नहीं करता तो फिर जो सेलर है उसके पास राइट होता है कि वो गुड्स को जो है रीसेल कर सकता है, रीसेल कर सकता है, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल ए है और बी है, दोनों के बीच कॉन्ट्रैक्ट होता है पहले कि ए जो है बी को गुड्स बेचेगा। अब ए को लगता है बी जो है बहुत टाइम लगा रहा है प्राइस देने में, अब ए का भी नुकसान हो रहा है उसके चक्कर में, ए को जो है पैसे नहीं आ पा रहे, तो ए क्या करता है, ए जो है रीसेल का नोटिस देता है, नोटिस ऑफ रीसेल किसको देगा, बी को देगा। तो यहाँ पे बी को जब भी नोटिस रिसीव होगा तो उसके with in a reasonable time में बी को जो है प्राइस पे कर देना है ए को। अगर बी प्राइस पे नहीं करता है with in a reasonable time, फिर जो ए होगा वो गुड्स को रीसेल कर देगा। अब देखिए, अब रीसेल करने के बाद जो है दो सिनेरियोज हो सकते हैं, आइए उन दो सिनेरियोज के ऊपर बात करते हैं। देखिए, goods resold by seller, seller ने जो है गुड्स को बेच दिया है किसी और को, सेम गुड्स को किसी और को बेच दिया है। अब दो केस क्या क्या हो सकते हैं, देखिए जो भी कॉन्ट्रैक्ट प्राइस था या तो उससे कम पे बेचा हो, या फिर जो भी कॉन्ट्रैक्ट प्राइस था उससे ज्यादा पे बेचा हो। आइए इस चीज को एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे कि सेम एग्जाम्पल लेते हैं, ए जो है बी को गुड्स बेचेगा, ठीक है। गुड्स का जो प्राइस था वो था दस हजार रुपये का, है ना। अब ए को लगता है बी टाइम पर प्राइस नहीं पे कर पाएगा, तो ऑब्वियस है ए ने जो है बी को रीसेल का नोटिस भेज दिया। ए ने जो है बी को बोला कि अगर आपने इतने टाइम में पैसे नहीं दिए तो फिर मैं जो है उन गुड्स को किसी और को बेच दूंगा। अब बी जो है कोई भी जवाब नहीं देता है और पैसे भी नहीं देता है, तो ऑब्वियस है यहाँ पर जो ए है उसके पास राइट आ गया है रीसेल का, और ए जो है सी को, जो कि हमारा कौन है, जो कि हमारा है सेकंड बायर, ठीक है, और बी कौन है हमारा, बी है हमारा फर्स्ट बायर, या फिर आप इसको ओरिजिनल बायर भी कह सकते हो, ठीक है। तो जो ए है उसने जो है सी को गुड्स बेच दिए हैं। अब यहाँ पर जो है दो केस हो सकते हैं, ठीक है। पहले केस में ए ने जो है गुड्स को बेचा है आठ हजार रुपये में, ठीक है। दूसरे केस में ए ने गुड्स को बेचा है बारह हजार रुपये में। तो अब देखिए जो पहला केस है, पहले केस में कॉन्ट्रैक्ट प्राइस से दो हजार रुपये पे कम पे बेचा है।
ठीक है, क्योंकि जो मेन कॉन्ट्रैक्ट प्राइस था बी के साथ ए का वो था दस हजार रुपये का, कि ए दस हजार रुपये में बेचेगा, लेकिन उसको जो है सी को बेचने पड़ गए कम प्राइस में आठ हजार रुपये में। तो जो बाकी दो हजार रुपये का जो डिफरेंस है वो एज अ डैमेजेस जो है बी से रिकवर कर लिए जाएंगे ए के द्वारा, क्योंकि अगर ए बी को बेचता तो फिर दस हजार रुपये में बेच देता, है ना। लेकिन क्योंकि बी ने पैसे नहीं भरे टाइम पे और ना ही उसने टाइम पे जवाब दिया कोई, तो इसलिए ए को जो है मजबूरी में सी को बेचने पड़ गए सेम गुड्स और कम पे बेचने पड़ गए। तो जो भी डैमेज हुआ है ए को दो हज़ार रुपये का, वो जो है वो बी से, यानी कि जो ओरिजिनल बायर है उससे रिकवर कर सकता है। लेकिन दूसरे केस में क्या है, दूसरे केस में जो भी कॉन्ट्रैक्ट प्राइस था उससे ज़्यादा पे गुड्स बेच दिए। यहाँ पर दो हज़ार रुपये प्लस में दो हज़ार रुपये के प्रॉफिट में जो है गुड्स बेचे ए ने, और पहले केस में क्या था, पहले केस में आपका लॉस था, ठीक है। तो अगर लॉस जितने का भी हुआ है वो as a damages original buyer से सेलर रिकवर कर सकता है, लेकिन अगर जो भी कॉन्ट्रैक्ट प्राइस था उससे ज़्यादा पर जो है सेलर सेकंड बायर को गुड्स बेच देता है, तो फिर जो भी प्रॉफिट हुआ है सेलर को, सेलर के पास राइट है कि वो इस प्रॉफिट को रिटेन करके रख सकता है। बायर जो है, कौन सा बायर, जो ओरिजिनल बायर है, जो कि फर्स्ट बायर है, वो जो है इस प्रॉफिट को क्लेम नहीं कर सकता किसी भी केस में। तो इन्हीं दो पॉइंट्स को जो है यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। अगर गुड्स को रीसोल्ड किया है सेलर ने, तो पहले केस में क्या है, लेस देन कॉन्ट्रैक्ट प्राइस, तो फिर उस केस में जो भी डैमेजेस हैं वो जो है ओरिजिनल बायर से क्लेम हो सकते हैं। Damages can be claimed from original buyer. और अगर मोर देन कॉन्ट्रैक्ट प्राइस पे बेचा है तो फिर seller has the right to retain profits. इसके बाद हमारा तीसरा पॉइंट देखिए, एक ऐसा अनपेड सेलर जिसने राइट ऑफ लियन या फिर right of stoppage in transit exercise किया है, यानी कि यूज़ किया है, और वो जो है राइट को यूज़ करने के बाद गुड्स को रीसेल करता है, तो फिर उस केस में उसने जो रीसेल करी है सेलर ने वो जो है एक वैलिड रीसेल है। और हाँ, अगर इस वाले सिनेरियो में रीसेल का नोटिस ना भी दिया हो ओरिजिनल बायर को तो भी जो है कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कि यहाँ पर ए ने कॉन्ट्रैक्ट किया बी के साथ कि वो उसको गुड्स बेचेगा। अब यहाँ पर क्या होता है, ए जो है अपने राइट ऑफ लियन का यूज करके गुड्स को रिटेन कर लेता है, क्योंकि बी जो था वो Insolvent हो चुका था। तो ऑब्वियस है, अब यहाँ पर जो ए है उसके पास राइट ऑफ लियन आ गया क्योंकि गुड्स का पोजेशन उसके पास ही था।
और यहाँ पर ए जो होता है वो बी को बिना रीसेल का नोटिस दिए आगे सी को गुड्स बेच देता है। तो यहाँ पर ए ने सी को जो गुड्स की रीसेल करी है वो एक वैलिड रीसेल है, डिस्पाइट the fact कि ए ने जो है बी को रीसेल का नोटिस नहीं दिया है। तो अगर कोई अनपेड सेलर जो है जिसने कि राइट ऑफ लियन या फिर right of stoppage in transit का यूज किया हो और उसके बाद उसने गुड्स का रीसेल किया हो, तो फिर उसने चाहे ओरिजिनल बायर को नोटिस ना दिया हो रीसेल का, फिर भी उसने जो रीसेल करी है वो एक वैलिड रीसेल है। फिर हमारा फोर्थ पॉइंट इसमें right of resale expressly reserved in the contract. Buyer और सेलर के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ और कॉन्ट्रैक्ट में ही लिख दिया गया कि अगर बायर जो है प्राइस पे करने में डिफॉल्ट करता है तो फिर जो सेलर होगा वो जो है उसके गुड्स को किसी और को बेच सकता है, यानी कि जैसे ही बायर डिफॉल्ट करेगा प्राइस पे करने में, सेलर के पास जो है राइट ऑफ रीसेल आ जाएगा। तो यानी कि इस वाले एग्जाम्पल के हिसाब से अगर ए और बी के बीच कॉन्ट्रैक्ट होता है गुड्स के सेल का और एक्सप्रेसली मेंशन कर दिया जाता है कॉन्ट्रैक्ट में कि अगर बी जो है प्राइस को पे करने में डिफॉल्ट कर जाता है तो फिर ए के पास ऑटोमेटिकली उसी समय राइट ऑफ रीसेल आ जाएगा। अब अगर इस केस में जो ए है वो गुड्स को रीसेल करता है तो फिर वो बी को बिना नोटिस दिए भी रीसेल कर सकता है। क्यों? क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट में पहले से ही मेंशन था। और अगर कॉन्ट्रैक्ट प्राइस से कम में गुड्स का रीसेल हुआ है तो फिर उस केस में ए जो है बी से डैमेजेस भी रिकवर कर सकता है। इसके बाद हमारा इसमें fifth point, property in goods not pass to the buyer. Buyer के पास जो है अभी गुड्स की Property नहीं गई है, तो बहुत ही सिंपल है ये तो। जब गुड्स की Property बायर के पास नहीं गई है तो फिर सेलर के पास पूरा पूरा राइट है कि वो जो है गुड्स की डिलीवरी को रोक सकता है और बायर अगर प्राइस पे नहीं कर पा रहा तो फिर गुड्स को रीसेल कर सकता है बिना बायर को कोई नोटिस दिए, क्योंकि गुड्स जो है पूरी तरह अभी भी सेलर के ही हैं। आइए एक बार यहाँ से जो है रीड कर लेते हैं, वही सेम पॉइंट्स हैं जो कि हमने यहाँ पे डिस्कस किए हैं। देखिए section 54 right of resale. The right of resale is a very valuable right given to an unpaid seller. बहुत ही जो है अहम राइट है ये, बहुत ही खास जो है अधिकार है जो कि एक अनपेड सेलर को दिया गया है। In the absence of this right, the unpaid seller's other rights against the goods that are lien and the stoppage in transit would not have been of much use because these rights only entitled the unpaid seller to retain the goods until paid by the buyer. तो राइट ऑफ रीसेल जो है क्यों दिया गया है? क्योंकि देखिए जो राइट ऑफ लियन है और जो right of stoppage in transit है, इन दोनों राइट्स के तहत जो अनपेड सेलर है वो जो है गुड्स को सिर्फ रिटेन करके रख सकता है जब तक बायर प्राइस पे ना करे, लेकिन राइट ऑफ रीसेल में वो जो है सेम गुड्स को किसी और को भी बेच सकता है।
The unpaid seller can exercise the right to resell goods under the following conditions. First one, where the goods are of a perishable nature. In such a case, the buyer needs to be informed of the intention of resale. Second, where he gives notice to the buyer of his intention to resell the goods. If after the receipt of such notice, the buyer fails within a reasonable time to pay or tender the price, the seller may resell the goods. It may be noted that in such cases, on the resale of goods, the seller is also entitled to recover the difference between the contract price and resale price from the original buyer as damages, retain the profits if the resale price is higher than the contract price. यहाँ पे नोट दे रखा है कि the seller can recover damages and retain the profits only when the goods are resold after giving notice of resale to the buyer. तो चाहे डैमेजेस को रिकवर करना या फिर प्रॉफिट्स को रिटेन करना, ये सेलर जो है कब कर सकता है, जब उसने गुड्स को कब रीसेल किया हो या फिर रीसेल किया हो बायर को रीसेल का नोटिस देने के बाद। Third, where an unpaid seller who has exercised his right of lien or stoppage in transit resells the goods, the subsequent buyer acquires a good title thereof as against the original buyer. Subsequent buyer कौन है यहाँ पे? सेकंड बायर है आपका, ओरिजिनल बायर यानी कि first buyer. Despite the fact that the notice of resale has not been given by the seller to the original buyer. फिर इसमें आपका fourth, a resale by the seller where a right of resale is expressly reserved in a contract of sale. Sometimes it is expressly agreed between the seller and the buyer that in case the buyer makes a default in the payment of the price, the seller will resell the goods to some other person. In such cases, the seller is said to have reserved his right of resale and he may resell the goods on the buyer's default. तो यहाँ पर क्या है, contract of sale में ही यानी कॉन्ट्रैक्ट के टाइम पर ही कॉन्ट्रैक्ट में एक्सप्रेसली बता दिया गया कि बायर ने अगर प्राइस को टाइम पर पे नहीं किया तो फिर सेलर जो है वो गुड्स को रीसेल कर देगा। In such cases, the seller is not required to give notice of resale. He is entitled to recover damages from the original buyer even if no notice of resale is given. इसके बाद में last point, where the property in goods has not passed to the buyer, the unpaid seller has in addition to his remedies a right to withhold delivery of goods. This right is similar to a lien and is called a quasi lien. तो इस वाले केस में क्या था कि गुड्स की Property जो थी वो बायर को नहीं गई हुई थी, बस कॉन्ट्रैक्ट हो गया था, लेकिन अभी Property और डिलीवरी जो है बायर के पास जानी बाकी थी। तो इस केस में जो सेलर है आपका वो जो है गुड्स की डिलीवरी को रोक सकता है। यहाँ पर जो है इस राइट को क्वासी लियन राइट भी कहा गया है। सो I hope इस वाली वीडियो में हमने जो जो पॉइंट्स पढ़े हैं वो सब आपको क्लियर हो गए होंगे और एक अनपेड सेलर के क्या राइट्स होते हैं गुड्स के अगेंस्ट में वो समझा था। अब देखते हैं कि जो अनपेड सेलर होता है उसके बायर के अगेंस्ट में क्या राइट्स होते हैं।
Rights of unpaid seller against the buyer. इसमें जो है हम लोग सेक्शंस 55 से 61 तक पढ़ेंगे। और हाँ, बहुत ही सिंपल पॉइंट्स है, ठीक है, घबराने की कोई बात नहीं है कि सेक्शन 55 टू 61 है, इतने सारे सेक्शन है तो दो दो लाइन के सेक्शन है बस, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। So rights of unpaid seller, सबसे पहला आपका सूट फॉर प्राइस। प्राइस की रिकवरी के लिए जो है केस फाइल कर सकता है अनपेड सेलर बायर के ऊपर, ठीक है। लेकिन देखिए इसमें आपके दो पॉइंट्स हैं। जो आपकी गुड्स की Property है यानी कि गुड्स की ओनरशिप है, एक केस में तो वो पास ऑन हो चुकी है बायर को, दूसरे केस में वो जो है बायर को पास ऑन नहीं हुई है। तो देखिए जिस केस में गुड्स की Property पास ऑन हो चुकी है बायर को और बायर जो है फिर या तो जानबूझ के, ठीक है, या फिर जैसे भी जो भी रीजन रहा हो वो मना कर देता है गुड्स के लिए प्राइस पे करने के लिए, तो फिर जो अनपेड सेलर है उसके पास राइट आ जाता है कि वो बायर से जो है अपने प्राइस को रिकवर कर सकता है। और दूसरा केस है आपका कि Property जो है गुड्स की, यानी कि जो गुड्स की ओनरशिप है वो बायर के पास पास ऑन नहीं हुई है। तो इस केस में क्या होता है, जो contract of sale बना है, गुड्स की ओनरशिप तो पास ऑन नहीं हुई है, लेकिन जो गुड्स का प्राइस था वो जो है एक फिक्स डे पे पेबल था। जैसे कि मान लीजिए ए और बी के बीच जो है कॉन्ट्रैक्ट बना है गुड्स को बेचने का, कि जिसमें कि ए जो है गुड्स को बेचता है बी को, लेकिन गुड्स की ओनरशिप जो है अभी बी के पास नहीं गई है, लेकिन जो प्राइस है वो एक फिक्स डे पर पेबल है, ठीक है। गुड्स की डिलीवरी कब होगी इसके बारे में अनसर्टेनिटी है, डिलीवरी के लिए जो है अभी भी कुछ तय नहीं है। तो चाहे गुड्स की डिलीवरी हो या फिर ना हो, इस फिक्स डे पर बी को जो है ए को प्राइस पे करना पड़ेगा गुड्स का। अगर बी जो है प्राइस पे नहीं करता, फिर इस केस में भी जो ए है वो जो है प्राइस के लिए सूट फाइल कर सकता है बायर के ऊपर, यानी कि बी के ऊपर। और हाँ, इसमें जो है आपका जो गुड्स थे वो अप्रोप्रिएट भी नहीं हुए थे। जो अप्रोप्रिएशन होता है गुड्स का, जो कि हमने ट्रांसफर ऑफ Property में पढ़ा था इसके बारे में, कि उसमें क्या होता है गुड्स का सिलेक्शन, कि जो अनसर्टेन गुड्स का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है उसमें गुड्स को पहले सिलेक्ट करना ताकि उनको असर्टेन बनाया जाए, फिर उनको आइडेंटिफाई करना, ठीक है, आइडेंटिफाई करके सिलेक्ट करना, फिर उनकी पैकिंग करना, उनको लोड करवाना, फिर बायर को इन्फॉर्म करना, तो वो होता है हमारा अप्रोप्रिएशन। तो इसमें जो है अप्रोप्रिएशन भी नहीं हुआ है गुड्स का, यानी कि सेलर ने जो है अभी गुड्स को सिलेक्ट भी नहीं किया है, तो कोई दिक्कत नहीं है। जो अनपेड सेलर है उसके पास जो है हमेशा ये राइट है प्राइस के लिए रिकवरी फाइल करने का, किसके अगेंस्ट में, बायर के अगेंस्ट में। दूसरा है आपका suit for damages for non acceptance. Buyer अगर गुड्स को एक्सेप्ट करने से मना कर दे तो उसके चक्कर में अगर सेलर को कोई नुकसान हुआ है तो फिर डैमेजेस के लिए भी सूट फाइल कर सकता है अनपेड सेलर, ठीक है। पहले पॉइंट में क्या हो गया, प्राइस, कि वो प्राइस रिकवर कर सकता है। दूसरे पॉइंट में वो जो है डैमेजेस भी रिकवर कर सकता है, कि अगर कोई एक्स्ट्रा डैमेज भी हुआ है गुड्स को एक्सेप्ट ना करने की वजह से सेलर को, तो सेलर जो है बायर के ऊपर डैमेजेस के लिए भी केस फाइल कर सकता है।
तीसरा पॉइंट है आपका repudiation of contract before due date. Due date कौन सी डेट हुई? डिलीवरी की डेट, कि जिस डेट पर डिलीवरी होनी है गुड्स की, उससे पहले ही बायर ने जो है कॉन्ट्रैक्ट को रेपुडिएट कर दिया, यानी कि कैंसिल कर दिया। तो यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट को रेपुडिएट करने की वजह से अगर अनपेड सेलर को कोई भी नुकसान हुआ है तो फिर वो जो है डैमेजेस के लिए सूट फाइल कर सकता है। और हाँ, अगर ड्यू डेट से पहले contract of sale रेपुडिएट हो जाए तो आपने जो है इसके बारे में indian contract act में पढ़ा था, क्या होता है वो? Anticipatory breach, anticipatory breach of contract. और ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट होता है तो फिर आप जो है ऑर्डिनरी डैमेजेस रिकवर कर सकते हो सामने वाली पार्टी से, और स्पेशल डैमेजेस जो है स्पेशल सर्कमस्टांसेस में भी ले सकते हो। चौथा पॉइंट है आपका सूट फॉर इंटरेस्ट। अगर बायर जो है प्राइस पे नहीं कर रहा है तो प्राइस के ऊपर जो है इंटरेस्ट भी चार्ज कर सकता है सेलर, कि वो जो है इंटरेस्ट के लिए भी सूट फाइल कर सकता है। अब इसमें आपके दो केस हैं। एक में क्या है कि जो इंटरेस्ट है वो जो है स्पेसिफाइड है एग्रीमेंट में, स्पेसिफाइड इन एग्रीमेंट, कि बायर और सेलर दोनों के बीच जो भी एग्रीमेंट या फिर कॉन्ट्रैक्ट बना है उसमें जो है ये स्पेसिफाई हो रखा है कि अगर इस डेट पर प्राइस पे नहीं हुआ तो फिर इस डेट के बाद जितने भी दिन लेट प्राइस पे होगा तो इंटरेस्ट के साथ पे होगा। और दूसरे में क्या है, नॉट स्पेसिफाइड। तो पहला तो आपको क्लियर हो गया होगा, स्पेसिफाइड है तो जिस भी डेट से प्राइस डिले हो गया पे करना, तो जब तक वो डिले रहेगा तब तक का जो इंटरेस्ट है वो कैलकुलेट होता रहेगा और उसके साथ जो है प्राइस की पेमेंट होगी। दूसरे में है आपका नॉट स्पेसिफाइड। अगर इंटरेस्ट के बारे में एग्रीमेंट में स्पेसिफाइड नहीं है एक्सप्रेसली पहले से ही, तो क्या इंटरेस्ट के लिए सूट फाइल हो सकता है? जी हाँ, बिल्कुल हो सकता है। जिस भी डेट पर प्राइस पे होना था उस डेट पर अगर प्राइस पे नहीं करता है बायर और जो सेलर है वो जो है बायर को नोटिफाई कर दे कि आपने जो है प्राइस पे नहीं किया तो फिर अब मैं जो है आपसे इंटरेस्ट भी चार्ज करूंगा, तो फिर उस केस में दूसरे वाले केस में भी जो है इंटरेस्ट चार्ज कर सकता है बायर आपका। ठीक है, तो काफी सिंपल पॉइंट्स है, ज्यादा कुछ समझने के लिए था नहीं। अब आइए अब एक बार जो है यहाँ से रीड कर लेते हैं इन सारे पॉइंट्स को। Section 55 suit for price. Where under a contract of sale the property in the goods has passed to the buyer and the buyer wrongfully neglects or refuses to pay for the goods according to the terms of the contract, the seller may sue him for the price of the goods. इसी में दूसरा, where under a contract of sale the price is payable on a certain day irrespective of delivery and the buyer wrongfully neglects or refuses to pay for such price, the seller may sue him for the price although the property in the goods has not passed and the goods have not been appropriated to the contract.
इसके बाद section 56, suit for damages for non acceptance. Where the buyer wrongfully neglects or refuses to accept and pay for the goods, the seller may sue him for damages for non-acceptance. Section 60, repudiation of the contract before the due date. Where the buyer repudiates the contract before the date of delivery, the seller may treat the contract as rescinded and sue for damages for the breach. This is known as the rule of anticipatory breach of contract. इसके बाद section 61, suit for interest. Where there is a specific agreement between the seller and the buyer as to interest on the price of goods from the date on which the payment becomes due, the seller may recover interest from the buyer. तो ड्यू डेट से जितना लेट होगा प्राइस की पेमेंट, उतने दिन का जो है इंटरेस्ट भी ले सकता है सेलर बायर से। If however there is no specific agreement to this effect, the seller may charge interest on the price when it becomes due from such day as he may notify the buyer. कि एक जो अनपेड सेलर होता है उसके बायर के अगेंस्ट में क्या राइट्स होते हैं, क्या उसकी रेमेडीज होती है। अब हम लोग क्या समझेंगे कि एक बायर का जो है सेलर के अगेंस्ट में क्या राइट्स होता है, क्या उसकी रेमेडीज होती है। Remedies of buyer against seller. तो सबसे पहले तो ये समझते हैं कि जो सेलर है वो जो है breach of contract of sale कैसे कर सकता है। तो इन तीन केसेस में जो है माना जाएगा कि जो सेलर है उसने जो है breach of contract of sale किया है। Breach of contract by seller. सबसे पहला पॉइंट है आपका seller fails to deliver goods in time और प्रिस्क्राइब मैनर। जिस तरीके से उसको बोला गया था गुड्स को डिलीवर करने के लिए या फिर उसको जितने टाइम में बोला गया था गुड्स को डिलीवर करने के लिए, सेलर जो है उतने टाइम में गुड्स को डिलीवर नहीं कर पाता, या फिर अगर वो टाइम पे डिलीवर कर भी देता है तो जिस तरीके से उसको बोला गया था उस तरीके से वो डिलीवर नहीं कर पाता। जैसे कि सेलर को बोला था कि आपको जो है अच्छे से पैक करके लाना है गुड्स को, अब सेलर जो है लापरवाही से गुड्स को लाता है, अच्छी तरह पैक नहीं करता है, तो यहाँ पर क्या है उसको जो मैनर बोला गया था गुड्स को डिलीवर करने का उसने जो है उस मैनर में गुड्स को डिलीवर नहीं किया। या फिर मान लीजिए उसको बोला एक हफ्ते में गुड्स को डिलीवर कर देना, उसने लगा दिया एक महीने का टाइम पीरियड, तो वहां पर भी क्या है माना जाएगा कि ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। इसके बाद दूसरा point, seller repudiates the contract. Repudiate का मतलब क्या होता है, कैंसिल करना। सेलर जो है कॉन्ट्रैक्ट को ही कैंसिल कर देता है, चाहे ड्यू डेट पर या फिर ड्यू डेट से पहले। यानी कि ड्यू डेट का मतलब क्या हुआ यहाँ पे, डिलीवरी की डेट, ठीक है, कि या तो वो डिलीवरी करने से पहले ही मना कर रहा है कि मैं गुड्स को डिलीवर नहीं कर सकता, या फिर जिस डेट पे डिलीवरी करनी है उस डेट पे मना कर दिया उसने एंड टाइम पर बायर को कि मैं डिलीवरी नहीं करूंगा, तो फिर इस केस में माना जाएगा कि सेलर ने जो है ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट किया है। इसके बाद है आपका तीसरा point, seller delivers non conforming goods. Non conforming goods का मतलब क्या है, वो गुड्स जो कि डिस्क्रिप्शन से मैच नहीं हो रहे हों। क्या मतलब है इसका, goods not matching the description, कि सेलर ने जो है जैसे डिस्क्राइब किया था गुड्स को, या फिर बायर ने जो है जिस तरीके से गुड्स को डिस्क्राइब करके बताया था कि उसको इस प्रकार के गुड्स चाहिए, अगर उसी प्रकार के गुड्स नहीं मिले, जैसे कि मान लीजिए फॉर एग्जांपल ए और बी है, बी ने ए से बोला कि मुझको जो है 34 साइज की या फिर बोल लीजिए लार्ज साइज की जो है शर्ट चाहिए, ठीक है। अब ए भेज देता है उसको स्मॉल साइज की, तो यहाँ पर जो वो शर्ट है वो क्या है, नॉन कन्फॉर्मिंग, कि जो बायर था उसने क्या बोला था, उसको लार्ज साइज की शर्ट चाहिए, लेकिन सेलर ने जो है स्मॉल साइज की शर्ट भेज दी वहां पे। तो अगर सेलर जो है नॉन कन्फॉर्मिंग गुड्स भेजता है, डिलीवर करता है बायर को, तो बायर जो है उनको रिजेक्ट कर देता है और अपनी एक्सेप्टेंस को भी रिवोक कर लेता है जो कि उसने सेलर को दे रखी होती है उसके ऑफर के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर भी माना जाएगा कि सेलर ने जो है नॉन कन्फर्मिंग गुड्स भेजकर ब्रीच किया है कॉन्ट्रैक्ट का। Breach of contract by the seller. In the following cases it can be said that the seller had breach the contract. तो यही केस पढ़े थे हमने, है ना, जो भी डिस्कस किया हमने वही सेम लिखा हुआ है। Where the seller fails to deliver the goods at the time और इन द मैनर प्रिस्क्राइब्ड। दूसरा, where the seller repudiates the contract. तीसरा, where the seller delivers non-conforming goods and the buyer rejects and revokes acceptance. अब इसमें देखते हैं rights of buyer against seller, ठीक है। मेन हमारा जो टॉपिक है वो यही है कि बायर के जो हैं सेलर के अगेंस्ट में क्या राइट्स होते हैं अगर सेलर जो है ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट करता है। तो आइए एक एक करके जो है सारे पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं। तो हमारा सबसे पहला point damages for non delivery. बहुत ही सिंपल है ये। इसमें ये बताया गया है कि जो सेलर है वो अगर गुड्स को डिलीवर करने से मना कर दे बायर को, या फिर बायर ने उसको जो भी इंस्ट्रक्शन दी है डिलीवरी के लिए वो उसको इग्नोर कर दे, नेग्लेक्ट कर दे, तो फिर उस केस में बायर जो है डैमेजेस के लिए स्यू कर सकता है सेलर को। स्यू करने का मतलब क्या है? स्यू करने का मतलब है केस फाइल करना। बायर जो है डैमेजेस के लिए केस फाइल कर सकता है सेलर के ऊपर अगर सेलर जो है डिलीवर नहीं करता है गुड्स को, मना कर देता है या फिर वो इग्नोर कर देता है डिलीवरी के लिए। इसके बाद है हमारा सेकंड पॉइंट, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, suit for specific performance. Suit का मतलब क्या होता है? केस फाइल करना। किस चीज के लिए केस फाइल कर रहा है बायर? स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के लिए, कि जो बायर है इस वाले केस में वो जो है किस चीज के लिए केस फाइल कर रहा है उसको डैमेजेस से मतलब नहीं है, उसको तो गुड्स ही चाहिए। जिन गुड्स का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है बायर को वही गुड्स चाहिए, उसके लिए डैमेजेस देना वो जो है एक सफिशिएंट रेमेडी नहीं मानी जाएगी इस केस में, क्योंकि बायर जो है वो उन्हीं गुड्स को लेना चाहता है जिसके लिए उसने कॉन्ट्रैक्ट किया है सेलर से, ठीक है।
जैसे कि फॉर एग्जांपल ए और बी है, ठीक है। अब बी को जो है एक क्या चाहिए, हिस्टोरिक पेंटिंग है, कोई कोई भी एक हिस्टोरिक पेंटिंग है वो चाहिए। अब ए जो है वो एक एंटीक कलेक्टर है, ठीक है, उसका काम ही यही है एंटीक्स को कलेक्ट करना और आगे बेचना। तो बी ने जो है एक हिस्टोरिक पेंटिंग का कॉन्ट्रैक्ट किया है ए से, ठीक है। अब क्या होता है, ए जो है मना कर देता है, रिफ्यूज कर देता है, वो मना कर देता है कि मैं जो है ये पेंटिंग नहीं बेचूंगा। तो यहाँ पर देखा जाए सबसे पहले तो डैमेजेस रिकवर हो सकते हैं, ठीक है। बी जो है नॉन डिलीवरी के लिए डैमेजेस रिकवर कर सकता है ए से। लेकिन देखो यहाँ पर जो बी है वो जो है उस हिस्टोरिक पेंटिंग का शौकीन है जिसके लिए बी ने कॉन्ट्रैक्ट किया है ए से। तो यहाँ पर बी को जो है डैमेजेस से कोई मतलब नहीं है, डैमेजेस से जो है उसका भला नहीं होगा, डैमेजेस से उसको जो है तसल्ली नहीं मिलेगी। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो डैमेजेस हैं वो एक एडिक्वेट रेमेडी नहीं है बी के लिए। तो यहाँ पर बी जो है ए के ऊपर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का एक सूट फाइल कर सकता है। किसका? स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का, कि यहाँ पर जो कोर्ट है वो जो है दोनों पार्टीज की सुनने के बाद ये ऑर्डर दे सकता है ए को कि आपको जो है वो हिस्टोरिक पेंटिंग बी को बेचनी ही पड़ेगी, चाहे जैसे तैसे बेचो आप, यानी कि आपको पेंटिंग देनी ही देनी है बी को, बेचनी ही बेचनी है, क्योंकि बी जो है उसके लिए प्राइस पे करने को भी तैयार है, यहाँ पे ये माना जाएगा, है ना, वो खरीदने को तैयार है लेकिन जो सेलर है वही नहीं बेच रहा। तो यहाँ पर कोर्ट जो है स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का ऑर्डर दे सकता है ए को कि आप जो है बी को ये हिस्टोरिक पेंटिंग बेचो। लेकिन देखिए सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के लिए जो है तीन कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। कौन कौन सी? सबसे पहले तो जिन गुड्स का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है वो क्या हो, स्पेसिफिक हो प्लस एसरटेन्ड हो, यानी कि आइडेंटिफाइड हो। जैसे कि ए के पास तो कई सारी हिस्टोरिक पेंटिंग थी लेकिन बी ने जो है आइडेंटिफाई कर ली थी, उसको एक सिंगल जो है आइडेंटिफाइड हिस्टोरिक पेंटिंग चाहिए थी, ठीक है। और स्पेसिफिक क्या था कि उसको हिस्टोरिक पेंटिंग चाहिए। तो सबसे पहले तो ऐसे गुड्स का कॉन्ट्रैक्ट हो जो कि स्पेसिफिक हो और एसरटेन्ड हो। दूसरा, जो गुड्स हैं वो यूनिक हो या फिर एक स्पेशल नेचर के हो। जैसे कि इस केस में जो गुड्स हैं जिनका कॉन्ट्रैक्ट हुआ है ए और बी के बीच में वो यूनिक है, बी को जो है वो हिस्टोरिक पेंटिंग कहीं और से नहीं मिलेगी। तीसरा, जो डैमेजेस हैं वो जो है बायर के लिए एडिक्वेट रेमेडी नहीं है, not adequate remedy for buyer, यानी कि कोर्ट अगर डैमेजेस ग्रांट करवा भी देता है बी को तो भी जो है उससे बी को संतुष्टि नहीं मिलेगी। तो अगर ये तीनों कंडीशन फुलफिल हैं तो फिर उस केस में जो बायर है वो जो है स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का सूट फाइल कर सकता है। अब इसमें हमारा तीसरा point, suit for breach of warranty, ये हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ब्रीच ऑफ इंप्लाइड वारंटी में भी, एक्सप्रेस वारंटी में भी, कि जब भी ब्रीच ऑफ वारंटी होता है तो फिर कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल नहीं होता, लेकिन जो बायर है वो जो है डैमेजेस को क्लेम कर सकता है। हमने जो है एक और केस में पढ़ा था ये, when condition to be treated as warranty, कि अगर ब्रीच ऑफ कंडीशन हुआ है और बायर जो है खुद से उसको ब्रीच ऑफ वारंटी मान लेता है, तब भी उस केस में कंडीशन के ब्रीच होने के बाद भी अगर ब्रीच ऑफ वारंटी माना जा रहा है तो फिर कॉन्ट्रैक्ट तो कैंसिल नहीं होगा, लेकिन हाँ जो बायर है वो जो है डैमेजेस जरूर क्लेम कर सकता है। तो अगर सेलर के पार्ट पर जो है ब्रीच ऑफ वारंटी हुआ है तो फिर उस केस में जो बायर है वो जो है डैमेज क्लेम कर सकता है, या फिर मान लीजिए अगर ब्रीच ऑफ कंडीशन हुआ है और बायर जो है खुद से उसको ब्रीच ऑफ वारंटी मान रहा है, तब भी उस केस में जो बायर है वो जो है कॉन्ट्रैक्ट को तो कैंसिल नहीं कर सकता, लेकिन हाँ डैमेजेस जरूर क्लेम कर सकता है। तो ये पॉइंट हम लोग मोस्टली जो है ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। फिर इसमें हमारा fourth point, repudiation of contract before due date. Due date से पहले ही जो है कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर दिया गया है सेलर के द्वारा, तब भी उस केस में जो बायर है वो जो है डैमेजेस के लिए सूट फाइल कर सकता है सेलर के ऊपर। और हाँ, repudiation of contract before due date, इसके बारे में हम लोग ऑलरेडी indian contract act में पढ़ चुके हैं। सर कहाँ पे? एंटीसिपेटरी ब्रीच में। एंटीसिपेटरी ब्रीच ही तो है ये, देखो ना ड्यू डेट से पहले ही जो है कॉन्ट्रैक्ट रेपुडिएट हो रहा है, तो सेलर अगर कॉन्ट्रैक्ट को रेपुडिएट कर दे, कैंसिल कर दे ड्यू डेट से पहले ही, तो फिर उस केस में जो बायर है वो जो है डैमेज के लिए सूट फाइल कर सकता है। फिर इसमें फिफ्थ है हमारा सूट फॉर इंटरेस्ट। ये आपका वही पॉइंट है जो कि हमने पिछली वीडियो में सेलर के केस में पढ़ा था कि जो अनपेड सेलर है वो जो है बायर से इंटरेस्ट रिकवर कर सकता है। तो फिर यही सेम राइट जो है बायर के भी पास है कि बायर भी जो है सेलर से इंटरेस्ट भी रिकवर कर सकता है डैमेजेस और प्राइस के अलावा। ठीक है, तो आइए एक बार जो है इन सभी पॉइंट्स को यहां से एक बार रीड कर लेते हैं। Rights of the buyer against the seller in case the seller breach the contract. सबसे पहला है damages for non delivery, section 57, where the seller wrongfully neglects or refuses to deliver the goods to the buyer, the buyer may sue the seller for the damages for non delivery.
इसके बाद suit for specific performance, section 58, where the seller commits the breach of the contract of sale, the buyer can appeal to the court for specific performance. The court can order for specific performance only when the goods are ascertained or specific. So this remedy is allowed by the court subject to these conditions. The contract must be for the sale of specific and ascertained goods. तो यहाँ पर तो और लिखा हुआ है, लेकिन हमको क्या चेक करना है कि गुड्स जो है स्पेसिफिक भी हैं और असर्टेन्ड भी हैं, यानी कि आइडेंटिफाइड भी हैं। दूसरा, the power of the court to order specific performance where damages would not be an adequate remedy. इसी में तीसरा, it will be granted as a remedy if goods are of special nature और आर यूनिक। इसके बाद suit for breach of warranty, section 59, where there is a breach of warranty on the part of the seller or where the buyer elects to treat the breach of condition as a breach of warranty, the buyer is not entitled to reject the goods only on the basis of such breach of warranty, but he may set up against the seller the breach of the warranty in diminution or extension of the price or sue the seller for damages for breach of warranty. Sir इसका मतलब क्या है डिमिनिशन और extension of the price? Warranty के तहत जो बायर है वो जो है प्राइस को कम करवा सकता है, ठीक है, लेकिन उसको प्राइस पे करना ही करना पड़ेगा, या फिर डैमेजेस के लिए जो है केस फाइल कर सकता है ब्रीच ऑफ वारंटी के तहत, यानी कि डैमेजेस जो है वो क्लेम कर सकता है। फिर next point, repudiation of the contract before the due date, section 60, where either party to a contract of sale repudiates the contract before the date of delivery, the other may either treat the contract as subsisting and wait until the date of the delivery, or he may treat the contract as rescinded and sue for damages for the breach. तो यही सेम बात हमने जो है indian contract act के एंटीसिपेटरी ब्रीच में ही पढ़ी थी कि अगर कोई भी पार्टी जो है एंटीसिपेटरी ब्रीच करती है, यानी कि ड्यू डेट से पहले ही कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करती है, तो जो एग्रीव पार्टी, जो सामने वाली पार्टी है, वो जो है ड्यू डेट का वेट कर सकती है और फिर उस डेट पर अगर परफॉर्मेंस दे दे सामने वाली पार्टी जिसने ब्रीच किया है, जिसने रेपुडिएट किया था, तो कोई दिक्कत नहीं है, वरना फिर उसके ऊपर सूट फाइल हो जाता है डैमेजेस का। या फिर ड्यू डेट का ना वेट करके जिस समय कॉन्ट्रैक्ट को रेपुडिएट किया था उसी समय उस कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल मान लो, रिसाइंडेड मान लो और फिर डैमेजेस के लिए जो है सूट फाइल कर दो। इसके बाद है suit for interest. Nothing in this act shall affect the right of the seller or the buyer to recover interest or special damages in any case where by law interest or special damages may be recoverable or to recover the money paid where the consideration for the payment of it has failed.
In the absence of a contract to the contrary, the court may award interest at such rate as it thinks fit the amount of the price to the buyer in a suit by him for the refund of the price in a case of a breach of the contract on the part of the seller from the date on which the payment was made. तो इंटरेस्ट का रेट क्या होगा? अगर बायर जो है इंटरेस्ट के लिए भी केस फाइल कर रहा है तो फिर वो जो रेट होगा वो कोर्ट डिसाइड करेगा। चलिए अब हम लोग देखते हैं हमारा इस चैप्टर का आखिरी टॉपिक जो कि हमारा ऑक्शन सेल, सेक्शन नंबर 64। देखिए सेल कैसे करी जा रही गुड्स की इसमें ऑक्शन के थ्रू। ऑक्शन का मतलब क्या होता है? ऑक्शन को अगर हिंदी में ट्रांसलेट करें तो इसका मतलब होता है नीलामी, नीलाम करना। जैसे कि मान लो फॉर एग्जांपल आपकी कोई Property है, अब आप उस Property को बेचना चाहते हो, लेकिन आप जो है उस Property को ऑक्शन करवाना चाहते हो, ऑक्शन के थ्रू बेचना चाहते हो ताकि उसका एक अच्छा प्राइस मिल जाए। ठीक है, अब मान लो जो बेस प्राइस है आपकी Property का, जो मिनिमम प्राइस है वो है 1 करोड़ रुपए। आपने सबसे पहले ऑक्शन का नोटिस निकाला इस चीज को लेके, जिन जिन पर्सन्स को जो है ये नोटिस दिखा, जैसे कि मान लो आपने जो है न्यूज़पेपर में इसका नोटिस निकाला, न्यूज़पेपर में जो जो पढ़ के आया ऑक्शन में उसने जो है नाम वाम लिखवाया अपना और वो जो है बोली लगाने बैठ गया। ऑक्शन में क्या होता है, बिड लगती है। क्या लगती है? बिड, या फिर आप उसको हिंदी में क्या बोल सकते हो, बोली लगाना। ठीक है, जो बोली होती है। अब बेस प्राइस क्या था, 1 करोड़ रुपए, तो बिड कहां से चालू होगी, 1 करोड़ रुपए से, और ऐसे कर करके जो है लोग अपने बिड को बढ़ाते जाएंगे, 1 करोड़, 2 करोड़, 3 करोड़, 5 करोड़। तो फिर क्या होता है, जैसे मान लो हाईएस्ट लगी है 5 करोड़ की, तो जो ऑक्शनियर होता है आपका, एक पर्सन होता है ऑक्शनियर, वो कौन होता है, वो एक तरीके से कह सकते हो एजेंट होता है। ठीक है, एजेंट होता है जो कि ऑक्शन को कंडक्ट करवाता है। ठीक है, तो आपको जो है एक ऑक्शनियर को अपॉइंट करना पड़ेगा जो कि आपके बिहाफ पे आपके घर का ऑक्शन करवाएगा, और वो जो है अपनी जो भी उसकी फीस होती है परसेंटेज के हिसाब से वो चार्ज करता है। तो मान लो हाईएस्ट बिड है 5 करोड़ रुपए की, वो बोलेगा 5 करोड़ रुपए 1, 5 करोड़ रुपए 2, 5 करोड़ रुपए 3, और फिर वो जो है हैमर फॉल करेगा, हथौड़ा मारेगा डेस्क पर, जिसको हम बोलते हैं हैमर फॉल। हैमर फॉल करते ही जो है जो सेल होगी आपकी वो जो है कंप्लीट मानी जाएगी, यानी कि जिस भी पर्सन की बिड पर हैमर फॉल हुआ है अब वो जो Property है उस पर्सन की हो गई है, उससे पैसे अभी आए या फिर नहीं आए उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, जो ओनरशिप है Property की वो जो है उस पर्सन के पास चली जाती है। तो ये होता है आपका सेल बाय ऑक्शन। लेकिन इसके कुछ रूल्स हैं, तो आइए उन रूल्स के बारे में जो है डिस्कशन करते हैं।
तो अब देखते हैं रूल्स फॉर ऑक्शन सेल। तो यहाँ पर हमारे टोटल छः पॉइंट्स हैं, आइए एक एक करके सारे पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं। तो हमारा सबसे पहला पॉइंट है goods sold in lots. Goods जो है लॉट्स में जो है उनको ऑक्शन करवाया जाएगा। लॉट्स मतलब क्या होता है, ग्रुप होता है कि मान लो एक जो है काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में गुड्स हैं एक जैसे, तो उनको जो है आप अलग अलग लॉट्स में बेचोगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लो आपका जो है एक टन स्टील है, ठीक है, एक टन स्टील है, तो इसके आप जो है लॉट्स बना दो सौ सौ किलो के, hundred kgs into ten lots. Lots मतलब जो ग्रुप हो जाता है एक, ठीक है, क्योंकि आपको पता होगा एक ton is equal to thousand kgs, one ton is equal to thousand kgs. तो यहाँ पर क्या है, सौ सौ किलो के जो है आपके ऐसे ऐसे करके दस लॉट बन जाएंगे, ठीक है। तो एक लॉट का ऑप्शन ये हो गया, एक लॉट का ऑप्शन ये हो गया, ऐसे ऐसे करके आपके जो है दस लॉट के ऑप्शन हो जाएंगे। दस लॉट्स के ऑप्शन होने का मतलब क्या है, दस अलग अलग कॉन्ट्रैक्ट्स, टेन डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट्स, ठीक है। तो सबसे पहला रूल जो है ऑक्शन का वो यही है कि आपको जो है लॉट्स में गुड्स को बेचना है ऑक्शन के थ्रू। लॉट्स मतलब ग्रुप में। इसमें हमारा दूसरा point, completion of contract of sale. कब माना जाएगा ऑक्शन सेल करते हुए कि contract of sale जो है कंप्लीट हो चुका है? So when hammer falls on the ground, मतलब ग्राउंड पे गिर जाएगा हैमर, इसका मतलब ये नहीं है, यानी कि जो भी ऑक्शनियर है जब वो हथौड़ा मारेगा डेस्क पर, डेस्क पर जो भी रखा हुआ है, ठीक है, चीज, उस पर जब हथौड़ा मारेगा वो, तब उसी समय माना जाएगा कि contract of sale कंप्लीट हो चुका है। जैसे कि मान लो ए और बी है, बी को जो है अपने कुछ गुड्स बेचने हैं, तो कैसे बेचेगा, लॉट्स में बेचेगा, ठीक है, अलग अलग ग्रुप बना के बेचेगा और हर लॉट का जो है अलग कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। ए जब बिड करेगा तो मान लो ए के बिड पर जो है हैमर फॉल हो गया, तो जैसे ही हैमर फॉल होगा उन गुड्स की जो Property है वो जो है ए के पास पास ऑन हो जाएगी। Property पास ऑन हो गई तो इसका मतलब क्या हुआ, जो भी रिस्क होगा गुड्स को लेके वो भी जो है पास ऑन हो जाएगा ए को। तो जैसे ही हैमर फॉल होगा बायर के पास जो है गुड्स की Property ट्रांसफर हो जाएगी। इसके बाद है हमारा तीसरा point, right to bid may be reserved. इसका मतलब क्या है, देखिए जो पर्सन ऑक्शन करवा रहा है, कौन करवाता है, सेलर। तो सेलर जो भी ऑक्शन करवा रहा है उसके पास जो है राइट टू बिड को रिजर्व करने का राइट है। इसका मतलब क्या है सर, कि सेलर चाहे तो किसी पर्सन को अलाउ कर सकता है बिड करने के लिए या फिर नहीं भी कर सकता, कि वो जो है सिलेक्टेड बंदों को ही बुला सकता है ऑक्शन में, ठीक है। जैसे कि मान लो उसने जो एक पब्लिक नोटिस निकाल दिया न्यूज़पेपर में, अब पब्लिक नोटिस है तो कोई भी आ सकता है, लेकिन वो जो है किसी को भी मना भी कर सकता है।
कि मान लो किसी पर्टिकुलर पर्सन को मना कर दे वो कि नहीं आप बिड नहीं करोगे, तो वो उसके पास ये राइट है, राइट टू बिड में भी रिजर्व। और साथ में जो सेलर है वो जो है अपने बिहाफ पे किसी और पर्सन को भी भेज सकता है उस ऑक्शन में बिड करवाने के लिए, कि कोई पर्सन जो है सेलर के बिहाफ पर बिड में पार्टिसिपेट करके बिड कर सकता है। फिर इसमें फोर्थ पॉइंट है आपका sale not notified by seller, मतलब आपके गुड्स थे और आपके गुड्स का ऑक्शन हो रहा है, आपको पता ही नहीं है। ऐसा कैसे हो सकता है सर? जैसे कि फॉर एग्जांपल ए और बी है, ठीक है। अब बी के पास कुछ गुड्स थे, ठीक है। ए क्या करता है, ए जो है इनका ऑक्शन करवाता है, ए इनका ऑक्शन करवाता है और बी को पता ही नहीं है, उसको होश ही नहीं है कि उसके गुड्स का ऑक्शन हो रहा है। तो यहां पर ऑक्शन कौन करवा रहा है, यहां पर ऑक्शन कौन करवा रहा है, ए करवा रहा है। तो उसके लिए जो है ए को बी को नोटिफाई करना पड़ेगा कि मैं आपके गुड्स को जो है ऑक्शन करवा सकता हूं, यानी कि परमिशन लेनी पड़ेगी बी से ए को कि क्या मैं आपके गुड्स को ऑक्शन करवा सकता हूं। अगर बी हाँ बोल देता है तो फिर ए करवा सकता है यहाँ पे। लेकिन अगर ए जो है बिना कुछ बी के कहे या फिर बिना उससे पूछे उसके गुड्स को ऑक्शन करवाता है, तो बाद में बी जो है इस ऑक्शन को फ्रॉडलेंट मान के डैमेजेस का केस फाइल कर सकता है और अपने गुड्स को रिकवर कर सकता है अलॉन्ग विद दी डैमेजेस। इसके बाद आपका फिफ्थ पॉइंट रिजर्व प्राइस। इसका मतलब क्या होता है, बेस प्राइस, जिसके बारे में अभी हमने बात करी थी थोड़ी देर पहले कि कोई भी ऑक्शन सेल होती है तो फिर हर गुड्स का एक बेस प्राइस सेट होना चाहिए कि कहां से जो है ऑक्शन शुरू हो रही है। जैसे कि यहाँ पे वन टन स्टील था तो हंड्रेड हंड्रेड केजीज के जो है दस लॉट बिकने थे। मान लो इस लॉट का जो बेस प्राइस है वो है एक लाख रुपए, ठीक है। तो ये क्या हुआ आपका, ये हुआ आपका रिजर्व प्राइस कि यहां से जो है आपकी बिड्स चालू होंगी एक लाख से, फिर इससे ऊपर ही जाएगा, इससे नीचे नहीं आएगा। इसके बाद आपका sixth point pretended to bid. इसका मतलब क्या है सर, देखिए फॉर एग्जाम्पल एक पर्सन है बी, बी को जो है अपने कुछ गुड्स बेचने हैं, लेकिन कैसे बेचने हैं, ऑक्शन के थ्रू, ऑक्शन सेल करके। अब बी क्या करता है, इसके लिए एक नोटिस निकालता है, ठीक है। नोटिस को पब्लिश करवाता है न्यूज़पेपर में और लोग आकर जो हैं इन गुड्स के लिए ऑक्शन करते हैं। बी क्या करता है, बी जो है ए और सी को, जो कि उसके दोस्त होते हैं, किसके दोस्त होते हैं वो, बी के दोस्त होते हैं वो, इनको जो है इस ऑक्शन में बिठा देता है और इनसे कहता है कि तुम दोनों जो है प्राइस को रेस करते रहना, ठीक है, प्राइस को रेस करते रहना नकली बिड कर करके। ए और सी बी के गुड्स को खरीदने नहीं आए हैं, सिर्फ उसके गुड्स का प्राइस रेस करने आए हैं। अब मान लो इन गुड्स का प्राइस जो है बढ़ बढ़ के बढ़ बढ़ के हो गया एक करोड़ रुपए, ठीक है, और जो ये बिड थी एक करोड़ की, ये लगाई थी डी ने।
अब हैमर फॉल हो गया है, गुड्स की ओनरशिप डी के पास चली गई है, लेकिन डी को पता लगता है बाद में कि यहाँ पर जो है प्रिटेंडेड बिडिंग हुई है। क्या हुई है? प्रिटेंडेड बिडिंग, कि जानबूझकर गुड्स का अननेसेसरी प्राइस रेस करने के लिए जो है बी ने ए और सी को बिठाया था। तो यहाँ पर डी जो है इस ट्रांजैक्शन को वॉइड मान के जो है अपने प्राइस को रिकवर कर सकता है अलॉन्ग विद दी डैमेजेस। किससे कर सकता है? बी से। सो, आइए एक बार यहाँ से जो है रीड कर लेते हैं सारे पॉइंट्स को, वही सेम बातें लिखी हुई हैं जो कि हमने यहाँ पे समझी हैं। सबसे पहला, goods are sold in lots. Where goods are put up for sale in lots, each lot is prima facie deemed to be subject to a separate contract of sale. Completion of the contract of sale. The sale is complete when the auctioneer announces its completion by the fall of the hammer or in any other customary manner, and until such announcement is made, any bidder may retract from his bid. तो जब तक हैमर फॉल नहीं हुआ है तब तक कोई भी जो बिडर है वो जो है अपने बिड को वापस ले सकता है। तीसरा, right to bid may be reserved. Right to bid may be reserved expressly by or on behalf of the seller, and where such right is expressly reserved but not otherwise, the seller or any one person on his behalf may bid at the auction. Fourth point, when the sale is not notified by the seller. When the sale is notified to be subject to a right to bid on behalf of the seller, it shall not be lawful for the seller to bid himself or employ any person to bid at such sale, or for the auctioneer knowingly to take any bid from the seller or any such person, and any sale contravening this rule may be treated as fraudulent by the buyer. इसके बाद reserve price. The sale may be notified to be subject to a reserved or upset price, यानी कि बेस प्राइस। फिर लास्ट में pretended to bid. If the seller makes use of pretended bidding to raise the price, the sale is voidable at the option of the buyer. तो फिर जो कॉन्ट्रैक्ट है वो क्या बन जाता है? वॉइडेबल बन जाता है। तो आई होप आपको जो है ऑक्शन के रिगार्डिंग जो जो रूल्स हैं सारे ये क्लियर हो गए होंगे, और अब जो ये नोट्स हैं आप लोग नोट डाउन कर लीजिए।